बूटियों से बना विश्व का सर्विश्रेश्ट चवन प्राश, प्रायोजक पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट, कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सच, और पतंजली केशकांती एडवांस, नए बालों गाए बालों को जड़नेवा असमे सफेध होने से बचाए। गिफनिफ्टी 21,100 के पास सपार दाव फ्यूचर सुस्निके में 500 अंकों का उचाल। पास बन तुचांदी 72,550 के पास सपार दाव को समुद्र के अंदर 44 किलोमेटर पाइफ प्लाइन रिप्लेस्मेंट के लिए ओन जी सी से मिला 1145 करूर रुपे का ओर्डर। डॉक्टर एडिस को बच्चपली आरेंडी सेंटर के लिए यूएस एमडिया की तीन आपतियां जारी। एक अक्टूबर 2025 से ट्रक ड्राइवरों के केबिन में अनिवारे होगा एसी सड़क परिवहन मंत्राले ने जारी किया नोटिफिकेशन जी बिजनेस की एक्स्लूजिव ख़बर पर महत। बीजेवी के विश्नुदेव साहे होंगे 36 गड़ के नए मुख्यमंत्री। बीजेशन जी बिजनेस परिवहन में आपके चाहेते चानल जी बिजनेस ने मचाई धूम। बिजनेस स्पेशल में वेल्थ क्रेशन वीक तो बिजनेस टॉक शो में न्यूस पर व्यूस और डेली न्यूस बुलिटन में इंडिया 360 दिग्री समेट पांच कैटेगरीज में मिला सम्मान। नमस्कार सोंबार की सुभा आप सभी का स्वागत है पार ब्रेक्टिस में आपके साथ मैं हूं नेहानदा ये देख लेते हैं कि हफ़ते के पहले कारुबारी दिन शुरू होने से पहले अंतराश्य बाजारों से हमारे लिए कैसे संकेत निकल के आ रहे हैं गिफ निफ्टी फ्लाक्ट नेगिटिव शुरुवात की है दसंक नीचे है इस समय लेकिन 21,08 के पास अपने आपको टिकाय हुआ है डाव फ्यूचर्स पर नजर डालिए फ्लाक्ट पॉस्टिव ट्रेट यहां पर है 18 अंकों की स्ट्रेंथ नजर आ रही है नास्डेक फ्य मार्केट निके से तो अच्छे संकेत आते हुए दिखाई दे रहे हैं आज सुबा की बात करें तो कच्छा तेल हलकी रिकावरी के साथ एक छोटे दारे में ट्रेट कर रहा है और फ्लाक्ट टू पॉसिटिव हम सोने चांदी में भी कारोबार होता हुआ देख रहे हैं तो छे हफतों से तो दमदार आक्षन आप देखने चाहे हमारे बाजार हो या ग्लोबल मार्केट्स हो बट यह हफता इस साल का वन ओड़ो मोस्ट इंपॉर्टन हफता रहने वाला है तो इस हफते आपके लिए आने वाली है तो उसी पर सब की नजर रहेगी और उसकी तरफ से आप डेटा और सेंटिमेंट पर इंपक्ट भी आते हुए देख सकते हैं अफकोस सबसे इंपॉर्टन इसमें रहने वाली है यूएस फेट की पॉलिसी जो इस वेडनेस डे आने वाली है हमारे अफकोस थर्सडे को इसका रियाक्शन आते हो देखेगा तेरा तारिक को पॉ दा दिया तो वहां से तो हमारा मूड अच्छा है बट ये बाकी सेंट्रल बैंक्स और इस्पेशली यूएस फेड क्या करता है ये इंपॉर्टन रहने वाला है और इसके कुछ और इंपॉर्टन फैक्टर सा जो मैं आगे आपको बताता हूं बट यहां पर सबसे इंपॉर करीब करीब तीन साल का सबसे निचले सर पर आपके लिए चीन का इंफलेशन आते हुए दिखाए तो वहां पर थोड़ी नर्मी आप देखी रहे हैं अब देखते हैं यूएस में कैसे अडेटर हैगा और चीन का भी आएपी आंक्रे लेटर आन दिस वीक आएंगे तो काफ नैस्डाक में आपने हलकी बड़त आते हुँ देखिए अल्मोस्ट आधा परसेंट नैस्डाक उपर था लगबग सभी सेक्टर्स का पार्टिसिपेशन आपने देखा है रसल 2000 में करीब 5% की आपने तेजी आते हुँ देखिए तो वहां से भी कोई परिशानी नहीं थी अ अब आप 6th weekly gain आते हुँ देखिए तो बहुत ही बड़िया आक्शन आपको अमेरीके बाज़ार में आते हुँ देख रहा है पिछले अफ़ते डाव करीब आपका 7% उपर था S&P 500 में भी अल्मोस्ट उतनी गेन आई थी नैस्डाक में आपने 5% की बड़त देखिए तो ओ दो लाक नई जॉब्स जोड़ी है नवेंबर के महीने में अनुमान एक लाक नब्बे हजार का था तो थोड़ा अनुमान से बहतर ये डेटा आते हुँ दिखाए बट इसके सामने जो बेरोजगारी है वो 3.9% से गिर कर 3.7% पर आती हुई दिखिए अनुमान 3.9% पर दिखाए एक तरफ से तो डेटा अच्छा है कि बाकी सारे रेट हाइक और स्लोडाउन के बीच आप देख रहें कि जॉब्स डेटा मजबूत है बट ये दर्शार रहा है कि शायद फेड का जो सब अनुमान लगा रहे हैं कि मार्च से रेट हाइक रेट कट शुरू हो लगा रहे थे इन फैक्ट इस जॉब्स डेटा से पहले करीब 60% लोग रेट कट का अनुमान लगा रहे थे अब इस जॉब्स डेटा के बाद वो नंबर 45% पर आ गया है क्योंकि ये इतना बढ़िया जॉब्स डेटा आया है तो शायद मार्च में भी रेट कट नहीं हो ऐस एक उमीद आई है ऐसा एक डेटा दिखा रहा है बाजार में अब ये सच है की नहीं हमें नहीं पता बठा देखना पड़ेगा कि कैसे ये आंक्र आक्शन बनकर आता है बट डेफिनेटली बॉंड मार्किट ने इस जॉब्स डेटा पर रियाक्ट किया है क्योंकि आपकी ब मजबूत डेटा आया है तो शायद मार्च में रेट कट्स नहीं हो ये भी एक संभावना बन सकती है इसके अलावा अफकोस यॉरोप में आपको ठीक ठाक अक्शन दिखा कच्छे तेल में हमने शुकरवार को बढ़िया रिबाउंड देखा करीब 2.5% रिबाउंड 76 पर ब दिखा है डॉलर इंडेक्स में चार हफतों के बाद आपने सब्ताइक बड़त देखी है सोने और चांदी में चार हफतों बाद आपने सब्ताइक गिरावट आती हो दिखिए पिछले हफते करीब 30 डॉलर उचाई से सोना आपको फिसलते हो देखा था बेस मेटल में अभी रिखने को मिलेगा धनेवाद दीप वो पूरी देल दर्शकों के सामने रखने के लिए आई अब जान लेते कि जिस प्रकार की ग्लोबल संकेत मिल रहे हैं और जिस तरहां का पूरे हफते का कैलेंडर दिखाई दे रहा है उन सब के बीच आज हमारे मार्केट कैसे रियाक करे करेंगे और आपको ट्रेडिंग रणनीती क्या अपनानी इन सब पर बात करने के लिए जी बिजनस के मैंजिंग एड़ेटर अनल सिंग भी हमारे साथ जोड़ चुके हैं सर मॉनिंग आपसे हम निफ्टी बैंक निफ्टी की स्ट्राटरजी तो लेंगे सर लेकिन सबसे पहले बधाई स्विकार करें एक नहीं दो नहीं पांच-पांच अवार्ड एंटी अवार्ड सेर्मनी में हमारे लिए सर बहुत ही गर्व की बात है और आपको और हमारी पूरी टीम और हमारे सेवी दर्शकों का भी बहुत बहुत दन्यवाद आभार आपके पूरे सरयोग समर्थन की वज़े से जिब जिने से कुछ अच्छा कर पाया है और एंटी अवोर्ड में शुकूर निवार की शामकों में अलगर कैटेगरी में पा बाजार का सवाल है नए हफते के हम अच्छी शुरुआ करने के लिए तयार है तइस अच्छे है चाहे लोकल हो चाहे ग्लोबल हो अमेरी की बाज़रों में जॉब जेटा के बाद एक जो हल्कि फटिप आई उसके बाद एक अक्छी रिकरवी होती ंवी दिखी है हम एक दो दिन एफाइस की तरफ से जो बिक वाली का माहूल थो थोड़ा सा थमता हुआ दिखा है और कल के से शुक्रवार के के सेशन में हल्की फिल्की खरीदारी के आंक रहे आते हुए हालकि इसमें कुछ-कुछ एड़स्मेंट नहीं है ब्लोग डिल्स में काफी हुई है जि अच्छी क्लोजिंग देख्यों के मिली निफ्टी ने भी लाइफाई बनाए उसके आसबार की बंदों रवा जिखा है तो मुझे एक बार फिल से नया लाइफाई बनाने के लिए बाजार तैयार है निफ्टी सेंसेक्स तीनों पर लाइफाई बनने के विदर नाते और आ खरीदारी करनी है जा तक उपर के लेवल का सवाल है एक्केस जार च्छे का हमने लाइफाई बनाया है एक्केस जार पच्छीस को पार करने के बाद निफ्टी आपके लिए दूसका है जो नमें जाता हो नजबाएगा और तब आप अपनी टेजी की पोजिशन को स्टॉप सब्सक्रणा के लिए पार करा काम करें वालों मजबूत सपोर्टेजंव स्टॉटराइद एक बार लें, खरीज कीज़शन को स्टॉपर की सबस्क्राइब और मेरा पूरा माना है कि आज फिर से एक बार बादा ने हाइज बनाने को चाहिए आरे स्टॉक्स स्पेसिफिक अक्शन बिल्कुल बूर्निंग आज नतीजों में भी धियान रखना है नतीजों में कैश में फैट पीना और स्पाइज एक आपको नतीज आते भी दिखेंगे इस्पाइज बोट बेटक में नतीजों के साथ साथ पुंजी जूटाने पर विचार हो और प्रोटियन इगर्व टेक्नोलोजीज और आस्क अटो यहां पर भी 50 परसेंट का जो आई पीओ का इंकर लोकिन है तीज दिन का वो खुलतावा दिखेगा ओएफेस अपडेट में इरकॉन इंटरनेशनल रिटेल निवेशकों का हिस्सा लगभग तीन गुना बढ़ता दिखा है बैंक ऑफ इंडिया इश्यू प्राइज 100.20 यहां पर पर तैय किया गया है मौजुदा भाव से लगभग 12.3 परसेंट के आसपास डिसकांट पर है और बैंक का क्यू आई पी आंट दिसंबर को बंद हुआ जिसमें अगर आप क्यू आपी देखे लगभग 4.1 ट सारी करते वे दिखे हैं BPCL भारत पेट्रोलियूम और टाटा पैसेंजर इलेक्ट्रिक मोबिलीटी ने करार किया है और यह बारत में 7000 चार्जर लगाने के लिए करार करते वे दिखे हैं टाटा इंवेस्मेंट टाटा ग्रूप ने सेमिकंडॉक्टर प्रोसेसिंग प्ला रहा है वहां पर उन्होंने टीवेस अपाचे आर्टी और 164 वी जो है वो लॉंच की है डीसी भी बैंक यहां पर बैंक से प्रिफरेंशल बैसिस पर आगा खान फंड फॉर एकोनोमिक डेवलपमेंट ने को लगभग 60.6 लैक एक्विटी शेर्स अलोट किये अलोट्मेंट लगभग 14 करोड माफ कीजेगा एसन इंवेस्मेंट ने लगभग 44 करोड एंड इंवेस्टर्स ने लगभग 7.5 करोड और डेकान वेल्यू ने लगभग 5.6 करोड जो है बेचे है शेर्स और खरीदारी में आपको दिखेंगे जीकुजी पार्टनर्स जिनोंने लगभग 9. 9.2 करोड खरीदे हैं गोल्मेंट सेक्स 11.19 करोड के आसपास खरीदे हैं नौमूरा और आदी भी नाम है जहां पर इंवेस्टर्स नाम आते में दिखेंगे और अंत में प्रिकॉल यहां पर पिएचाई कैपिटल ने लगभग 30 लाग के आसपास शेर्स बेचे हैं और खरी हैं तो एक्विटी स्पेस में यह वो सारी खबरे हैं जुन पर आपको रखनी है नजनर वो ट्रिगर्स भी महतवपूर्ण है क्योंकि आक्शन और रियक्शन यहीं से आता हुआ दिखाई देगा धनिवा दर्मान पूरी डिटेल के लिए आए आज किमोडिटी बाजार की रणीती हम पहले समझेंगे और इन सब पर बात करने के लिए रणीती सुझाने के लिए ट्रेट बूल सेक्योर्टी के भाविक पटेल साब हमारे साथ शो में शामिल हो चुके हैं भाविक जी गुड मॉनिंग बहुत स्वागत है सर सबसे पहले तो कच्छे तेल पे फोकस क कर लेते हैं लगातार एक तरफा गिरावर्ट दिख रही अफकॉस शुकरवार को अमेरीकी जॉब स्टेटा के कारण थोड़ा सा रिबावनिंग अफेक्ट जरूर दिखा लेकिन ओवरॉल तो हम देख रहे हैं लगता साथ-ाथ हफतों से गिरता ही चला जा रहा है आज क्य है कि काफी ओसल्ड हो चुका है तो मुझे लग रहा है आज के दिन पी जो से फ्राइड को जो थोड़ा बहुत अपसाइड दिखा था अधिक हो ही कंटीनु रहेगा तो इंट्राडे आइधिंग अरूं 5900 के करिब डिसेंबर फ्यूचर अगर आता है तो बाई कर सकते है च कि एक छोटे रेंज का ट्रेड दिखेगा गोल्ड में क्या करना है हम देख रहे हैं कि गोल्ड एक बाद फिर से स्ट्रॉगल कर रहा है पिछला हफता शुरुआत तो हुई एतिहासिक हाई के बाद लेकिन क्लोजिंग ऑल्मोस्ट थीस में थीस डॉलर नीचे हुई है हाई कि गोल में कोई बहुत बड़ा उचाल देखने को मेलेगा कोई ट्रिगर्स भी नहीं है तो आधिक बेच के चलना चाहिए तो आरां 61,850 के करीब शॉर्ट कर सकते 61,950 के स्टॉप लॉस से नीचे कर टागेट सकते 61,600 का चांदी की बात कर रहे है तो चांदी में भी आज अगर थोड़ा पत ओपनिंग आता है पॉजिटिव तो बिकवाली करके चल सकते हैं तो चांदी में 72,800 के शॉर्ट कर सकते हैं 72,300 के टागेट के लिए और 73,100 का स्टॉप लॉस सकते हैं बेस में क्या रणनीती अपना है क्योंकि यहां पर गिरावट थमने का नाम नहीं ले रही है चाइना के कॉपर इंपोर्ट के नंबर आए थोड़ा बहुत सपोर्ट कॉपर को जरूर मिला शुक्रवार को लेकिन बाकि जुतने मेटल्स आप ले लिजए अलिमिनियम, जिंक लेड इन पर्टिकिलर, मल्टी मंथ लोज पर यहां ट्रेड होता हुआ दिख रहा है, क्या करना है? जिंक में मैं बिक्वाली की रणनीती रखूंगा, डिसेंबर कॉंटरेक्ट 218 के करीब, 215 के टागेट के लिए और 220 का स्टॉप लोज रहे था। ओके चलिए, तैंक यू सो मच भाविक जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कमाउटी स्पेस में कहा कहा है, कमाई के मौके रुपते, छोट इसे ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद जब लोटेंगे, ब्रोकरिज रिपोर्ट, सैनफ कॉसिक्पिटी, मार्केट वर्मॉरा थाइस, फ्लोरिंग ब्यूट फिल बनाने का लियो स्टाइए, बाद पित कफ को जो करता है नित्य खंड खंड असुद्धता का भाव भी इसको ना छू सके कभी ये जीव निया शक्ती है, इसमें ना अति शोक्ती है, ऐर्वेद का ये सार है आरोग्य का प्रका ये दिव्य है अमूल्य है पतन जली चबन थाश है मोधी सरकार की गैरंटी हर गरीब का मुफ्त इलाज 55 करोड लोगों को दी हर साल 5 लाख रुपे तक के मुफ्त इलाज की निश्चिन्त था हमारा संकल्ब विकसित भाग बेदाक चान ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मोरा मचा गया न्यूस्टाइल वर्मोरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल पतंजली हनी ने पास किये हैं प्यॉरिटी के सौ से भी अधिक इंटरनाशनल पारमीटर्स तभी तो बनाईए प्यॉरिटी में मेरा लीडर पतंजली हनी सौ में सौ वर्मोरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल वल्कम बैक आप देख रहे हैं पाप ब्रेक्फिस्ट आई एकुटी मार्किट की रणनीती समझते हैं सेंटर्म ब्रोक्नी के निलेश जैन हमारे साथ शो में शामिल हो चुके हैं निलेश जी गुट मॉर्निंग सर बताइए एकुटी स्पेस में कौन से सेक्टर या कौन से स्टॉक्स पर आज नजर रहे गया आपकी बिल्कुल देखिए फोकस लॉंग साइड में ही बना हुआ है लगातार और जिससे आप से हमने मुमेंटम देखा है तो मुमेंटम हमें एकुट करें कंटीनी होना चीए स्टॉक्स पर आज लग रहना चीए तो सीमें शेक्टर एज़ अच्छा लग रहा है उस स्पेस में से इंडिया सीमें यहां पर काफी अच्छा बिल्डप हमें लॉंग साइड में देखने को मिला था फ्राइड के सेशन में जहां पर मोर्देन एक काफी अची शॉट कवर स्टॉक्स पर आज बिल्डप के लिए यहां पर इंडिया सीमें में लॉंग पोश्य बना के चलता था इसके साथ साथ और अच्छे शॉट कवरी यहां भी देखने को मिली ती तो यहां पर खरिजारी करने की सला होगी जए जबली स्टील को उपर आट सो साथ आट सो बस यहां पर रखी चलना होगा ओके चलिए तो इंडिया सिमेंट वैसे तो हमने पिछले हवते देखा था एफ नो बैंड में था तो इंडिया सिमेंट कैश स्पेस पे नजर हम रखेंगे 271 के पास एंट्री 267 का स्टॉप लॉस 280 तक का लक्षे उपर बनता हुआ स्टॉक्स के तरफ तो विदेशी ब्रोकरजिस की नजर कौन-कौन से स्टॉक्स पर है पूरी डिटेल अर्मान के पास है अर्मान बताईए और्गनिस्टैनली की तरफ से कई सारी रिपोर्ट्स आती हुए दिखिए सबसे पहले एक्सिस बैंक पर रिपोर्ट है मेंटेन र जादा है मॉर्गर स्ट्रहिं मोटा से दर बंड़ ठोक हैं लिपोर्ट मेंटेन रंख रहे हैं इकवल वेट को पर टार्गट जो हैं मुझत लेक्ड़ा शुकर 252 स्की आसपास का सबाइक और रहा है उन्हें की श्यास डव सटील पर रिपोर्ट ठेख direct है में तेंडर रखरें रहे हैं अंडर वेट को टार्गेट कर रहे हैं जो कि मुझूद अभावगर आप देखें उससे काफी कम ही है और अंत में मौगन स्टैनली ही विपरो पर रिपोर्ट है मेंटेन रख रहे हैं अंडर वेट को और टार्गेट रहे हैं 370 का चलिए धन्यवाद अर्मान पूरी डिटेल के लिए लेकिन आए बात करत हैं NT Awards 2030 की जिसमें Zee Business ने धूम मचा दी, Zee Business को पांच कैटेगरी में अवार्ड मिले है, Zee Business के मैंजिंग एलता अनुल सिंगवी ने अवार्ड रिसीव किया, Budget Shining India को Best Promo की कैटेगरी में अवार्ड मिला है, यही नहीं, Daily News Bulletin में India 360 कैटेगरी को अवार्ड मिला है, Business Special Program अवार्ड मिला है, Tech Innovation in News Television में Budget Metaverse को सम्मान मिला है, तो एक नहीं, दो नहीं, तीन, तीन सम्मान Zee Business के खाते में आये हैं, और आपको बताते हैं कि अवार्ड मिलने के बाद Zee Business के Managing Editor अनुल सिंग्वी का क्या कहना था, आईए वो भी आपको सुनाते हैं एंटी अवार्ड यानि News और टेलिविजन के दुनिया के सबसे बहतरिन अवार्ड इसमें आपके चहते चनल Zee Business को एक दो नहीं, पूरे पांच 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 अवार्ड मिले हैं, जहां अलग-अलग के टेगरीज में सबसे बहतरिन अवार्ड मिला हैं, हमें West Creation Week की सीरीज के लिए जहां हमने आपको बताया है कि इंदुस्तान के बढ़ते हुए बाजार और इकोनोमी में किस तरह से हमारे इंवेस्टेंस पैसा बना सकते हैं, यह सबसे ज्यादा पसंद आया, हमारी प्राइम टाइम बुलेटिन राग को आच बजी, इंदिया 360 डिग्री, साफ सुत्री न्यूज वाली बुलेटिन, कोई आलतों फालतों की बहस नहीं, उसे भी बड़ा अवर्ड मिला है, एक अवर्ड मिला है हमें, बजट के दिन हमने जो प्रोम बनाया, शाइनिंग इंग जहां टेक्नोलोजी और ड्रों का इस्तेवाल करते जो प्रोम बनाया, वो बड़ा पसंद आया है, इसके लावा हमें एक अवर्ड मिला है टेक्नोलोजी की दुनिया में, मेटावर्स, इस पर हमने प्रयोग किया और वो भी काफी पसंद आया है, इसके साथ जी बिजिस को धेल सारे अवर्ड मिलें, इसके लिए मैं एंटी अवर्ड, उनकी जू चलिए तो यसी के साथ पाब रेक्फिस को भी हम यहीं पर राप अप करते हैं, लेकिन बने रहीएगा वी बुजिनस के साथ रेक्यों पार लेकर आएंगे ट्रीडर्स डायरी, जहाँ आपको मिलेंगे आज के लिए 20 दमदार ट्रेडिंग आइडियर्स प्रश्ट करने से पहले टेस्स तो कर लो मैडम पतंजली हनी का टेस्स हुआ है वर्ल्ड की रिनाउन लाप्स में और पतंजली हनी ने पास किये हैं प्यॉरीटी के 100 से भी अधिक इंटरनाशनल पारमीटर्स तभी तो बनाइए प्यॉरीटी में मेरा लीडर पतंजली हनी, 100 में 100 एर चेक कर, हाई होगा, क्या है? आप बीपी चेक कीजिए, हाई होगा, हाई बीपी से सीकेडी हो सकता है और उसके ट्रीटमेंट से आपका टोटल लाइफ सेविंग्स खतम ऐसे चाहिए ले लो, ऐसे चाहिए? Star Health Insurance, अपनी सेविंग्स को बचाईए Star Health Insurance के साथ The Health Insurance Specialist Prestonic Engineering Limited launches its IPO on SME Emerge platform Issue price of Rs. 72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11th December 2023 and closes on 13th December 2023 IPO lead managed by FinShore Management Services Limited तुम्ने नौकरी छोड़ दी, अब आगे क्या प्लान? अब फिल-time mutual fund distribution बेटा, इतने में घर कैसे चाहिए? पापा, मेरे पास 1,500 clients और नाए clients मिलते रहते हैं अब नौक ले छोड़कर फुल-time mutual fund distributor ही बनुटर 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 ही आप भी मेही तरह mutual funds distributor बन सकते हैं जानिये कैसे? अफडिकरिशुरू.com पर तो करेशुरू प्रेस्टोनिक इंजिनिरिंग लिमिटेड लांचे इस IPO on SME Emerge platform issue price of Rs. 72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11 December 2023 and closes on 13 December 2023 IPO lead managed by FinShore Management Services Limited क्या माडम कब से गंटी बजा रहा हूं माडम जल्दी हाथ साफ करो ना मेरे कु लेत रहा है एक मिन वाँ पिन नहीं लगा चोटी payments के लिए पिन नहीं लगा अचा है no pin for small payments अब लेट नहीं हो रहा है on phone pay UPI light अब लेट का ये सार है आरोग्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल्य है पतंजली चवन ख्राश है बेदाक चांड ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मोरा मचा आगया न्यूस्टाइल वर्मोरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल हानी बेदा पतंजली चवन ख्राश बेश कीमती जड़ी बूटियों से बना विश्व का सर्वश्रेष्ट चवन ख्राश प्रायूजक पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सर्च और पतंजली केशकांती एडवांस नए बालो गाए बालों को जड़ने वा असमे सफेध होने से बचाए। रोजगार के दमदार आकड़ों से शुकरवार को दोड़े अमरीकी बाजार डाव एक्सू तीस अंग चड़कर ग्यारा महिने की उचाई पर तो नाजडेक 65 अंको की तेज़ी के साथ आट महिने की उचाई पर हुआ बन। गिफ्ट निफ्टी 21,100 के पास सपाथ डाव फ्यूचर सुस्त निकाई में 500 अंकों का उचाब छे दिनों की लगातार गिरावट के बाद शुकरवार को कच्चा तील धाई पसेंट उचलकर 76 डॉलर के पास पहुचा सोना 50 डॉलर के अंदर 44 किलोमेटर पाइपलाइन रिप्लेस्मेंट के लिए ओएंजी सी से मिला 1145 करोड रुपए का बड़ा ओडर डॉक्टर एडीज को बच्चु पल्ली आरेंडी सेंटर के लिए यूएस एफडिये की तीन आपतिया जारी एक अक्टूबर 2025 से ट्रक ड्राइवरों के केबिन में आनिवार्य होगा एसी सडक परिवहन मंत्राले ने जारी किया नोटिफिकेशन जी बिजनिस की एक्स्क्लूसिफ खबर पर मोहर बीजेपी के विश्णु देव साय होंगे छप्तिस गड़ के नई मुख्य मंत्री बिजनिस स्पेशल हिंदी गोस तो वेल्ट क्रेशन वीक बाइचानल जी बिजनिस और अन्टी अवर्ड्स में आपके चहते चैनल जी बिजनिस ने मचाई धूम बिजनिस स्पेशल में वेल्ट क्रेशन वीक तो बिजनिस टॉक शो में न्यूस पर व्यूज और डेली न्यूस बुलेटिन में इंडिया 360 समेथ 5 कैटेगरीज में मिला सम्मान नमस्कार ट्रेडर्स डारी में स्वागत थे आपका मैं हूँ आपके साथ आशी शत्रवेदी और नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कुशल गुपता कारुबर या फिर यूरोप को और एशन क्यूज के लिहाद से भी निकाई में बहुत ही शांदार तेजी अभी बनती भी निज़र आ रहे है अलागि गिफ निफ्टी और मुस उसने के साथ करवार अभी करते वे आई जा रहे है बट अफकोस निकाई आप देखे अल्मोस साड़े 500 अंकों का दमदार उचाल अभी दिखाते वे नज़र आ रहे हैं लगबग 1.5% से जादा की तेजी है डाउ जोन्स की में बात कर रहा था तो वहाँ पर भी अच्छे कासे गेंस आपको शुक्रवार के सत अब बनते वे नज़र आये और भी आजे परसिंट के गेंस के साथ आपको करबार होता वा नज़र आ रहा रहा था एक वादी यूरोपेंड मार्केट्स भी नज़र डाले तो वहाँ पर औस तन यह जो इंडाइसे जे तीनों के तीनों हरे निशान में ही बंद होने में सफ अच्छे संकेत है एंड हमारी कैश मार्केट में तो एफाइस की अगैन खरेदारी का आखड़ा आया है करीबं 3600 करोड रुपे का कैश मार्केट में यहाँ पर खरेदारी आती भी दिख रही है तो जो फोमो वाली फीलिंग थी एफाइस की वो हो सकता है कि इस महीने आपक इस हफते हो सकता है कि आपको जादा से जादा खरेदारी भी देखने को मिले एफाइस की तरफ से तो ऐसी एक्सपेक्टेशन से आप देखना है कि क्या फाइनल फिगर आते हैं बड़ अफकॉस जो हमारे बाजारों के लिए क्यूज देख रहे हैं वो तो काफी बहतरीन सा काइडियास खरीदारी वाले हैं खबर वाले चुने लॉंग टर्म के लिए आज से कुछ स्टॉक्स हैं जो फोकुस इसमें लगातार बने रहते हैं और साथ में खबरों के लिए आज से टिकनिकल तौर पर भी लिस्ट को शामिल किया है सब कुछ बड़ी है यूज के मार्क है वो बता रहा हूं सुब्रो जहां पर आपको करनी चाहिए खरीदारी और जी बिजनिस की जो एक्स्क्लूजिव खबर ती इसको पर मौर लगती नज़र आ रही है कि जहां पर अगर आप देखे तो आगे जागा है ट्रकर्स के कैबिन में आपको अनिवार होगा एसी मिला है जहां पर कोच रूफ मांटेट एर कंडिशनर लगाने के लिए इने और मिला है और के वाइल्यू छोटी है लेकिन टेक्निकल्स काफी अच्छे और हमारी जो एक्सक्लूजिव खबर इसको पर भी महर लगी है तो इसके चलते हैं यहां पर आप करिए खरीदारी 465 के टागेट के रहे और स्टॉपलस रगाना आपको 445 रूपेटा बिलकुल तो हमारी बड़ी खबर पर मोहर लगती वी दिख रही है सरकार की तरफ से अब आप चारिक एलान भी कर दिया गया है तो एक मेंडिटरी यहां पर जो नोट आता हुआ दिख रहा है गवर्मेंट किया है बर अपकोस कैस सेग्मेंट में सबसे पहला कॉल मैंने लिया है फेनोलेक्स इंडस्ट्री स्पर फेनोलेक्स पाइप्स यहां पर आपको खरदारी करने की राय है दरसल यहां पर SBI mutual fund ने कई स्कीम के तहत लगबग आधे परसंट की हिस्सेदारी इन्हों ने खरीद आपको रखना है stop loss चलिए अब आगे बढ़ते है अगली category जो हमारी dedicated space की होती है और इसमें आज का जो futures है उस category में मैंने stock चुना है इंडिया cements का यहां पर आपको करकर चलनी है घरदारी दरसल cement stock तो वैसे भी focus में है हम लगातार आपको बताते वे नज़र आ रहे है काफी सारी चोटे मजौले cement stocks पर भी हमारी नज़र है बड़ अफकोस F&O ban list से यह counter बाहर होता हुआ दिख रहा है तो मुझे लग रहे है कि इस वज़़े से आज यहां पर again data space में अच्छी positions आपको बनने के लिए तयार है नई positions in fact मैं कहूंगा और इसी वज़़े से इंडिया cements मैंने इस stock को चुना है sector focus में है 280 रुपे का target बनाईए 271 रुपे का आपको रखना है stop loss 271 के stop loss के साथ यहां पर focus करके चल सकते है futures में खरीदना है IT pack में पसंद आ रहा है emphasis और पूरा nifty IT index अगर आप देगे तो technical तोर पर काफी मस्बूत नज़रा आता है और शोकिदरान याद आता है कि हम दोनोंने काफी निचस तोर पर लगातार खरीदारी के राइदी और और 2410 रुपे का आपको लगाना स्टॉक लोस तेजी बढ़िया देखने को मिल सकती है खरीदे ना खरीदे निफ्टी IT का चार्ट एक बार जुरूर देखेगा बढ़ते हैं options के और तो options के लिए आद से देखे एक टेक्निकली बड़ा ही perfect stock नज़रा है जहां पर आपको अ confirmation है कि जो छोटे समय का correction यहाँ पर आपको देखने को मिलता वैसी भी अगर आप देखे तो बड़ा high growth stock है काफी लंबे समय से चला नहीं है तो आशीज आप IT stocks की बात कर रहे थे और IT stocks में आप स्पेसिफिकली देखें तो हम शुक्रवार के सतर में भी लिंग करकर बता रहे थे कि यहाँ पर किस तरह से जो टीर तू कंपनिया है यानि की जो मजौली कंपनिया है वहाँ पर अच्छे गेंस देखने को मिल रहे हैं अब कॉस नतीजों का जो शुरुवात होता है उसमें major sector सबसे पहले IT counters का ही होता है तो expectations आगे यही है कि यहाँ पर आगे चरकर भी एक अच्छा का सा turnaround आप देखने को मिल सकता है तो उस पर तो focus करकर चलना ही है बट इंटरडे के लिहाद से HCL Tech पर आज focus करकर चलिए पॉने 3% तक की शांदा तेजी HCL Tech पर बनती भी नजर आई थी खरदारी करकर चलिए आज भी तेजी का momentum बरकरार रह सकता है 1370 रुपे का call option खरी दिये 355 रुपे के आज पर सुपलब्द है 50 रुपे का target बटाना है और साथ ही 23 रुपे का आपको रखना होगा stop loss तो बाद ये है डीटेल में स्टॉक्स और उनके लेवल्स के साथ पर आगया और भी categories बाकी है लेकर आएंगे एक छोटे से बेट के बादुद बेटाक चांद ब्यूटिफल फ्लोरे वर्मोरा मचा आगया बेटाक चांद ब्यूटिफल फ्लोरे वर्मोरा मचा आगया ब्यूटिफल फ्लोरे वर्मोरा मचा आगया प्रधान मंत्री उज्वला योजना के तहट 10 करोड ग्यास कनेक्शन हमारा संकल विक्सित भारा पॉलिटेक्स में फाइटिंग जाब की बेटिंग इंडस्ट्री की रेटिंग कब क्यूं और कैसे देखिए न्यूज लाइव सोंबार से शुक्रवार दोपहर तीन बच का चपन मिनट पर सिर्फ जी बिजनस पर Prestonic Engineering Limited launches its IPO on SME Emerge platform Issue price of Rs.72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11 December 2023 and closes on 13 December 2023 IPO lead managed by FinShore Management Services Limited देखो यार जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं पता नहीं कब फोटो पे हार चड़ जाए और फैमिली का फूचर बच्चों की पढ़ाई ये खत्रें पढ़ जाए तो आज ही पॉलिसी बजार से 1 करोड का टर्म लाइफ इंशॉर्नस कराओ सिर्फ 525 रूपे महिने से शुरू समय पर एडवांस टैक्स भरना है जरूरी क्योंकि इस से होती है विकसत भारत के निर्मान की जरूरत पूरी आपका अडवांस टैक्स देश के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने शिक्षा, सामाजिक योजनाएं वा देश की सुरक्षा और स्पेस कारिक्रम जैसे महत्तपूर्ण कारियों को अंजाम देने में काम आता है तो फिर अपने अडवांस टैक्स की जिम्रेदारी समय पर पूरी करें याद रखिए वित्यवर्ष 2023 के लिए 75 प्रतिशत टोटल पेअबल अडवांस टैक्स का भुकतान 15 दिसंबर 2023 तक किया जाना चाहिए कमपनीज, कॉपरेट्स या फिर सलरीड इंप्लोईज जिनकी TDS या TCS कटने के बाद भी कर देता 10,000 रुपय या उससे अधिक है तो फिर अडवांस टैक्स देना आवश्यक है प्रतिएक आयकरदाता एक राश्ट्र निर्माता अश्य दोश्वर्मा, Mutual Funds Distributor अरे सर जी, Mutual Funds वाले खुद ही कहते रहते हैं डिरेक्ट इंवेस्मेंट कर लो सारे डिरेक्ट इंवेस्मेंट करेंगे तो आपको कोन पुछेगा हम यहां क्यों बैठे हैं? गट्टी सिखने के लिए? सर जी, Mutual Funds का भी सेम फंडा है शुरुवात में किसी ना किसी को तो Mutual Funds की सारी जानकारी देनी होगी ना मैंने भी शुरुवात करनी है आप भी मेरे तरह Mutual Funds Distributor बन सकते हैं जान ये कैसे MFD करेशुरू.com पर तो करेशुरू अरोग्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल्य है पतंजली चवन्थाश है बेदाक चांद, ब्यूटिफुल फ्लोरिंग, वर्मोरा, मचा आगया न्यूस्टाइल, वर्मोरा टाइल्स, फ्लोरिंग ब्यूटिफुल बनाने का न्यूस्टाइल चलिए ब्रेके बाद आपका स्वागत है, बढ़ते हमारी अगली काटेग्रिया यानि टेक्नोपिक की तरफ कुशल बताईएगा बलकुल आशिश है, तो आईटे काउंटर्स पर ही फोकस है, तो और मेड़के आप आईटे कंपनियों में परसेशन सिस्टम से एक और ऐसा काउंटर है, जो मुझे काफी पसंद आ रहा है, यहाँ पर भी खरिदारी करने की राय है नसला कर आप देखेंगे, तो यहाँ पर शुकरवार के सत्र में अच्छे कासे गेंस तो आफकोस देखने को मिले थे ही, बट साथ ही अब यह बन रहे हैं, कुछ पोर्ट से आती ही दिख रही है, कि एनिसी के जो आईटी आम है, उसको हो सकता है कि परसेशन सिस्टम से आगे खरीदता है, तो मांकेट में रिपोर्ट से चल रहे हैं, हो सकता है कि इस वजह से इस रिउमर के बेसिस पे यहाँ पर आगे चलकर और खरदारी आपको देखने कमला है, आलगे कमपनी की तरफ से क्लिफिकेशन आया है कि वो स्पेकुलेशन पर जवाब नहीं देते हैं, बड़ अफकोर्स उन्होंने यह का है कि कमपनी लगातार यह उप्रचुनिटी खोस्ती रहती है, कि जहां पर उनको आगे चलकर आग भी जारी रह सकती है, और 640 रुपए यह आपके लिए आज का टार्गेट बनना चाहिए, टेकनिकल चार्ट के अधार पर 6400 रुपए का आपको रखना होगा, स्टाफ प्लास, अशिश आपके ले रहे हैं, तो कि स्टॉक चुना है, जहां पर टेकनिकल काफी मजबूत है, और टाइम हाई की क्लोजिंग देखने को मिली है, अन्डिस्प्यूटेट पारिमिटर है, काफी समय से आपको बताएं कि जो बड़े स्टॉक्स हैं, टेकनिकल अच्छे स्टॉक्स हैं, जहां पर आपको देखने को मिलती है, तब एक बड़ा लीप ऑफ ग्रोथ यहां पर आपको देखने को मिलता है, तो जेस डेवली स्टील करेंगे खरीदारी 880 रोपे के टागेट के लिए स्टॉपलोस रगाएंगे 820 रोपे का टेकनिकल चार्ट काफी शानबार, इसी की चलते हैं, यहां पर करने हैं आपको खरीदारी, अब बढ़ते हमारी अगली पिक पांच साल में अगर आप देखें तो कंपरी का मुनाफ़ा डीसेंट 20% CGR के गोच से लगाता और बढ़ता गया, यह अपने आप में काफी अच्छा है, इसी के साथ अगर आप देखें तो बोड ने तो लीस्ट विमानों की खरीद को मनजूरी दे दिये और इसी के साथ इ और अफकॉस यहाँ पर जिस तरह से खबरे आ रही है उससे भी कंपनी को काफी पॉस्टिविटी मिलेगी आगे चलकर चलिए, मेरी तरह से फंडापिक के लिहाँ से प्राइकॉल यह कंपनी मैंने चुनी है, यहाँ पर खरदारी करकर चलिए, ओटा एंसली स्पेस की कंपन और दूसरे ने जो खरीदा है उसमें गोल्मान सैक्स शामिल है और गोल्मान सैक्स ने लगभग 2.5% हिस्सेदारी प्राइकॉल में अब यह खरीदते वे नजर आ रहे है, 333 रुपे के प्राइस पर इन्होंने यह डील की है, 321 रुपे की क्लोजिंग आपको देखने को मि बट आगे चलकर अगर पुब्लिक की तरफ से भी एक्सेप्टेंस बढ़ती है तो यहाँ पर इनकी जो प्रॉडक्स हैं उसके डिमांड जो है काफी जादा बढ़ती भी नजर आ सकती है, रिटान और इक्विटी के लिहाद से भी तो हेल्दी 18-18% की ग्रोथ आपको देख सकते हैं अब जब निवेश करकर चल सकते हैं अब जब निवेश की बात निकली है तो यहाँ पर फंडामेंटली तो हमें जो स्टॉक पसंदाते हैं वो हम आपको बताते ही है साथ ही इन्वेश्मेंट की काटेगरी के लिहाद से भी लंबी अवदी के लिए SBI Life यहाँ पर खरदारी करने की राया है अगले एक साल में 1800 रुपे के टागेट्स भी अब यह दिखा सकता है बहतरीन पेरिंटेज तो हम है ही है इन्फाक्ट यहाँ पर जिस तरह का JV, SBI और साथी जो BNP, Paribas, Cardiff ऐसे हैं उनके बीच में यहाँ पर यह कंपनी बनी है और मुझे लग रहा है कि SBI Life आगे चलकर भी अच्छे खासी गेंज आपको दिखा सकता है अगले तीन-चार महीनों के लिए वह भी काफी शांदर हो सकते है क्योंकि Life Insurance पेस हम देखते ही है इस्टोरिकली जो GFM मन्त होते है जो फर्स्ट कोटर होता है कैलेंडर येर कोई भी कैलेंडर येर का मुझे लगा कि उस वज़े से यहाँ पर अच्छी खासी तेजी आपको देखने को मिल सकते हैं और FIs और DIs की तो क्या कहने है अल्मूस 40% की सेदारी FIs और DIs दोनों मिलाकर यहाँ पर होल्ड करते वे नजर आते हैं और जिस तरह से पेरिंटेज है तो आगे चलकर इनको अवरल अपने प्रोडिक्ट सेलिंग में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है तो अगली एक साल में SBI Life पर फोकस करकर चलिए अठारा सु रुपे के टागेट के लिए ख़दारी करिए बड़ी है स्टॉक बहतरीन अठारा सु रुपे के अच्छे टागेट SBI Life यह स्टॉक है जो रडार पर रखेंगे के दिवेश के लाज से मुझे पसंद है सरकारी कंपनी शिपिंग कॉर्परेशन ओफ इंडिया जहां पर टेक्निकल्स का सपोर्ट और फंडामेंटल स्टॉर पर भी अगर आप देखें तो भारत की वान अफ दब लाजिस शिपिंग कंपनियों में से एक है इनके पास कंट देखें प्राइस टू बुक का अकड़ा देखें अभी तक का डिविडेंट का ट्राक रिकॉर्ट देखें सब कुछ अच्छा है कमफर्टेबल हैं यहां पर आपको खृदारी करके चलना चाहिए 200 रोपे तक के जो टागेट से आपको देखने को मिल सकते हैं लेकिन स्लो म कि खबरों के लिए आज से मैंने चुना है मजगा और डॉब जहां पर अगर आप देखें तो जबी भी तेजी आती है सिर्फ और सिर्फ बड़ी तेजी आती है खबर आईए कि कंपनी को जो है 1145 करोड का जो है ऑर्डर मिला है जहां पर रिप्लेस्मेंट और है यह पर देखा जाएगा तो हो सकता है कि लगातार पिछले कुछ दिनों से जो यह स्टॉक चौपी रहा है आज यहां पर आपको देखने को मिल सकती है तो खरीदारी करेंगे टागेट है मेरे तरफ से 2120 रुपे का और स्टॉपलस लगाना आपको 2040 रुपे का बिलकुल तो ल अंबर एंटरप्राइसेज में भी आपको खरीदारी करने की राय है एक अक्टूबर 2025 से सभी N2 और N3 गाडियों में गाडियों के लिए जो ड्राइवर केबिन है उसमें AC अनिवारे हो जाएगा तो यहां पर जो ट्रक्स में AC अनिवारे करने की बात हुई ही थी पहले जो हमने आपको बताई थी और उस खबर पर महर लगती भी दिख रही है और अफकोस यहां पर जो सरकारी नोटिफिकेशन अब आता वा दिख रहा है आपको अंबर एंटरप्राइसेज की बारे में बताओं तो यहां पर भारत में यह स्लीकिस्ट रूफ मांटेड बस एर कंड रही है इंटरडी टारगेट के लिए 3200 रुपे के टारगेट बनार कर चलने हैं और 3060 रुपे का आपको रखना होगा स्टॉप लॉस तो चलिए खबरों के लिहाद से भी जो स्टॉक्स है वो भी हमारे पूरे हो गए है पर आखरी कैटिगरी माई चोइस की अभी भी बाक एलाई सी हर पल आपके साथ बेदाक चांद ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मोरा मचा गया निउस्टाइल वर्मोरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का निउस्टाइल हानी बेग मैं फूलों में बसा स्वाध हूं और मिलावट से आजाद हूं परिश्रम और प्रतिबद्धता हूं मैं प्रकृती हूं शुद्धता हूं मैं बूंद बूंद में दिखने वाली जतन हूं सतकुनों से भरा खरापन हूं खुदरत का अंश लेकर जीवन दाइनी बना हूं मैं पतंजली हनी हूं मैं किसान से तुकान तक बेदाक चांग ब्यूतिफुल फ्लोरिंग वर्मॉरा मचा गया वर्मॉरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूतिफुल बनाने का नियूस्टाइल Prestonic Engineering Limited launches its IPO on SME Emerge platform Issue price of Rs.72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11th December 2023 and closes on 13 December 2023 IPO lead managed by FinShore Management Services Limited Commodity Bazaar की हर ख़बर पर पारीक नगए ख़बर का ग्राउंड जीरो असर आसान भासा में हपते का पूरा Commodity Action टेजी मंदी से कनक्षन हर शुक्रवार शाम काड़े चार बजे सिर्फ जीविल मोदी सरकार की गारंटी सबका अपनी पक्के घर का सपना होगा पूरा चार करोड पक्के घरों का निर्मान हमारा संकर विक्सित भार क्यों हो गया जूट से सामना कौन सा जूट? तो इतने सालों से आपके जूट पेस्ट ने ओरल केर के बारे में बताया है तो फिर सच क्या है? ट्रूट पेस्ट पतंजली दंत कांती आयुर्वेद और साइंस ने मिल कर बनाया है इसे इसकी सोला जडी बूटियों से बिले आपके दातों और मसूडों को कम्पलीट ओरल हील्थ का सच बेदाक चांद ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मॉरा मचा गया न्यूस्टाइल वर्मॉरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल आपका स्वागत है बढ़ते हमारी आखरी कार्टिग्रिया नी माई चोईस की तरफ और यहां पर जो पहला स्टॉपर स्टॉप जहां पर अगर आप देगे तो खबरों का सपोर्ट है अगर आप देखे तो टेक्निकल्स काफी शांता लग रहे हैं शुक्रवार को भी मुझे आदा आता है कि इस टॉक में आपको बताया था यहां पर देखे गोड ग्लाम ग्रुप के साथ इन्होंने जो है कोलाबरेशन कर दिया यह एक कुछ तो मेकप बनाने का जो है कि इनका क पर भी ठीक ताक लग रहा और जो खबर आ रही है कि मैंडेटरी लिए आगे जाकर जो जूट की पैकेजिंग को सरकार बढ़ावा दे रही है इसका एक इंपाक्ट है तेरह सो वीस रोपे का तागेट बारा सो पचास का स्टॉप लॉस और आफ़ी स्टॉक में आई टी पर पिछले एक मेने का चार्ट स्रक्चर भी आप देखेंगे तो काफी शांदार अपमुब देखने को मला है चाट सीस रुपे से बढ़कर चुरावे सो रुपे के आसपास आ चुका है और फ़र तेजी के लिए तैयार हो रहा है चैयावे सो असी रुपे का टार्गेट बनाईए आज के लिए 93 रुपे का रखना है आपको स्टॉप लॉस दूसरा कॉल है इंडेसिंट बैंक पर यहाँ पर भी खरदारी करनी है पिछले 6 मीनों का चार्ट मुमिन देखेंगे या फिर वाई टीडी आप देखेंगे तो 13% से 23% तक की ग्रोथ आपको देखने को म करना है स्टॉप लॉस और आखरी गौल है चोला मंदल में इन्वेस्टमेंट और फिनांस पर यहाँ पर भी अन्वेसी का टेगरी का यह एक बहतरीन काउंटर है इसके पहले भी मैंने आपको यह काउंटर बताया है मोमेंटम काफी बहतरीन था शुक्रवार के 17 में क्या आप कैश का स्टॉक के में लिस्ट में सूबरो सेंफसिस के फूचर में करेंगे खरिदारी और समवर्दर्सन इंटरनाशनल 95 रुपे की कॉल ऑप्शन करेंगे टेक्निकली पसंदार है जेस डवलू स्टील ब्लू डार्ट में करेंगे फंडामेंटल तोर पर पर अच्छा संस्थागत निवेशक ने खरिदारी की है साथी फ्यूचर में इंडिया सिम्मेंट से या फिनो बैनलिस से बाहर आता हुआ दिकरा है साथी ऑप्शन कैटेगरी में एस्टील टेक काफी पसंदा रहा है चार्स टेक्टर पर भी बहतरीन मजबूती है और टेक समेट इंडिसिन बैंक और चुलमने इंडिस्मेंट फिनांस में आपको करकर चलनी है खरिदारी और इस सब में आज के लिए जो मेरा बेस्ट बिक बन रहा है वो है प्राइकॉल पर आटो एंसलिरी कंपनी है और अगले एक साल में कमफर्टेबली आपको 400 रुपे के टाग यह काफी जादा एहम हो जाती है कारोबार हफटी के पहले दिन काफी सारी सेंटल बैंकों की पॉलिसी भी आने वाली है इस हफते तो देखना होगा कि हमारे बाजार किस तरह से ट्रेड करते वे नजर आते हैं बट बहराल ग्लोबल संकेत काफी मजबूत है इन सभी संकेतो को किस तरह से आपको डिकोड करना है और कैसे रननीती बनानी है समझने के लिए सीड़े चलते हैं इस तेज शेर बाजार लाइब में अनिल सर और दीप के पास फिलाल दीप हमारे साथ जुड़े वे हैं गुड़ मॉनिंग कुशल गुड़ मॉनिंग आशीश जबरदस्त पिछले हफते का रहा हमारे बाजार रुख ले नए रिकॉर्डस लेकोर्डस आ रहे हैं गुलोबल मॉमेंटुम अभी भी बरकरार है तो कि या ये एक और रिकॉर्ड ब्रेकिंग हफता हो सकता हमारे बाजार रुख ले इस पर है फोकस आई आई करते हैं शुरुआ शेर झाल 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 गिफ निफ्टी 21,100 के पास सपाट डाउ फ्यूचर्स है सुस्त निके में साड़े 500 अंकों का बड़ा उचाल चे दिनों की लगातार गिरावट के बाद शुक्रवार को कच्चा तेल धाई परसेंट उचलकर 76 डॉलर के पास पहुंचा सोना पचास रुपे चड़ा चांदी सपाट मस्गाउं डॉक को समुद्र के अंदर 44 किलोमेटर पाइपलाइन रिप्लेस्मेंट के लिए ओएन जीसी से मिला साड़े 1100 करोड रुपे का ओडर डॉक्टर रेडीज को बचुपली आरेंडी सेंटर के लिए यूएस एब्डिय की तीन आपत्या जारी एक अक्टोबर 2025 से ट्रक ड्राइवरों के कैबिन के लिए अनिवारे होगा एसी सडक परिवाहन मंत्राले ने जारी किया नोटिफिकेशन जी बिजनस की एक्स्क्लूसिफ खबर पर मुहर बीजेपी के विश्णूर देव साहे होंगे 36 गड के नए मुख्यमंत्री बिजनस स्पेशल हिंदी गोज टू वेल्ट क्रेशन वीक बाइ चैनल जी बिजनस वाणने मैंनी कंग्राचुलेशन तो यू गाई आपके चहेते चैनल जी बिजनस ने बचाई धूम बिजनस स्पेशल में वेल्ट क्रेशन वीक तो बिजनस टॉक शो में न्यूस पर व्यूस और डेली न्यूस बुलिटन में इंडिया 360 समेत पाच काटेगरीज में मिला सम्मान नए हफ़ते के दमदार एक्शन के लिए हो जाई है तैयार दुनिया भर के बाज़रों से मिले जुले लेकिन थोड़े अच्छे संकेद और बारती बाज़रों में शुक्रवार को नए रिकॉर्ड बनने के बाद बड़ा सवाल ये कि क्या आज और इस हफ़ते फिर से दिखी के कुछ और नए रिकॉर्ड और साथ ही क्या खरीदारी के मौक हैं अगर हो तो शुवार बस इसी पर है आज का खास फोकर स्वागत है आप सबका शेयर वजार लाइब में नमसकार मैं हूँ अनिल सिंभी नमसकार मैं वो दिपांशो भंडारी अनल जी सबसे मुंबे में हो दिल्ली में हो और परदे पर हो परदे के पीछे हो सब की महनत का यह परिणाम है इन सब को बहुत-बहुत बढ़ाई आपने पूरे साल बर जो हार्ड वक किया उसका यह नतिजा है और सबसे ज़्यादा बढ़ाई हमारे दर्शकों को इनके प्यार और बरोस के कई माइने हैं एंटी और न्यूज और टेली विजन आवर्स जो आपके चाहते चैनल को मिला है इंटरस्टिंग चीज है कि बिजनिस के मामले में मार्केट के मामले में तो हम बहुत आगे हैं लगबखर आवर्ड शो से यह समझ में आता है लिग इन पांच आवर्स में क आवर्ड को लाकर एंकरिंग करवाने की कोशिश की ते पिछले बिजट पर हमने मेटावर्स की दुनिया में अगर जी बिजनिस जाएगा तो कैसा दिखेगा उस थीम को आवर्ड मिला है और मुझे खुशी इस बात की है कि जी बिजनिस नहीं सिर्स सुबह के मार्केट बै सारे चैनल पॉलिटिकल बहस करने में एक दूसरे की टांग खीचने में चीखने चिलाने में वीजी होते हैं तब जी बिजनिस आपको कंटेंट के लिया से एक शान्त और बहतरीन बुलेटिन देता है जहां न्यूज होती है व्यूज नहीं और वो बाजार को बहुत मेरे खाल से उस आवर्ड की एक बड़ी आहमेतर जो दर्शक सिर्फ जी बिजनिस सुबह देखते हैं मैं उनसे अनुरूत करूंगा आप जाकर शाम को बुलेटिन देखिए दो चार पांच दिन देखिए यकीन मानिये उसके बाद आप दूसरा चैनल नहीं देखेंगे ज्यादा खुशी जिस आवर्ड की एधिप वो है वेल्थ क्रिएशन वीक आपको याद होगा 23 मार्च 2020 को जब बाजार ने लोज बनायते हैं 7610 के और लोग उस दिन को पनोती डे के तोर पर मानते हैं और हमने पिछले साल ये का कि इसे हम पनोती डे नहीं हम वेल्थ बात कर रहे हैं कि ऐसे समय में अगर आप पैसा लगाएंगे तो वेल्थ कितनी बनेगी और वो थीम जूरी को बड़ी पसंद आई और वेल्थ क्रिएशन वीक को सबसे बैतरिन बिजनेस स्पेशल शोर का ओवर्ड मिला है तो ये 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 बहुत दिल के करीब वाला मामला है तो हमारे सभी दर्शकों का बहुत बहुत जहनेवाग एंटी अवर्ड उनकी जूरी और मेरी प्यारी टीम को बहुत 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 शुक्रिया और धेड़ो बढ़ाएं आपको भी आपकी लीडर्शिप आपके नितरते में हम देख रहे हैं इतनी सक्सेस नई उच्छे आ और उसके बाद कल में इंदोर था इंदोर में सी इंस्ट्ट की तरफ से दो प्रोग्राम थे सबसे बढ़ा बात जो मुझे लगी है कि दर्शक हमें इस लेवल तक प्यार करते हैं कि मतलब वही बढ़ाई मुझे बहुत लोगों ने वहां बढ़ाई दी और बढ़ाई कैसे देखने हैं आपके साथ ड्रोइंग रूम में नहीं सुबह की सब्सक्राइब करें सुबह का ब्रेकफर स्थार्फ के साथ हूता है मतलब वह प्यार है और इनदूर का प्यार तो गजब है मतलब बगिलिब नहीं करेंगे मेरा एक प्रोग्राम तो पहले से च्चीडेएल थ करने अरे वहाँ तो बोले सार एक गंटा मैंने का हाँ क्यों नहीं दीप एक या दो दिन के नोटिस पर पूरा ओडिटरिम फर्स सेकंड फॉर जैंप है यह इंदोर के लोगों का प्यार है एजी बिजिस के पर्टी सो इंदोर को बहुत बहुत धन्यवाद इंदोर के सी इंस स्रेस की तरफ से बड़ी क्रांती आने की तई आनी है तो मतलब जो इंट्रेस्ट है चाहे वो ऐसे लोग हो जो कह चुके कि हम तो मार्केट छोड़ चुके अब वापस कभी नहीं आएंगे या फिर बीस पचीस साल के यंग चार्टर अकॉंटेंट्स या बच्चे जो हो व तो आए तिंक फूचर ब्राइट है लोगों को पूरा भरोसा है एकोनोमी पर मार्केट पर पैसा भी बन रहा है तो मजा भी आता है तो बढ़िया है माहूल बहुत अच्छा है तो हेक्टिक वीकेंड के बाद फाइनली मजा आया हो चलिए तो सक्सेस्फुल वीकेंड रहा कुछ इंपॉर्टन ट्रिगर्स आज के लिए हफ्ते के लिए दिख रहे हैं फिरस पर भी चर्चा करते हैं त्रिकर्स दुनिया वर के बादरों से अच्छे हैं मेरे की बादरों में तेजी के साथ ही समापती होती दिखी सवासु अंक डाव तो लगवक साथ हंग नेस्टे का एक और बड़ा ओर्डर मीतावा दिखा है यह सारे के सारे ट्रिगर्स हैं आप लिए हमारा तो ओल टाइम फेवरिट है मजगाओं डॉक को जबदर तस परफॉर्मस दिखा रहे हैं यह हफता काफी इंपॉर्टन होने वाले आनल जी चार सेंट्रिल बैंक्स की पॉलिसी आरे यह कुछ और इपॉर्टन डेटा फॉइंट्स भी आने वाले हैं तो जब यह बताई है हमारे आर बिया ने तो मूड अच्छा कर दिया सारी चीज़े ऑन एक्सपेक्टेट लिया इंसाहीं GDP का एस्टिमेट भी बढ़ा दिया था गवरनर साब ने बट इस हफते क्या क हम लगाएंगे और जैसा अमेरिका बोलागा वैसा करेंगे देखो कौन किसके बोलने पर करता कोई दादागरी नहीं करने अपने हैं यह सही जाना है इंपोर्टन यह है कि हम सही डायरेक्शन में जाएं और इस हफ्टा में डायरेक्शन दुनिया से लेना है ठीक है ले ले अब पता जला कि दीप मिडविक सेशन वाली जो थीम लाए वहा है अमेरीकी फैड से लाए तो दूसरा यह कि कल वहांपे महेंगे के आखडी आने वाले वह इंपोर्टन अंक्रे क्योंकि उन आंक्रों के दम पर भी फेड अपनी कमेंटरी को थोड़ा कर सकते है फिक कर सकता है तो यह है फिर आईए तेरा तारी को फिर वो तो पॉलिसी आई जाएगी फेड की वो तो आईए इसके अलावा भी पीपी आई नंबर आने वाले हैं जीडिपी के नंबर यूके के आने वाले हैं ओपेक की रिपोर्ट है उससे जागा फरक नहीं बड़ागा लेकिन फिर भी यह दो बड़ी चीजे हैं गुरुवार को फेड की मेठा का हमारे लिए आएगा लिए गुरुवार को जो इवेंट से उसमें बैंक ऑफ इंगलेंड की पोलिसी है फिर से एसी की पॉलिसी है इन पर नज़र रहे हैं अमेरिका की रिटेल सेल्स के आंक रहे हैं वह भी बड़े गोर से देखे जाएंगे क्योंकि वह दिसमर महीने के शुरुवार को भी कुछ डेटा इंडरसल प्रोड़क्शन के अमेरिका के और चीन के आने वाले हैं तो यह पूरा हफ करें अच्छैन के और नज़र आपको वह सोच समझ के रखने कि रिस्क का है अब जसे के सिर्स के से होती है रिस्क कैसे होती है रिस्क लोंग साइट पर भी रोती है शुक्रवार को क्या हो शुक्रवार को ज़ोब डेटा है उमीद से बढ़ी है अब ऐसे देखा जाए तो उम्मीद से बढ़या हो तो अच्छे जोब से डेटा है, नोक्रियां बढ़या लग रही है, खुश हो जाओ, एकोनोमी मजबूत है, तेजी करनी चाहिए, मार्केट अग्दम से डिप हो तक, फिर जो रिकावरिया है, फिर सब चोंग गए, डिप होना सही था, डिप क्यों है, तो लोगों को लगता है, वो हायर फॉर लोंगर वाला मामला है, लंबे समय तक ब्याज़रें उच्छी रह सकती है, इस चक्कर में आपके बॉंड हिल थोड़े बढ़ गए, 4.2% के आसपास, 4.25% के पंदरा बेसिस पॉंड बॉंड हिल बढ़ गए, तो आइठी के मार मारकेट में कैसा है, खराब कबर है, तो तुरंट लेंगे, अच्छी कबर तो लेना ही लेना है, तो आइठीक अमेरिकी बादरों का जो मूर माह लडीब बहुत स्ट्रोंग है, और लगातार हम यही कह रहे हैं कि हमें तेजी दिखती है, अमेरिकी बादरों में, मैं तो अच्छी मजबूती के साथ, चारज़ाज़स के ऊपर ही है, तो यह भी अच्छी तेजी के लिए तैयार होता है, तो अमेरिका को लेके मैं पॉजिटिव हूँ, बुलिश हूँ, और मुझे लगता है, इवेंचुली डाओ 385049 की तरफ बढ़ेगा, नेस्टेक तेजी को ल अब मैं यहां पर सेज़ डेखते हैं, ने डोलर देखता हूं, दो डोलर बढ़ा है, ठीक है, कोई बार के, 20 गटा ना, 20 गटके दो बढ़ा है, तो तो चलता है, तो ओर ओर ओल, ग्लोबल मारकेट बढ़ेगा, कच्छा तेल, बॉंडिल और ग्लोबल मारकेट तीनों यह आ आपको दिखा रहे हैं, ग्लोबल मारकेट भी दिखा रहे हैं, नई रिकॉर्ड आपको फिर से दिखे, थोड़ा कंसॉलिडेशन में चले गए थे वेड़नेस जे थर्सडे को, फ्राइडे को रोरिंग कमबाक माने हैं, सेसर, देखो, फ्राइडे को जो कुछ हुआ बहुत अच्छा हुआ, और वो बहुत से लोगों को मतलब दिल के सुकून, दिल को सुकून देने वाला है मामला, क्यूंकि इस मारकेट में दो तिन तरह के लोग हैं, एक तो वो हैं जो मिटकेब स्मॉल केप शेरों की तेजी बरपूर चाहते हैं, जिसे मेरे जिसे लोग, एक लो के लोग वो हैं, जो दिल के सुकून के सामने ये चाहते हैं कि लार्ज केप तो बड़े ही बड़े, मिटकेब और स्मॉल केप भी गटे, तो एक सैडिस्टिक प्लेजर जो होता है न, वो भी चाहिए किसी को, शुकरवार को मारकेट ने वो भी आपको मोका दिया है, इनके बाद अगर एक दिन लाल निशान में, वो भी एक चोथाई परसें मुश्किल से, थोड़ी प्रॉफित बुकिंग उपरी इस तोरों से आई, वी चीज़ राइट अलसो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, बट ओवरवल मारकेट एक्दम बढ़िया है, अच्छे पो पुराने लाइफ हाई के लेवल पर, पुराना लाइफ हाई आपका सेंतालिस 261 था, सेंतालिस 306 का आपने बनाया है, शुकरवार को, लेकिन पुराने हाई पर जो आप बंद हुए है, मुझे रहता है कि बैंक ट्रिफ्टी कमाल करने को तयार है, और आज बैंक मजबूत है, जिस तरह से बंद हुए है, दूसरा, पिछले हफ़ते का अगर एक्षिन, पूरे मार्केट का आपको एक चीज में समराइज करना हो, कि क्या बढ़ा, तो आप सबसे पर एक ही कहेंगे कि बैंक, चुनाओं के नतीजों के बाद क्या बढ़ा, बैंक, जो तेज आपके खरीदें हैं भाई, लाइन लगा के, है ना, चार-चार गुना इनका रिटेल में भरा है, मतलब इस तरह की डिमांड है दीब, फ्राइडे की बल्डील देख लिए, फ्राइडे की बल्डील देख लिए, तो आई थिंक बैंक्स हैना, मजबूती दे रहे हैं और बैंक्स ज्यादा गटेंग नहीं, और अगर गलती से आपको सुछ शुरुआत होती दिखे हैं, बैंक निफ्टी है बैंक नीचे आते दि बिल्कुल दिल्ली जाए रहा सर ना हो, ऐसा हो नहीं सकता, और अच्छा दिल्ली का नौर्थ का इस वाव में जाने लाइक जगए है, मतलब ऐसी गुलावी गुलावी ठंडे चाहे हो देपर हो, बिल्वारा हो या दिल्ली हो, मतलब आपको शाम को बहुत एंज्योय कर सकत एक हलका सा वूलन कुछ पहन लें या एक हलकी पतली वाली जेकट डालें ज्यादा मोटी नहीं है, पहले मैं डरके मोटी लेके गया था, तो परसी ने चूट गए, उतनी ठंड नहीं है, ना ना एक सिंपल सा मतलब आप डाल दें, टेकशूट के उपर वाली इशेट होती ह आप ओफिस में पहन के बिसके हैं, हमारे दीप को बड़ी ठंड लगती है, पूरे नियूज रूम में जैसे ही बाहर निकलेंगे, ओट उतारेंगे और अपनी जेकट पहन लेंगे, दिन बार, पूरा दिन बार, बस वही वाली पहन के आराम से गुए है, बहुत बड़ी मो सर, सो बैंक हिस्ती, आज कमाल करने को ये भी तैयार है, चलिए बढ़िया सर, तो बाजार का मौसम भी बहुत ही बढ़िया है, बताएं सर, आज की स्रेटिजी के लिए सेटप है, पहले संकेत बता दूँ, ग्लोबल पोजिटिव हैं, एफाइस के भी पोजिटिव हैं, लो कोबल मार्केट सबस्टेबल है, कोई इकतवाली बात नहीं, शुकरवार को, जिसके आप जिकर कर रहते हैं, तीन बड़ी ब्लोग डील हुए है, इन तीन बड़ी ब्लोग डील में साथ हजार क्रोड का स्टॉक बेचे गया है, जेमार 4135 क्रोड, जोमेटो 1125 क्रोड, और 5 कितना क्या है, साथ ही आप इंडेक्स और स्टॉक फूचर में देखेंगे, तो अच्छा है नंबर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, साड़े 300 क्रोड के इंडेक्स फूचर करिए हैं, और सवा 200 क्रोड के स्टॉक फूचर करिए हैं, तो FIs और Local Funds के आँक्रे इसलिए मैं ठीक रखें, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं, अब आईए अगली स्टॉटी, गरियलूफंड और FIs के आँक्रे मिले जिले हैं, सपोर्ट लेवल से ही, पहले सपोर्ट लेवल से ही, खरीदारी शुरू कर देनी है, पहले सपोर्ट से, बायों डिप्स, एक टुकडे में न जितना जादा नीचे खुले होतना बड़िया, क्लियर है, क्या करेंगे फिर, जहां नीचे खुलेंगे, वहां आप खरीदेंगे, खरीदने के बाद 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 नया हाई बनाने को तयार है, आपकी इच्छा प्रबल हुई, आपका मनोबल मजबूत रहा आत्म बन तो जाएगा हाई, बस आपके अंदर जोश कितना है, वह वाली बाद, बैंक्स बहुत मजबूत दिख रहे हैं, नए ब्रेक आउट के लिए तयार होते दिख रहे हैं, और बैंक डिफ्टी 48,000 की तरफ तेज़ी से बढ़ने की तयारी करता हो दिख रहा है, यह क्लियर क पर 800 points मेरान साफ है, खुला है, अब यह सी सिचुएशन है, 100%, ऐसे थोड़ी मैं रोज स्टेटमेंट बदलता हूँ, बिलकुल 100%, 48,000 की तरफ रास्ता खुला हुआ है, साफ है, ठीक है, चलिए, बड़े levels को, मज़ा आएगा दीपाच की कमिंटर में, आपके लिए storage खाली म इतने कम level दीए ना, कि आप सोचें, मज़े ही आगया है, 20, 850, 20, 950, strong support zone, strong buy zone, इसमें ले लो, प्यार से, जब भी मिले, किसी से पूछना नहीं, कोई कुछ कहे, सुनना नहीं, मैं इंदर गया था तो, सबसे जाए सवाल मालूं किस चीज़ पर आते हैं, बहुत बढ़ गय अब ही भी आ रहे हैं, यही ही, तो मैंने का कि जो भी आपके दोस्त, रिश्टेदार, टीवी चैनल पर लोग, प्याहे में, और मैं बहुत बढ़ गया है, तो पहला काम आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप प्रोफिट बुक करेंगे, मैंने का जी नहीं, सबसे पहले आप उसका फोन नंबर ब्लोक करेंगे, और उसके बाद छे महने तक उससे बात नहीं करेंगे, मैंने का समख़ाई है, छे महने बाद तो मोधी जी की जिम्मेदारी ना, आगे एलेक्शन के रिजल्ट आ जाएंगे ना तब तक, हमार काम हो गया उसके बाद तो आपको बुद को अगली जेनरेशन के लिए और छे मेने भी नहीं होड करना रहे हैं ऐसे किसे तो छे मेने होड करो उसके बाद तो इलेक्शन के रिजल आएंगे आप कोई पता है फिर रखना है बेज देना है रिजल दे कि आप खुद ही समझदार है तो मेरा पॉइंट है कि हड़वर जल्व कि आप कौन से मार्केट में ट्रेड करते हैं अरे पचानवे पॉइंट मिटकेप इंडेक्स नीचे बंद हुआ है 1.500 पॉइंट मिटकेप पचीज दिन से बढ़ रहा है क्या ऐसा थोड़ी कि आप रोज लाल हरे में ही देखेंगे कभी लाल नहीं देखेंगे ये कोई तूटना कि इसको बोलते है इसको टूटना नहीं बोलते हैं तो आइटिंक बने रहें डटे रहें हडबड़ी और जल्दबादी बिल्कुल भी न करें क्योंकि पैसा होल्ड करके ही बनेगा यह तेजी का मार्केट है बुल रन है ट्रेड करने से ज्यादा होल्ड करने से प लेकिन ओने पोने दाम पर या हलका फुलका 10-20-25% प्रोफिट के लिए इसने बड़े बुल्मन में आ पाते हो तो फाइदे ही किया है अभी तो डबल करने के लिए आओ जब मार्केट खराब होता है धिला होता है तब 20-20% से खुश हो जाओ तो ठीक बात है तो आई थिंक बने रहें डेटे रहें चिंता ना करें ठीक है आईए बैंक निफ्टी में 20-850-2950 स्ट्रॉंग सपोर्ट जो ने 20-950 से ही शुरुआत कर लिए 20-850 आए तो और एड कर लिए दो टुकडों में खरीदिये ज्यादा खरीदा है तो 850-900-950 तीन टुकडों में बिंदास लिजे कोई टेंशन यह पिसले तीन दिनों का लोग 20-850 है इंट्राडे में तीनों दिन 20-850 स्ट्रेस किया तोड़ता नहीं वापस आ जाता है मतलब बहुत स्ट्रॉंग बाई जोन वापर निकल कर आ रहा है उपर 21-025 पार करते ही ब्लू स्काई जोन में ट्रे है तो मैं दे सकता हूँ 650-750 लिए जरूरत नहीं पढ़ेगी यह आपके लिए स्ट्रॉंग सपोर्ट जोनर 47303 का आपने हाई बनाया है 47350 राउंड फिगर में दिया है उसके उपर ब्लू स्काई जोन है 47500 तक पहुँचेगा आपने स्ट्रॉप्रोस को ट्रेल करते चले 100 50-500 जो आपकी इच्छाओ और खोल करके चले 4830 तक की टार्गिट की तरफ के लिए ठीक है यह आपके लिए बैंक्टिटी अर्टाल जार एक ही तरस में नहीं जाएगा हो सकता है वीक्ली एक्सपारिटी तक धिरे-दिरे बड़े चलेगा हो चलेगा लेकिन चलेगा ठीक हो पोजिशन कमी बनती है आज से बनेगी स्टोप लोस 20-850 बनता है इंट्राडे क्लोजिंग मैंने थोड़ा सा 50 पुइंट का कोईशन रखके 20-800 लिया है ठीक है बैंक निफ्टी इंट्राडे 47,000 लोजिंग 46,800 यह आपका स्टोप लोस है जिसको डीप लगाना है 46,800 लगा इंट्राडे क्लोजिंग स्टोप लोस आपका पैंट्राडे क्लियर है ठीक है नई पॉजिशन खरीदना है निफ्टी तुरंट खरीद ले ले नई तो फिर रेंज आपको दिए 20-850 पे लिए 20-950 पे लिए मैं तो लाल निशान में दिखेगा तो मैं खरीदने के राये द आपका इकमातर टार्गेट है और 20-25 पर करते हैं फिर आपको स्टोप लोस ट्रेल करते हैं क्योंकि उपर फिर कितना जाएगा पता नहीं अच्छा दूनों वज़े से पता नहीं दिप एक टो यह के डेटा भी कम है और दूसरा लेवल भी पहली बार लाइफ में आप पता नहीं डेटा ही नहीं है अब 21-100 के कॉल पर कितना 36 लाग क्या होता है मचर कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं ठीक है अब आईए बेचनी के राये अफसोस जो लोग बेचना जाते हैं उनके लिए मेरे पास में कोई डंग डंग की अच्छी स्ट्रेजी है नहीं फिर भी क इस नीचे भी पोने 200 पॉइंट की है और उपर भी वेसा है तो पोने 200 पॉइंट का टार्गेट है तो ओर ओल यह आपके लिए 20-850 तूटने पर ही बेचना वनता है उससे पहले नहीं ठीक है अब आईए बैंक डिटी खरीदना आपको बेस्ट रेंज खरीदने के लिए 46- 847,000 पर इंट्री मार लिए 46-800 आए तो और लिए दो टुकड़ों में फर्स क्लास नो प्राब्लम एट ओल इस्टॉप्रोस 46-650 का रहेगा टार्गेट 47-250, 47-302 चोटे टार्गेट 47-350 के उपर ब्लू स्काई जोन और आपको पता है यह आए गा नहीं तो एग्रिसीव ट ट्रेल करते चले, होल्ड करते जले, जब तक कि आपका इस्टॉप्रोस ट्रिगर ना हो लगे रहें, डटे रहें, बने रहें 48,000 की तरफ के लिए तो फिर मूव आनी है दीर है, एक्सपाइरी तक चलने दे, जहां ठीक लगे, या तो इस्टॉप्रोस ट्रेलिंग कर लिज है तो मुझे पता नहीं, अभी तो नहीं है, अभी तो नहीं है, ठीक है, जो लोग बेचना चाते हैं, ओके, एग्रिसीव ट्रेजर बेचे, यह 46,800 कर जीजिए इसको, 46,000 लिटल टू फार, यह जो बेचना कहा है, 46,800 टूटने पर, कल के, I mean शुकरवार के लोग, 46,793 के ह 800 समझ जीए, 46,800 को डिसाइसीव ली तोड़े, वहां बेचिए, 47,000 का स्टॉपनोस लगा है, टार्गेट 46, 750, 650, 500, 425 बस, इतनी ही टार्गेट है, इसके लिए करनी है, आपको भी क्वाली, अच टार्गेट सोड़े छोटे रखे, जरूत नहीं है, बहुत लोगों लगता मूर से नहीं होता है, मूर मेरा बराबर रहता है, और इसलिए लेवल्स भी जो डेटा मुझे देंगे, मैं वही दूँगा, अपनी तरफ से कुछ नहीं, अपना दिवांग नहीं लगाने का, और सबसे बड़ा मज़ी की बात ही है, कई बात लोग बोलते हैं कि मुझे पू मुझे नोटिस किया, जब जब मार्केट बहुत खराब होता है, आप खाने पिने की बाते ही जादा करते हो, अच्छा है यह तो हमें क्या फरक पड़ता है, कभी है जादा है तो, जब आप अनबाइस है, तब ही सही है, तो मैं डेटा को लेगा हमेशे अनबाइस रहता हू जो लेवल दिखते हैं, दस दिखेंगे तो दस दूँगा, चार दिखेंगे तो चार दूँगा, नहीं दिखेंगा तो एक ही नहीं दिखेंगा, आज यसे एक बिल्कुल नहीं दिया, जैसे निफ्टी में उपर का एक भी लेवल नहीं है, नहीं है तो नहीं है, बात बलरामपूर, नालको सेल, डेल्टा, इंडिया बॉल्स और जी इंटर्टेन्मेंट बैंड में बने हुए है, कोई इंपोर्टन लेवल सर वाइदकरवा के लिए इंपोर्टन लेवल से याद आया है, दो इंपोर्टन लोग मिलें मुझे, अच्छा, जी, एक मिले मुझे मैं अपने पिताजी को भेज़ूँगा, वो बहुत खुश होंगे, मैंने का जरूर, मैंने का क्या करते हैं, मैं एले में रहता हूं, लोस अंजलिस, अमेरिका में, और हम रोज आपको देखते हैं, मिड नाइट होती है, क्लूजिंग वाला शो हम आपका हमेशा देखते है और उसको सब याद है कि हमने कल क्या होला था, परसु क्या होला था, और उसके बाद जब मैं दिली से इन दोर आ रहा था, तो हमें तीन, देखके मझे बड़ी खुश हुए, तीन भाई एक साथ, उन्होंने कहीं मुझे सेकुरिटी चेक में देख लिया था, दूनते दून लोग एक भाई तीन तीन एक साथ ट्रेवल कर रहे हैं, एक साथ काम कर रहे हैं, देखके बड़ा नहीं और पूरा परिवार, फेज परिवार पुरा दिली का, अच्छा, अच्छा, हमारे तो सुबह से शाम यही चलता है, और बोले कि बनसल जी की बड़े करते रहे अच्छे से मुझा ओडर आते हैं, दर्षकों की तरफ और चेनल तो दर्षकों के लिए चला रहे है, बैंसल जी का बगवान बला करें, अपनापन है अतरा रहे हैं, और उनको समझ में आता है, कि यह यो हूमर है, यह नैच्रल है, यह प्यार है, वो लोगों पसंद आता है Anyway, so, levels बता रहे हैं, बाकी F&O data में कोई खास निकत कोई इसा है, कि किस जार के उपर निकल के नया हाई बनाएंगे तो थोड़ी शॉर्ट कवरिंगे, वो भी कोई खास नहीं है, ठीक है sir, आए फिर stocks पर focus करते हैं, धेरो stocks लेकर आए, अपके लिए, stock of the day कहां से करें शुर्बात sir? तीनों ही cash market stock से पहला है, सुब्रोस जहां पर अच्छी ख़बर हैं है, अक्टोबर दोजार पचीज से सारे कुछ special category के जो trucks हैं, उनकी cabin को AC करना अनिवारी कर दिया जाए, यह truck drivers के लिए अब air conditioning होगी, अच्छे से वो गाड़ी चला पाएंगे, 444 के stock trucks के साथ खरीदारी पहले साथ, पहली बार recommendation list में है, 603 के stock trucks से खरीदना है, 623, 630, 640 के target के लिए, weekend पे इन्होंने अपना एक पूरा investor presentation डाला है, exchanges पे और बड़ा गजब लिखाया दी, मतलब बड़े expansion plan company के board ने अपरूड किये है, दो अलग अलग जगे पे नई facilities इनके आ रही है, इन्होंने बड़े aggressive plans सके है, stock वैसे तो बड़ा run-up already दिखा चुका है, लेकि मुझे जगता है कि यह expansion plan approve होने के बाद stock में एक और बढ़ा तेजी बन सकती है, Lloyd metals, और वैसे भी global moon माहूल को देखते हैं, metal share थोड़े से बैतर होते हैं, sale, हिंदुस्तान, copper वगेरा, यह सारे मजबुती में आई रहे, यह एक stock है, जो कमाल कर सकता है, तीसरा interesting stock है, Sari Gama, पिछले हवते आपने देखा कि किस तरह से entertainment, media stocks में फिर से interest आता हो दिखा, सुर्कियों में भी रहे, यह stock भी अच्छे run-up दिखाता हो दिखा, 340-370 की एक बढ़िया महिने बर में इसने दोड लगाई है, कुछ बढ़िया breakout, अच्छी खरीदारी, delivery-based volume होते हैं, हमें लगता है कि यहाँ पर भी अच्छा interest investors की तरफ से आता हो दिखा है, 367, 367 के stock लोस से खरीदना है, 380, 380, 380, 388, 3 target के लिए सारे Gama में भी खरीदारी की जा सकती है, सारे Gama में भी कर सकता है, ठीक ह अब इसका सही भावश है, 3800 रुपए होना चीज़, 3700 रुपए, अगर split के परें, I think 2000 के आसपास कुछ split हुआ था है, तो ये अब उसके बाद भी देखे, effectively 3700, 3800 का दाम हो, कारवा सुने है, हाँ, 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 बहुत बदस्त है, बहुत बदस्त है, बहुत बड़िया प्रोडक्ट है, उनका, तो चलिए, ये हैं, आपके लिए तीन स्टॉक्स, सुबरो, लॉइड मेटल्स, सारे गामा, और कुछ और स्टॉक्स भी हो सकते हैं, नौ बजा अनल जी बताएंगे, और कॉंस स्टॉक्स उनके रेडार पर हैं, हाँ, हमारी टीम से भी कहां पर आज खबरों का अक्शन और ब्रोक्रेज रिपोर्ट की नजर, नुपर, साथी अर्मान और आशीश हमार साथ हैं तयार, नुपर मॉर्निंग करते हैं, आप से शुरूरात बताएं, आज की ट्रिगर सब खबरे क्या कह रही हैं, बल्कुल गुड मॉर्निंग, नती जो के साथ, फंड जटाने पर भी आज विचार होगा, तो यह इंपॉर्टेंट अनॉंस्मेंट यहां पर कंपनी की तरफ से आते हुए दिख सकता है, प्रोटीन इगर्न टेक्नोर्जी और एस के ऑटोमोटिव पर भी रखनी है, नजर क्योंकि तीस दिन वाला, पचास पर मिलाए ओफिस को इरकर इंटरनाशनल स्टॉक फोकस में आते हुए दिखेगा, खबरों के दम पर आज मैस्गाउंट डॉक पर रखनी है, नजर कंपने को ओन जी सी से करीबन 1145 करोड का एक बड़ा ओडर मिलते हुए दिखाए, तो यह स्टॉक भी फोकस में रहगा, बैंक आते हुए दिखाए, डॉक्टर रेडिस के लिए नेगेटिव खबर आते हुए दिखेए, जहाँ पर यूएस एफडिया ने जार्ज किये, फोंग 483 के तहित, तीन आपत्या यहाँ पर दिखी है, तो यह दॉक्टर रेडिस भी आज फोकस में रहने वाला है, टाटर मोट इन पर भी रहने वाला है, फोकस क्योंकि एक उक्टोबर से एंटो एंट्री गाडियों के लिए, ड्राइवर कैबिन में भी एसी अनिवार हो जाएगा, तो यह सारे स्टॉक्स भी आज फोकस में रहेंगे, तो ब्रोज जैसे कि सरबताई रहते हैं, आज स्टॉक ऑफ दे लेकिन उसमें एक और खबर आती हुदी कि जहां पर रेल्वे से 25 करोर का ओडर कंपनी को मिलते हुए दिखाए, तो फ़र्दर पॉस्टिव न्यूज है कंपनी के लिए, और लास्ट में आपको स्प्रिट कंपनी इस पर रखनी है नजर, यूएसल और एडिको के तान, जी अर्मान, मॉर्निंग, बताएं, आप कौन सी खबरे लेकर है, जी गूड मॉर्निंग, खबरों में, सबसे पहले, TVS मोटर्स यहां पर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यह TVS, पाचे, RTR, 160, 4RV, वो लांच होती हुए दिखिए, और यह तमिलनाडू में, एक्स शोरूम इसका 1.34 लाक रुपए है, परसेसेंट सिस्टम, यहां पर मीडिया रिपोर्ट में कमनी ने सफाय दी है, खबर क्या थी, खबर मीडिया रिपोर्ट में यह थी, कि NSC की जो ITM है, उसका याधिकरन करने के लिए बातचीत कर रहे है, उस पर कमनी ने कहा है कि कमपनी ऐसी खबरों पर टिपनी नहीं देती है, उसे के साथ साथ जब भी कोई ऐसा प्रपोजल जिसका डिस्क्लूजर दिया जाना चाहिए, वो आएगा तब उसका डिस्क्लूजर ओब्लिकेशन को पूरा किया जाएगा, DCB Bank, यहाँ पर बैंक से प्रेफरेंशल बेसिस पर प्रमोटर जो आगा खान फंड फर एकॉनोमिक डेवलपमेंट है, उन्हों को 60.6 लैक एक्विटी शेर अलॉट्मेंट को मंजूरी मिलती भी दिखिए, 137 प्रती शेर पर 83 करोड अलॉट्मेंट को मंजूरी मिली है, उस पर अगर आप देखें, तो फाउंडर प्रमोटर ने यहाँ पर लगभग 3 परसेंट जो की 4 लैक शेर है, वो हिस्सेदारी बेची है, उनकी हिस्सेदारी 24.7 परसेंट से गिरकर 21.6 परसेंट हो गई है, उसे के साथ साथ प्लास्टी ब्लेंड इंडिया यहाँ पर है, उनकी हिस्सेदारी 4.8 परसेंट से बढ़कर 5.3 परसेंट हो गई है, और यह साथ दिसम्बर को मार्केट के जरी, ओपन मार्केट के जरी बढ़ाते गए है, बल डील में GMR एरपोर्ट जिसमें सेलर्स के अगर आप नाम देखें तो वैरेनम इंडिया जहाँ पर 14 करोड एसन इंवेस्मेंट जहाँ पर 44 करोड एंड इंवेस्टर लगबख 7.5 करोड और डेकन वेल्यू जहाँ पर 5.5 करोड के आसपास शेल जो बेचते वे दिखे हैं, वह खरीदारी में GQG पार्टनर लगबख 9 करोड के आसपास, गोल्मेंसेक्स, गुनीस करोड, 9 मूराओं और स्टेचिंग डेपोजिट्री जिसी कमनिया जहाँ पर खरीदारी करते वे दिखे हैं, और महिंद्रा लॉजिस्टिक्स की बात करें, तो गौर्डमेंसेक्स यहाँ पर अगर आप बात करें, लगबख 6 लाग के आसपास शेल बेचते वे दिखे हैं, और अन्त में, काने अगरेबल रिटेल, यहाँ पर बोफा सेकुरिटीज ने 4.7 लेग के आसपास शेर्स खरीदें, धेरो ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी आने वाली हैं आपके लिए, और कई सारा फंड अक्शन भी वाया, आए, ब्रोकरेज रिपोर्ट्स का क्या कहना है, यह भी जान लेते है अगरेज ने वाया, ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी आने वाया, इस्तिफार देदी है, तो इसके बाद बॉंकें स्टानली की तरफ से रिपोर्ट आई, अंडर वेट की रिटिंग को बर करार रखा है, चार सो तेज का भाव, तीन सो सतर का तागेट है, और मान रहे कि यह माटर अफ कंसर्ण है, पिछले बारा महीन में आने एक साल मगर आप देखे तो टॉप लिवल पर काफी रिजिगनेशन आएं, तो इसका इंपक्ट लार्जर डील्स पर यहाँ पर देखने को मिल सकता है साइंट, यहाँ पर रखेएगा फोकस क्योंकि मौगन स्टानली की तरफ से रिपोर्ट आई है, अनिलिस्ट मीट के बाद यह रिपोर्ट आई है, जहाँ पर टागेट प्राइस देखे, 2000 से बढ़ाकर 2300 रुपे कर दिया है, 1950 रुपे का भाव है, और मान रहे कि ग्रोथ यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिल सकती है, कैस्ट फ्लोज इंप्रूव हो रहे है, कंसिस्टेंसी के साथ अगर आप देखे तो जो पे आउट रेशियोज है, यहाँ पर भी इंप्रूवमेंट नजर आएगा, कोफोर्ज, जेफरीज करीदारी के राएदे रहे हैं, टागेट प्राइस इन्होंने 6250 से बढ़ाकर 6580 कर दिया है, 5783 रुपे का भाव चल रहा है, और यहाँ पर भी देखे मैनेजमेंट की मीट होई है, उसके बाद मान रहे हैं कि आगे तीन से चार साल में जो मार्जिन्स एक्सपांशन हैं, आपको करी 152, 300 बेसेस पॉइंट के आस-पास देखने को मिल सकता है, लेकिन जो ग्रोथ रहेगी वो लोवर एंड रहेगी गाइडेंस पर, आक्सेस बैंक मॉगन स्टाली ओवर वेट की रिटिंग को बढ़कर रहा है, लक्ष 1275 से बढ़ाकर 1450 रुपे कर दिया है, कोटक मेंदरा बैंक यहाँ पर मॉगन स पचास कर दिया, स्टॉक चल रहा, 1509 रुपे पर, और सारे गामा जहां पर, MK की तरफ से काफी अच्छी रिपोर्ट है, कवरेज की शुरुआत की गई है, 371 रुपे का भावा है, 465 रुपे का टागिट दिया, और मान रहे हैं कि कंपनी जो है, नए अक्विजिशन कर रह के रियल एस्टेट सेक्टर के उपर भी रिपोर्ट आई है, जहाँ पर DLF पर इन्हों ने ओवरवीट की रेटिंग को बरकरा रहा है, और जो लक्ष है वो 550 से बढ़ा कर 770 कर दिया है, स्टॉक चल रहा है, 650 पर लेकिन ओबरोर रियाल्टी यहां पर इने कुछ कुछ नस कर दिया, 1930 रुपे का भाव चल रहा है, प्रेस्टीज से पर ओवरवीट की रेटिंग है, 524 से सीधे लक्ष को एज़स्ट करकर 1300 कर दिया है, 1186 का भाव चल रहा है, माक्रोटेक डेवलपर इकुल वेट की रेटिंग है, लक्ष पांच सो बहतर से बढ़ा कर 960-918 रुपे का भाव है, इसके अलाबा मौगन स्टाइनी ने स्टील स्टॉक्स के ऊपर भी रिपोर्ट निकाली है, जीएज़ डबलू स्टील पर अंडर्वीट की रेटिंग दे रहे हैं, लक्ष 585 से बढ़ा कर 620 कर दिया है, टाटा स्टील पर इकुल वेट की रेटिंग है, लक्ष 80 से बढ़ा कर 85, जीएज़ पील पर अंडर्वीट की रेटिंग है, लक्ष 500 से बढ़ा कर 525 कर दिया है, माक्स हेल्थ केर, यहाँ पर जीपी मौगन ने न्यूटल की रेटिंग दिया है, छेसो बीस रुपे का टागेट दिया है, इसके बाद जेफरीज भी खरीदारी की रिपोर्ट आई है, जहाँ पर जो टागेट है, 952 से बढ़ा कर 954 कर दिया है, खरीदारी की राय के साथ, यह मान रहें कि जो जेनरिक कारोबार है, जेनरिक मेडिसिन का, इसमें मार्केट चार गेन हो रहा है, इसके चलते हैं, यहाँ पर टागेट प्राइस इंक्रीज किय पर टागेट है, तो यह है, आपके लिए सारी की सारी रिपोर्ट जहां पर दिखीएगा, आज भरपूर एक्षिन आई है, इसी एक्षिन को बढ़ाते हैं और वक्त है, हमारे सबी महमानों से मुलाकात करने का सूमवार की सुबह आपके लिए आ रहा है, पिक ऑफ दे वीक हफते की शुकात में फिर से गोल्ड मेडलिस, बंसल जी हमारे साथ है, इस वक्त बंसल जी सूप्रबाद, आप पिंग टाइम में बहुत ही, मतलब इतनम फ्रेश फ्रेश अच्छे नजर आ रहे है, वैसे बड़े कोंट्रास कलर है, ग्रे सूर, डार्क ब्लू शर्ट और प गुड़ मारे सकते हैं, और पिंग विग बंदग में सब को अच्छे है, युण नजर है, आपने जी पुर्ण में आपको बिच्छ और यह पांच पांच अवार्ड मिलें, और आपने आपने अटी मेरा टूट ने पर जब आफने लिग यूथ, पुरा इंगिलिश में मतलब की ट्विटर के ओपर सुबह मौर्णी वाली इंग्लीश में उसमें भी एक छोड़ी सी गलती हो गई मतलब की किसी ने ट्विटर पे तो डाला नी मेरी वाइफ नहीं मुझे बताया कि इसमें गलती है तो मैंने का भईया आटो करेक्ट हो जाता है यह तो उसके अंदर मेहनत मैंने पूरी करी थी और कल मुझे एक ची समझ में आई जैसे आयम मैरी तू चार्ट पेटरंस ना तो यूर लव और यूर रोमांस पूर मतलब के अवार्ट इस गूइंग अनिल जी बहुत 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 दन्यवाद आपके शुबकावनाओं के लिए बताएं सरम हथे की पिक अनिल जी हाफते की पिक है इंडस टावर इंडस टावर पर खरीदारी की राया है टेक्निकली नीचे में अच्छा बेस बना हुआ है खास बात क्या है नीचे में 180 182 एक अच्छा सपोट है तो 182 का उंट क्लोजिंग डिसिस लगाएं स्टॉप लॉस दो साथ के आपके लिए खरीदारी किये हिमाशी गुपता साथ सूपरभाद आपका भी स्वागत बताएं सब्सक्राइब को सूपरभाद अनिल जी पहले तो बहुत मैंनी मैंनी कंग्रेटुलेशन्स जबरदस एक बार फिर से और सेजन में आपने इंडलब चारों खाने जित करके ब इस तरह कि जो कभी-कभी मोवमेंट्स होते हैं तो कॉंफिडेंस और बूस्ट होता है थोड़ा आपको हमारे पैनल के सभी सब्सक्राइब को बहुत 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 धन्यवाद यह सारा काम एक ऐसी टीम का है जो चाहे पैनल पर हमारे एक्सपर्स के तोर पर हमारे एंकर्स और चाहे पर्दे के पिछो सब मिलकर जो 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 और लगा रहे उसका असरा आप देख रहे हैं तो धन्यवार्द आहिमांची जी आपको भी कुनाल जी राके जी जी जैन साब और बाकिया वारे जितने एक्सपर्स और जुडने वाले हैं पैनल पे जुड रहे ने जुड मुझे लगता है कि इस हफते बैंक्स में PSU प्राइविट बैंक सब में एक अच्छी तेजी एक्सेंड हो सकती है बैंक मिल्टी की तरफ से एक अच्छी मूव देखने को मिल सकता है तो मुझे लगता है कि इस हफते मुझे लगता है 650 रुपे के हफते बर के लिए राई हमान्शुजी की खरीदारी की जिन साब भी आ चुके लिए उनसे पहले कुनाल जी हमारे साथ है प्रियार सूप्रभाद कुनाल जी स्वागतम बताएं सर पिक ओफ दर वीक आपने भी कुछ त्वीट तो किया था मुझे आपका ट्वीट तो मैंने लाइक भी किया था सुप्रभाद अने जी सुप्रभाद धिपांशु अने जी सबसे पहले तो अने जी आपको धेरो शुब कामना है और अने जी एक बात से दो गई है विससे जी कि आप चीजों को सभाल बड़ी अच्छे तरह लेते हैं पांच-पांच अवार्ड अने जी दोनों हाथों में आपने कैसे समाए हैं ये अपने आप में चबतकार है अने जी तो मैं देख रहा था आपका वीडियो अने जी एक बात ये बताईए जैसे हम ये आसकर और ये फिल्म फेर इत्यादी के अने जी आवार्ड फंक्शन्स देखते हैं तो वहाँ पर लंबी सी लोग स्पीच दे पिल्ली में मुझे तीन महनु भाव़ गुरुब्ली में मुझे तीन महनु भावव मिले और वो बूले कि बहुझे जो आप बंसil जी के खिचाई करते रहते हैं, बाकि सारे पैनल के जो लोग हैं उनके साथ में जो आप मस्तिम जाकर चाहिए, और खास दोर से बंसल की जी कि जिए ज़्यादा खिचाई करते हैं, वो उन्हों स्पेशल मेंशन करते हैं, बलाई कि उसको बिल्कुल भी बंद मत कीजिएगा, उन् जी कुनाल जी तब बनसल जी ठीक रहेंगे बिलकुल बिलकुल बनसल जी के घर से पिर रिक्वेस्ट एक कुनाल जी बोले तो मानना पड़ेगा बनसल जी आपके घर के जो आदेश हैं उनका पालन किया जाए ना अनिल जी पालन किया जाए निल जी ये खचाई निल जी प्यार है और मैं इसको अनिल जी मतलब की लग अच्छा लगता है अनिल जी और दूसरा अनिल जी आपका तो शडियूल दिली का काफी टाइट था रात को दस बजे रातरी आप फ्री हो ए अनिल जी मेरी कुछ अनिल जी लोग वाइफ को विश्क करने लग गए हैं अनिल जी मेरी मदर-इंलोग की यंगर सिस्टर मतलब की शी केम लंडन तो अनिल जी उनकी वज़ा से मैं आपको दर्श बजे पहुंच नहीं पाया आपके पास अनिल जी मैं डेफिनेटी पहुंच था अनिल जी बहु चुना है MGL को MGL में हमने एक बड़ा ब्रेकाउट थर्जडे को आते हुए देखा फ्राइडे को कुछ सुस्ती थी लेकिन ट्रेंड बहुत स्ट्रॉंग है बड़ा ब्रेकाउट चार्ट पर आया और काफी बड़े लेवल्स के उपर अब ये स्टॉक ट्रेड करने लगा ह तो मुझे लगता है कि इंस तरो पर इसको बाय करके चले काफी बड़ा एक अपसाइड इसमें मुम्किन है 1140 रुपे के आसपास एक स्टॉप लोस रखने 1140 का पहला टार्गेट स्टॉक के लिए 1190 का तो 1190 रुपे का पहला टार्गेट और इवेंचुली 1225 रुपे के ट खरिदारी करने के लिए आपके लिए कुनाल जी की तरफ से आती हुए आए जैन साब को अभी बहुत बहुत स्वागत है जैन साब सूपरभाद बताएं से इस हफते आपकी पसंद का शेयर यस फरस्ट आपके लिए तो रूटीन हो गया हर विकेंड पे कोई ना कोई देख अनि एक्चुली कोशिश भी किती कि इसे बाहर निकाल के लाओ पर हो न पाया है और मजे की बात के मेरे पास मेसेज़े आगए कि अनिल जी हाई वे से जाए बाइपास से जाए बनों बाइपास पे चलेंगे आप स्वागत करने जाएंगे और गजग लेके जाएंगे मैं अनिल जी आपको आपको पांच साल में इतने सारे आवर्ट जिते हैं और 5 जो हमारी वीवर्शिप है मतब कहां 15 परसेंट से 85 परसेंट वी जाएंगे जाए तो मुझे तो लगता है कि अनिल जी चलता रहा कि winning आवर्ट और एक ही हाट कितने बाट मैंनों इसफी जीन के लिए टा कि एक साथ भूलाने पड़ने सांटे उपाट बहुत शुक्रिया बाहुत गता हुँ अनिल की काफी सारे पिक्स जेनरली रहते हैं मेरे, पहले तो मैं वीकेंड पे जो शो था फ्राइडे वाला, उसमें मैंने तीन पिक्स जो दिये थे उनको एक बर रिपीट कर दूँ, तो इंट्राडे पिक के तौर पे हमने कोफोर्ड दिया, IT स्टॉक्स अर डूइंग वेल, लार्ज केप बैंक्स के जाथ, IT स्टॉक्स भी बढ़िया करी रहते हैं, फ्राइडे के दिन हमने देखा, सूरिया रोश्री को हमने पोजिशनल पिक के तौर पे दिया, और ग्राइंवन लॉटन दिया था, लॉग टर्म पिक के तौर पे, फिर हम लोग एक में वीकेंड ब तो यह सारी पिक्स को एक बार, मैंने सोचा कि एक बार बताया जाए, तो सैटरेड़, संडे के दिन जो काम करते हैं, और अब अब अबराल मुझे लगता है कि बैंक्स विल डू वेल, तो HDFC और ICS यह तो बढ़िया रहेंगी, और होटेल वाले स्टॉक्स बढ़िया एक डिस्क्लेमर के साथ दे रहाओ कि यह स्टॉक्स आगे पिछ इतनी बार डिसकस किया, तो जेनरली हमारे इंडिपेंडेंट फैमली मेंबर्स और सारे क्लाइंस के पास भी हो सकते हैं, तो आप अपनी भी रिसर्ट जरूर से करें, कोई भी ट्रेड करने के लिए, तो यह नाया-Stocks of the day निया रहा है, नाया-Stocks of the day, और भी जादा, एले-Headlines? पावर्ट बाई L.I.C. हर पल आपके साथ को पावर्ट बाई बैंक आउफ महराष्ट्रा एक परिवार एक बाई रोजगार के दमदार आंकोडों से शुक्रवार को दोड़े अमेरीकी बाजार डाउ 130 हंग चड़कर 11 मेनी की उचाई पर नाजडिक पैंसर टंगों की तैजी के साथ आठ मैने की उचाई पर हुआ बंद गिफ रिफ्टी 21,000 पिच्चतर के पास सपाट डाउ फ्यूचर सुस्त लेकिन निके में 500 अंकों का उच्छाल चे जुनों की लगातार गिरावट के बाद मजगार डाउ को समुद्र के अंदर 44 किलोमेटर पाइपलाइन रिप्लेस्मेंट के लिए जीसी से मिला साड़े 1100 करोड रुपे का ओडर डॉक्टर रेडीस को बच्चुपली आरेंडी सेंटर के लिए यूएस एव्डेस से मिले तीन आपतिया एक अक्टोबर दोहजार पच्चीस से ट्रक ड्राइवरों के कैबिन में अनिवारे होगा एसी सड़क परिवाहन मंत्राले ने जारी किया नोटिफिकेशन जी बिसनस की एक्स्क्लूसिफ खबर पर मुहर बीजेपी के विश्णु देव साय होंगे 36 गट के नए मुख्य मंत्री आज मध्य प्रदेश के सीम पर हो सकता है फैसला बिसनस स्पेशल हिंदी गोस्टू वेल्थ क्रेशन वीक बाई चैनल जी बिसनस और मौना मैंनी कंग्राचुलेशन तो यू गाई एंटी अवार्ड्स में आपके चाहते जी बिसनस ने मचाई धूम बिसनस स्पेशल में वेल्थ क्रेशन वीक तो बिसनस टॉक शो में न्यूस पर व्यूस और डेली न्यूस बुलेटन में इंडिया 360 समेत पाँच कैटेगरीज में मिला सम्मान प्रस्तुत करता पतंजली 54 बेशकींती जड़ी बूटियों से बना विश्व का सर्वश्रेश्ट 54 प्रायुजक पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सर्च और पतंजली केशकांती एडवांस नए बालो गाई बालों को जड़नेवा असमे जाए हफटे की सुछ शुरूआत के है संकेत गिफ्ट निव्टि से दुनिया वरके बारों से अच्छे संकेत बारती बादर ने शुक्रवार को बनाए नया लाइफ आई देखते आज के सेशन में सुछ शुरूरात के बाद कितनी एक्षिन में आते हैं बाजार सब्सक्राइब नमस्कार मैं हूँ अनिल सिंगी और नमस्कार मैं हूँ दिपांशु भंडारी तैयार हो जाए एक्षिन पैक्स हफ्ता दिन हमारे बाज़ार के लिए हो सकता है सुप्रभाद सुमिजी बताना है आपको पिक ओफ दे वीक सबसे पहले तो आपको पाच पाच अवोड के लिए बहुत बदाई और अगली वारा पांच नहीं दस अवोड आप लाए एक साथ यही शुपकामना के साथ शुरुआ करते हैं आज के सुमिजी की सभी देश्वास आपको पिस अबहुत नहीं है और वजन भी अच्छा खास अधाया तेजी का बना हुआ है ताइटन यहां से और उपर का मुव दिखा सकता है चाथी सो तीस के पास थाटी सिक्सिक्स तर्टी के पास इसमें खरदारी करके चलने का सला रहेगा पैती सो असी पैटी सो नब् तो पैटी सो असी के नीचे में स्टॉप लोज बनेगा उपर में 3700 रुपए 3725 रुपए यह लेवल उपर में देखने को मिल सकते हैं तो टाइटन में खरदारी करें कोई भी डिप आता है तो पैटी सो असी के स्टॉप लोज से 3725 के टागेट के लिए पर पेटन पर करनें कर दे रहाया है तैम इंग दे के समा अस्तुनीख चल पा रहा है इसके लिए थोड़ी इंकौईरी करने पड़े है गंती बजी तब सुमिजी रुखे या सुमी जी रुके तब गंड़ी बले थी लेकिन हुआ दोनों एक साथ यह मैं पता है और लेकिन दोनों एक साथ नजर नहीं आ रहे हैं एक उत्तर तु दूसरा दक्षिन है मतलब यह वह राजिनिती वाला उत्तर दक्षिन है इस इस फ़ा मार्केट वाला सौथ वर्स आज करें कहां उत्तर दक्षिन चलता है बरोसा नहीं है कभी वी शाम को आए जर्नल न्यूस चैनल सब्सक्राइब निशान में हैं निफ्टी दीब बताएंगे कहां खुलें कमोडिटी और करेंसी बाइब रुपे पर रखनी है नजर क्योंकि रियल पॉसिबिलिटी है कि आज फ्रेश लो शाहद आपको रुपे पर लगते वे दिख सकता है फिलाल एकदम फ्लाट आपको में जरूर दिख सकता है 6000 के नीचे ही है कच्चा तेल हाला कि आज सुबा आप देख रहे हैं आधे परसंट की खरिदारी आती वे दिख रही है नाच्छल गैस में चार परसंट की बड़ी गिरावट है वहाँ पर प्रेशर आ रहा है यह अच्छी बात है वह भी विंटर सी सब्सक्राइब अच्छन नहीं है तो ठीक ठाक संकेते कमोडिटी बाजार से कुछ खराब नहीं आ रहा है बस रुपे पर रखनी है नजर अगर थोड़ा यहां से कमजोर होता है तो नए लोज आपको आत्र वे दिखेंगे आए फोकस करते हैं आज के टॉप 10 स्टॉक्स प लिए पार्ट रिप्लेस्मेंट करने के लिए और मजगाउं दोग के हाथ में लाए स्टॉक अफड़ डे में सुब्रोस की तौन जी ने बात कर दी साती अंबर एंटरप्राइज और सारे सीवी बनाने वाली कंपनी टाटा मोटर्स अशोक लेलेंड आईशो मोटर्स यहां यहां पर इन्हों ने एक एक्सो साथ सिसी की बाइक लॉंच किये तमिलाडू में इसकी प्राइस एक्स शोरूम एक लाग चोंतिसे जार उपर है डॉक्टर रेडीज खराब खबर इनके लिए हाईदरबाद की बाचोपली आर एंड यूनिट में एक प्री अप्रूवल इ की गई हैं पिसले हफते हुआ था यह जांच ओके लॉइड मेटल सेने एनर्जी लिमिटेड इस कंपनी के लिए एक अच्छी ख़बर बोर्ड से 21,000 क्लोड आयन और मानिंग की किशमता विस्तार को मिली है मंजुरी और सारका सरा जो विस्तार होगा इंटरनल अक्रोल खु इसको लॉंच कर रहा है फिलाल सिर्फ दो स्टेट से शुरुवात करेंगे गोआ और महाराश्या फिर देखते हैं किया रिस्पॉंस विलता है बट इंटरेस्टिंग खबर है इस पूरे स्पेस के लिए और यहां पर मॉर्गन स्टेनली की तरफ से आया है डाउन गेर्ड वह भी डवल वाला लेकिन हाला कि टार्गेट 880 से बढ़ाकर 1180 किया है स्टॉक ओलरी 1450 के आस पर तो डाउन गेर्ड का असर डिख सकता है आज जोमेटो यहां पर बड़ी ब्लॉक डील होई थी आपको याद है स्वेफ फंड ने यहां पर हिस्सेदारी बेची थी सॉफ्ट बैंक विजिन फंड ने बट 18 वायर्स आपके सामने आये हैं एक परसेंट एक्विटी थी जादा नहीं थी उसमें भी 18 फंड आएगा खरीदने इंटरनाशनल और लोकल दोनों फंड ने पार्टिस्पेट किया इसके पास नहीं है जोमेटो अब यह वैसा हाल होती है लगवग लगवग सब के पास है यह है कमाल जोमेटो का अब आता ह और 700 पर पहुंच चुका था स्टोक 115 आया डील की वज़े से यह बार एरपोर्ट लंबे समय बाद सुस्ती से उठक भागा यह स्टोक और शुक्रवार को बड़ा एक्शन दिखा था बड़ी ब्लोग डिल्स होती भी दिखी थी नीचे के दाम पर हुईती ब्लोग डिल्स लेकिन उसके बाद स्टोक में एक्शन है जी क्यू जी और गॉल्मेन ने मिलकर लगबक 50% खरीदारी किये यहां पर लोग डिल्स में नोमुरा और कई और एरपोर्ट कई और फंड्स है जिन्हों ने भी खरीदारी की खबर एक और यह भी है कि एरपोर्ट चार्जर गोवा में कंपनी ने बढ़ाए हैं और फानली स्पाइस जट एविएशन स्पेस से इस पर भी रखेगा नजर नतीजे आने वाले हैं आज बट मोर इंपोर्टली पूंजी जुटाने पर विचार करने वाले है और खबरें यह चल रही है रिपोर्ट के मताबिक कि एक या दो बड डाइडी की दमदार रेकिमेंडेशन्स कौन से हैं आज की कॉल्स आ रही है कुशल और आशीश की तरफ से काश का स्टॉक के मिलिस्ट में सूबरो सेंफिसिस के फूचेज में करेंगे खिरिदारी और समबर्देश मदर्सन इंटरनाशनल 95 रुपे की कॉल ओप्सिन करेंगे टेकनिकली पसंदार है जेस डबलू स्टील ब्लू डाट में करेंगे फंडामेंटल तौर पर निवेश और निवेश के लिए आज से और बहुतरी इन स्टॉक है शिपिंग कॉर्परेशन ओफ इंडिया मसगाओं डॉक में खबरों का असर है शॉपर स्टॉप में आएगी तीजी शेवियोट जो शुकरवार के हाईजन से टेस्ट कर सकता है और फर्स तो सल्यूशन यहाँ पर साथी ऑप्षिंस के लिए चार सुरुपे के लिए टागेट के लिए निवेश करकर चलिए साथी इंवेश्मेंट के लिए पसंद है 18 सुरुपे के हिसाब से अंबर इंटरपैसे खबरों के लिए आज से फोकस में रहने वाले और माइच्चोस कैटेगरी में अल्टा टेक बन रहा है वो है प्राइकॉल पर और अंसलेरी कंपनी है और अगले एक साल में कमफर्टेबली आपको 400 रुपे के टागेट्स यहां पर अचीव होते वे भी नजर आ रहे हैं तो यह तो रहे हैं आपके लिए कुस्स दमदार रेक्मेंडेशन बड़ जैसा अल जी ने वादा किया था और दमदार रेक्मेंडेशन अल जी की तरफ से भी है तैयार आए बिगल बर फिर से स्टॉक आप देडी का इप आए टी कमदेशन बुलिश हैं पुलिश हैं पॉलिटिव एर हमने लगा तार आ कि यहां पर आप S.I.P किजिए और दीर जीर दीर दीर है यहां पर खरीदते रही है 1970-1985 और 2000 ये तीन टार्गेट लेकर आप चल सकते हैं उपर की तरफ जो मैनेजमेंट ने कहा है अगले तीन साल के लिए ग्रोफ आउटलुक बहुत स्ट्रोंग गिया है 10-20% की ग्रोफ कॉंस्टेंस करेंसी में उनको उमीदे के रेविन्यू में देखने को मिलेगी और मजबूती से कम्टी प्रोफिटेबिलेटी के पाथ पर आगे बढ़ेगी ये दो बड़े ट्रिगर साथे देखें इसके साथ ही मॉर्गन स्टेंडी ने भी टार्गेट 2000 से बढ़ाकर 2300 किया है इन सब को सुनने के बाद तो मुझे लगता है कि दोनों का सर देखने को मिलेगी रेट सेटल हो गए हैं और ये टार्गेट पर खुल रहा है थोड़ा सा नीचे मिलें नीचे कीजिए हैं बिल्कूल कीजिए और सकता है 2000 के भी पार निकलने की कोशिश करें ठीक है और को इस चौक सर बस उसके लावा कुछ और है रेडार पर मेरे लिए बैंक्स वगरा मुझे बैंक्स मजबूत दिख रहे हैं मुझे बैंक रिफ्ट फ्लैट खुल रहे हैं बाजार रंजी चार पॉंट नीचे निफ्टी तीस पॉंट नीचे बैंक निफ्टी सौ पॉंट ऊपर सेंसेक्स बहुत अग्रेसिव है तो यहीं से शुरुआत करें नहीं तो 20-950 और 20-850 दो अच्छे लेवले यहां पर आप खरीदारी कर सकते है 950 is as good as 950 10-15 पॉंट तो आप अपने दिमाग लगा लें बट मेरी खाल से थोड़ा यहां और थोड़ा 100 पॉंट नीचे मिले तो ले सकते हैं 2900 पे भी एड़ कर सकते हैं 2-3 टुकडों में खरीदारी करने हैं तो I am ready to buy no problem ठीक है और टुकडों में और खरीदेंगे इसी कर 950 के पार निकलने के बाद तो फिर blue sky जो और तो अपने इस टोप्रों स्ट्रेल करते रहें होल्ड करते रहें बैंक 50 4723 पर खुल रहा है मैं यहीं खरीदने को तैयार हूं और अगर 47000 आता है तो बहुत ही बड़े अच्छा इंट्री पॉंट है मेरे लिए 47200 पॉंट यह यह भी कोई बुरा नहीं है अगर लेकिन एक कंडिशन पर आएगा तो और लोग है डर होगे नहीं और अगर अगर डर लगता तो 47500 की रहें आने जिए वहां पर लिए यहां से 200 पॉंट आएगा नहीं आएगा मुझे पता नहीं नहीं आएगा ऐसी सीचिएशन में दूसर बताता हूं शुकरार का ही है सेंटालीजार 303 लाइफ हाई सेंटालीज़ 325 पर ले लिए यह अगर सेफ चलना है तो सोपट उपर लीजे यह सेंटालीज़ के आसपास आए तब लिए और आप निशन तो चलना जाते हैं मैं और ले लूँगा कोई टेंशन यह अभी भी भ सुब्रोस 20% सिधा वाइगाश अब 8% दिखा रहा है मौका भी आप नहीं पर सिदा चोड़े 20% उपर खुलेंगे बार चाहिए हैं साइंड भी आपका टार्गेट के मज़िए आराम से ये स्टॉक्स अच्छे हैं खबरें चीए अच्छे लेवल्स पर एंट्री करने का मौका मिले आपको शुरुआ थी पांजस मिट में बड़े गेप से चेज नहीं करना है मिले तो ठीक नहीं तो कोई बात नहीं तो से यार है ओपनिंग पर साढ़े चार परसंट का कट इस पर दिख रहा है जो बाचुपली यूनिट पर तीन अब्जवरेशन भी आई हैं एक बार जारा बंसन जी से चार्चेक ले लिया जाए बंसन जी डॉक्तर एडी इस साढ़े पांच सार के लेवल पर खुल रहा है च क को आई देखेंगे इस तरह की सफूर रहा है इंपर्टन सपोर्ट टू रहा है तो जिनोंने द्रेडिंग विए निवेश क forums कीरें के लिए लाउजमो टाये उंके लिए लुए लॉइन के लिए मांतल जाए हैं मजगा ट्रह करशेएं पर भी शुपर एस साङई ग्यारा स जैसे इस टॉक के दर उपर में रेइस्टेंस 2140-2150 का आज ब्रेक होगा और उपर क्लोजिंग देखने को मिलेगी तो फिर 2200-2250 तक के लेवल आने वाले दिनों में मजगाओं के अंदर देखने को मिल सकते हैं तो पोजिशन सोल करें चोटा मोटा टीप आता है तो खरेदारी करें जैन साब रियल एस्टेट पैक वैसे तो अच्छे मोमेंटम में देखें मूब बहुत फास्ट आया है ये भी एक रिजन होता है और सारे रियल्टी स्टॉप अच्छा चल रहे है और मुझे याद है डियल एफ के लिए तो हमारे पैनल में सब ने बोला और अनिल जी ने अभी रिसंट्ली डियल एफ के बारे में बात की ती और उसके आउट परफॉर्म किया है मतलब अगर आप देखें तो करीब 50-60% की आउट परफॉर्मेंस है तो मुझे ऐसा लगता है कि बिल्कुल जो दूसरे स्टॉक्स है और रियल्टी वी जिन्नोंने लिया हुआ है वो लोग होल्ड करके रख सकते हैं बट फ्रेश बाइंग के लि अगर नहीं कोई एंट्री लेनी है तो मुझे बढ़िया लगता है और दूसरे जो स्टॉक्स है काफी मूब दे चुकिया है तो थोड़ा सा नीचे आने पर लेने की कोशिश करें तो महेंद्रा लाइफ वो फोड़ा स्टॉक्स जहां पर खरेदायर के रहा है हमारे भी रिक्रमेडेशन लिस्ट में रहा है तीन साल के लिए तरह को होल्ड करने करा है हमारी तरह से बहुती मजबूत कंपनी है फंडामेंटली महेंद्रा गूप की कपनी रियल स्टेट में जो बड़े एग्रस्व प्लान है इस थोड़ा सुस्त है अभी तक चला नहीं है एक्षिन में आये नहीं है जब आएगा कहां जाएगा तो बढ़िया फंडामेंटल वाली और बढ़िया फंडामेंटल वाली एक चालीस के आसपास यहां पर लोजिंग विजस पर एक स्टॉप लॉस लगाएं लोजिंग विजस पर तेइस सो तीस का टागेट उपर में जी बंदेज के पचीस सो असी से लेके चबीश सो बीस के 2580 2620 यह दो टागेट के लिए खरीदें एमफेसिस पर एक चबीस सो बीस आपके काड़ों में आती हुए दिखेगी बाजार खुलने के तैयार और प्रिलिटी का आपकी स्किन पर आईगी क्या है मजबूत आज के सेश्चन में बता दो क्या है कमज़ोर वह भी समझ लिए तो मजबूत में बीटी से लेक परसेंट उपर खुलने के तिलिए तैयार आदा परसेंट उपर ओईजीसी अदानी एंटर परसेंट ऊपर है आएटीसी आदा परसेंट वाकि समय कमज़ोर क्या है अब कि कार्णों में आती हुए 15पन नीचे निफ्टी बैंक निफ्टी 35 पर खुलता हुए 50 पर खुलता हुए 50 पर फुलता हुए और एक पुइंट उपर अब निफ्टी भी आता हूँ दिखा है हरी निशान में लोड़ता हूँ जैसा कि हमने का गाड़ी आज भाई चलाएगा और वो भाई है बैंक निफ्टी बिल्कुल बैंक निफ्टी ने अपनी जिम्मेदारी संबलते हुए सेफली निफ्टी को भी ह पहुंचते भी दिख रहे हैं बैंक निफ्टी पर 47,417 इतियास में 870 की तेजी के साथ बैंक निफ्टी ये अपना आकरा दर्ज कर चुका है 20,975 शान्थ है भारती वादार कोई कमजोरी नहीं कोई बड़ी मजबूती भी नहीं 67,6 पूइंट ऊपर आपके लिए खुलता नहीं 69,925 ने लाइफ हाई के तौर पर इक्यास में दर्ज हो चुका है बैंक निफ्टी रुकेगा नहीं ठकेगा नहीं जुकेगा नहीं थमेगा नहीं अब नया हाई 47,440, 42, 45, 49, 51, 47, 452, 455, 47, 500 तो दिखाओ ओके तो यह है आपके लिए बैंक निफ्टी का नया हाई ज देख लिए समझ लिए जान लीजिए ओई जिसी 1% उपर है टॉप गेर इंडसिन बैंक 5% उपर है एसगाई में 5% की तेजी दिखेगी आपको और कोटक बैंक भी आदा परसंट मजमूत कमजोर क्या है और डोक्टर रेडी जिशे परसंट गया बड़ा जोर से कटाता हो द साल है थोड़ा-थोड़ा यह बिगरते हैं वायदा करोबार के तरफ आई जली से एक्षिन बता दो जीमर इंट्रा 5% मजबूत है आज टॉप डेनर डीलेफ में 2% की तेजी अभी बात होई रही थी अच्छी मजबूती के साथ बढ़ता हुआ दो परसंट मजबूत आपक को दोनों में दोक्टर कॉमन है और कुछ भी नई ख़वर आ अपको बताने का डोक्टर LAL और डोक्टर डेडी में कोई दूर दूर तक रिष्टतादारी नहीं है लेकिं कमजबूत दोनों टॉप लुजर है वायदा करोबार में एशन परसंट इंची है और रिल्टे में बाजार मजबिती के साथ सेटल होते हैं बीस नोसो असी डे हाई के आजपा से निफ्टी और बैंक डिफ्टी डवल सेंचुरी वारता है बाज बाज आरीए है और क्याँट ऑर क्या चाहिए है जबर्दस मूव आरी है सर और कैश मार्केट में भड़िया आक्शन है में मूव आरी है फ्राइडे के करेक्शन के बाद आज दोनों बाऊंस बैक कर रहे हैं पर आधे पर्सेंट की मूव आपको दिखेगी मजगाव डॉक, ओर्डर विन के डम पर साड़े 4% ऊपर ये अकाउंटर दिख रहा है इस पर रखेगा नज़र, अच्छा आक्शन यहाँ पर बन रहा है इसके लाबा मूव आपको सुब्रोस में आती हुई दिख रही है और लेडी स्टॉक अफ़रे में मात करी थी बैंक ओफ इंडिया के QIB को अच्छा रिस्वांस मुला इन दोनों को भी अपने डिडार पर रखें इसके लाबा राडिको खेतान, GM ब्रूरी, सोम, डिसलरी, स्तिलक नगर जैसे लिकर सॉक्स में कोका कोला इस स्पेस में एंट्री ले रही है यहाँ पर आक्शन आपको दिख सकता है, अदानी एनर्जी के लिए खबर है, इस पर फोकस करिएगा इसके अलावाद DCB Bank ने प्रमोटर से फंड जुटा हैं, यह भी आपके रिडार पर रहना चाहिए जोमैटो में 18 फंड ने हिस्तेदारी खरी दिया है, नियूलन लाब्स, ब्लस्टी बिलेंज, फिनोलेक्स, इन सभी में आपने फंड और प्रमोटर आक्शन होते दिखा है, यह स्टॉक्स भी आपके रिडार पर आ सकते हैं आज के लिए मूव आपको आती ही दिख रहे है, LG Equipments में भी, Shipping Corporation पॉजिटिव है, BLS International में खरीदारी है, Finorex Cables में भी पॉजिटिव आक्शन बना हुआ है, Strides, Inclerks, Bank of Maharashtra, Tube Investments, यह भी कुछ और स्टॉक्स हैं जहां पर आपको पॉजिटिविटी दिखेगी गिरावट कहां पर आ रही है, Home First Finance थोड़ा कमजोर है, Spark में वीकनेस दिख रही है, NCC में आज मुनाफ़ा वसूली चल रही है, साथ ही आपको प्रेशर आते हुए दिख रहा है, दालमिया भारत में, Camps, Galaxy Surfectants, NICA, यह सारे स्टॉक्स भी कमजोर हो रहे हैं, Jubilant Farmova, Mankind Pharma, यह 70,000 से 106 वहां पर भी अच्छा अक्शन हा रहा है, Sir, बिल्कुल दीप, और मेरे तरफ से भी 2,000 अनकी तरह है, और बाजार नए रिकोर्ड बनाने के मूर में है, मेरे खाल से बन चुका है, नए रिकोर्ड निफ्टी पर 21,006 ही कलका था, 21,006.70 है अब पता नहीं, फ्रिक पूर एक्शन बनता हो दिख रहा है, जब दस दें, तो इसलिए सुबह सुषी में हम कह रहे हैं कि डरिया मत आज बैंक निफ्टी का दिन, बिल्कुल और बैंक निफ्टी पर ही आपको मूव अच्छी खासी आती हुई दिख भी रही है, आर बेल बैंक यह सबसे आगे है, इस पर अखिया नजर, आयर CTC में भी आपको अच्छा आक्शन रहा है, पिछले हथे का बेकाउट कैंडेट था, जो आज भी आपको अच्छी मूव दिखा रहा है, इसको भी फोकस करिए, बट एक आर बेल बैंक पर राय लेले लेते हैं, जे ठकर भी हमार साथ, जे इसने मिला है वो ब्रेकाउट लेवल के उपर, इसने पचास पॉइंट की रेंज का ब्रेकाउट दिया विजिस नेरली अराउंड 15-20% की रेंज का ब्रेकाउट थी, मुझे सा लग रहा है कि यह स्टॉक उपर में आपको लगभग 300 तक के मिलिमाम टाकेट दिखा सकता है, तक के मिलिमाम टाकेट से उसके उपर सवा 300 तक में फॉर्दर स्ट्रेट हो सकती है, तो यहां से भी आपको वन इस्टू टू का रिस्क रिवार है, आपके लिए आर्विल बैंक पर रखे नजर, आई अनल जी की तरफ से उनकी कॉल है तयार आज के 2000, मदा है सर, जीब खरी खरीदारी करनी है, इंडस इन बैंक के फ्यूचर्स में, और 1530 रुपे के आज सपास रिए ट्रेट करता हो दिखा है, थोड़ा यहां खरीदेंगे, थोड़ा 1515 पर, 15 रुपे नीचे मिला तो थोड़ा और रेड करेंगे, और स्टोप्रोस होगा आपका 1500 का, इन दो लेव दिख रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर बैंक से आपको आती भी दिखेंगी, तेजी की लीडर्शिप, मौर्गन स्टेनी ने आज टार्गेट भी अच्छे से बढ़ाया है, इन देसिंट बैंक के लिए, उनका टार्गेट जो पहले कितना था, आपके साम जाएंगे, 1775 उस मतलब ये साफ तोर पर ये स्टॉक है, जो मुझे लगता है कि जो संकेत दे रहा है, बढ़या तेजी के लिए तैयार होता हूँ, इस स्टॉक पर करिया आप फोकस, इंडर्सिंट बैंक, दो टुकडों में लीजेगा, और 1515 के आसपास थोड़ा और एड कीजे, 1500 का स्टॉ पंदासो पच्पन और 1570 के टार्गिट के लिए, यह आपके लिए खरीदारी के राए, डिप में खरीदी है, इसलिए आपको इन लेवल्स पर देखेगा, बैसे पहला टार्गेट आने के ताईयारी में, 1545 का, बट जैसे साइंट के लिए अनल जी ने कहा था, अभी भी कह चलिए, सुमीजी के पास सलते हैं, सुमित को सुपरेट, बदा है सर, निवाचु बाय का स्टॉक रेणार पर है, स्टॉक का अभी भाव चल रहे है, 6 में रुपे, 6 में रुपे 20 पैसे, 96, 96.20 का अभी भाव है, स्टॉक का नाम है, मदरसन, मदरसन के अंदर तेजी का कर रहे है, और मदरसन यहां से बढ़िया मूव उपर की तरफ दिखाने को तयार है, स्टॉक में खरदारी करे, कोई भी ठीप आता है, तो इसके अंदर फ्रेश भाई कर सकते हैं, एक्जिस्टिंग पोजिशन सोल रखे चल सकते हैं, नीचे में जो स्टॉक का सपोर्ट दि कर दिया से देखने को मिलना चाहिए, तो तीरहन में के स्टॉक में से खरदारी करें, सौ से एक सो दो के टार्गेट करनी है, मदरसन और अंजी आपने भी आइडेंटिफाइक करा ही हुआ था, जी नाइटी फाइन नाइटी नाइन के टार्गेट से तो दूसरा पर के साब से खरीड़ा है, थोड़ा सा समय जाना लगा हफते वर से, दूसरे हफते में आ गया, एक हफते के वज़ाए दूसरे हुआ है, ठीक है, खरीदारी करने का अगर इरादा है, बिल्कुल ठीक है, और जो कह रहे हैं आपके समझी, वो ठीक है, सो एक सो दो के है, उसके लिए होल्ड करें, और मैं आजकल तो वैसे भी आपको पता ही, यह दिप मैं हमेशे ही बोलता हूँ, जो भी टार्गेट देता हूँ, अगर आपके एंटरी सही होई है तो तो तीसरे टार्गेट के लिए जरूरू रूखे, एक अगर आपने तो जल्दी से ना न अब 21,019 ने इतियास के तोर पर रदर हो चुका है आज का हमारा जो टार्गेट था 47,500 का बैंक निफ्टी का वो भी हासिल हो चुका है 47,498 दो पॉइंट तो बैंक निफ्टी आपका कमाल करतावा दिख रहा है आधा परसें मजबूत है एक चोथाई परसें निफ्टी देख लिए कोई चिंता करने की बात नहीं कोई डरने घबराने की ज़रूत नहीं है और नीचे में आपके लिए खरीजारी और इस विट आहां हां सेंसेक्स पहली बार सतर हजार यह बड़ा नंबर बाकिस अब तो अपनी जगह हैं इसमें कोई डाउट नहीं निफ्टी कि टीम को बीएसी के सभी ब्रोकर्स को और बीएसी में ट्रेड करने वारे सभी ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स को बहुत-बहुत बढ़ाईयां सब्सक्राइब जब यह बात 1979, 100 से संसक्स शुरुआ है, 700 गुना से उसक्स संसक्स शुरुआ है, पेतालिस साल में, चोवालिस साल में 700 गुना है यह तकमाल बाजानों का और अगर आप सोचे स्टॉक्स बगरा भूल जाएई सिफ आप संसक्स में निवेश करते हैं अगर 1979 के बेस से तो आ सब्सक्राइब आपके लिए 70,000 की बहुत बहुत बढ़ाई और आप सभी को भी बीसी के निमेशकों को बहुत बहुत बढ़ाई तो एक नया मुकाम हासिल करता हुआ आपके लिए Sense6, Nifty और Bank City टीनों ही जबरतस एक्षिन में आपको नज़र आएंगे दिए बदाई हो और बाजार भी मॉमेंटम और रिकॉर्ड आपके लिए बरकरार रख रहे हैं रियल एस्टेट की बात करें और रियल एस्टेट का डाउंग्रेड है बट बाकी रियल एस्टेट सॉक्स मोमेंटम है फ्यूटर्स में अच्छा लॉंग बिल्डप सुबह से हमें यहां पर बनता हो देख रहे हैं तो मुझे लगता है कि तेज़ी के लिए अगर इंट्रा रेगों ट्रेड लेना चाहे तो शेस्टो पच्पन शेस्टावन रुपे के स्टॉप लॉस के साथ यहां पर फ्रेश अच्छा आक्शन इस पर आते हो दिख रहा है 700 के लेवल भी क्रॉस करेगा आज जो रिपोर्ट आई है मौगन सानली के लिए उन्होंने डाउंग्रेट तो जरूर किया है जहां तक और रियल्टी का सवाल है बाकी रियल स्टेट पर उन्हें अपने टार्गेट बढ़ाए हैं including a DLF वहाँ पर आपको momentum भी बद्यों अच्छा दिख रहा है इस वीच थोड़ी मुनाफ़ा वसूली अब उपर इस तरो से bank 50 पर आपको आते हो दिख रहे हैं एक फॉल आये बैंक 50 पॉइंट ही उपर है उपर इस तरो से आपने थोड़ी मुनाफ़ा वसूली इस समय में आते हो दिख रहे हैं करीब पॉने 200 अंकों का फॉल आपको बैंक निफ्टी में आते हो दिख रहा है सुमिची के पास सलते हैं एक और सुमिच के सुपर हिट के लिए बाद है सर निबान जो बाय का स्टॉक है 119 रुपया 25 पैसा 119 रुपया 50 पैसे का अभी भाव है 119.25 119.50 का अभी भाव है स्टॉक का नाम है JNK Bank JNK Bank के अंदर ब्रेकाउट है यह स्टॉक हम कंटिनियूसली रेकमेंड करते हुए आ रहा है हर चोटे मोटे डीप के बाद इसके अंदर फ्रेश मोमिंटम बनता है पिछले कुछ दिनों के डीप और साइडवेस मूव के बाद अब आपस इसके अंदर उपर का मूव रिज्यूम हो रहा है और रिसेंट क अब आप सोचेंगे और उपर के देखने को मिलेंगे तो खरदानी करें 115 के सब्सक्राइब से 120 128 के टाइस के लिए जिसको जाने के तैयारी जम्मु कश्मीर बैंक की जिसको एक सोपचीस के निशी से रिकमन करना है लगातार बार बार वार कैभी रहें कि बेचना बिलकुल अच्छी एंट्री हुई तो उसको पकड़ कर रखो जल्द से बेचे ना बड़ी काबर आने की तैयारी मुझे से पहले तैयार है कुनाल जी राकेश जी तैयार है जै ठकर भी लेकिन चुकि लाहिन में आगे हैं कुनाल जी राकेश जी बिगुल पहले उनके लिए चार्ट बताएं सर अनिल जी बताने के लिए चार्ट टॉनर से इंपोर्टन्स की जाए जो भी आपने सेंसेस के बारे में बोला ना 70 अजार हुआ, 1980 से अनिल जी अनिल जी कंपेर करा और जो कंपाउंटिंग बताई तो अनिल जी तब तो कहता कि इंडिया वस नॉट दो ग्रोफ इ इंडिया तो अभी भी लेट नी हुआ है, सेंसेक्स में, निफ्टी के, एटी एफ में अनिल जी निवेश की रहे हैं और अगर कोई व्यक्ति 35 साल का नजरिया बनाता है, और 70 अजार रुपे से अनिल जी सिप करता है, मंतली सिप करता है 70,000 रुपी से, और पास्वाली सिप में हो जाएगा और खुदाना खासता अनिल जी गूट के सिनेरियो जैसे बड़े ब्रोकरेज भी टार्गेट निकालते है ना गूट केस टार्गेट और नॉर्मल टार्गेट बूट केस में अगर 21 परसंट की कंपांडिंग मिल जाती है, तो 26,000 का सिप आपको 100 करोड का मालिक बना सकता है at the end of 35 years, तो अनिल जी मैं तो एज क्रॉस कर चुको हम 35 साल वाली, सुमी जी जिसे जो यंग लोग है और जो हमारे वीवर्स हैं, अपनी कैपेसिटी के हिसाब से अपनी शंपता के अनुसार से निफ्टी में सिप करें, अभी भी लेट नियू हुआ है, जो compounding past में देखी है, उससे fast compounding आने वाले 20 सालों में देखने को मिलेगी, जैकर बनसल जी आप 35 साल के लिए बोल रहा है, तो 35 साल बात कौन जवाब देगा बनसल जी, अनि जी यह जो राय है ना यह उन लोगों के लिए नहीं है, इस इड़्वाइस इस नोड़ों के 35 साल बात बनसल जी अनि जी बार बार करते हैं, उनके लिए नहीं है, नहीं लेकिन बनसल जी जो कह रहे हैं, बहुत बड़ी बात है, इंटरेस्टिंग बात भी कि पिछले सालों में जब हम इतने मजबूत नहीं थे economy wise, तब हमने यह growth दिखाई है, तो आने वाले 35 साल तो क वाले 35 सालों में जब हमारे मितर हिमांचें जी ने फ्राइडे को चलते जलते रिकमेंड किया था, बहतरीन टेकनिकल स्ट्रप्चर है और उपर में यह स्टॉक 1990, 1950, 1960 के लेबल दिखा सकते हैं, इंपोर्टंट पिविट को कोटेक महेंदरा बैंक ने तोड़ा है, क्लियर क ट्री रेटिंग का कैंडिडेट है ओवर टू कॉनाल जी अनि देखें बैंक डिफ्टी का लेगार्ड है कोटक लेकिन जिस तरह का चार्ड स्ट्रक्चर बना है और जिस तरह का इसमें भाल में वॉल्यूम एडिशन होता हुआ दिखाई पड़ा है हमें लगता है ये स्टॉक आपको कुछ रफ्तार के साथ 1900 के लेवल्स दिखाने की ताकत रखता है तो इन स्थरों पर बाय करके चलने की राये है स्टॉप लॉस रखें छोटा सा स्टॉप लॉस रखना है 1840 के स्टॉप लॉस से खरीदारी करें पहला टार्गेट होगा 1880 रुपे का इवेंच्वल टार्गेट 1900 रुपीज का खरीदारी के राये है कोटक महिंद्रा बेंग ओके कोटक महिंद्रा बेंग खरीदारी करने के राये आपके लिए आती भी आएए बिगुल जै के लिए उसके बाद जैन साब से लेंगे उनका जैन स्टॉक बढाएं जै बढाएं जैन जी बैंकेट का 23,600 का कॉल ओक्षन खरीदे ये आपको मिलेगा 85 पर 85 रुपीज से लेकर अगर थोड़ा 25 रुपे तक और एड़ कीजिएगा आज ही की एकस्पाइरी का है 85 पर खरीदे 53,600 के स्ट्राइक का बैंकेक्स का कॉल ओक्षन 65 कास पास तो और एड़ कीजिएगा आपकी एवरेज हो जाएगी 75 की आपको अनल जी यापर गरत एड़ कर आपको दो प्सक्व्रेश का का आपके याप के लिए आपके लिए प्र जो तेजी बनती दिखे उसका फायदा उटा है बैंक एक्स आज की एक्सपाइरी का 53,600 का स्ट्राइक पैस का कॉल ओप्शिन खरी दिये पचासी में 22 रुपे का स्ट्राइक थोड़ा नीचे आए तो और एड करें यह राय आपके लिए जय की तरफ सा आएए बढ़ते आगे एक्स्ट्रीजिक खबर आने की तैयारी में है लिए उससे पहले जरूत से ज्यादा तैयार हैं जैन साब क्योंकि पांच मिट हो चुके ह बताएं सर आज का जेम स्टॉक यह जाते हैं क्योंकि फंडामेंटल्स वाले तो बात में भी बोल सकते हैं बर टेक्निकल्स वाले और कॉल्स वालों को देना पड़ता है और वैसा ही मार्केट्स भी आज काफी अच्छा हो रहा है जब निफ्टी सेंसेक्स निफ्टी किस अ सतर अजार का हो गया सप्ता जेनेरिन बोलते हैं उसको मतलब सतर साल के उपर के लोग होते उनको बोलते हैं तो वैसे में कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो उपर के लेबल से 20% करेक्ट हुए हैं उनको ढूडने की कोशिश की वैलोशन के लियार से मुझे पहले महंगा लगता अब करेक्ट होने के बाद मुझे एक बढ़िया लेवल पे लग रहा है कुछन बढ़िया लग रहा है और वो है डेटा पैटरेंट इंडिया लिमिटेड और यह स्टॉक्स देखिए मैं बहुत लेट हो रहा हूं देने में मैं पहली बार जैम्स में कवर किया हूं क्योंकि इतना बड़ा बूब आ चुका था आईपयों के बाद और नॉन स्टॉक चले ही जा रहा था तो नीचे आने का मैं इंतजार कर रहा था और हमारे सिदार जी का तो वन अब दा फेवरेट स्टॉक्स है आपने भी रेकमेंड किया है और मैं आज लेट रेकमेंड कर रहा हूं बिकाज उपर के लेवल से यह 25 के लेवल से जब हमें 2000 के लेवल से मिल रहा है तो I think it's a good level to enter और in fact सबसे बढ़िया बात है strong order book position जो सेक्टर है आज यह सेक्टर भी वैसे सुल्चियों में है defense का सेक्टर और यह company बहुत unique company है सबसे बढ़िया बात है गजब की growth गजब के margins company में और vertically integrated defense और aerospace electronics की solutions provider तो EMS वाली थीम और जो आपके defense वाली थीम है दोनों चलती है इसके साथ और company एक पुरानी company है 30 साल से ज़्यादा पुरानी company और पहले इसका company का नाम वह अगरता था इंडस्ट एक साइड private limited और उसके बाद यह company IPO में 2022 में और उसके बहुत बढ़िय response मिला और अब काफी सारी यह लोग काम भी और कर रहे हैं सबसे बढ़िया बात मुझे जो लगती है company की जो uniqueness मतलब एक तो बहुत strength है employees की बहुत जबरदस जिसमें 825 से ज़्यादा qualified engineers मतलब इस तरीके की team बनना बहुत मुश्किल होती है 1300 से ज़्यादा employees strong order book pipeline strong visibility और defense में त और बहुत है high margin product है इंका जो काम कर रहे हैं लोग और एक zero debt company उसमें तो कोई बात ही नहीं है और बहुत सारे जो काम करते हैं मैं बहुत सारी बाते अलड़ी इसके बारे में हो चुकी है stock काफी चर्चित stock है बट एक बार और मैं fundamentals पे आता हूं तो उसमें सबसे बढ़िया बात है एक तो जो customers है मतब defense है तो bell, Hindustan, Neuronautics यह सब full form में चली रहे है आए इस रो है defense and research DRDO बोलने को बहुत कुछ है निल जी बहुत सारा सामान भी अपने बात बोलने के लिए और यह मतब space, air, land and sea और light utility, helicopters, Brahmos, missiles यह सब के लिए solutions देती है अब मैं एक बार आता हूं fundamentals प profit की क्या कर रही है, 81% sales की क्या कर रही है, 43% so which is extremely good और debt जो है, zero debt company है, margins की में बात कर रहा था, पिछले September में 34% के margin के सामने इस quarter में 38% का margin आया है और 21 करोड के पैट के सामने 34 करोड का पैट का company, almost 200 crores के profits है पहुंच चुकी है, EBIT तब है, sorry, और top line जो है करी 500 करोड का, shareholding pattern is also very interesting, FISDIS का favorite है, promoters का strong pedigree, strong background, qualified background, FISDIS का 17% लगभग और public shareholding में, बहुत सारे जो permanent investors है, वो सारे invested है और उनकी भी बहुत बड़ी stake है, so overall I feel this stock is a great stock, और थोड़ा long term नजरिया रखेंगे, तो इसको आप target से नहीं, इसको आप समय दीजेगा, बहुत बढ़िया पैसा बन और दूसरी जो defense वाली company है, वैसी ये company है, और ये 2230 और 2290 का में छोटा target दे रहा हूँ, और उससे भी बड़ा मुझे लगते है, पच्छिस सो के उपर भी निकलेगा, आने वाले 6 से 9, तो ये है, आपके लिए data patterns, लंबे समय बाद आया है, रेडार पर जेन साब के हमारी recommendation लिस्ट में भी लगाता रहा है, और बड़ा पसंद आता हूँ भी दिखा है, तो बढ़े हस्तों के जहां पर आपको खरेड़ी करने रहा है, 2230 और 2292 target के लिए, हमारी टीम जो data बना कर बता रही है, उनका करना है कि 21 अपरेल को दीफ हमाने 24 रुपे में recommend किया था, जम्मू कश्वीर बैंक, जड़ा एक बार जम्मू कश्वीर बैंक आपके सामने लेकर आते हैं, जम्मू कश्वीर बैंक हमने recommend किया था, 21 अपरेल को 24 रुपे, 400% के return आ चुके हैं, धाई साल म ये है कमाल जम्मू कश्वीर बैंक का, जिन लोगों ने रखा है, बहुत बहुत बढ़ाई, आईए, एक्स्रीजी ख़बर की तरफ बढ़ेंगे, आगे से पहले जल्दी से एक विगल हमान्शू जिगले, hitman हमान्शू बताएं श्रीमान जी इस अला रहेगी, 216 रुपे के आसपास के करेंट लेवल्स है, अनेर्जी, करेंट लेवल्स पर खरीदारी करेंगे, स्टॉप लॉस के तौर पर अनेर्जी यहां पर स्टॉप लॉस मिंटेर करना है, 214 रुपे के नीचे का, मुझे लगता है कि 223 और 227 रुपे के दो टा करेंटर में खरीदारी देखने को बिल सकती है, ओके तो यह है आपके लिए बैंक ऑफ बरोडा के फ्यूचर में खरीदारी करने की राय आपके लिए आती है, 227, 222 तार्गर के लिए करेंग खरीदारी, सरकारी बैंकों में एक्शिन भरपूर बनता हुए दिख रहा है, ज गुड मॉनिंग स्वागत आपका बताएं क्या है बड़ी और एक्स्प्री खबर आपके पास? जो है, डिली क्रैक कर सकती है, अगर ये भी बता दे हम अपने दस्टों को, कि इन चारो देसों से इनके जो टेस्ट पाइलेट्स हैं, वो एक्टेल के फैसलेटी में आ चुके हैं, और अल्रेडी अपना जो उनके रिक्वार्मेंट्स हैं, उस साफ़के वो टेस्ट कि ऐसा हमारे सूत्र हमें बता रहे हैं, और अगर बता जाए तो हल अजेंटीना से हल जो है, वो फंदरा LCA MK1 आलपा जो 4.5 जेनरेशन की फाइट फ्लेइन है, वो खरीच सकती है, उसी के साथ-साथ लगभग 10 ALH खरीच सकती है, वही पर अगर नाइजेरिया की बात करें, तो 16 से 18 LCA MK1 आलपा जो 4.5 जेनरेशन फाइटर फ्लेइन है, वो खरीच सकती है, वही पर जो एजेप है, वो 20 LCA MK1 है, जो फिलिपीन है, वो सर्फ 20 ALH हेलिकॉप्टर खरीच रही है, लेकिन फाइटर जेक्टर का भी कोई प्लान नहीं है, अगर इस पूरी डील की बात की जाए, तो लगवक सब्तर हजार करोड का ये पूरा डील है, और इसी के साथ साथ हम जब हमने बात की थी, इसका हमारे पास एक वाइट है, सीनियर मैनेजमेंट जो है, डॉक्टर डी के सुनीज, डारेक्टर आरेटर इंजिनेरिंग हेल के साथ, आईए सुनते हैं कि उन्ह आज के दिन में हमारे पास एक्सपोर्ट और अभी हम एटेंप्ट कर रहे हैं, अभी कोई नहीं है, जब आएगा हमारे पास के पैस्टी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम तीन लाइन लगा चुके हैं, अभी LCA तेजस के लिए, दो बैंगलोर में है, एक नासिक में है, तो हमारे इसाब से केपस्टी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम एजली 30 एरक्राफ्ट और प्लस भी बना सकते हैं, अगर केपस्टी और रहनांस करना है, तो इंवस्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हमारे पास काफी केपस्टी है, LCH का भी है, और LCA का भी है, कोई करीब चार देशों के पाइलेटज आके हमारे अरका टेस्ट कर चुके हैं हेलिकॉप्टर तो यह तो जारी है हाँरे का इस वार्केंटींग दाएं और हम एर सों से compr चाहरे हैं तो यह पड़ी खबर आ नहीं सिर्फ आत्मे निर्वर भार के तहट हमारे डिफेंस के बड़े ओर्डर से मिलने हैं बट अब चार देशों को एक्सपोर्ट के लिए सतर हजार करोड के उपरचुनिटी मैं वहीं बार-बार कर रहा हूं कि देखे डिफेंस में जो बड़ी स्टोरी अब बनेगे ना व अब हर देश को आम सेमिनेशन चाहिए हर देश को फाइटर जड़ चाहिए हर देश को हिलिकॉप्टर चाहिए जिससे से ग्लोबल ये माहूल बन रहा है ना उसके हिसाब से सबको जरूत है हथियारों की जरूत है सबको हथियारों के मामले में कुछ हट तक आत्मे दिर्व होने की जरूर, देशों के नाम देकिन है, जो मंगा रहे हैं, जो जिन से बात चल रही है, फिलिपिन, नाइजिरिया, एजिप्ट, सब को चाहिए, क्योंकि सब क्या आस पास का महहौल, कहीं कि अपने देश के अंदर के महहौल जो है, वो साफ बता रहे हैं कि आपको जरूर पड़ेगी ही पड़ेगी, अब आप बच नहीं सकते हैं, यह बड़ा मौका खोलेगा भारती कंप्लियों के लिए, और जैसा अभी एच एल के जो टॉप ऑफिशल उन्होंने क्या बोला, हमारे पास तयारी, ओर्डर आने दो, पहले प्रोब्लम क्या था, पहले एग्जु जो हेच एल के लिए, हेच एल रोज, रोज ओरर मिलते हैं, रोज ओर मिलते हैं, सुचे अगले कितने सालों के लिए इनके पास में काम होगा, अमेजिंग, तो आई थिंक बहुत ही गजब की परफॉमेंस स्टॉक की रही है, आगे भी रहेगी, एक बार चार्ट पर ज़रा सुमिजी से राए ली जाए, सुमिजी एच एल, पहले की तरह अभी भी इसके अंदर सेम स्टांस है, तेजी का भी लेके ही काम करना है, पोजिशन होड रखके चलना है, और हर दूसरे तीसे दिन इसके अंदर तो दूसर रोपे की चाल देखने को मिलती है, तो तो यह आप साथ ले एच एल, सुमिजी का तो पसंदीजा स्टॉक है, और बड़ी तीजी दिखा रहा है, आई एक बिगुल भी सुमिजी के लिए सुमिजी के लिए सुमिज के सुपर हिटो, बदा है सर बदा है यहां से एक बड़ी आमू उपर की तरफ का देखने को मिलेगा तो बील के अंदर भी एक चौटे मोटे डिप के बाद इसके अंदर तीजी देखने को मिलती है यहां पर खड़ारी करें जिन्होंने ले रख है वो लोगों करें 157 यह स्टॉक का नीचे में सपोर्ट ह विखने को मिल सकता है एक सो 810 रुपे से लेकर 170 रुपे तक के यह शरुपने टेखने को मिलने चल चाईब बहारत आलक्रेन कर भी तरफ से काथ के पसंदीध दक है 156 चे लेवल पर लास्ट मंड़े यह recommend था 158, 161 और 169 और मैंने यह भी कालता है कि आपको 30 से टार्गेट लिए होल्ड करना है और 169 एक सो सतर से एक रुपे नीचे और बिल्कुल सुमिजी ने भी वहीं पर दिया टार्ग सुमिजी के एवरेज निखा लो एक सो और साथ है सुमिजी कैसे कर लेते हैं आप बिल्कुल मतलब एक सो आपको पता था है पिले अने जी अब पता नहीं हो जाता है अने जी एक और एक चीज़ आपको पता था है कि मैं बहुत बड़ा धन्यवाद आपको दूंगा इसके लिए अने जी धन्यवाद मेरे तरफ से भी आने जी ये स्टॉक देखें कंटिनिवसली ट्रेंड के अंदर में है और तेजी के ट्रेंड में क्या होता है आप टागेट कैसे भी रखो अची होते हैं तो हो सकता है उसकी वैसे अचीव हो रहे है बिल्कुल और इसलिए पिछले अफ़ते हमने मंडे को इसी दिन यही सुबह सुबह की बात थी यस मंडे का हफ़ते दस दिन के लिए यहां पर आप पोजिशनल ट्रेंड लीजे ये दूसरी भेल की तरह बनने वाले बिल्कुल एकसो सतर के टार्गेट के बने रहें डटे रहें टिकरे हडबड़ी और जल्दबाजी में बिल्कुल भी ना बेचे ना बिल्कुल भी नहीं आईए विश्वेज जी आफ ओनलाइन पर देंगे छोटा आप्शन बड़ी कमाईए गुद मॉर्निंग विश्वेज जी बताएं सर कौंसा उप्शन चुना है आज गुद मॉर्निग अमेजी पहले तो बदाए हो आपको पांशु को हमारी कोई पैनल को हमारे देश के 20 करोड लोग जो जी बिजनस को देखते हैं सतर अजार सेट्सेक्स को पाहली बार अभी मुझे लगता है कि सबको बढ़ाए हो सर विश्वेज जी आपको भी बहुत धन्यवाद आज तो सेलिब्रेशन इससे बढ़े हो नहीं सकता आवर्ड मिलेर सतर जार संसर तो बिल्कुल धन्यवाद सर बढ़ाए मुझे लगता है मोमेंटम कंटीन्यू है थोड़ा सा ब्रीदर ले तो कोई बहुत सप्राइज नहीं होना चाहिए कि हम तो मैराथान में हैं और सौ मेंटर की सर स्प्रिंट में अगर हम दौरते तो कभी ये आउट हो गयो तो काफी दूर जाना है तो थोड़े ब्रीदर आ मुझे लगता है इंडेक्स टाइम करना चाहिए पर स्टॉक ऐसे हो रहे हैं जैसे मुझे लगता है अभी भी पोटेंशल है कि यहां से बड़े मू आ सकते हैं तो मैंने आज चौप चुना है वह है ग्लेमाक अभी कैश में 822 के आसपास चल आनल जी और उसके 800 के कॉल में 6 मुझे लगता है वहां शौट कवरिंग हानी चाहिए तो 820 का जो कॉल ऑप्शन आनल जी वह भी फिलाहल कितने रुपर कैसपास 30 रुपर कैसपास चल आनल जी जैसे ही मैंने बोला और हमारी जी विजनेस की ओडियन्स ऐसा प्यार करके कि हमारे बोलने पर यह ले ले लेती है तो एक चीज इनको समझ भी है कि आपको कुछ-कुछ के ने लेना है ओप्शन की सबसे पहले एक चीज होती है हमेशाद तब खरीदो जब पुल बैक देता है तो मैं बोलूंगा कि पुल बैक आये तो 30-32 की रेंज में अक्युमिलेट करिए स्टॉप लोस रखना होगा 30 मुझे लगता है कि आपका व्यू है तो मुझे लगता है कि आपका पहला टार्गेट 48 और दूसरा टार्गेट 60 तो काफी बड़े टार्गेट है और जनरली क्या होता है हमारे बोलने के साथ पर्ट आता है तो रीटेल जो ट्रेडर है वो एक जो लोग दो लोट खरीदना है उनको हुमेशा सजेस्ट रहता है कि आप स्पोर्ट में ना खरीदे पूल बैंक आता है जब पूलोफ होता है तब एंटर करें तो 30 से 32 की रेंज में एंटर करना होगा 30 रुपे का स्टॉप लोट रखेंगे और अपसाइड में पहला टार्गेट 40 बूसरा टार्गेट 60 रुपीस का अन्य जीसका लॉट साथ सो पत्रीज रुपे का है तो अगर मैं 10 रुपे का स्कॉप लोस दे रहा हूं 30 रुपे से क्योंकि में कर रहा हूं तो 7,300 रुपे का पर लोट रिस्क होता है तो यह है आपके लिए गयनमाग फार्मा का 820 का कॉल उप्शन 302 रुपे आराम से खरे दे पुल बेक में खरे दे बोलते बढ़ जो जाता है तब ना खरे दे मिलता है कहीं नहीं जाएगा सब यहीं आए तो आराम से लीजी का यह राया आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद विश्वेश जी इस बैतिर ऑप्शन की स्ट्रेजी के लिए एक यह और भी कोई अगर हम इसकी बात करें 20 रुपे में मिल रहा है और इसका लॉट साइज पचब तरका है तो मुझे लगता है अगर यह 10-12 रुपे तक मिलता है तो इसको लेना चाहिए 0-0-0 हो सकता है और उसके सामने मिल जी मिल कफ सिलेक्ट में पोटेंचल है कि एक लीज सांट से 80 पॉइंट और चल जाए तो इसका टारगेट 50 रुपीज और 80 रुपीज ऐसा हो सकता है लेकिन इसको खरीदना है अगीन मैं कहूंगा 20 रुपे है स्पॉर्ट आया है 10-12 रुपे में खरीदेंगे 7500,000 रुपे का रिस्क होता है यह वो पैसा है जो आपके पास था नहीं आपको वो समझना पड़ेगा और अगर कवरिंग आई तो मुझे लगता है 40-80 रुपे तक हो सकते हैं अगर के तो आपके लिए हीरो जिरो ट्रेड के तौर पर मिटकेप सेलेक्ट 10,000 की स्टाइक का कॉल ओप्शन 11 तारिक के एकस्पारी यानि कि आज ही 11 तारिक से आपको लगा और 11 तारिक तो एक मेने बाद आएगी ऐसा नहीं आज भी 11 तारिक ही है तो आज की एकस्पारी वाला 10-12 रुपे में लेना तो यानि कि एक तरसे ओल्मोस जीरो काइंड ओफ पचास से 80 के टार्गेट के लिए यह हराय आए आपके लिए विश्वे लगबग लगबग 80% इस स्टॉक ने रिटर्न दे दी है तो अब यह स्टॉक भी बचावा आखरी स्टॉक था उस लिस्ट में जो अंडर पर्फॉर्म करता है एक एल बचाता एक स्ट्राइट फार्म हो जाता था सो फाइनली स्टॉक से यह स्टॉक में भी अब पर्फॉर अब पर्फॉर्म करता है सूपर शक्ती पेश करते हैं सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अफ दे अडवाज्ड वायरिब्ड सूपर शक्ती टी-एम्टी बार हर निर्मान को बनाता है सूपर स्ट्रॉंग सूपर शक्ती बाजार बेहद मजबूती के साथ 21,000 पर हैं निर्फटी 21,000 एक लिफाफा लेवल दर्शिन का लिजे निर्फटी के 31 पॉइंट उपर और बैंक निर्फटी डेड़ सो पॉइंट उपर है 47,400 के आसपास डेड़ सो ही पॉइंट उपर है कंदे से कंदा मिला कर चलता हूँ बैंक निर्फटी के साथ लेकिन अच्छी मजबूती के साथ निर्फटी मिटकेप और निर्फटी स्मॉल केप इंडेक्स में भी आपको दिखेगा एक्शन सो पॉइंट उपर लगबग स्मॉल केप इंडेक्स है तो दो सो पॉइंट उपर आपका मिटकेप इंडेक्स है बढ़ने वाले शेयर हैं बाइस सो बेस से पर आज एक हजार तीस से कमजोर किस को लग रही थी फ्राइड़े को मंदी जरा मुझे बताएं 1475 शेयर है मजबूत एनिस से पर 635 शेयर है कमजोर कहां है मंदी ये आपको सवाल अपने आप से पुछना है तो ये है एकाद दिन के ब्रीदर के बाद स्टॉक्स जम कर एक्शन में फिर से आपके लिए आगे बढ़ते हैं बढ़ेंगे हम भी आगे और दस्की कमाई का वक्त तर धेर सारे हमारे एक्सपर्स हैं जो दस्की कमाई के लिए तयार हैं आईए शुरुआत करते हैं जैन साब के साथ जैन साब बताएं सार आपकी दस्की कमाई का शेयर यह सानिल जी एक बैतरीन कॉलिटी कंपनी है पावर मेक प्रोजेक्ट्स लिमिटेड जिसको मैंने फेब्रिरी में कवर किया था जेम्स में टार्गेट आराम से अच्छी वे थे और उसके बाद उपर के लेवल से करेक्ट हुआ हुआ है क्योंकि मैं अभी वही ओपॉर्चुनिटीज देखना हूँ से आप देखिए करीब 5,500 रुपए से करेक्ट होके 41 के लगबग है और पॉरा पावर आया हुआ है गजब के चल रहे हैं बली हो आरी सी पी एफ सी पावर ग्रेट सारे टाटा पावर सबको हम देख रहे हैं और ये कंपनी उनी को ही सर्विसल मुहाया कर रहा थे पावर एंसलियरी कंपली मान लिजी आप ये मतलब टेस्टिंग इरेक्शन और ETC बोलते हैं इसको कमिशनिंग और बॉइलर्स और टर्बाइन जेनरेटर्स यह सब लगाते हैं और सिबिल वर्क्स और ऑपरेशन्स है और इन सब में से सिबिल वर्क्स से सबसे ज़्यादा इनका रेविन्यू मिक्स आता है बाहर भी इंडिया के बाहर भी काम कर रहे हैं और काफे सारी सबसेडियरीज है बाहर सो ओबरॉल फंडामेंटल स्वाइस भी मुझे महंगा नहीं लगता ज्यादा वैलेशन्स के लियाद से 27-28 के पी मल्टिपल पे है रिटन और कैपिटल एंप्लोईट करी 22-23 परसंट के लगबग है और उससे भी बढ़िया है कि देट्स भी मतब 0.40 के नीचे है ऐसी कंपनियों में जेनरली डेट्स होते हैं ऑप्रेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़िया है सो एक उपर के लेवल से करेक्ट हो और सेप्टेंबर कोर्टर के में रिजर्ट्स देख रहा था डेवर वेरी गुड इन फैक्ट इन फैक्ट सेप्टेंबर ऑक्टोबर में बढ़ाई है और उनकी करीब 22-22 परसेट के लगबग शेरोल्डिंग है और पब्लिक शेरोल्डिंग में भी कुछ रिनाउन नेम्स आगे पे इन्वेस्टेड रहे है तो यहाँ पर करनी है आपको खरीदारी जैन साब की दर्फ से राए आए चलते हैं चाट कॉर्णर के लिए राकेश जी कुनाल जी के पास बता है सर दिबान शुप खरीदारी की राया है पीवियार आइनॉक्स पर टेक्निकली देखें तो एक ब्रेक आउट देखने को मिल रहा है एक नेकलाइन स्टॉक ने 1778 1780 की एक इंपोर्टन नेकलाइन को तोड़ा है और जिस तरीके की नेकलाइन टूटी है एक री रेट लगता है एक ओवरवेट खरीदारी की राये है और पीवियार ओवर टू कोनाल जी देखें दिपांचु एक इंबर्स हेड इन शोल्डर पैटरन डेली चार्ट पर बना है ब्रेक आउट आतावा आज के ठेड में दिख रहा है और एक क्लियर रेजिस्टेंस ब्रेक आउट का इवेंच्वल टार्गेट 1870 का तो 1840-1870 के टार्गेट के लिए पीवियार आइनॉक्स में खरीदारी करा है ओके पीवियार आइनॉक्स यहां पर करनी है आपको खरीदारी एक बिगुल जै ठकर के लिए भी जैक का जैकपॉट आइनुक्स में बहुत ही बढ़िया रिकवरी है एंड मुझे सा लग रहा है कि देखे ओवरॉल यहां पर ट्रेंड पॉजिटिव ही रहेगा रीसंट ही एक ब्रेक डाउट आया है फिरसे इसे लिए एंड आइसी ऐसी बैंक फूचर्स खरीदने की मेरी सलाय यह ट्रेड कर आइसे बैंक फूचर्स लास्ट रेडिंग सेशन में इसमें बहुत बढ़ा कमबाक देखने मिला दो दिन का प्रोफिट बुकिंग और अफ्टर कमबाक क्लियली इंडिकेट्स के अब ट्रेंड कंटीनु रहेगा एक फूर्थ वे फूर्थ वे फूर्डेशन यहां तो करे है यह टार्गेट्स उपर में जो दीप इसके निकल बिरा है फूर्स टार्गेट विल बी 1040 सेकंड टार्गेट विल बी 1065 तो एक हजार 40 एक हजार 65 यह तो टार्गेट्स के लिए अब आइसे इसे बैंक फूचर्स को खरीदें और डेफिनिलिली इसे बैंक निफ्टी ओके तो आइसे से बैंक में करने है खरीदारी हजार के नीचे लगाएं स्टॉप नो सो अठाइवे पर बड़ी टार्गेट के लिए खरीदे और एक हजार 40 एक हजार 55 अगर आइसे से बैंक को होना है तो डीप फिर बैंक डिफ्टी को 45 जार से सोरी 48 जार तो हो नहीं होना है इसमें कोई डाउट ही ने 47 500 के आसपस छोटी सी हलकी सी मामूल सी बादा है जो आज हमने वहां टच किया है 47 498 एक बार पार करके टिक हैंगे तो फिर दो लगाएंगे आराम से स्पीड काफी ठीक है 1.500 दो सो कुए आराम से दिर दिर बड़ी है नो प्रॉब्लम आईए स्वागत की आजाए हमारे दो खास मेहमानों का सेठी विनिमार्ट से इधिकास सेठी एक्सी सेकुर्टिर से राजिश पालिया साब तयार है दस की कमाई के 72 स्टॉक्स आपको देने के लिए आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है पालिया साब शुरुआत आप करें लॉंग टर्म पिक के साथ बताएं सर आपकी प्रसल काशियर प्रसल करें लॉंग टर्म पिक में जो स्टॉक पसंद आ रहा है वो है नॉसिल स्टॉक में एक अच्छा बेस बना है और अल्मोस्ट अगर हम देखें तो पिछले पांच से साथ महिनों के कंसलीडेसिन रेंज का भ्रेक ऑट यहां फे वीकली मंथली चार्ट पर फोते वे दिखा जिस तरीके से स्टॉक में अब यहां पे ब्रेक ऑट बने हमें लगता ये स्टॉक लॉंग टर्म के साथ सबसे माय किया सकता है अब साइट के टार्गेट हाम आ सकते हैतं तीन सो तीस रुपे सह 3止 रूपश नो सिल पर खरीजदार करीं के नाथ के लिए सबसे पहले तो पांच आवर्ड जीतने पर आपको दिपांशू को जी बिजनस की पूरी टीम को बहुत बहुत बदाईया इस अनिल जी प्योर्ली रिजल्ट आपके हाड वर्क पर डिडिकेशन का और आनिल जी विशु वल्ड वेरी बेस्ट एंड कीप शाइनिंग के मामले म हम आपका मुकाबला कभी करी नहीं पाएंगे जितना शाइन आप करते हैं उसका तो कवाल यह अलग है लेकिन आपकी शाइनिंग की वज़े से और आपके प्रायसों की वज़े से भी यह संभा हो पाया है तो शाइज साब बहुत बहुत शुक्रिया आपका अच्छा बाई लगी मुझे प्यार करते थे पिछले बार तक उससे ज़्यादा तो यह दोनों चीजों में बड़ा बदला हुआ है तो पहले से जादा खूबसूरत और और इंदॉर के लोग भी पहले सी जादा खूबसूरत हो चुके हैं तो इसलिए आपको बहुत बहुत वहीं कॉम्प तो बता रहे थे कि अनिल जी का सेशन काफी वह रहा और उनके लिए काफी नॉलेज उन्हें मिला आपके सेशन से और बिलकुल आपने बताया है इंदोर दिन बदिन खुबसुरत होते जा रहा है और हमें लगता है कि यह जो क्लीने सीटी का जो एक बना हुआ है कंटिन्यूटी यह हमें लगता है कि इंदोर अभी और आखे आने वाले कुछ सालों तक और रखे नहीं क्यों पड़े हो चक्कर में कोई नहीं है टकर में दूसरों की तो आप ते सुधरने में ठीक लेगा इंदोर तो आगे निकले जा रहा है बहुत गज़ा बहुत गज़ा मतब मैं 24 x 7 365 days पोहे खा सकता हूं और इंदोर के मिल जाए तो कहना ही क्या है और जलेबी भी साथ में मैं मिठा फड़ा आउइट करता हूं बड़ जलेबी हो जो खाते हैं तो आप तो अफोर्ड कर सकते हो खाना अराम से कुछ नहीं कुनाल जी के मुह में कुछ पानी आ र सबसे बड़ी दिकर मुझे चो लग रही है इस लेफटाउट फिल मुझे जए शो से लेफट नगर जाए मुझे तुम लोग बात करो में तुड़ा का कि आ जाता हूं जी बंदर जी मुझे तो वह दिन याद आ रहा है जब पहली बार आपसे मिला था दिली के अंदर तो पहली बार आप पहा ही खा रहे थे शो के दुरान आप आज तो आपका मतलब की बहुत एक्टिक रहता है वहां सब्सक्राइब तो इन दोर का तो बहुत ही गजब करा एक्स्परियेंस बहुत ही बढ़िया था बस ये कि मैं नाइट स्टे नहीं कर पाया नहीं तो सराफा व ऐग हो ज़िए जरूरू आता था था बड़ा हेक्टीक हो गया थोरा सा यी आशा जयं साब पी कुछ कर रहाज जी जयं साब श्चरी पुरी पता है मुझे आनिल जी जब भी देखता हूं पोहा खा लेते हैं मुझे भी ध्यार है मिरे घर आय थे तो मुझे ब़ला और पूमो हो रहा है, तो होता ही है, पूमो है ग्रीफ और मिसिंग आउट, मैं भी आप जो मिस कर रहा हूं, आप स्टेशन के पास में जा के घाया बस्टेंड के पास वह मुझे ज्याननी है, मैं मुझे मुझे पानी आपस से, आपको इंदोर वालों के लिए अपको बहुत बहुत जब नुसिल है जो राया दी है पाल्या शाब बताने जारहे है अपनी लॉंग टर्पिक बताएं सब्सक्राइब आनल जी बहुत प्यार मिलता जी और जी बिजनेस सब देखते हैं, तो अनिल जी इस बात को बहुत स्ट्रॉंगली कहना जाता हूं, पूरी जिम्मेदारी के साथ और सेंसिवली कहना जाता हूं, कि वाके में जो टी आरपी के नंबर्स हैं और जो ग्राउंड रियल्टी आप जाके देखें, दिन रात का अंतर हैं, आप डिप स्टिक सर्वे कराके दस लोगों में देखें, दस में से आठ आठ आपको कहेंगे इसी बिजनस देखते हैं, यह 100% है, जिस तरह से, ऐसा नहीं मतलब पसंद नहीं करते हैं, प्यार करते हैं, यह बड़ा फरक है, लोग देखते नहीं है, उनका इतना भरुसा है, और एक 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 चीज याद है, हर एक्सपर्ट के बारे में इस दिन यह कहता, उस दिन यह कहता, मतलब जो आके लोगिन कर रहा है, देख रहा है, वो पूर कि आटो मोटिव, CIE, इंडिया में खरिदारी करने की सला, जो अभी 485-886 के लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है, यह स्पेन की CIE आटो मोटिव जो ग्रूप है, ऑटो ग्रूप उसकी कंपनी है, पहले महिंदरा CIE हुआ करती थी, महिंदरा ने अपना स्टेक आफ लोड कर दि करती है, इस तरह की एक तो बहुत बड़ी ओपरचुनिटी है, फ्यूचर के लिए, बाकि क्लाइंट लिस्ट बहुत ही जबरदास्थ है, भारत की जितनी OEM जैसे, महिंदरा, मारुती, हीरो, बजाज, TVS सब को केटर करती है, इंटरनेशनली भी कई बड़ी कंपनियों को केटर करती है, और हाली में इनको एक इलेक्रिक वेइकल सेगमेंट में ट्रांस्विशन पार्ट्स और बैटरी कंपोरेंट्स के लिए बड़ा ओर्डर मिला है, तो वहां पे इंक्रीजड फोकस है, फिर इनकी जर्मन जो फोर्जिंग बिजनेस है, उसकी भी डील हो गई है, मुझे लगता है ये स्टोक यहां स बट एक स्टोक जो आज के तेजी वाले बाजार में भी आपको दूसी तरफ जाते हो दिख रहा है, डॉक्टर रेडी स्टॉप लूजर है, सुबह से पांच परसंड की गिरावट आपको दिख रही है और वहां से कोई समलने के आसार जादा आए नहीं है, हलकी सी रिकवर जो यूनिटे उसकी आर इंडी सेंटर में यूएस एफडी ने इंस्पेक्शन किया था, चार से आठ दिसेंबर के बीच इंस्पेक्शन हुआ था और उसके बाद यहां पे तीन आपत्या जारी की गई थी, हलकी इस आपत्यों की डीटेल्स हमारे पास नहीं है, अभी तक नहीं हुई है, लेकिन ऑक्टोबर में इसी यूनिट की जो मैनुफाक्श्रिंग फेसिलिटी है, उसमें दस आपत्या जारी हुई थी, उस फेसिलिटी में जो दस आपत्या जारी हुई थी, उसकी डीटेल्स अब आ चुकी है, उस पे स्टॉक का रियाक्शन आपको देखन सकता है, वर्निंग लेटर आता है, तो आगे चलके इंपोर्ट अलर्ट आने की भी संभावना बढ़ती हुई नजर आ सकती है, तो ये बड़ा इंपक्ट है यहां पर क्योंकि जो आरोप थे वो अब उनकी डीटेल सामने है, उन आरोप को अगर हम देखे तो वहां पे यू आरोप यूएस एफडिये ने लगाए इन आपत्यों में, इन उब्जरवेशन में, तो ये बड़ा नेगेटिव है कंपनी के लिए गंबीर आरोप लगाए और अगर ये सॉट आउट नहीं होते हैं, तो वार्निंग लेटर भी आ सकता है, ये जो बचुपली की फैसिलिट करती है, तो दो खबरे हैं, जो दूसरी खबर है, ऑक्टोबर में जो आपत्या आई थी, उसकी डीटेल्स आने के बाद अब इतना बड़ा रियाक्शन स्टॉक पर देखने को मिल रहा है, ये है डॉक्टर रेडीज जहां पर बड़ा कट आता है, तीन सो रुपे निचे हो अब गंबीर है, डेटा इंटिक्रेटी, कंटैमिनेशन और मार्केट कंप्लेंस, अच्छा, जो जो बुरा वत्ता सब कुछ है, सब कुछ है, माय गॉड, ओके, जो है वह हम को तो भी बताना है, जो ये है आपके लिए डॉक्टर रेडीज पर बड़कट आता हुआ, इस व अनिजी देखे, दस की कमाई में मैंने और राकेट जी ने आज एक बहुत विशेश शेर को चुना है, स्टॉक का नाम है उजीवन स्मॉल फाइनेंस पैंक, जिसमें हमने एक तेज रफ्तार बढ़त देखी है, स्टॉक का चार्ट बहुत स्टॉंग है, और हमें लगता है क स्टॉक में और उपर जाने की कुबत दिखाई देती है, जिस तरह का चार्ट स्टॉक्चर है, हाल में एक बुलिश्ट फ्लैक पैटर्न इसके विकली चार्ट पर मुकमल हुआ है, ब्रेकाउट आतावा चार्ट पर दिख रहा है, साट रुपे के उपर एक मेजर हर्डल को आपने निकाली थी टर्मलोलोजी, तो उसमें आ रहा है, इस तरहों पर करेक्शन पर इसको खरीदें, असी रुपे के टार्गेट है, साल बर का नजरिया बनाना है, उजीवन स्मॉल फाइनस बैंक अनिल जी, दसकी कमाई का स्टॉक पिक है, और अभी जो आप अनिल जी ब में पास एक मार्के एक है, जब भी वहां जाता हूं, तो पारकिंग वाली स्लिप से अनिल जी पार्किंग नहीं होती है, वो कहते हैं यह सर आप तो ऐनील जी के साथ शो करते हो, तो मैं ने उनसे जब उचा तो किया वे तुम टी देखते तैंग हो, कहते हैं आूँता है हम पार्किंग वाले से नहीं मिलाओंगा और एक पान वाला भी आपका फैना अनुजी वह कॉंप्रिमेंट्री आपको बान भी देगा निए इस सारे बढ़े बढ़े लोग लाइफ में बंसल जी को या जेन साब को मिलते हैं बिलकुल मुझे क्यों नहीं मिलते हैं या तो बंसल दुखाने वह भी बड़े फैन हैं लेकिन लेकिन मैं तो इसे मतलब इतनी फैसिलिटी मुझे कभी मिली नहीं जी जै कुछ करा जाए जै बताइए अने जी मुझे भी ए फैसिलिटी का लाव बिला दा अने जी रीसर्टी अगर आपको बताओ लास्ट वीक अने जी वह दस- मैं वहां पर ऑफिस के बार ही अच्छी खासी लॉंज ऐसा है तो वहां पर मैं बैढ़िया तो सिक्यूरिटी अंदर साय बिल्डिंग के बुले जैसर आप अंदर बैढ़ जाईए आपको कैसे बता है तो सर में रोज आपको रनी जी को रोज जी बिजनस बताए तो कुनाल जी की कमेंट्र रे बाकिके कुनाल जी सारा बोल्चुके बंसल जी करकी बार ही करेंश कुछ apples लेकिन अनिया जी इसी लिस्ट मैं शाइल हो अनिय जिन लोगों को अजबitating कम मिलता है सारह अनिया अनियी दिली का यो पूरा मार्किट है करेंश की रहा है बंसल जी निया सारा grateful यह ले झार जाते हैं ह Def और यहे बात प्र सहिए या फिर ऐसा भी हो सकता है य्यू नेवर नो के बाश़िये भुले नंद अज़ आदमी एकदम आप जो मिलता है पचिरन 잠깐 यह भी तो हो सकता है, बंसल जी आपको इसा जी रहता है, इसको भी अने जी कॉंप्लिमेंट मान रहा है और एक्चुली फैक्ट आने जी, यह लोग मिलते हैं, यह लोग क्या जी जो लोग लगजरी गाड़ियों में गोमते रहते हैं, इसके लिए ग्राउंड पर निकलना में गुमना पैदल चलने से ज्यादा कुछ भी नहीं है, उनकी गाड़ी पैदल जितनी ही चलती है, उसी स्पीड से चलती है, बंसल जी गाड़ी बेठ में बेठ में जाना है, मत बेठना हमें बोल रहा है और फिर से, अरे वाई साब, अगले दम पॉछ होगे, मतला कुंसा जाओ, इससे तरह से बढ़ाते हैं, चलिए, बढ़िया ये आपके लिए, उजी वन स्माल फैनल नहीं, जी गुराण जी, अनी जी एक बार डेली आई है, अनी जी लॉंग ड्राइब पर चलेंगे, एक अफ्ते की छुट्टी लेंगे, ये हमसे रहो पाएगा, आप तो शो ड्राइब पी चलो, वह अपने आप लोग हो जाएगी, आपकी एक किलो मेटर की ड्राइब हमारे पचीस किलो मेटर के बरावर है, बाइदे में बढ़ हाई हो, 47.500 क्रॉस करें, हो गया 47.500, वंडरफू, अभी टच किया है, बिलकुल तो मजबूती के साथ बढ़ रहा है, टिकरा है, अच्छी बात है, बादार मजबू, 47.500, इतियास में नए अस्तर है, अब आपके लिए बैंक निफ्टी पर लाइफ हाई के तौर पर 21.019 नए अस्तर है, आपके लिए लाइफ हाई के तौर पर निफ्टी में, और सेंज सिक्स में 70.048 का लेओल है, नया लाइ बिगुले तैयार, जै जी बताइए जी, अने जी खरीदना है गेल फ्यूचर्स को, ये आप ट्रेड कर रहा है 142 पर, 142, 143 तक भी लीजेगा, कोई दिकर देने जी, यहाँ पे stop loss जो maintain करना होगा, that can be placed at 137.40, और उपर में जो टार्गेट अने जी निकल कर आ रहे हैं, the first target is 148, the second target is 153, so 148 and 153 ये दो टार्गेट के लिए आपको खरीदना है गेल फ्यूचर्स, similar kind of pattern energy is that of ICI, in fact, यहाँ पे तो तोड़ा और क्लियर, एक 3-wave corrective pattern, clearly daily charts पर नज़र आ रहा है, और मुझे इसा लग रहे हैं, जो sideways consolidation form वाई उसके lower end से गेल में एक reversal देखने मिला है, long term charts पर एक रेकाउट है, momentum है, ये stock, तो ये जो dip देखने मिली energy, that was just a profit booking, तो ये profit booking में खरीदे, उपर में लगब लग 148, 153 ये levels आपको देखने मिल सकते हैं, ये आपके लिए गेल इस पर करनी है, आपको खरिदारी, नई records बाजार में बनते वे दिख रहे हैं, action भरपूर है, आई एक छोटा सा break लेते हैं, ब्रेक के बाद और कुछ भेथरी इन स्टॉक्स आ रहे हैं आपके लिए, बस दो मेरेट में लाटिंग है, कि आपके कर दोंगे हैं, बस रहे हैं, कि मिलने हैं, रहे हैं, जा घर झापने रहे हैं, आपको ऑोटनाच की अपने वार्चाचाँनूड़ जिए, आपके लिए भ्यू हैं, आपके पूंच सेमीकॉडूड़ करे अपके लिए बादिव को फमे एश्यूजूटर की हैं, आ Whether visible or behind the scenes, opto-semiconductors are everywhere. India's investing will be super. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Raju, how are you going to do algo trading? I don't think it's a trade time. Sometimes there are portals, then it's algo. You trade algos with ShareIndia. When you have a brokerage or algo portal, you trade hassle-free or lightning fast. Investments in securities markets are subject to market risks. Read all related documents carefully before investing. You're going to go to Vilancia, you're going to start. You understand? Yes, sir. Wow, Maamu. The delivery is going on. CID's planning? Derivating, baby. Everyone is going to go to the bank. Why? The AU current account is getting all in the current account. Maamu, change the bank. AU Small Finance Bank. Change from us. For that you'll need a serious approach. Serious research. Serious risk analysis. Serious discipline. Because when you become serious, you'll become a share of market. Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Go, go, go. Go, go, go. The past six years, every day has been happening. This is the one that is the SIP that Chaudhary is doing for their son. When you live a way to live life, why don't you do SIP for your life? An investor education initiative by HTFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें Mutual Fund investments are subject to market risks Read all scheme-related documents carefully रचनी गंधा, Wires and Cable, Connecting People to Power शूपर शक्ति पेश करते हैं, सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अब दे अद्वाज्ड वाईरीब्ड सूपर शक्ति टी-म्टी बार हर निर्मान को बनाता है, सूपर स्ट्रॉंग सूफा केका आप शब का हमारी खास स्रीज मार्केट आउटलूक में लाइफ टाइम हाईपर ट्रेड करते हुए बा्जार और ऐसे में बैंक डुप्टि कुछ और बड़े ब्रेक आउट के लिए तैयार होता दिखा है डीपब 47,500 के भी पार निकल कर और तेज़ दोर लगाने की तैयारी में है बैंक डूटी जब रदस एक्षिन आपको यहां नज़र आएगा 21,000 के उपर टिकने की कोशिश करता हूँ निफ्टी भी अब आईए स्वागत क्या जाए गोल्डी लॉक्स प्रीमियम रिसर्च के फाउंडर और चीफ स्ट्रेटेजिस्ट गौतम श्यासाब हार साथ कारेका में शामिल होने है गौतम जी गुड मॉनिंग स्वागत आपका बहुत धन्यवाद समय देने के लिए लाइफ टाइम हाई पर हैं बाजार एक के बाद एक रिकॉर्ड बनते वे दिख रहे हैं बड़ा सवाल ये कि और कितनी तेजी विड मॉनिंग सिख्वी जी देखिए हमने 2003 से 2007 की तेजी देखी थी और उस तेजी में ये बुलना बहुत डिफिकल्ट था कि बजार कहां पर जाके रुकेगा मुझे याद है 2007 में जिस तरह की तेजी आए थी किसी को याद नहीं था कि यूनो मार्केट कहां रुकेगा और एक ऐसी सेनारियो है अगर आपको याद होगा 2007 में Sensex ने 21,000 पर टॉप आउट किया था और आज हम Nifty 21,000 पर ट्रेट कर रहे हैं तो ये काफी बड़ा एक growth story हमने इंडिया और stock markets के लिए देखा पिछले 15 सालों में अभी भी trend काफी solid है और जबी भी बैंक Nifty Nifty को lead करता है मार्केट एक अलग ही लगता है strong लगता है और हमने देखा है पिछले 6 हफतों में जो 1000 पॉइंट की Nifty की जो तेजी आई है that has been led by the bank Nifty for the first time in three three and a half months ये काफी positive sign है अभी भी momentum अच्छी है December का महिना है जहां पर seasonally सारे triggers positive रहते है geopolitical factors अच्छे हो गए है और momentum और participation तो अच्छा है ही तो 21-100 एक छोटा सा resistance है हो सकता है वहाँ पर एक speed breaker हो जाए और overall trend अभी भी उपर अच्छा लगता है और 20,700 का नीचे में trading stop loss बना के लोगों को trade उपर की तरफ ही करना चाहिए बैंक निफ्टी में बड़ी तेजी लगती है 48,000 हमारा working target है और लग रहा है कि इस move में हो सकता है धीरे धीरे बैंक निफ्टी 50,000 तक चला जाएगा led by SBI and SDFC bank सो तेजी तो अभी जारी है अगले 2-3 हकते तो ठीक ही लगते है मार्केट में aggressive रहना चाहिए और हर dips पे खरीदारी करनी चाहिए अगर वो डिप आता है तो गौतम जी आपने बड़े इंटरेसिंग 2 शेरों के नाम लिए और जो दोनों ही कम चल रहे हैं दिगगजो में SBI प्राइट सेक्टर बैंक में सबसे कम अगर कोई बढ़ा तो यह और प्राइट सेक्टर बैंक में अगर कोई सुस्त है एक तो HDFC bank ये दोनों ही आपको क्यों लग रहे हैं कि bank nifty को 50 जा ले जाएंगे अभी हमारा वही focus है उन stocks में जो पिछले 3-6 मेनों में नहीं चले हैं क्योंकि जो चल चुके हैं वहाँ पर risk reward इतनी अच्छी है नहीं आप defense में railway में इतनी बड़ी खरीदारी कर नहीं सकते हैं auto में capital goods में आप खरीदारी बहुत ब है कि SBI में यहां से 20 से 25% की तेजी आ सकती है बाकि जो छोटे जो PSU banks है वो तो काफी चल चुके है बट किसी को अपने portfolio में stability चाहिए अच्छी stock चाहिए 7 के PE 8 के PE में यह stock अभी भी चल रहा है इतने सालों से एक range में रहा है लग रहा है कि इसमें बहुत बड़ी breakout आएगी और SDFC bank थोड़ा सा अंडर performance से वापस अब निकल रहा है तो इसमें भी तेजी आनी चाहिए बट ब्रॉडली अगर आप bank 50 को देखे तो overall private banks PSU banks सब अभी भी अच्छे लग रहे है तो bank 50 मजबूत है सरकारी bank अच्छे है private bank अच्छे है एक सरकारी bank डिगज SBA और एक private sector bank SDFC bank lead करेगा रेली को और क्या बाजार की रेली को भी bank 50 ही lead करेगा या कुछ और हमें IT sector भी काफी अच्छा लगता है अगर आपने notice किया होगा तो Friday को IT index ने अपना एक two year high बनाया था और यह काफी एक consolidation और मुश्किल से हुआ है मुझे लग रहा है कि यहां से अब सारे जो top IT stock स से वो निकल जाएंगे TCS लग रहा है कि नया lifetime high बना देगा 4000 की तरफ जा सकता है इंफोसुस अच्छा लग रहा है एक top performer रहा है recent past में और विप्रो एक 6-8 महने के under performance से निकल रहा है तो banks के साथ-साथ मुझे लगता है कि IT अच्छा करेगा तो यहां पर position बनानी चाहिए अ और banks और IT उसमें fit होता है IT banks दो रहेंगे मजबूत अब आप कहने कि 21,100 के आसपास हलकी फिल की रुकावट है 48,000 के आसपास हलकी फिल की रुकावट है छोटा सा speed breaker है वहां यूटन भी ने लेना खाली speed धीमी करनी है यह speed breaker भी पार कर लेंगे आगे तो बढ़ेंगे आप बीजानते हैं भी जानते फिर what next लिए वाटनेस की बारे में बात करें और अगर आप हम May 24 की बारे में बात करें क्योंकि May 24 के आगे देखना भी थोड़ा सा difficult है अगले अगर आप 6 मेना के बारे में बात करें तो जैसे हमारा बैंक निफ्टी में तो 50,000 का टार्गेट है परसेंटिश टांस में हो सकता अब ज्यादा बड़ा नहीं हो बट टेक्निकली और सेंटिमेंटली वो एक इंपॉर्टेंट नंबर है जहां तक बैंक निफ्टी जाना चाहिए और इस मूव में जैसे मैंने का SBI मुझे लग र सकते हैं गोल्डी लॉक्स में 22-300 हमारा नेक्स्ट वर्किंग टागेट है जो मीडियम टर्म इन्वेस्टर्स उसको के लिए प्रिपैर हो सकते हैं तो यह है आपके लिए राय बिल्कुल आती भी मजबुती बनेगी और बढ़ेगी भी थोड़ा मैं आपसे राय अमेरिकी बाजरों पर भी लेना चाहता हूं जहां पर भी अच्छी मजबुती दिख रही 10-11 मैनों की उचाहियों पर अमेरिकी बाजर पहुंचते हुए दिख रहे हैं क्या ये भी लाइफ है लगाने को तैयार है देखे इंडियन मार्केट्स का एक चलने का कारण तो अमेरिकी कर लिया हम ये 20 साल से देख रहे हैं और ये ट्रेंड चेंज हुआ नहीं है और क्योंकि हम एक सिंक्रोनाइज वर्ल में रह रहे हैं अगर यूस मार्केट अच्छा रहता है तो इंडिया के लिए डेफिनिट्ली वह बहुत बड़ा पॉजितिव है इवन दो हमारी हमारी ल देखें आमेजान देखें आपके व्यूस के लिए हो सकता है कि यह अच्छा टेक अवे हो वहां पर भी अच्छी तेजी लगती है तो अगर आपके पास ऑप्शन है अपना एक पोटफोलियो ग्लोबली डाइवसिफाई करने का तो यह सब शेरों में भी खरीदारी कर सकते गोल्ड पर भी आपसे राइल दना को किसे लेखें सर अब आपके चैनल पर आया हूँ पिछले एक और सालों में मैंने हमेशा गोल्ड सिल्वर के लिए पॉजिटिव कहा अभी भी हमारा वो ही वियू है गोल्ड सिल्वर का Nicolas रिटर्न्स निफटी के रिटर्न्स को बीच कर ये सिल्वर का हमारा टार्गेट है 28.5 तो 29 डॉलर तो यहां से 15 से 20 परसंट की तेजी हमें गोल्ड सिल्वर में लगती है जो हो सकता है आपको निफ्टी ने दे पाए बढ़ निफ्टी के स्टॉक्स और काफी स्टॉक्स मार्केट में दे पाएंगे अब बताएं सर बैंक और आईटी तो आपने बताए इसके लाव कहां पैसा लगाना चाहिए और मिटकेप स्मॉल केप शेरो पर क्या है आपकी राएं देखे काफी नए थीम्स आ रहे हैं मिटकेप स्मॉल केप नो ऐसी तेजी है कि ऐसे लगता है कि मॉप ट्रेडिंग हो रहा है एक्चल बजार में क्योंकि एवरी डे इस आ हायर हाई पिछले दो धाई मैनों से और यह अभी तक चल रहा है क्योंकि जो SIP का जो 50% अलोकेशन जो हर मेना आ रहा है वो मिटकेप स्मॉल केप में जा रहा है आठ हजार करोड हर मेना मिटकेप स्मॉल केप में जा रहा है उसलिए I think महाँ पर बहुत बड़ी तेजी है पर नए सेक्टर अभी उभर के आ रहे हैं अगर आप पावर को देखे GSW Energy, Tata Power, CEC बड़े ट्रेंड्स हैं यहां से और चलने चाहिए Housing Finance थीम हमें काफी अच्छा लगता है वहाँ हमें Home First, Aptos Housing, LIC Housing यह सारे शेल्स मुझे लग रहे हैं अच्छी चलने चाहिए Fertilizer एक बहुत बड़ा थीम हो रहा है वहाँ पर हमें Chambal, GSFC, GNFC, RCF सब काफी अच्छे लगते हैं और Unlock Trade में अगर आप देखें तो Sapphire Foods, PVR, Indian Hotels यह काफी अच्छे लगते हैं तो यह जो तीन-चार थीम मैंने कहें यहाँ पर सबसी बड़ी opportunity लगती है और सिमेंट को भुलाने चाहिए, सिमेंट एक स्ट्रक्चरल थीम है अभी इस बजार में चल रहा है, रियल एस्टेट में और तेजी है तो जो रियल एस्टेट प्रॉक्सी स्टॉक्स है, कजारिया सेरमेक्स, पॉली के आई वे सब जो शेयर्ज है यह अच्छे करने चाहिए तो लंबी लिस्ट है, वो स्टॉक्स की जो पसंद है, गौतम जी को इन पर करिएगा आप फोकस, बहुत बहुत धनीवाद गौतम जार समय देने के लिए और बाजार के बारे में हमारे दर्श को डायरेक्शन देने के लिए गौतम शा गोली लोक से बताते हुए, बाज़ार की तेजी जबर्दस्त है आईए, बढ़ते आगे पोजिशनल पिक का वक्त है, पालिवा साब बताएंगे आपको नोसिल के बाद उनकी पसंद का पोजिशनल पिक बताएं सर्व अनिल जी, पोजिशनल पिक में जो स्टॉक पसंद आ रहा है वह है NBCC, अगर हम देखे तो एक सप्लाइस जोन का यहां पर जो एक मल्टिपल सप्लाइस जोन थे, उसका ब्रेकाउट यहां पर अल्री मंथली चार्ट पे बनते वे दिखा है चोटी मटी गिरावट में इसको आड़ किया जा सकता है, इस्टॉप लॉस जो रखना होगा वो करीब होगा 68 रुपीज के आसपास तो NBCC पर बाई करने की सला है पोजिशनल पिक में इरेडा, 32 रुपे का इश्यू प्राइस और इरेडा आज फिर से सर्कृट लगाने को तयार एक के बाद एक लगातार एक्शन में स्टॉक बढ़ता हो दिखा, 32 वाला बाया ऐसी और आपको याद होगा, मैंने का भी था कि इश्यू प्राइस दूगुना तो मिनिमम हो नह हूल्ड करने का कमाल आपको अब दिख रहा है, तो इरेडा मैं अब भी कहूंगा कि 32 का 82 हो गया, तीन गुना होने आ रहा है, लेकिन आपको टाइम टार्गेट से रखना है, बस टाइम टार्गेट, जहान में रखिए, प्राइस टार्गेट ही टाइम टार्गेट, यह हो जाएगा, अगर समझो, बैयासी वाला सत्तर हो गया, तो क्या कौन सा आपका दुनिया लुट जाएगी, और बैयासी वाला सो हो गया तो, कभी ऊपर कभी तो सोचो, हमेशा नीचे कही डर रहता है, कभी यह डर नहाता है, अपसेट मिस हो गी तो, डर तो उधर भी लगन पकड के रखो, छोड़ो मत जल्दी से, जिसको लेना हो तो मजबरी में आकर लेगा न आपसे उपर में, आपको क्या अटेंशन है, इस बायर्स मार्केट नोट सेलर्स मार्केट, अपसेट दिख भी रहा है, हर ब्लोग डील के बाद स्टोक भागते है, ऐसा कब होता है, उ लेकिन उल्टा है, तो इसलिए बिल्कुल पकड करको डरो मत, और नवरतना SIP हमारा ये था स्टोक 19 अक्तोबर को 34 रुपे में, एन बीसी सी लेया है, 24 का 84 ही हो चुका है, 20 रुपे के अपसेट बन गई, 19 अक्तोबर से अभी 19 दिसंबर आना बागी है, तीन हफतों के भीत जो मेरी पोजिशनल पिक है, एक बैंकिंग स्टॉक है, बैंक स्टॉक में जबरदस्त तीजी चल रही है, और यहां से मैंने कैस सेग्मेंट से इंग्यन बैंक को पिक किया है, जो अभी 433 के लेवल्स पे टेड कर रहा है, एक बहुती दमदार कॉलिटी की बैंक है, फ़र् स्टॉक के लियाद से भी 1.2 टाइम बुक पे स्टॉक सस्ता लगता है, और बाकी एसेट कॉलिटी में काफी अच्छा सुधार देखा जा रहा है, नेट NPS अभी हो गए 0.6 परसेंट, इस तिमाही में जो पिछले साल इस तिमाही में 1.5 परसेंट की आसपास थे, इस तरह क जबर्द सुधार देखी जा रहे है, बाकी बैंकिंग सेक्टर अच्छा कर रहा है, और जिस तरह से क्रेडिट आफ टेक है, या केपेक्स बढ़ रहा है, मुझे लगता है, बैंक सुध कंटिनू डू वेल, तो इंडियन बैंक पे खरदारी करने की सलाफ, मेरा इस पर वक्ते न्यूस पर व्यूस सेगमेंट का फिन उलेक्स इंडिस्री दो न्यूस पर व्यूस सेगमेंट में जाए, उससे पहले मुझे आपको पैनलिस्ट को और हमारे सभी दर्शकों को बताते वे बड़ी खुशी है, जो शनिवार देररात आपको एंटी आवोड़ जो मिल जैन साब म्यूट होकर कहेंगे तो क्या स्टॉक्स में पेचाना लगें जब आप स्टॉक की बात करते हैं तो हम आपके लिफ से पेचाना जाते हैं मैं हर बार आपको कई बार वाटसेप से मेसेज भी गया कॉंप्लिमेंट दिया इस शो की वज़े से में मेरी ऑफिस की टाइमिंग्स चेंज कर चुका है येस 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 तो बिलकल न्यूस पर जूज जो अवेर्ड भी निशो है ताजा ताजा कली ये आवर्ड मिला है आए है करते हे शुलात न्यूस पर एउर्ज की आज हमारे साथ कारिकर में शामिल हो रही है कम황ती फिनो लीक्स इंडिस फिनोलेक्स इंडेसी जिसका नाम जाना पेचाना है सालों से नहीं कई देशकों से PVC पाइप्स और फिटिंग्स में देश की सबसे बड़ी और एक मात्र बैकवर्ड इंटीग्रेटेड मेनिफेक्ट्रिंग ये कंपनी है पाइप्स और फिटिंग्स की सालों राक शमता इनकी चार लाक मेट्रिक टन की है और PVC रेजिन की करीबन करीबन पौने तीन लाक मेट्रिक टन एग्रिकल्चर, प्लैम्बिंग, सैनिटेशन ये इन सब के लिए प्रोड़क्स मनाती है माराष्ट और गुजरात में चार प्लांट है कंपनी के पास आईए, मुलाकात करेंगे कंपनी के मेनेजिंग टारिक्टर अजित वेंकर्टरमन सर हमारे साथ कारेकर में शामिल हो रहे हैं सर ने मिशिगन यूनिवर्सिटी से MBA की डिग्री हासिल किये अमेरिका, भारत और सौथ इस्टेशिया यहां पर आपको लगबक 28 साल से जाला का गहरा अनुभवर इंडिस्ट्री का और 2023 जून से ही सर कंपनी के MD है 2022 से आप CEO थे, अप CEO के साथ MD भी है बहुत-बहुत स्वागत है आपका धन्यवाद समय देने के लिए बिजनिस को सबसे पहले बताएं सर इस वक्त बिजनिस को लेकर किस तरह का माहूल है आपने हाली में अपने इंवेस्टर प्रेजेंटेशन भी किये थे क्या कुछ खास बाते हैं जो आपकी शेरोल्डर्स को हमारे देशकों को बताना चाहेंगे यह पोना चाहता हूँ कि देखे अभी PVC प्राइसस स्टेबल है इसलिए end of last quarter Q2 और beginning of Q3 कुछ instability थी उसमें इसके कारण थोड़ा growth slow हुई थी अभी धीरे से pick up कोने शुरू हुआ है लेकिन जो हम उमीद कर रहे थे पिछले साल के हिसाब से Q3 और Fy23 उतने अधाद तक pick up नहीं हुई है और अभी अभी तक थोड़ा धीरे ही चल रहा है quarter three ओके quarter three थोड़ा धीमे है margins आपके first half में थोड़े improve हैं से सर अभी 23 में पहुने 7% है इस बार 12% के उपर आप निकले हैं सेकंड हाफ के लिए margins को लेकर क्या out look है मार्जिन्स तो हम stable PVC प्राइस काफी stable है रेंज में ही चल रही है 750 तो 800 डॉलर के बीच में ही चल रही है तो मार्जिन्स तो stable होना चाहिए और हमें यह उमीद है कि अभी q3 में towards the end of December थोड़ा business pick up होगी और हमें यह भी उमीद है कि q4 which has normally been the strongest q4 and q1 of every year दो सब्सक्राइब वही दोनों अच्छे होनी की उमीद है ओके परफेक्ट सब्सक्राइब किस तरह का है आपका और क्या कुछ नए प्लांस है और कैपसिटी बढ़ाने के इंडर्स्ट्री ग्रो हो रही है एस्पेशली कंस्रक्शन और प्लंबिंग इंसानिटेशन सेग्मेंट में उमीद है कि ग्रोफ रेट दस और पंदरा परसेंट के बीच में होने की संभावना है और इसके कारण हम हमें दो दो जाल के अंदर हमें कपासिटी इंक्रीज करने की ज़रूरत बढ़ेगी तो यह है आपके लिए और बढ़ाने की संभावना हाली में सर कुछ फंड्स हम देख रहे थे ब्लोग दिल्स में आपकी कंपनी में स्टेक भी बढ़ा रहे है एस्बेशन का नाम भी हमने देखा था क्या कुछ बदल रहा है कंपनी के बारे म सेग्मेंट में फोकस जादा है और वहां पर काफी अच्छा ग्रोथ भी देखाई दे रहा है इसलिए हमारा प्राड़क्त मिक्स जो है वह प्लंदिंग और सैनिटेशन सेग्मेंट के और चलेगी तो मार्जिंस का इंप्रूववन्ट होने का अच्छा उमीद है तो से बाचित की अपने कंपनी के पाफूमेंस के बारे में बढ़ते आगे और दसकी कमाई में कुछ अच्छे स्टॉक्स जानने का वक्त है हिमाजशी गुत्ता साब तयार बताने के लिए उसके बाद जाहे ठकर भी देंगे हिमाजशी जी बताएं सार आपकी पसंद का दसकी देखने को मिल सकती है तो आरवी एनल मुझे लगता है एक अच्छी कंसॉलिडेशन से फिर से एक नेक्स अप मूफ के लिए तयार है एक सो सतर एक सो पच्छे स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं स्टॉप लोस के तौर पर एक सो सतर रुपे की नीचे का क्लोजिंग बेसिन्स पर स्टॉप लगा कर आरवी एनल आज दसकी गमाई के तौर फर खरीदारी करके चलने की सलाव परफेक्ट पोजिशनल पिक एन्बी सी सी जो दी है पालवा साब जे उसके बाद लेनी है हमें शॉर्ट टम पिक भी बनाएं सर्व प्राइब शॉर्ट टम पिक में अनिर जी बैंकिंग इस पर से अमें लगता है बैंक ओ इंडिया को यहां पर बाइक या सकता है अगर देखे तो सारे पी एस्यू बैंक पे अच्छा मोमेंटम बना हुआ है अगर इंडिया में अगर देखे तो पिछले स्विंग हाई का ब्रेकाउट यहां पर अल्रेडी होते वे दिखा है और जिस तरीके से पूरे पी एस्यू बैंक में एक अच्छा ट्रैक्शन है हमें लगता है शॉट टम में बैंक ओफ इंडिया एक अच्छा मोमेंटम करते वे दिख सकता है 145 से लिके 155 तक के अपसाइ दिख रहा है वैसे तो आज पी एस्यू बैंक का दिन बना भी हुआ है आए दस की कमाई एक जै ठकर की तरफ से भी ले ली जाए जै बताइए मिलकुल दिख दिख दस की कमाई में जो स्टॉक आज मुझे पसंद है वो है आयार एफसी 80.40 पर ट्रेड कर रहा है आप 80 से लेकर 81 तक खरी दिये और इसमें जो स्टॉप लॉस दिख लगाना होगा अट कें बिपे प्लेस्ट एस सेवेंटी फॉर पॉइंट कर आ रहे है आधे वॉर्ट तरगेट विल बी इसे वालए नाइटी तो यहां से बारा रुपे आपढ आपको लगभा 20 परसंद की अपसाइट सेकें टागेट में जेखने मिल सक्थी अगेंस रइस्क ओफास दूपी सट और इस्क्न था बंस्तु यहां से अ कर्स्क्यार नाज़ दो आ प्रिवेस स्विंग हाई को अभी टेक औफ किया इस अब बात करें आपके लिए जै भी और अनल जी यह भी आयर एड़ी जैसा ही स्टॉक है मुझा आई पिओ चब्विस रुपे का इशू प्राइस था येस आपने का था इसे भी बाइन फोगेट लॉंग टम के रखे कोई परिशानी नहीं होगी काफी टाइम तक इसने कुछ नहीं किया और फिर जब मूव आई तो वान वे राली आई ये छोड़ो दीब में तो बता रहा हूं कोई रेलवे स्टोक लेला हम रेलवे पर उतने ही बुलिश है जितना दो साल धाई साल तीन साल पहले मार्केट बुल फिर कंसलेशन के बाद छोड़ना ही नहीं है और ये तो क्या है सब सरकारी कमश्या है तो लोगों को बड़ा कमफर्ट वैसे भी डिलीवे लेने में रहता है हमारे डिटेल इन्वेसर इंज में पैसा बना सकते हैं ने तो किया दो जार दही जार तीन जार वाले स्टोक में क पेचे ये छोड़िये मर्थ मत गॉडट अई सेरी साब के पास चलते हैं और लेते हैं उनकी शॉट टम पिक सेरी साब बताएं सर बिलकुत दिपांचू पहले तो आयर एफसी के लिए जै को भी धन्यवाद फ्राइड की मेरी जो उपर सदावार सेरी साब के शॉट टम पि स्टॉक है वह अगेन पावर सेक्टर को केटर करने वाली कंपनी है होंडा इंडिया पावर नाम है कंपनी का पास्टॉक अभी 2440 के लिवल्स पर टेड कर रहा है एक जबर्दस कंपनी और पावर सेक्टर में तो एक बहुत अच्छी तीजी हम देख रहे हैं जो पावर प् इस तरह की कंपनी पर इंजिन इंजन जेलर और पोर्टेबल जनरेटर्स वागेरा बनाती है और कंपनी क्वालिटी अपनी टेक्नोलोजी के लिए जानी जाती है कंपनी है होंडा मोटर कंपनी जपान वो इसमें अराउं 66.67% स्टेक ओन करती है बाकि बहुत ही दमदार फं मुझे लगता है बिल्कुल खरज़ारी करने चाहिए करने टेवल्स पे 2550 का शॉट टर्म टागेट 2410 का स्टॉप लस अपके तो अनका पुराना नाम आगे आने वाला नाम पुल के पिताजी का नाम नाम और नाम कौन से कुल से याते यह सब चीज़ें जैन साब को जाने रहे थी है रहे जैन सेडी करने इन सेडी जी इन सेडी सी प्रडेइड आने वाले इसका किया नाम होनी जया तो अगला नाम भी बता दें, वही तो future का जैन साब कैसे कर लेते हैं आप अगला नाम बता लोग नाम नाम बता लादा लादा यह एैसा निये है। इस लिए इस प्लैनिक अजिद के जमशने में ना मताब बच्चा होने के पहले लोग नाम रख लड़का वा तो यह और लडकी हो यह वो पहले से प्लैनिक करके रखते हैं वेसाल आवर जिन साभ का भी जिन आगे के नाम पहले से सोच के रख लेते हैं कि कौन साफ हो सकता है बड़े कॉर्पोरेट्स क्या करते हैं नाम को छोटा करके फिर इंडस्ट्री इस लिमिटेड लगा देते हैं वह ऐसा कुछ सुचते हैं ऐसा अवागे लिए हो चुका यह बारत है नाम सचेस करना शुरू कर दूगा बिल्कुल जैसे वह और फिर से हर शॉरूं न को इस कोई लोग फॉरूं कभी और भारत आर्थ मुघत बीये में यहां यह सबके सब बिलकुल बिलकुल तो यह है चलिए तो बढ़ी आए एक्षिन भरपूर है लेकिन बादार बंद होते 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 हैं बादार सोरी लेकिन थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती वे दिखिए 20,026 यह लाइफ टाइम हाई है हम 21,025 के उपर ब्लूस का देखिए उन बूल रहते हैं एक्षिए 21,026 से गुम के आया थी और वहां से 75 थोड़ा नीचा आया है 20,950 के आसपा हलकी फ्रॉफिट बुकिंग और 47,588 का लाइफ हाई बनाने के बाद थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग से था लिए हुनी बांने के बाद थोड़ी प्र बहुत बहुत धन्यवाद सेटी साफ हिमाशु जी जैन साफ और पालियो साफ का भी बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारा साथ देने के लिए दो परकेशों में आप सबसे और फिर मुलाकात मुझे और दीव को इजाज़त दीजे देश के प्रते समय के साथ करिए हम शोकार स स्टॉक मार्केट नहीं तू क्यों कि जब सीरिस बनोगे तभी मार्केट का शेर बनोगे एक खाली पंसा है आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आस्मान के नीचे लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिससा देन्यू सफारी, रिक्लेम यर लाइफ रचनी गंधा, वायर्ज और केबर, कनेक्टिंग पीपल टू पावार मैडम को पैसे से प्यार नहीं है भाई साब, पैसे से प्यार है, तभी तो EU से करार है आसा क्यों? आपका बैंक सेविंग्स अकाउंट पे इंट्रेस्ट देता है तेन महीने में एक बार मेरा AU हर महीने सोच बदलो और बैंक भी AU Small Finance Bank, बदला हमसे है Girlfriend, huh? No, no, just researching a good multi-asset fund to invest in That's not tough at all, yeah? It helped me out, no? Of course I will But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness But you forgot the most important part There needs to be a good balance in all these, no? Of course Similarly, a good multi-asset allocation fund Needs to have a good balance of three or more asset classes Equity, which can be domestic and international Debt and commodities like gold and silver Got it, balance is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund that has good balance And appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund Wealth sets you free Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme related documents carefully Aye, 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 aye repetitive तुमसे विलेंज जाना, तुम्हें जी रूड, समझ गया है? जी सेट. वा मामू, मिठायू की डिलिवरी चल रही है, CID के प्लानिंग. डिरेविन नी बिटा, सब अलग अलग बैंक जा रहा है. ऐसा क्यो, AU कारेंट अकाउंट पे सब मिलता है. मामू, सोच बदलो, और बैंक भी. AU Small Finance Bank, बदलाव हमसे है. पिछले 6 सालों से हर रोज यही हो रहा है. यह वो SIP है, जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है. जब जिंदगी जीने का तरीका ही SIP है, तो जिंदगी के लिए SIP क्यो ना हो? Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है. योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. अपिटल में एड्मिट हुए नहीं कि बिल का मीटर चालू. और ये मीटर पहले आपके ऑफिस का हेल्थ इंशॉरंस खतम करेगा और फिर सारी सेविंग्स. पर घबराओ नहीं. पॉलिसी बजार पे एक करोड का हेल्थ इंशॉरंस सिर्फ तीन सो नबबर पे महिने से शुरू. ले लो. पादलों पे चलके हवाओं से मिलके मैं बनाऊंगा। होसलों को कसके तुपारों से लड़के मैं बनाऊंगा। बनाऊंगा मैं। स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत. AMNS India. Smarter Steels. Brighter Futures. Mutual Fund Investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. Allocation Part 2. Momentum में ये रहे equity mode में और जब भी risk दिखे ये transform हो जाए debt mode में ता कि आप अपनी मंजिल पक बे फिकर बहुत सके. Mutual Fund Nivesh, Bazaar के जोखेमों के अधीन, योजना से जुडे सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Esalor. And Raju, how are you going to do algo trading? Maun, let's see, I don't even have a trade time. Sometimes there are portals, sometimes there are algo. You trade algos with ShareIndia. When a brokerage or algo portal is together, then trading is hassle-free or lightning fast. Investments in securities markets are subject to market risks. Read all related documents carefully before investing. You will go to your village, then you will go to your M.G. Road, you understand it? Yes, he said it. Wow, Maun. Mithayu's delivery is going on, CID's planning. Derivin, son, now all are different banks are going. Why is this? A.U. Current Account is getting everything on the A.U. Current Account. Maun, think about change and bank too. A.U. Small Finance Bank. Change from us. Girlfriend, right? No, no, just researching a good multi-asset fund to invest in. That's not tough at all, yeah. Then help me out, no? Of course, I will. But first, you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest, and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity, which can be domestic and international, debt, and commodities like gold and silver. Got it. Balance is the key to a good multi-asset fund. And you have to be a good balance. You have to be a good one. Because you can be a good human. With the change, get away by the risk. But you have to be a good balance. You have to be a good health plan. पार्मा, हेल्थ केर, मेटल शेरों से दबाब सरकारी बैंकों पे चातरफा खरदारी के बीच निफ्टी बैंक 47-500 के पास लाइफ हाई पर PNB 4.5 साल की उचाई पर तो इंडेसेंट बैंक वडोधा में डेर से 2% की तेजी PSU शेरों में जोरधा तेजी कोल इंडिया, ONGC, निफ्टी के टॉप गेनर्स तो BEL में रिकॉर्ड सर्च हुआ BHEL और GIC भी डेर से 2% मस्बूत जाज की आज से डॉक्टर रेडी इस 5% टूटकर निफ्टी का टॉप लूजर USFDA से कंपनी के हैदरोबाद प्लान को मिली तीन आपत्निया, सिपला, सनफामा आधे से 1% फिसले तो डॉक्टर लाल पैथ और विंदुख फामा वाइदा के टॉप दूजर चोटे मजॉले शेरों ने भी बाजार का दिया साथ RVNL, IRFC, BLS, इंटरनाशनल स्ट्राइट स्पामा चार से 8% उचले चाई, कॉफी, शुगर शेरों में तगडी खरदारी, जैश्री टी, बॉम्बे बर्मा, हैरिसन, मल्यालन दो से पांच परसेंट तक भागे, तो बल्रामपुर, चीनी, बजाजंदुस्तान, मगद, अवद, शुगर, देर से 6% उचले मजगा डॉक में 3.5% का उच्छाल कमती को एंजीसे से मिला 1145 क्रोड रुपए का ओर्डर जी बिजनिस की एक्स्लूजिव ख़बर से एचेल ने बनाया नया रिकॉर्ड अरजंटीन और एजिप्ट समेट चार देशों को हेलिकॉप्टर और फाइटर जेट एक्सपोर्ट के लिए 70,000 करोड रुपए की डीन संभग ये एक अक्टूबर 2025 से ट्रक ड्राइवरों के केबिन में अनिवारे होगा एसी जी बिजनिस की एक्स्लूजिव ख़बर पर महर से आज का स्टॉक ऑफ तर देज सुब्रोज तेरा परसेंट उचला बिजनिस स्पेशल हिंदी गोस तो वेल्थ क्रेशन वीक बाइचनल जी बिजनिस तो बिजनिस टॉक शो में नूस पर व्यूस और डेली नूस बुलिटन में इंडिया 360 डिग्री समेथ पांच काटेगरीज में मिला समान जी बिजनिस के मंदन मुचल फंड स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ निहा अनद आईए हम आपके लिए लेकर आए है स्टॉक सोशल का खास सेग्मेंट 11 बजे की लेडी स्पेशल एक ऐसा शो जहां महिला दर्शकों के शेर बाजार से जुड़े सवालों के मिलते हैं सभी जवाब इससे पहले कि आज की महमान से हम आपका परिचा करा है फटा फट देख लेते कि बाजार का मूड मिजास किस तरह का है तो जैसे कि आज हमने फिर से देखा मंडे की शुरुआत रिकॉर्ड हाइ नोट्स पर हुई है 21,000 के पार हमने नए रिकॉर्ड हाइस बनते हुए निफ्टी में देखे अफकोस वहाँ से गिरावट आई है बैंक निफ्टी ने भी नए रिकॉर्ड चुए न अफकोस सेंसेक्स 17,000 का आंकडा पार करता हुआ नजर है हमारी महमान भी जुड चुकी है हमारे साथ एंजल वान की स्नेहा से इस समय शो में शामिल हो चुकी है स्नेहा जी गुड मॉनिंग बहुत स्वागत है आपका रिकॉर्ड हाई पर रिकॉर्ड हाई बनते चले जा रहे हैं आपको पहले तो बढ़ाई जरा बताईए लेवल्स पर करना क्या है जो हमने लेवल्स की बात करेंगी 21,000 इस रियालिटी नव बट अगर आप देखें तो थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि मार्केट थोड़ा सा ओवरबॉट हो गया और जितना अग्रेसिवली हम पहले ट्रेट कर सकते थे या जो बोलेंगे करके जो एक जो क्रीम होता है वो अब निकल गया है तो अब से मार्केट में थोड़ा सा आपको उपर नीचे मूव दिखेगा तो डिप्स पर आप करने की सला होगी थोड़ी सी यहां पर प्रॉफिट पुकिंग करेंगे तो बेटर रहेगा जो अगर नीचे के बाइंग है आपके तो अभी के ल थाउजन के आसपा सोड़ा सवर्डल है हाईस ओपर इंटर्स कोंसेंटरेशन भी होगी स्ट्राइप में हैं बैंकिंग इंडिक्स के लिए भी सेम थिंग है तो अभी इस टॉक स्पेसिफिक ट्रेड करेंगे बेटर रहे तो नुकसान में है समय क्या राए बन रही है इनके के लिए तो बहुत ही शार्फ और आया है और मुझे लग रहा करके कि यहां से एक सपोर्ट जरूर है अराउंड 1290 के आसपास 1250 1290 यह जोन के आसपास इक सपोर्ट जरूर है मुझे लग रहा है कि थोड़ा टाइम के लिए तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर थोड़ा सा बिगड़ गया है और अपसाइड में 1360 1370 यह जोनिक रिजिस्टन्स है मुझे लग रहा है कि थोड़ा और प्रेशर में रहेगा यह कांटर तो आपको चांस मेले थोड़ा सा भी आता है तो वहाँ पर निकलने की सोचे जादा होल ना करें जिस तरह के वॉल्यूम्स है रिसंटी नहीं लग रहा है करके कि इसमें बहुत शाफ रिकवरी बहुत ही जल्द आएगी थोड़ा कंसॉलिडेशन हो सकता है और कंसॉलिडेशन में जभी आपको उपर में दिकलने है 100 शेयर है 216 की खरीद है इनको भी कुछ नुकसान हो रहा है क्या राय बन रही है तो मेरे क्याल से यहां पर थोड़ा सा वेट करना चाहिए उनके बाइंग लवेल्स अपकोस थोड़ा इसे दूर है बड़ पॉसिबिलेटी है यहां से थोड़ी बहुत तेज़ी आ सकती है तो विटा स्टिक स्टॉप लॉस ऑफ अराउंड एक लिज आप 182 के आसपार एक सपोर्ट लग रहा है तो वो एक सपोर्ट मान के चले और जब तक उसके उपर ट्रेट कर रहा है थोड़ा सा होल करें और यह स्टिक स्टॉप लॉस एना चाहिए होल कर सकते इंदम भी दिक की बात नहीं के चले होल करने की सला तो जरूर है लेकिन 182 182 का स्टॉप लॉस मैं अप लगाना ना भूलें एमदबाद की देव्यानी पटेल का सवाल लेते हैं मुथूट फिनांस इनके पास 1400 के पास की खरीद है तो अब यह जानना चाह रही थी कि क्या करें रुके निकल जाएं क्या राय बन रही है कि अच्छा शाफ मुख दिखा था रीसंटी उसके बाद वड़ा सा कंसॉलिडेशन जरूर दिख रहा है पड़ा जब तक एक काउंटर 1370 के उपर ट्रेड कर रहा है इसका ओडर चार्ट स्ट्रक्टर डीसंटी है रीसंटी चुप मुख आया था वो भी वॉलूम्स के साथ है तो जब तक 1370 को रिस्पेक्ट कर I think there is no harm in holding. आफसाइड में एक मोमेंटम आने के लिए इमिडिटली अगर कभी भी है स्टॉक 1465 यह निकाल देता है तो इसमें थोड़ा मोमेंटम आ जाएगा और तो आप अच्छे लेवल देख पाएंगे तो आपके अच्छे लेवल क खरीदे profit में भी है 1370 के support को बस observe करिएगा 1465 यह निकला तो आपको profit तो मिले गाई और उसके उपर और अच्छी strength देखने को मिलेगी अगला सवाल निहा गुपता का ले लेते हैं हरिद्वार से SJVN 10,000 share है 88 की खरीद है इनकी अच्छे खासे profit में है इस समय क्यानबे के क्या राय बन रही है इसका चार्ज स्क्छर वीकली देख रही है और डेली पेसिस पर भी देखने को मिल चकते हैं और पॉसिबिटी यह करके कि जो यह 92 का जो लेवल है वो सफास जल्दी हो जाएगा और आप एट-least 97-98 तक के लेवल भी देख पाएगे अगला पड़ाव SJVN के लिए दिखाई दे रहा है तगडी स्ट्रेंथ जरूर दिख रही है अगला सवाल L&T Finance में और सवाल पूछ रही है दिल्ली की संजना जी सनेहा जी इन्होंने L&T Finance के 100 शेर ले रखे हैं और खरदारी है 63 रुपए 70 पैसे की L&T Finance प्रॉफिट में हैं क्या राय बन रही है सींके बाइन लेवंसे जरी गुड और तेजी कंकी न रही है पर ओवरॉल 20 डेमा के उपर ही तो ओवरॉल चार्ट स्ट्चर काफी अच्छा है इसे होड करें पॉसिप्रिटी है करके कि तेजी कंपी नहीं हो सकती है अब देख सकते कि 16162 162 163 के लेवल्स पॉसिबल है इसमें इमेडिटली तो इसे होड करें अगर stop loss लगाना है तो एक strict stop loss जो आपको लगाना है that will be around 150-149 के आसपास एक strict stop loss लगा के hold करें चलिए वैसे भी कोई दिक्कत की बात नहीं है आपकी नीचे की खरीद है तो आप 149 के support को observe करके रखे उसी के नीचे कोई weakness होगे otherwise तो अगला पड़ाब सीधा 163 का बनता हुआ दिख रहा है LAT Finance में चलिए रुपते एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाजर ब्लॉटेंगे सनेहा जी की best picks रखेंगे आपके सामें जैलेंट एडवांस LRF Refined TMT Bars नर्माण का Real Hero प्रेजेंट टॉप गेनर्स जैलेंगे सेर बनना है एक रहे बनना है for that you'll need a serious approach serious research serious risk analysis serious discipline क्योंकि जब serious बनोगे तभी market का शेर बनोगे investment in securities market are subject to market risk read all the related documents carefully before investing रचनी गंधा wires and cables connecting people to power experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by SLR India Bulls Housing Finance Limited ने अपने Secure Redeemable Lens Series के पब्लिक इशू की गोशना की है प्रतिवर्ष 10.75% तक का कोपन रेट तथा प्रतिवर्ष 6.5% का incentive प्रस्ताविद किया है ट्रांच 4 इशू सब्सक्रिप्शन के लिए खुल चुका है सब्सक्राइब करने के लिए www.indyabullshomeloans.com पर लॉग उन कीजिए व्रिस्क फैक्टर्स, डीटेल डिस्क्लेमर और अतिक जांकारी के लिए क्रिप्यार से भी स्टॉक एक्शेंज कंपनी तथा लीड मैनेजरों की वेबसाइट ओपर उपलब शेल्फ प्रस्पेक्टर्स और ट्रांच 4 प्रस्पेक्टर्स देखें देखो यार जिन्दगी का कोई भरोसा नी पता नी कब फोटो पे हार चड़ जाए और फैमिली का फ्यूचर बच्चों की पढ़ाई ये खत्रें पढ़ जाए तो आज ही पॉलिसी बजार से एक करोड का टम लाइफ इंशॉरेंस कराओ सिर्फ 525 रुपए महीने से शुरू स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS इंदिया स्मार्टर स्टील्स ब्राइटर फ्यूचर्स पेश है साम को डानेमिक असट अलोकेशन पार्ट मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ट्रांसफॉर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मंजिल पक बे फिकर बहुत सके म्यूचल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें मेरे पिता जी ने ना ये शेर्स में भी इन्वेस्मेंट किया पी एसेस को फोन लगा पी एसेस? ये आपके फिजिकल शेर्स को डिजिटल करते हैं पी एसेस फिजिकल शेर्स सलूशन जैसा नाम जैसा काम ये है इंडिया के पुराने इंवस्टिंग की दुनिया अब इंवस्टिंग को बदलने आगया है कुछ सूपर कॉम्छ स्मार्केट को करे सिंपल आगया है अगया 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 है जो इंडिया का इंवस्टिंग बना दे सूपर Investments in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Experience a new Verilux progressive lens Designed with artificial intelligence So it can predict your natural eye movement Verilux XR series For instantly sharp vision in motion And seamless transitions from near to far Verilux by Esalor Investments in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Experience a new Verilux progressive lens Designed with artificial intelligence So it can predict your natural eye movement Verilux XR series For instantly sharp vision in motion And seamless transitions from near to far Verilux by Esalor Samco and Zee Business ला रहे है एक unique show जो करेगा stock market के Index Acer की पहचान जो बन सकते हैं Share Bazaar के बड़े नाम Samco in association with Zee Business Presents Mission Ace The Index Show Weekly Segment Only on Zee Business Maidam को पैसे से प्यार नहीं है Bae Saab पैसे से प्यार है तभी तो EU से करार है असा क्यों? आपका बैंक सेविंग सेविंग से कांट पे इंटरेस्ट देता है तीन महीने मेरे एक बार हर महीने सोच बदलो और बैंक भी But first you tell me What does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness But you forgot the most important part There needs to be a good balance in all these, no? Of course Similarly, a good multi-asset allocation fund Needs to have a good balance of three or more asset classes Equity, which can be domestic and international Debt and commodities like gold and silver Got it Balance is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund That has good balance and appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund Wealth sets you free Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme-related documents carefully Super Shakti Pesh Karte Hai Super Strong Stocks of the Day Advanced Wire-Ribd Super Shakti TMT Bar Har Nirmand Ko Banata Hai Super Strong Welcome back Welcome back You are watching Stock Social Sneha Ji Tell us what you like in this market What are your best picks in this market? Where are your best picks from this market? The first stock is from cement pack That is Amboja Cement If you look at this stock Then there is a resistance Around 420 Which was a smart move Which was a 100 points That is Amboja Cement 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 I would recommend that you buy here You have to buy a stock loss here In the range of 75 to 80 Stop loss That is Amboja Cement That is Amboja Cement That is Amboja Cement 80 That is Amboja Cement That is Amboja Cement आपको मिस्स नहीं करना है गेहूं कम है ग्यारा बच के 35 मिनट पर एक खाली पंसा है आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आस्मान के नीचे खोजलाओ अपनी पहेली का खोया हुआ अंश लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिस्सा दे न्यू सफारी, रिक्लीम यूर लाइफ तुमसे मिलेंज जाना, तुम मैंजी रूरूड, समझ गया है? जी सेट वा मामू, मिठायू की डिलिवरी चल रही है, CID के प्लानिग डिलिवरी नी बिटा, सब अलगलग बैंक जा रहा है ऐसा क्यों? एयू कारिंट अकाउंट पे सब मिलता है मामू, सोच बदलो और बैंक भी एयू स्मॉल फाइनांस बैंक, बदलाव हमसे है पिष्टे छे सालों से हर रोज यही हो रहा है यह वो SIP है, जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है जब जिन्दगी जीने का तरीका ही SIP है तो जिन्दगी के लिए SIP क्यों ना हो An investor education initiative by HTFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें जिस दुनिया ने हमको जमाला उसको कौन जमाले दुनिया किसके हमाले जिस दुनिया ने हमको समाला उसको कौन समाले दुनिया अपने अवाले दुनिया अपने आवाले दुनिया किसके हमाले जिस दुनिया ने हमको समाला वो है अपने हवाले जब आप लंबे सपर पे निकलें, मज़ा अलग है पर तभी आजाए ऐसी अर्चन जो आपको कर दे बेचा है कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते और वापस अपने सपर पे निकल पड़े ऐसा ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स में हो सकता है पेश है साम को डाइनेमिक असेट अलोकेशन पार मुमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मन्जिल तर बेफिकर पहुँच सके म्यूच्वल फन निवेश बाजार के जोखे मों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें सपनों की नाओं लेके चलूं मैं साथ में तू हो मेरे क्योंकि तू खास है ये हैसास है सांसों की तरह तू दिल के पास है 70 years of trusted care backed by science and innovation क्योंकि तू खास है Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly perfection redefined experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Essilor काम वो करो जो कर पाओ बाकी सब प्रोफेशनल्स पे चोड़ तो जैसे कि F&O trading UTrade के fully automated algorithm पे चोड़ तो UTrade Algos with Share India Investments in securities markets are subject to market risks Read all related documents carefully before investing Madam ko paise se piyaar nahi hai hai Baisaab, paise se piyaar hai tabhi to AU se karar hai Aasa kyo? Aapka bank savings account pe interest da hai Teen maheni meek bar Merea AU हर महीने Soch badlo or bank bhi AU small finance bank Badlaav humse hai Girlfriend nah? No no Just researching a good multi-asset fund to invest in That's not tough at all yeah It helped me out no? Of course I will But first you tell me What does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness But you forgot the most important part There needs to be a good balance in all these no? Of course Similarly A good multi-asset allocation fund Needs to have a good balance Of three or more asset classes Equity Which can be domestic and international Debt And commodities like gold and silver Got it Balance is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund That has good balance And appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund Wealth sets you free Mutual fund investments Are subject to market risks Read all scheme related documents carefully To be continued To be continued... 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 ओके तो ये हम आपको बता रहे हैं ग्राउंड से हाल और हमारे साथ जदत तो होलकर भी है डिरेक्टर हैं लासलगाउं एपीमसी के और लासलगाउं प्याज की सबसे बड़ी बंडी है होलकर साथ अब नई खबर क्या है मैं आप से जानना चाह रहा हूँ कि प्याज एक्सपोर्ट प्रपावंदी के बाद क्या कुछ भरोसा आप लोगों को मिला है सरकार की तरफ से क्या कुछ नए अपडेट है सो इस पूरे मामले में अभी तो कुछ गवर्मेंट के और से कुछ आया नहीं है लेकिन अभी जो प्याज है वो भी दिन बदिन खड़ाब होता जा रहा है इसलिए हमने किसानों से और ब्यापर इसे दोनों से भिनिंति की कि मंडी तो शुरू करेता है और हम जो है गवर्मेंट से इसके बारे में फालॉप लेते रहेंगे लेकिन मंडिया ज्यादा दिन बंद रखना यह दोनों के लिए ठीक ने किसानों के लिए ठीक नहीं होगा अच्छा माल दिन खराब होता जा रहा है और फिर इसको किसानों ने भी रिस्पॉंस दिया है आज दोपर से बज़े के बाद लासल गाउ सब्सक्राइब करेंगे और फिर उसकारत्मक कुछ निरने लेती है या नहीं नहीं कि देवेंद्र फरणवीज जी ने प्यूस गोईल जी से बातचीत किया इस पूरे मामले में उन्होंने भरोशा दिया कुछ पॉजिटिव डेलॉपमेंट होगा इसको लेकर के जानकारी ह अब तक यह कुछ अभी तक कर समझ में नहीं आ रहा है इसले देख रहे किया दिसेजन लेते लेका बाद में उठा देने का और फिर उसका किसानों को बोले का आमने आपके लिए कुछ किया है यह कुछ ज्यादा ठीक में यह जो रूटिंग जो व्रपारे हो यह आपे डिस तो 17 रुपए में प्याज जा रहे हमारे जो कि जो बैन होने से पहले लगब तीन सारी तीन आजार रुपए के आसपाद जा रहे थे अच्छा तो आपका रशीडा हो गया पचास से नीचे आगे हमें तो महंगा ही मिल रहा है अभी डिटेल में प्याज खरिदने जाता है अभी तो इस अभी डिसीजिन हो है तो जो सिटी में पहुचते पहुचते उसका टूटा टाइम ही लगता है ओके ठीक है शुक्रिया आप होलकर जी आपका इस पूरे अपडेट के लिए अब हमारे साथ साथ सिराज जी बहुत-बहुत स्वागत है सर आपका आप जना बता जी जादा अपसेट होंगे और अगर हम ट्रेडर हैं हमने एक्सपोर्ट के ओर्डर लिए हुए हैं तो एलसी खुल चुकी है तो जाहिर है कि हम बहुत अपसेट होंगे तीक हो यह रहा है कि पिछले कुछ सालों में ऐसा एक इंप्रेशन क्रियेट हो गया था कि इंडिया बहुत बड़ा अग्रिकल्टरली सर्प्लस नेशन है और यह भी कहा जा रहा था कि हम पूरी दुनिया को फीड कर सकते हैं तो पिछले दो सालों में फरवरी 2022 से लेके अब तक जो टेंप्रेशर एडवर्स भी हुआ मौनसून कम हुए उससे यह बात साबित हो गई है कि हमा सारी प्रोड़क्टिवीटी नहीं बढ़ेंगी और हमारा स्टोरेज नहीं इंप्रूव होगा तो जब भी कोई दाम बढ़ेंगे किसी चीज़ के तो बले ही वो किसानों कितने नुक्सान हो लेकिन सरकारें कंज्यूमर के इंट्रेस्ट में आप जैसे मीडिया चैनल की अब पिछले साल के मुकाबले में अगर एक साल के लिमिट लगा सकती है उसमें एक्सपोर्ट पे रेस्टिक्शन की बात नहीं कहीं गई थी फार्म लॉज में वह तो तब भी गवर्मेंट के पास थी और अब भी है इसलिए अब इंट्रेशन इस वह बहुत बड़ा मुद्धा बना हुआ है तो गवर्मेंट को लगता है हम यह चाहते हैं हमने इसके बारे में लिखा भी है कि पालिसी ऐसी होनी चाहिए जो प्रेडिक्टेबिल हो जिससे के ट्रेड को किसानों को इंपोर्टर्स को मालूँ हो कि अब यह ट्रिगर होगा और सेडिनली कोई पॉलिसी ना है अच्छा ओके ठीक है यह यह महत्मून बात है सर अब आगे बढ़ते हैं और खबर कर रूप करते हैं सर दूसरी खबर है गेहूं को लेकर और खबर यह आ रही है कि गेहूं का स्टाउक पिछले साथ साल में स सर एसी आई के चैर्मेन भी रहे हैं आप जड़ा बताई क्या वाकई गेहूं की सप्लाई को लेकर ग्राउंड पर कुछ दिक्कत है सर या आपको लगता है कि इसी कोई दिक्कत है ने देखे फ्लोर मिल्स से जो इंफर्मेशन मिलती है और बार बार मीडिया उसको रेपोर्ट कर रहा है वो यह है कि अवेलेवेलिटी कम है और इसी लिए FCI open market sale scheme में बार बार और लगातार अपने stocks को unload कर रहा है और कोशिश यह government की रही है कि इंफलेशन को कम किया जा सके वीड इंफलेशन को लेकिन वो काबू में नहीं आया है हमारा इसमें समझ यह है कि government को import duty कम करके इंपोर्ट करा लेना चाहिए प्राइवेट सेक्टर इंपोर्ट करेगा उससे अपने आप दाम काबू में आ जाएंगे बजाए इसके कि हम फरवरी में जाके जब बिल्कुल नई किरॉप आने बार दी हो तब beauty घटाएंगे और अगर तब beauty घटाते हैं तो फिर किसानों क तो जाहिर है कि अच्छा काम नहीं में पाता है तो अगर beauty घटाने का कोई program government का है तो उसका वक्त अब है बलके हम already late है अच्छा already late है आप कर रहें लेकि जिस तरह से गेहों के दाम ज्यादा है आपको नहीं लगता कि इस बार गेहों की sowing अच्छी हो सकती है खेती अच्छ से जादा ले रहें तो हमारे अगर गेहों का area बढ़ेगा तो किसी और चीज का चने का area कम हो जाएगा अब चने में भी देखिए येलो पी पे government ने import duty घटा दी और येलो पी की जो landed cost होगी वो चने के MSP से भी कम होगी तो ये बात बहुत बार हमने कही है लिखी है कि आप क प्रोटेक्ट करना चाहिए जिससे किसान प्रोटेक्टेटेड रहे उसको कम से कम MSP तो मिल सके महत्मुन बातसर आपने कही बहुत शुक्रिया आप सिराज जी आपका हमारे साथ जूड़ने के लिए गेहों और प्याज इन दोनों खबरों पर डिटेल में अपनी राय रखने के लिए और फटाफ़ट अज़े जी जड़ा आप बताईए सर गोल्ड का भाव काफी अपने के लिए जब डेटा अच्या है और जॉब डेटा अच्या आने के बाद जो पहले यह संभावना थी की रेट का जल्दी यूएस में शुरू हो जाएगी वह संभावना थोड़ी कम हो रही है आप बहुत सारे लोग करें कि मैई से पहले इसकी संभावना नहीं है तो मालिया जी आप बताएं आपके हिसाफ से गोल्ड में और सिल्वर में मैं चांदी पर भी आपसे पूछना चाहता हूं कि आज के लिए क्या करें तो आप करेंगी बेज कर चलें चलिए वक्त है ब्रेक का ब्रेक के बाद बात करेंगे कुरूड की कच्छे तिल में क्या हो रहा है मेटल में क्या हो रहा है और एग्री में आपको कहा पर ट्रेट के मौके मिल सकते हैं इन सब पर बात ब्रेक के बाद बने रही है हमारे साथ जैलेंट एडवांस LRF रिफाइन TMT बार्स नर्मान का रियल हीरो प्रेजेंट टॉप गेनर्स आपका बैंक सेविंग्स अकांट पर इंट्रेस्ट देता है पीन महीने में एक बार् किन महीने ही अर महीने सोच बदलो और बैंक भी ऐए उस्मॉल फैनांस बैंक, बदलाव हमसे है ऑप्शण सो बहुत सारे है कॉईसे ऑप्शण DOCTOR साब और फुल्ली एटुमित के साथ गारिटिंग पर इतनी एफिशन और असान कि लाइक प्रोट्रेट करेगा पूरा हिंदूस्तान. यू ट्रेड आल गोज विचेर इंटूरिशने. अब आप लंबे सपर पे निकलें, मजा अलग है. पर तभी आजाए ऐसी अर्चन जो आपको कर दे बेचा है. कैसा लगेगा अगर आप उस अर्चन को एक चुटकी में पार करते हैं? और वापस अपने सपर पे निकल पड़े हैं. ऐसा ट्रांस्वरमेशन रियल लाइफ में मुश्किल है. पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स में हो सकता है. पेश एस्वरम को डाइनमेक असेट अलोकेशन पड़े हैं. मुमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में. और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्वरम हो जाए डेट मोड में. ताकि आप अपनी मन्जिल तक बे फिकर पहुँच सके. म्यूच्वल फंड निवेश बाजार के जोखे मोगे अधीन, योजना से जुड़े सबी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. डिजिटल इंडिया, जो इंडिया को कर रहा है, डिजिटली ट्रांस्वरम, सब डिजिटल हो चुका है. सब आपके फोन में आचुका है. डिजिटल इंडिया, ट्रांस्वरमिंग इंडिया, नया भारत, नई उड़ान. मास्तर जी, करुन, तुम छहर से कब वापसा है? पर्सोया है, मास्तर जी, मा का बार बार फोन आरता है. अच्छा, तुमने जो जानकारी दी, उसे मेरे बेटे का काफी भला हुआ. थैंक्यू सर्. यार, गिरी, ता पॉपुलर बन गया दू? पॉपुलर नहीं यार, डिस्ट्रिब्यूटर बन गया, यूच्वल फंड्स का. मैं इन सभी की मदद करता हूँ. उनका भला होता है, तो वो दूआ देते हैं. बाओ यार, अगर आप दी मेरी तरह यूच्वल फंड्स डिस्ट्रिब्यूटर बनना चाहते हैं, तो चाहिए MFD करे शुरू डॉट कॉम पर. तो, करे शुरू. ये है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया. पर अब, इन्वेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर. टेक और स्पीड में बहतर है सूपर. जो कॉम्प्लिक्स मार्केट को करे सिंफुल. जो इंडिया का इन्वेस्टिंग हमेशा के लिए बदल दे, वही तो है सूपर. आ गया है एंजल वन सूपर आप. जो इंडिया का इन्वेस्टिंग बना दे, सूपर. Investments in Securities Market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Insurance! कोई रोए नहीं है? MF? Year checker. High होगा. क्या है? आप BP चेक कीजिए. High होगा. High BP से CKD हो सता है. और उसके ट्रीटमेंट से आपका तोटल लाइफ सेविंग्स खतम. SHI ले लो. SHI? Star Health Insurance. अपनी सेविंग्स को बचाईए Star Health Insurance के साथ. The Health Insurance Specialist. जिस दुनिया ने हमको सम्हाला उसको कौन सम्हाले? दुनिया अपने हवाले, दुनिया अपने हवाले. दुनिया किसके हमाले? जिस दुनिया ने हमको सम्हाला वो है अपने हवाले. सामको और जी बिजनस ला रहे हैं एक युनीक शो जो करेगा स्टॉक मार्केट के इंडिक्स एसर्स की पहचान जो बन सकते हैं शेर बाजार के बड़े नाम सामको इन असोशियेशन विज जी बिजनस प्रिजेंस मिशन एस दी इंडिक शो डेली सेग्मेंट ओनली ओन जी बिजनस एक्सपरियंस अनुव बेरलुक्स प्रिजेशन लेंस देजिए इसलोर बेरलुक्स ब्रिजेशन देजिए नहीं रहेगा भूखा हर महीने असी करोड लोगों को मिल रहा है मुफतराशन हमारा संकल विकसित भार आपका बैंक सेविंग से कांट पे इंटरेस्ट देता है तीन महीने में एक बार मेरा एउउ हर महीने सोच बदलो और बैंक भी एउउ स्मॉल फानांस बैंक बदलाव हमसे है सूपर शक्ती पेश करते हैं सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अफ दे डे अडवाज्ड वायरीब्ड सूपर शक्ती टी एम्टी बार हर निर्मान को बनाता है सूपर स्ट्रॉंग अब बात करते हैं कच्छे तेल की लगातार साथवे हफ़ते कुरूड में गिरावाट रही है अगर लास्ट वी को आप जोड़ें और ये 2018 के बाद सबसे लंबी गिरावाट कच्छे तेल में रही है उसके बाद आज हलकी रिकवरी है इस रिकवरी के पीछे की वज़ा ये है कि ख़वर ये है कि अमेरिका जो कि दुनिया का सबसे बड़ा कुरूड कंजूमर है प्रोडूइसर भी है अमेरिका अपना स्ट्रेजिक रिजर्व कुरूड में बढ़ा सकता है ऐसी ख़वरें आ रही है उससे मार्केट को थोड़ हमने 95 से लगब 75 डॉलर का लगना आती वे देख चुके जो अपडेट आई है वह एक बांस हो है लेकिन अभी विद्यान रखिए ये युएस का जो प्रोडेक्शन है वह थर्टीन मिलियन बैल पांच चुका है जिसकी वह से अभी तक हम ने गिरावट देखी है तो मुझ सब्सक्राइब करीब प्राइज साथ चुक्राइब से ले सकते हैं पर लिमिटेट अपसाइट रहेगा जो एक सट सो एक सट सो पचास तक का लेवल दिखा सकता है वोके नैच्राल गैस में बहुत तेज गिरावाट है माल्या जी क्यों और आगे क्या क्लाइमेट सपोर्ट प्रोटेबल है और मेरे खाल से वाँ मेदर का फोरकास्ट है एक सट्रींडेस के लिए लिए नैच्राल गैस के लिए सब्सक्राइब करी है यहां पर अच्छी अपॉर्चिनिटी करने की वननेटीपोर का स्टॉप लगाकर आप बाइक के इस पर्टिकलर काउंटर में प्रटिकलर के ठीक है तो यह राया आपकी हो गई एंजी के उपर लेकिन इस बगदेखिए ख़वर आ रही है प्याज को लेकर गेहों को लेकर और ख़वर यह है जो अभी भी हम आपको दिखा रहें कि खाद मामलों के सचिप का यह बयान आया है कि जन्वरी में प्यास की क कीमते कम हो सकती हैं मतलब अगले मेंने प्यास के दाम घड़ सकते हैं हालां कि जब से एक्सपोर्ट पर बैन लगा है अभी हमने बात की थी लासल गौ मंडी में तो वो करें कि जो थोक का वहाए वह आदा रह गया है तो इसका इंपक्ट भी जल्ड आपको मार्केट में दि स्टॉक गेहूं का लेकिन सरकार ने क्लियर किया है खाद मामलों के सचीवने की गेहूं का पर्याप्त स्टॉक है उसको लेकर कोई चिंता नहीं है और जन्वरी इसमें प्यास की कीमतें कम हो जाएंगी यह दो बड़ी बात इस वक्त हम आपको बता रहे हैं और महंगाई को मुकाबले सप्राइग के हालात बहतर बने रहें ठीक है एक सवाल केडिया जी फटाफट मेटल पर आपकी आज के लिए मुझे लगता है कि कॉपर और जिंग यह दो कमाटी ऐसी है जहां पर हम एक अच्छा गासा बाउंस बैक बापर देख सकते हैं जहां पर कॉपर में मुझे लगता है कि काफी बड़ी किरावट के बाद रिकावरी बन रही है यहां पर मुझे लगता है 215 का टार्गेट हम देख सकते हैं बहुत शुक्रिया आपका केडिया आपका जूड़ने के लिए बताने के लिए कहाँ पर कमाई के मौके बन सकते हैं तो खिलाल इस शो में इतना ही छोटा सा ब्रेक ब्रेक के बाद देखिए कॉर्पॉरेट रडार नमस्कार स्टॉक्मर्केट हाँ? क्योंकि जब सेर्यस बनोगे तभी मार्केट का शेर बनोगे जब जिन्दगी जीने का तरीका ही SIP है तो जिन्दगी के लिए SIP क्यों न हो? अन इंवेश्टर एजुकेशन इनिशिटिफ बाई इच्टी एफसी मूचूल फ़न मूचूल फ़न निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें मोदी सरकार की गैरंटी भारत होगा गरीबी मुक्त पांच सालों में 13 करोड 50 लाख लोगों को गरीबी से बाहर निकाला हमारा संकल विकसित भारत यह है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर कॉंपलिक्स मार्केट को करे सिंपल आ गया है एंजल वानू सूपर आप जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे बनाउंगा मैं तो बनेगा भारत स्किल स्टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor स्किल स्टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly Perfection redefined Prestonic Engineering Limited launches its IPO on SME Emerge platform Issue price of Rs.72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11 December 2023 and closes on 13 December 2023 IPO lead managed by FinShore Management Services Limited India Bulls Housing Finance Limited ने अपने Secured Redeemable NCDs के Public Issue के घोशना की है प्रतिवर्ष 10.75% का कोपन रेट तथा प्रतिवर्ष 6.5% का इंसेंटिव प्रस्ताविद किया है Transfer Issue subscription के लिए खुल चुका है सब्सक्राइब करने के लिए www.indiabullshomeloans.com पर log on कीजिए Risk Factors, Detail Disclaimer और अतिक जांकारी के लिए क्रिप्या से भी Stock Exchange पर उपलब शेल प्रोस्पेक्टरस और ट्रांजफोर प्रोस्पेक्टरस देखें Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor मेरे पिता जी ने ये शेर्स में भी इन्वेस्मेंट किया PSS को फोन लगो PSS? ये आपके फिजिकल शेर्स को डिजिटल करते है PSS फिजिकल शेर्स सलूशन जैसा नाम जैसा काम Girlfriend, huh? No, no, just researching a good multi-asset fund to invest in That's not tough at all, yeah It helped me out, no? Of course, I will But first, you tell me what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness But you forgot the most important part There needs to be a good balance in all these, no? Of course Similarly, a good multi-asset allocation fund Needs to have a good balance of three or more asset classes Equity, which can be domestic and international Debt and commodities like gold and silver Got it Balance is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund That has good balance and appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund Wealth sets you free Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme-related documents carefully Frequently Act wszystkings Free Full God Have you Just esti Be Find Time Do Feel About Absolutely होने से बचाए। पीएस यू शेरो में जोरदार तेजी ओएंजी सी निफ्टिकेट ओफ गेहनर्स में शामिल तो बीएल और पीएफसी रिकॉर्ड्स तरपर जाज की आज से डॉक्टर रेदीज पांच परसेंट तूट कर निफ्टिका तॉप लूजर उसे अब्डिये से कंपनी के हिदरोबाद फ्लांत को मिली तीन आपतियां सिपला, सनफामा आधेस एक परसेंट कर दे तो डॉक्टर लाल पैठ और बिंदो फामा बाइदा के टॉप प्रूजर चोटे बजॉले शेरों ने भी बाजार का दिया साथ आरवी एनल, आयरेफसी, बीलेस इंटरनेशनल और स्ट्राइट्स फामा चार से आठ परसेंट उ जगद अवज शुगर डेर पे 6% उपर मजगा जॉक में 3.5% का उचाल कमपनी को एनजीसी से मिला 1145 करोड रुपए का ओर्डर Zee Business की एक्सलूजिव खबर से H.E.L. में बनाया नया रिकॉर्ड अर्जिन्टीना, एजिप्ट समेच चार देशों को हलिकॉप्टर और फाइटर जेट एक्सपोर्ट के लिए 70,000 करोड रुपए की डील सम्राब एक अक्टूबर 2025 से ट्रॉप ड्राइवरों की केबिन में अनिवारिय होगा A.C. Zee Business की एक्सलूजिव खबर पर मौहर से आज का स्टॉक अफ़ दे सुबरो स्टेरा परसेंट उचला Business Special Hindi goes to Wealth Creation Week by Channel Zee Business A.C. Zee Business की एक्सलूजिव खबर पर में आपके साथ मैं हूँ निहा अनन्द आज हमाई रेडार पर है Medical Device बनाने वाली कंपनी Polymedicure हम आगे कंपनी के मैनेजमेंट से जानेंगे कि क्या कुछ चल रहा है सेक्टर में कंपनी के कारुबार को लेकि क्या प्लानिंग है अच्छी तेजी के साथ शुरुआत देखने कुम ली थी ग्लोबल से तब भी ठीक ठाकता लेकिन थोड़ा सा जैसे कि आपने बताए कि आफ़ाइस हों लेकिन हलका सा इन अब तक का जो प्रीवेस वीक का भी ट्रेंड है कि हलकी सी गिरावट आती है तो आपको मौका ही देती है सेंसेक्स की बात करते हैं एकतर बैतर अंगों की बढ़त यहां पर देखने को मुल रहा है लेकिन स्टॉक्स पर आक्शन काफी जादा है बात कर लेते हैं निफ्टी के गेनर्स की तो यहां पर अगर आप देखे तो अदानी ग्रूप के स्टॉक्स ऐसे हैं जो फिर से बजार में थोड़ा सा जोज बर रहे हैं अदानी एंटरप्राइज़ और दानी पोच यह दो स्टॉक पर खास नज़र रखेंगा डेड़ से धाई परसंट की तेज़ी है ओएंजी सी में मूवेड डेड़ परसंट का और यूपियल की बात करें तो लागड रहा है प्रिवेस पूरी राली स्टॉक्स ने मिस्किये लेकिन आज यहाँ पर अगर आप देखें तो दो परसंट की तेजी नज़र आएगी लेकिन गिरने वाले स्टॉक सी बात की जाए तो सिपला यहाँ पर थोड़ा सा दबाव आपको देखने को बिलेगा आक्सेस बांक नीचे है विपरो एशिन पेंस से कुछ यह से स्टॉ ब्रोस जहां पर अगर आप देखें तो ट्रककर्स के केविन में एसी आनेवार होने वाला है जी बिजनिस के एक्स्लूजिव खबर है असर देख लिए बारा परसंट उपर मजगाओं डॉक ऑर्डर मिन के चलते हों जी से जो ऑर्डर मिला इसके बाद साड़े तीन बोर्ड मीट भी है यहाँ पर नज़र रखेगा 9% उपर चल रहा है और इंटेलेक्ट डिजाइन 4% की तेजी यहाँ पर आपको नज़र आएगी इसके अलावा अगर आप देखें तो जो शुगर इंडस्ट्री है वो पीमों से बैटर करने वाली है कुछ ऐसी खबरे आरी इसके बाद अगर आप देखें तो स्टॉक में रिबाउंड देखने को मिल रहा है और तमाम जितने भी कैश मार्केट के जितने छोटे स्टॉक हैं उतनी तीजी और रिबाउंड आपको देखने को मिलेगा अवज शुगर है मगज शुगर है रेनु का शुगर है यहाँ पर आप देखें चार से लेके साड़े 6% की तीजी देखने को मिल रही है आदा कि जो वाइदा बाजार का स्टॉक है बलरामपूर चीनी बिल्कुल फ्लाइट कर रहा है कारोबार फिलाग लेकिन हाली की लिस्टिंग लेकिन रुकने का नाम नहीं ले रहा है यहां पर आप 80 का स्टरा आगा है फिलाल 7% की तेजी यहां पर आपको देखने को मिलेगी लेकिन ब्रॉडर मार्केज में कुछ ऐसे स्टॉक है जो हलका से निराज कर दे रहे हैं हालकि यह लिस्ट काफी कम है और ढूंड़ना बड़ा मुश्किल है कि स्टॉक कैसे हैं जहां पर आपको पूरी डिटेल के लिए चलिए अब कॉपिट रडार की तरफ लोटते हैं और अब बात करते हैं पॉली मेडिक्योर की कमपनी मेडिकल डिवाइस बनाने का काम करती है और हमारे साथ कमपनी के एमडी हमांशु बैद जी जुड़ चुके हैं मिस्टर बैद सर गुद क्या व्यों बन रहा है किस तरह की ग्रोथ अप अटिसीपेट कर रहे हैं अभी जो हमें जो बसिकली डुमेस्टिक मार्केट और एक्स्पोर्ट मार्केट से दोने के अंदर काफी अच्छी आट्रैक्शन है हमारे पास और वहाँ पर हमें काफी अच्छी ग्रोथ दिख रह और उससे हम ज्यादा प्रडॉक्स बना पाएंगे इस साल गया तो हम बात करेंगे लेकिन मार्जिन्स क्लोज टू 25 परसेंट लेवल तो क्या आगे भी हम देखेंगे कि कंपनी इसी मार्जिन को मेंटेन करेगी क्या इरादा इसको लेकर अभी तोरे से कं हुए हैं इससे कि अचीछ परसंट करवां से इस पुरे साथ में और हैं सली वे इनकर एक Pूरे सी मैंटेंचुन में नीचे आये हैं क्या ये जो गिरावट है कुछ पासओन करने का प्लान है इसको लेके क्या इरादा है और कितना हम करेक्शन यहां से देख सकते हैं पर इसका इंपैक्ट आने करीब एक दो मैना लग जाता है और जब तो मार्केट में आता है उसमें एक दो मैने का लाइक होता है तो थोड़ा से हमें दिख रहे हैं कि अभी सॉफटर रहेंगे प्राइसिंग और नेक्स त्री तू फोर मांस और अभी जो इंटराशनल मार्केट में जो डिमांड्स है वो आ धिंग अभी जो मेकरण इंडिया का और जो गर्वर्मन ने काफी फोकस किया है इंडिया में प्रोड़क्स बनाने के लिए काफी पेलाइं इंसेंटिस वगरे की भी बात हो रही है और इंडिया इन जेनरल मैं देख रहा हूं कि जो यह चाइना प्लस वान जो अभी बहुत सारी कं पर हमें जो सबसे ज्यादा बना सकते हैं तो उसे इंडिया की कम्पनी इसको काफी फाइदा होने वाला है नियर फ्यूशर में और हम मैनेफेक्ट्रिंग और भी बढा सकते हैं अब बता पाएंगे कौन-कौन सी जोग्रफी हैं जुसमें अभी आप अलरी है और इसको और कहां-कहां एक्सपांड करने का इरादा है अभी कांपनी करीब 120 कंट्री से प्राड़ एक्सपोर्ट कर रही है पर हमें जो सबसे ज्यादा ट्रैक्शन अज़र आ रहा है और जो फ बहतर दिखाई दे रहा है तो अगर यूएस स्पेसिफिक बिजनस की ही बात करें पिछला कोर्टर फर्स शिप्मेंट से लेकर अभी तक किस तरह का यहां पर आपने परफॉर्मेंस देखा है क्या यह MNC मार्केट शेर है इसको आप उपर ही बनाय रखने की कोशिश कर रह हैंगे क्योंकि यूएस मार्केट अलरी ब्हुत तौलरेरट मारकेट है और वहां पर अपनी जगें बनानी यह हैंवें तो हमें किसीרכ निगा मारकेट है इस उतलो ड़ेगा और जो हमें आठ ज़ह काफिशन नज़र हैं यूएस के अंदर वहको काफी स्टक्शन है और काफ मार्केट में लाउंच करने के लिए हमारा प्लान है कि by end of 2024 कलेंडर यह हमें शायद 8-10 प्रोड़क्स के एपड़े अप्रूवल मिल जाएंगे और उससे हम US मार्केट में काफी तेजी से कर पाएंगे बट यूरोप अभी हमारा आधा जो कमनी का एक्सपोर्ट है वो यूरो मार्केट पर तुम्हें बात करूंगी लेकिन यह जो साथ से आट प्रोड़क्स के आपने बात की इनको इस वितवर्ष में जो अप्रूवल मिलेगा उनके बारे में बता सकते हैं यह नए वर्टिकल के है या उसी कैटेगरी में है जिसमें अभी ऑन्गोइं बिजनस है अलग है क्या वहां डिमांड अलग आ रही है वहां कैसी ग्रोड दिख रही है आपको इस वितवर्ष के लिए यॉरोप में हमनों काफी सालों से प्रेजेंटे करीब 10 से 15 साल से प्रेजेंट हैं पर पिछले 5 सालों हमने काफी इसमें ग्रोड देखी है और इस साल जो हम नजर आ रही है आगले 6 मेने के लिए भी जो यह फाइनशल ये जब एंड होगा तो यॉरोप ने काफी अच्छा माले प्रफॉर्मेंस किया है और आगे भी ऐसा ही देखा है सर आपने कहा कि आपका जो रेवेन्यूस है उसमें 2-3rd contribution exports का ही है सर domestic front पे बताईए यहां पे business किस प्रकार का लग रहा है क्या इस वितवर्ष में या अगले वितवर्ष के लिए कोई नई प्लानिंग है क्योंकि बहुत सारे expansions if I am not wrong by the end of FI24 are happening आप 500 करोड के कुछ expansions पर हमने जो हमारे फ्रेदाबाद के प्लांट है वो domestic business प्रोड करने के लगाया हम एक प्लान आया और एक हम expansion जैपुर में भी कर रहे है और उसी वज़े से domestic market में भी काफी traction create हो गया है क्योंकि सारे अज medical devices आज की तारी में सारे regulated हो गए 1st October 2023 से उससे सारे industry आज regulatory fold के अंदर आ गई जो पहले नहीं थी कभी इस industry को कभी पहले regulate हुआ ही नहीं यह industry कभी कुछी product regulated थे उससे क्या हो गया है कि अब market में अच्छी quality की जो सरकार दी में काफी पाबंदिया लगाई है और अभी जो medical device नहीं बिल भी आ रहा है उसमें काफी उमीद है ease of doing business की domestic में काफी focus आ रहा है making India products का और I think इसके लिए government ने बहुत काम भी किया इस पिछले चार्वान सालों के अंदर काफी नहीं policies आई है PLI आई है RLI आई है नहीं बिल आ रहा है जिसके हम बहुत eagerly हम इसका वेट कर रहे हैं medical device bill का वी काफी changes हुए है इसके अंदर जी हम लोग in fact वो national medical device policy जिसकी आप जिकर कर रहे हैं उसके बारे में तो हम बात करेंगे और थोड़े expansion plans पर भी बात करनी है रुपते एक छोटे से break के लिए बैद सर हमारे साथ बने हुए है जल लोटेंगे आप भी बने रही है हमारे साथ जैलेंट एडवांस LRF Refined TMT Bars निर्मान का Real Hero प्रेजेंट टॉप गेनर्स नानी को लेके बैंक जाना है अड्रिस चेंज के लिए हमार लेना प्लीज ब्रांच जाओगी ऐसा क्यों चल विडियो कॉल करते है न प्लीज ब्रांच बंद हो जाएगी वल्कम तो A.U.0101 डिजिटल बैंक यह सारे काम हो सकते हैं सोच पतलो बैंक भी A.U. Small Finance Bank बदलाव हमसे है रचनी गंधा, wires and cables, connecting people to power Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly, perfection redefined पेश है साइम को Dynamic Asset Allocation Fund Momentum में, यह रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे, यह ट्रांस्फॉर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मंजिल पक बे फिकर पहुँच सके Mutual Fund Nivesh, बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें क्या हुआ रोहन, क्या सोच रहा है रिया पहली salary मिली है तुम भी कुछ idea दो expenses को कैसे plan किया जाए रोहन, expenses के साथ-साथ investment plan करना भी ज़रूर है देखो, salary का कुछ इसा घर के regular खर्चे के लिए और कुछ मैं अपने ले भी तो सो सकता हूँ न लेकिन invest कहां करूँ simple है, NPS में NPS में? रिया अभी तो मैंने कमाना शुरू किया है इतना आगे के लिए अभी से क्यो पैसे जोड़ू वो देखो, एके करके इत जोड़ी जाती है तब जाके एक घर तयार होता है वैसे ही, अभी से पैसे जोड़ कर हम भी अपना रिटायमेंट सुखी बना सकते हैं बात में तो दम है NPS कम लागत वाली flexible long time user है जिससे आपकी बचत ग्रो होकर पेंशन वालाब देती है अच्छा, फिर तो मैं अभी अपने NPS अकाउंट ओपन करता हूँ जो कल की सोस्त हैं? वो आज से ही थोड़ा थोड़ा जोड़ते हैं पेंशन है, तो टेंजन नहीं NPS में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है पर फिर सारी सेविंग्स पर घबराओ नहीं पॉलिसी बजार पे एक करोड का हेल्थ इंशूरंस सिर्फ तीन सो नबर पे महिने से शुरू ले लो पर फिर सारी से बाज़ा नहीं पॉलिस वर फिर से लिए लगजाए बाज़ा रे लिए नहीं before investing. Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Essilor. Pesh S.A.M.K.O.R. Dynamic Asset Allocation Fund. Momentum may, yeh rahe equity mode may. Aur jab bhi risk dikhe, yeh transform ho jai debt mode may. ता कि आप अपनी मंजिल तक बे फिकर पहुँच सके. Mutual Fund Nivesh, बाजार के जोखिमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़े. और राजू, कैसी चल री-algo trading? मौन भाई, देखो ना, एक भी trade टाइम पर नहीं लगती. अब भी प्रोटल से जाता है, तो गभी algo? यूद्ध आलगो इस चेहरे इडिया. जब जब भोरेज और प्रोटल एक साथ, तो एक ट्रेदिंग हो एक साथ, तो एक साथ. इंवेस्सें बाच्टिए मार्के बाच्टरी और लिए रिख्स्स. जाख्वाश प्रोटल मार्स प्रोटल भूटल मार्स, और ष्रोटल इसप्स है श्क्ता हम, जब भी विज्वाश इस रहूशान वार्व भी अच्ट विज्वाल इसाथ of जानार्श चानार्श से फटी ज़िष्स गविट इस्वाल प्रीच्टी और इसे दो टें। mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. वलकम बाक, आप देख रहे हैं, corporate radar, polymeticure के management से हमाई बातचीत जारी है, Bedsar हमारे साथ बने हुए, Bedsar वो NMD policy पर तो हम बात करेंगे, आपने बताया, जैपुर plant की आपने बात की, उसमें expansion को लेके आपका इरादा है, सर, by when will it be up in functioning और revenues में, कब तक उसकी reflection दिखेगी अगर आप बता सकें? देखे, हमारे दो plant तो अरड़ी, अपने चार plant अपने बनाये के, अभी नए plant अपने इंगोशिट के लिए, चार plant हैं बनाएंगे, उसमें दो plant अरड़ी manufacturing उने चालो कर दी है, और दो plant करीब Fy24 के end में चालो हो जाएंगे, मार्च 26 के end में, तो हमारा इरादा ही सारे plant जो पुरा full capacity में आते आते करीब एक से दो साल लग जाएगा, क्योंकि साथ में में regulatory appools भी चाहिएं, इन plants को इक पर चालो हो जाते हैं, उसमें जोड़ा समय लग सकता है, और दो plants अरड़ी चालो हो जाएंगे, दो plant उमिद हैं कि अगले साल के mid तर चालो हो जाएंगे. अचा सर, हम NMD Policy, National Medical Devices Policy के बारे में बात कर रहे थे, जिसको इसी साल April में ही हरी जंडी मिली है, सर, मुझे बताईए, यह जो domestic medical device industry है, किस तरह का growth potential फिर यहां से दिख रहा है, क्योंकि clearly यही mindset था, यही उदेश्य रहा है कि import dependency घटाई जाए और फिर exports को global markets में reach बढ़ाई जाए. I think आपने बिल्कु ठीक बोला है, क्योंकि इंडिया गरीब 70% import dependent था medical devices के अंदर, और हम केवल इंडिया में low से medium tech products बना रहे थे, और medical device policy जो नहीं आई है, उसमें research में बहुत ध्यान दिया गया है, और साथ में यह नहीं चार medical device parks जो कोशित हुए है, गर्मेंट के दमारा, वो बहुत important है, क्योंकि उन प्लांट चारों पार्क्स में नया investment आ रहा है, आज manufacturing के लिए, और इंडिया में कर रही है, आज की तारिख में हजार से तेज़़ज़ार कंप्रियों नए manufacturing license ली हैं पिछले तीन साल के अंदर, अलग-अलग medical device बनाने के लिए, तो मुझे यह काफी तेजी से ग्रोथ होगी इंडिया के अंदर, तो cater local market as well as export markets, क्योंकि इंडिया से हम आज जो पूरा Middle East है, Africa है, South Asia है, पूरा market हम बड़े अराम से caterer कर सकते हैं, आज की तारिख में, make in India products, यह opportunity है हम सब के साह, ओके तो बड़ी-बड़ी opportunity यहां पर बनती हुए दिखा और किस तरह की growth में यह तबदील होते हुए दिख रही है? आज जो regulatory policy आई, यह government जो नहीं regulations आएं, उससे इस पे काफी curve होगा, चाइना से जो products आ रहे हैं, जो unregulated आ रहे थे, और मुझे उमीद है कि उत सालों में हम इसको और 40-50% growth की तरफ ले जाएंगे, पर अभी फिलाल जो है, अभी इस साल हम 30% growth कर रहे हैं, medical device, यह renal segment के नया segment है, और हमें उमीद है कि हम अगले साल beginning में इस products को market में launch करेंगे, खासकर interventional cardiology के अंदर, और इसमें cathedrals और guide wires होंगे जादा से जादा, और यह भी import substitutes हैं, और हमें उमीद है कि हम products अच्छी, हमें इसकी growth मिलेगी आगे अगले 2-3 सालों में. Okay, sir, quickly एक आखरी सवाल, cash balance और debt की स्थिती company की कैसी है, कोई guidance यहाँ पर देंगे आप? बिल्कुल, company की करीब जो short term debt है, करीब 100 करोड के आसपास है, और long term debt करीब 20 करोड के आसपास है, और cash balance रखनी 290 करोड. Okay, bad sir, thank you so much, it was a pleasure speaking with you, आपने बहुत बहुत बहतरीन तरीके से company के growth plans, expansion और इस पूरी industry के इस तरह के prospects है, उसको बखुभी दर्शकों के सामने रखा, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद. चलिए, इसी के साथ company radar को हम यही wrap up करते, लेकिन बने रहीएगा Zee Business के साथ, ब्रेके उस पार भी खबरों का सिलसला जारी रहेगा. स्पेशल पार्टनर, SBI General Insurance, सुरक्षा और भरोसा दोनों, प्रायोजक, Active Life का पार्टनर, Vita Life सोयावी नौईल, और मोतीलाल ओस्वाल, थिंक इक्विटी, थिंक मोतीलाल ओस्वाल. एक खाली पंसा है आपके अंदर, जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आस्मान के नीचे. लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिससा. The new safari, reclaim your life. Girlfriend, huh? No, no. Just researching a good multi-asset fund to invest in. That's not tough at all, yeah. It helped me out, no? Of course, I haven't. But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity, which can be domestic and international. Debt and commodities like gold and silver. Got it. Balance is the key to a good multi-asset fund. Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. This is the world of the old investing world. Now, investing has come to change. Something super. Make a complex market simple. The angel one super app has come. Which makes India's investing. Super. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Esalor. Well, the team is a great deal. We know that there must be lest in many other parties. Besides the third party website, you can read in the middle of the earth. The revolution on earth. Oh, God. साधक को काम और सम्मान दिलाने में निभा रही है उपयोगी भूमिका शहरी एवं ग्रामीन क्षेत्रों में विभिन पारमपरी कारियों को चिनहित कर कारीगरों को मिला निशुल्क प्रशिक्षन उन्नत किस्म का टूलकेट प्रशिक्षन अवधी में कारीगरों के परिवार और MSME को बढ़ावा देकर रोजगार स्रिजन में उपयोगी भूमी का निभा रही है विश्व कर्मा श्रम सम्मान योजना श्रमिकों का सम्मान, हुनर को नई पहचान Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor अरे क्या माडम कब से गंटी बजा रहा हूं माडम जल्दी हाथ साफ करो ना, मेरे कु लेट हो रहा है एक मिनट वाँ पिन नहीं लगा? छोटी पेमेंट के लिए पिन नहीं लगता No PIN for Small Payments अब लेट नहीं हो रहा है On Phone Pay UPI Light नानी को लेके बैंक जाना है, एड्रिस चेंज के लिए हमाल लेना प्लीज बरांच आओगी ऐसा क्यो, चल्ड विडियो कॉल करते है न प्लीज, बरांच बंद हो जाएगी वल्कम तो A.U.0101 डिजिटल बैंक या बैंके सारे काम हो सकते है सोच पतलू बैंक भी, A.U. स्मॉल साइनांस बैंक बदलाव हमसे है बालों को जड़ने वा असमे सफेध होने से बचाए लाइफ आए चूने के बाद दाइरे में बजार निफ्टी 21,000 के नीचे सपार्टों सेंसेक्स भी 70,000 के नीचे उत्रा फार्मा को छोड़कर सभी सेक्टर इंडेक्स में हर्याली निफ्टी बैंक रिकॉर्ड सर से 200 अंक फिसल कर 47,350 के पास सरकारी बैंकों में चौतरफा तेजी के बीच पी एन बी साड़े चार साल के उचाई पर तो बैंक आप उड़दा दो परसंट चड़ा पीस्यू शेयरों में जोड़दार तेजी ओन जेसी निफ्टी के टॉप गिनर्ज में शामिल तो बी एल और पीएफसी रिकॉर्ड सर पर जाज की आज से डॉक्टर रेडीस पांच परसंट तूटकर निफ्टी का टॉप लूजर यूएस एफडीस से कंपनी को हैदरबाद प्लांट को मिली तीन आपतियां सिपला सन फार्मा आदाय से एक परसंट पिसले तो डॉक्टर लाल पात लाइब और बिंदो फार्मा वाइदा के टॉप नूजर छोटे मजले शहरों ने भी वजार पर भरा जोश आरवी एनल आरेफसी बीलस इंटरनाशनल और स्ट्राइज फार्मा चार से साथ परसंट उचले चाई, काफी और शुगर शेरों में तगडी करिदारी जैशरी टी, बॉंबे, बर्मा, हरिसन, मल्यालम दो से पांच परसंट भागे तो बलरामपूर, चीनी, बजाज, इंदुस्तान, मगत और अवजच शुगर डेर से 6 परसंट उचले मजगाओं डॉक में साड़े 3 परसंट का उच्छाल कंपनी को एंजी सी से मिला 1145 करोड रुपे का बड़ा ओडर जी बिजनिस की एक्स्टूजिव खबर से एचेल ने बनाया नया रिकॉर्ड अर्जिंटीना और इजिप्ट समय चार देशों को हेलिकॉप्टर और फाइटर जेट एक्सपोर्ट के लिए 70,000 करोड रुपे की डील संबाव एक अक्टूबर दोजार पची से ट्रक ड्राइवरों के कैबिन में अनिवार होगा एसी जी बिजनिस की एक्स्टूजिव खबर पर महर से आज का स्टॉक अफ दे डे सूब्रोस 14 परसंट उचला स्पेशल हिंदी गोस्टू वेल्थ क्रिएशन वीक बाइ चैनल जी बिजनिस वीक तो बिजनिस टॉक शो में न्यूस पर व्यूज और डेली न्यूस बुलिटिन में इंडिया 360 समेथ पांच कार्टिग्रीज में मिले सम्मान जी बिजनिस के बंदन म्यूचर पंट स्टूडियो में आपका स्वागत है नमस्कार में हूँ आपके साथ आशी चत्रवेदी और आप देख रहे हैं सुपर फास्ट फ्यूचर लाइफ हाई टच करने के बाद हल्की सी मुनाफ़ा वसुली यहां पर आपको बैंक निफ्टी पर देखने को मिल रही है दबाव है फिलाल फ्यूचर में देखा जागा और चौपीनेस और थोड़ी सी अगर आप देखे तो साइडवेज मुव्मेंट इसके लिए अपको देखने को मिल रहे हैं क्योंकि फिलाल अगर आप निफ्टी में देखे तो चौबी स्टॉक ऐसे हैं जहां पर आपको बढ़त नजर आएगी और 26 ऐसे हैं जहां पर है ग वाइदा बदार की बात की जाए तो स्टॉक्स में बड़ा मूव देखने को मुल रहा है डिक्सन टेक के स्टॉक रडार पलाएंगे जहां पर आप देखें पांच परसंट की तेज़ी देखने को मुल रही है इन्फो एज यानी नौकरी 4 परसंट का मूव है ग्लेनमार्क मे अगर आप देखें तो फार्मा पैक ऐसा है जहां पर अगर आप देखें तो आज आपको गिरावट नज़र आ रही है और अगर आप देखें तो ब्रोडर माकेट में सब कुछ ठीक ठाक है जादता स्टॉक्स में अगर आप देखें तो इन्फाक्ट आपको आकड़ा बता लेकिन हफ़ते की शुरुआत हो रही है और इस हफ़ते की शुरुआत में कैसे बनानी चाहिए रणी ते और कौनसे स्टॉक से जो रखने चाहिए रिडार पर बताने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं मांगेट एक्सपर्ट तो करिए शो में स्वागत सबसे पहले हमारे यहां पर काफी अग्रेसिव को राइटिंग हो रही है आज वहीं पर थोड़ा बहुत स्ट्रॉगल कर रहा है बट बिकुस इतना ओवर बॉट हो चका है एक राय बनता है और यहां से हम चो देख सकते हैं 20,800 तक इमीडेटल एक प्रॉफिट बुकिंग नजर आ सकता है 20,800 के नीचे ही अकर वो क्लोस का भी देता है तो वहां से एक फुर्दर करेक्टिव डिप का नजर आएगा जो 20,700-20,600 के लेवल के बीच में भी आ सकता है पर अभी के लिए एक थोड़ा सा यहां पर प्रॉफिट बुक कर देना चाहिए और जो लोग बोल कर रहे हैं है फ उप्शिन्स डेटा बट उसी जगह पे बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में पिछले हफ्ते मैंने का था कि नो 47,500 तक ही जा सकता है जादा चांसे थाने कि उसके उपर सस्टेन करें तो अल्रडी आज 47,500 को टेस्ट भी कर चुका है तो यहां से बैंक जादा से जादा 46,500 का एक अच्छा सपोर्ट है तो दोनों इंडिसेस में व्यू यही बन रहा है कि अभी प्रॉफिट बुकिंग होगा तो थोड़ा आप वो कर्रेक्टिव डिप का इंतिजार कीजे पैंक निफ्टी में अराउं 46,800 46,500 का इंतिजार कीजे आप उसी प्रॉफिट बॉकिंग हो रहा है और यह देटा इस पूटेगा और यहां पर आपको तैयारी करने के लिए फिलाल अगर आप देगे तो हल्की सी गिरावट यहां पर देखने को मिल सकती है डेटा बोल रहा है कि तरफ एक्साइजन है लेकिन खरीदारी के साथी स्ट्राट पर भी करेंगे बात लेकिन बढ़ते हैं फिलाल शो में आगे और कौन सा पड़ाइजरी की टीना गड़ो दिया है हमारे साथ तीना जी नमस्कार शो में स्वागत है आपका अब आप ही बताइए कि डेटा को फिलाल कैसे रीड करना चाहिए हलकी सी अगर आप देखे तो सा आप देखाई दे रहा है लास्त एक बेर घंटे में और उसके पहले जो बाइंग होई ही है वो स्ट्रॉंग है सो मुझे लगता है यह खाले टेंपररी पॉस है और एक्सपारी के पास में यह वापस अपमूज दिखा सकता है निफ्टी और निफ्टी बैंग तो मेरा प्य इदर एक बुलिश स्ट्राटेजी लेना था होंगी सिंपल लॉंग कॉल ही रहेगा दोनों में निफ्टी में हमें 21,000 का कॉल ओप्शन लेना है 14 डिचंबर का करीब 90 रुपे पर लेना है टार्गेट रहेगा 200 का स्टॉप लॉस रहेगा 50 का सिमिलरली बैंग निफ्टी मे पर आपको देखने को मिल सकता है लेवल आपके साथ शेर कर देगे सिंपल स्ट्राटेजी जहां पर आपको निफ्टी निफ्टी बैंक यहां पर व्यू बनाकर चलना होगा अब स्टॉक स्पेसिफिक अक्शन को अगर समझा जाए तो खरीदारी के ओपर ही फोकस रहेगा जी तो मेरे दोनों ही कॉल बाई की तरफ है फैला स्टॉक रहेगा पावर स्पेस में से ताटा पावर पे तो हम देखे है कि ताटा पावर के अंदर एक बहुती स्ट्रॉंग मूफ चलते आ रहा है और स्टॉक में एक आउपको में रिखाया वा है बेका अल्री आ चुका ह यह स्टॉक में तो इधर से यह अभी 305 की तरफ जा सकता है हमें 304 का कॉल ऑप्शन 10 रुपे पे लेने आ रहेगा तागेट रहेगा 15 का स्टॉप लॉस रहेगा आट रुप्या 40 पे से का ताटा पावर यहां पर अगर आप देखे तो पूरे हफ़ते लास्ट वीक में भी अच्छन देखने कुमल रहाता है और आज हफते की शुरुआत भी आक्षन के साथ देखने कुमल रही है तकरीवन 2% की तेज़ी है लेकिन और बड़े मूव यहां पर देखने कुमलेंगे तो ऑप्शन के मादिम से यहां पर बनाई है रणीती दूसरा आइडिया रहेगा प्शन के साथ पीएस्जी बैंक्स के अक्षन को करिये प्ले करिए करिदारी के नरा बैंक में शुक्रिया तीना हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये भैतरी ट्रेट सेट अपस हमारे साथ शारिकन के लिए बढ़ते हैं शो में आगे और मोतीला लोसवाल के अर्पिद बेरिवाले हमारे साथ अर्पिजी नमस्कार शो में स्वागत है आपका बताइए निफ्टी निफ्टी बैंक खरीदारी कर तो इनिफ्टी बैंक ट्रॉक्षित निफ्टी पाइव जब एक कि अपने अपने गेंज को ओल कर रहा है तो हमारा थी निफ्टी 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 साला है थोड़े से बिप पर थे चेज़ थैदिप ए सब्सक्राइब कर सकते हैं 20,200 तक के टागेट यहां पर आपको देखने को मिल सकते हैं फोकस करके चलना चाहिए अच्छा सब्सक्राइब करना चाहिए अच्छा है तो अगर बाइक टरफ के टाइगे एक रहेगा बैंकिंग स्प्रेस में से आइसे से बैंक तो अगर बैंक निजे से डिप लेके वापस रिकावरी देगी है सब्सक्राइब करना चाहिए अच्छा है तो अगर रियालिटी स्पेस में से तो अकर रियालिटी स्ट्रक्चर हम दिखा जाए तो इंडेक्स का काफी स्ट्रॉंग है सब्सक्राइब करना चाहिए तो अपनी रेंज नहीं रेंज की दरख शिफ्ट हो जाएगा तो डियालिटी स्क्राइब कर सकते हैं सिक्स रुप्री का स्टॉप लगाना आपको राउंड फिगर साड़े छे सो रुपे का शुक्रिया सर हमारे साथ जुडने के लिए और भैतरी इन ट्रेडिंग आइडियास हमारे साथ शेर करने के लिए और इसी के साथ वक्त हो गया चोटी से ब्रेका ब्रेक के बाद नितिन मुरारका से जानेंगे चोटी आप्शन से बड़ी कमाई स्टॉक मार्केट ना? तू मार्केट में मता मता क्योंकि जब सीरिस बनोगे तभी मार्केट का शेर बनोगे इन्वेस्में इन सेक्यूरिटी इस मार्केट आप सब्जेक्ट तू मार्केट रिस्स रिए अल्ट रिलेटे डॉक्यमेंट से केरफुली बफोर इन्वेस्टिंग पिछले छे सालों से हर रोज यही हो रहा है यह वो एसाइपी है जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है जब जिन्दगी जीने का तरीका ही एसाइपी है तो जिन्दगी के लिए एसाइपी क्यों ना हो An Investor Education Initiative by HTFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें तो इसकी दुनिया उसकी दुनिया ये खेले वो खेले जिस दुनिया ने हमको समाला उसको कौन समाले दुनिया किस के हमाले जिस दुनिया ने हमको समाला उसको कौन समाले दुनिया अपने हवाले दुनिया किसके हमाले जिस दुनिया ने हमको जमाला वो है अपने हमाले इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया पर अब इन्वेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सुपर टेक और स्पीड में बहतर है सुपर जो कॉम्प्लिक्स मारकेट को करे सिंपल जो इन्दिया का इनवेस्टिंग हमेशा के लिए बदल दे वही तो है Super आगया है Angel One Super App जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे Super Investments in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing बनाऊंगा मैं तो बनेगा भारत स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS इंडिया Smarter Steels, Brighter Futures इंडिया बॉल्स हाउसिंग फाइनांस लिमिटेड ने अपने Secure Redeemable NCDs के पब्लिक इशु की घोशना की है प्रतिवर्ष 10.75% का कुपन रेट तथा प्रतिवर्ष 10.5% का इंसेंटिव प्रस्ताविद किया है Trans4 Issue subscription के लिए खुल चुका है Subscribe करने के लिए www.indiabullshomeloans.com पर log on कीजिए Risk Factors, Detail Disclaimer और अतिक जांकारी के लिए क्रिपया से भी Stock Exchange Company तथा Lead Manager की Website ओपर उपलब Shelf Prospectors और Transfer Prospectors देखें Prestonic Engineering Limited launches its IPO on SME Emerge platform Issue price of Rs.72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11 December 2023 and closes on 13 December 2023 IPO Lead Managed by FinShore Management Services Limited PESH SM को Dynamic Acid Allocation Part Momentum में ये रहे equity mode में और जब भी risk दिखे ये transform हो जाए debt mode में ताकि आप अपनी मंजिल तक बे फिकर पहुँच सके Mutual Fund निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़े मोदी सरकार की गारंटी किसानों को हर साल रुपए छे हजार 11 करोड 80 लाख किसानों को अब तक 2,60,000 करोड रुपे की सहायता हमारा संकल विकसित भालत Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Essilor काम वो करो जो कर पाओ बाकी सब प्रोफेशनल्स पे छोड़तो जैसे कि F&O Trading UTrade के fully automated algorithm पे छोड़तो UTrade Algos with ShareIndeed Investments in securities markets are subject to market risks Read all related documents carefully before investing Nani Koli के bank जाना है address change के लिए हमाल लेना प्लीज बांच आओगी एसा क्यों चल विडियो कॉल कर देना प्लीज बांच बांच बंद हो जाएगी वल्कम तो A.U.0101 Digital Bank त्या मैंकी सारे काम हो सकते है सोच पतलो वर बांकी A.U. Small Finance Bank बालाव हमसे है बालाव हमicket on क्या लेच्ट भूर्षेटा यंज वी कार्ण चाहाlor झात बांकी? कि अई हाजी झाजाए टुछी निर्ता टार्ट टुछीज आगारश फंढ फॉट जाजिट बालंस अचिट राजस वा बालंस फॉट्री और टुरा टुछकिंड ओ अपर अचेट लोग्डिज सग्सेट बालंस अफ्राश बालंस फिडियोम में आप्रीज फैस विसे इन सूपर शक्ती पेश करते हैं सूपर स्ट्रॉंग स्टॉक्स अफ दे डे अडवाज्ड वायरीब्ड सूपर शक्ती टी एम्टी बार हर निर्मान को बनाता है सूपर स्ट्रॉंग चलिए ब्रेक के बाद आपका स्वागत है बढ़ते हैं शोन आगे और अब वक्त है छोटे आप्चिन से बड़ी कमाई का समसी ग्लोबल की नितिन बोरार का है हमारे साथ सर नमस्कार बताएए क्या ट्रेट करना है कॉल या पॉट प्रिला ट्रेड हुआ के आपका से कॉभ्रेंद करेंगे क्योंकि मार्किको सूBC खुलने के बाद उसी रेंज में हु हुए है और साइड वेश ट्रेडिंग हो रही है और सुएड वेश ट्रेडिंग में इकिर सज़ार की कॉल पसक र das तो उसको देखके लग रहा है कि आज के दिन में मोमेंटम नहीं है जिसके गारण टाइम वैलू डिके हो रहा है तो हो सकता है तुरिंग डडे मार्केट फोड़ी नीचे आए और फिर अगर नीचे आती है तो फ्राइडे के जैसे हमें पीस नौसो पचास की कॉल ओप्शन ल यानि 90 के आसपास आप लेंगे 65 के आसपास टॉप लॉस रखेंगे और 90 पे मिलती है तो फिर आपको टार्गेट 130 135 का बन सकता है तो बायों डिप करेंगे इस लेवल पर नहीं लेंगे लेना कॉली आप्शन है और डेटा पॉसिटिव है बट थोड़ी यहां से डिप मिलन के लिए और ट्रेडिंग आइडिया हमारे साथ शेर करने के लिए चलिए सुनी जी के पास दुबारा चलते हैं सुनी जी बताइए अपने स्टॉक स्पेसिफिक ट्रेडिंग आइडिया जी आज मेरा पहला जो स्टॉक रेक्मेंडेशन है वह इंडियन होटेल्स 450 कॉल ऑप इचा 430 का एक सपोर्ट बन चुका है और जब तक 430 कोल करता है वह यहां से 460-465 के तरफ जा सकता है तो इसलिए 450 कॉल ऑप्शिन यहां पे सबसे बेस्ट रहा लग रहा है और रिस्क रिवार्ड रेशो भी काफी फेवरेबल है जो दूसरा और रिस्क रेक्मेंडेशन है वो है DLF Futures DLF Futures 673 अभी चल रहा है प्राइस आप इसको डैरेक्ट Futures में बाई कर सकते हैं छोटा स्टॉपलस लगाएंगे 665 का और जो टागेट बनेगा वो है 685-690 क्या बात है DLF आज के शो का कन्विक्शन आइडिया जहां पर दो एक्ष्पर्स का वरोसा यहां पर करनी चाहिए 690 तक के टागेट से हैं स्टॉपलस सेमिलर 665 और साथ में अगर आप देखे तो होटल स्पेस में आक्शन है जबरदस्ट इंडियन होटल साड़े 400 की कॉल ओप्शन कर देंगे 8 रुपे के करी 12-15 का टागेट है 6 रुपे का होगा आपका स्टॉपलस से शुक एक खाली पंसा है आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आसमान के नीचे खोजलाओ अपनी पहेली का खोया हुआ अंश लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिस्सा दे न्यू सफारी रिक्लेम यर लाइफ तुमसे विलेंज जाना तुमेंजी रूड समझ गया है? यह से वा मामू इठायू की डिलिवरी चल जह जी है CID के प्लानिग डिरेविन नी बिट्रा सब अलग अलग बैंक जा रहा है ऐसा क्यो एउ कारेंट अकांट पे सब मिलता है मामू सोच बदलो और बैंक भी AU Small Finance Bank, बदलाव हमसे है रचनी गंधा, wires and cables, connecting people to power Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR Series, for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor Investment and Securities Market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Samco and Zee Business ला रहे है एक यूनीक शो जो करेगा stock market के index acers की पहचान जो बन सकते हैं शेर बाजार के बड़े नाम Samco in association with Zee Business Presents Mission Ace, The Index Show Weekly segment, only on Zee Business मोदी सरकार की गयारंटी, कोई नहीं रहेगा भूखा हर महीने 80 करोड लोगों को मिल रहा है मुफ्त राशन हमारा संकल विकसित भार मुफ्त राशन मुफ्त राशन मुफ्त राशन मुफ्त राशन मुफ्त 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 Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. Hardwin, a one stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets Pan-India. Hardwin, fittings that fit perfectly. Perfection redefined. When you leave on a long journey, it's fun to be different. But then there will be such an archan which will be paid for you. How will it feel if you reach that archan in a row? और वापस अपने सफर पे निकल पड़े. Asset transformation real life में मुश्किल है, पर आपकी investments में हो सकता है. Paysh as Sam को Dynamic Asset Allocation Fund. Momentum में, ये रहे equity mode में. और जब भी risk दिखे, ये transform हो जाए debt mode में. ताकि आप अपनी मन्जिल तक बेफिकर पहुँच सके. Mutual Fund निवेश बाजार के जोखेमों के अधीन, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. बादलों पे चलके, हवाँ से मिलके मैं बनाऊंगा. होसलों को कसके, तुवाँ से लड़के मैं बनाऊंगा. बनाऊंगा मैं. Skill, Steel & Dil से बन रहा है भारत. AMNS India. Smarter Steels. Brighter Futures. Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series. For instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Esalor. Madam ko paise se pyaar nahi hai hai. Baisaab, maise se pyaar hai tabhi to AU se karar hai. Asa kya? Aapka bank saavings account pe intrest deeta hai. Teen maine me ek bar. Mera AU, her maine. Soch, badlo, aur bank bhi. AU Small Finance Bank. Badlaav humse hai. Girlfriend, nah? No, no. Just researching a good multi-asset fund to invest in. That's not tough at all, yeah. It helped me out, no? Of course, I will. But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity, which can be domestic and international. Debt and commodities like gold and silver. Got it. Balance is the key to a good multi-asset fund. Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. Under Sale Vica Rosse continue in our United States. If you decide to transfer from other metalurers and cyberie to remove the ماqu detectors from Chairman Tикуji Profile. Now, we have indeed truly already know the optimal balance between the benefits to the damage in life after we have before but um, so. Neia Bagual, ici unsere T deficit, which it is well known as aר tier 2 However, we are well known as well väx, אל settings for the next year we got the best interest in our making. जी बिजनिस के बंदन मुचल फंच टूडियो में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आशी चत्रुविदी आए करते है शो के शुवात बड़ी हेडलाइन्स के साथ तो सबसे पेल अगर आप देखें तो लाइफ आए चूने के बाद दायरे में है बजार निफ्टी 21,000 के नीचे सपाट तो 70,000 के नीचे उत्रा फार्मा को छोड़कर सब भी सेक्टर इंडेक्स में हर्या ली निफ्टी बैंक रिकॉर्ड सर से 200 अंग फिसल कर 47,350 के पास सरकारी बैंकों में चौतरफा तेजी के बीच पी एन बी साड़े चार साल की उचाई पर तो बैंक और बुर्दा 2% चड़ा पेस्यू शेयर में जोड़दार तेजी हो इन जेसी निफ्टी के टॉप गिनर्ज में शामिल तो बी एल और पी एफसी रिकॉर्ड सर पर जाज के आज से डॉक्टर रेडी स्पांच परसंट तूटकर निफ्टी का टॉप लूजर यूएस एफडी से कंपनी के हेदरबाद प्लांट को मिली तीन आपत्तियां सिपला सन फार्मा आदे से एक परसंट फिसले तो डॉक्टर लाल पात लाव और बिंदो फार्मा वा चाय कॉफी और शुगर शेरों में तगड़े करिदारी जुएश्टी टी बॉंबे बर्मा और हारेसन मल्यालम दो से पांच परसंट भागे तो बलरामपूर चीनी बजाज हंदुस्तान मगत और अवच शुगर डेड़ से 6 परसंट उचले मजगान डॉक में 3.5 परसंट का उचाल कंपनी को एंजी सी से मिला 1145 करोड रुपे का बड़ा ओडर जी बिजनिस की एक्स्क्रूजिव खबर से एचेल ने बनाया नया रिकॉर्ड अरजेंटीना और इजिप समय चार देशों को हलीकॉप्टर और फाइटर जेट एक्सपोर्ट के लिए 70,000 करोड रुपे के बड़े ओर्डर मिलने की संभावना एक अक्टूबर दोजर पची से ट्रक ड्राइवरों के केविन में अनिवार होगा एसी जी बिजनिस की एक्स्क्रूजिव खबर पर मौर से आज का स्टॉक अफ दे डे सूबरो ग्यारा परसेंट उचला बिजनिस स्पेशल हिंदी गोस्तू वेल्थ क्रिएशन वीक बाइचानल जी बिजनिस वेल्थ क्रिएशन वीक तो बिजनिस टॉक शो में निउस पर व्यूज और डेली निउस बुलिटन में इंडिया 360 समेथ पांच काटेग्रीज में मिले समान पर देख जेख लेख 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 लेखे लिजनिस की बात करें तो निफ्टी है बिलकुल फलाइट महस्दस ऑंको की बड़़त यहाँ पर देखनी कुमल रही है और पिछले आज गहंदे गाने में अगर आप लाल से हरे निशान की बीच में आया है सेंसेक्ष में 40 अंकों की बड़त है और निफ्टी बैंक की बात की जाए तो 100 अंकों की बड़त यहां पर आपको देखने को बिल रही है लेकिन अड़्वांस डिकलाइन के जो आकड़े वो तेजी के पक्ष में ही नज़र आ रहे हैं यहां पर आपको बड़त देखने को बलेगी और इसके सामने केवल 827 ऐसे स्टॉक है जहां पर आपको गिरावट देखने को बल रही है और भारती मार्केट्स में तो तेजी है लेकिन एक बार यूएस के फ्यूचर्स देख लेते हैं यहां पर आपको किस परकार का अक्शन आपको देखने को बल रहा है तो डाव फिचर्स नाजडाक फिचर्स हैं पर आप देखा जाए तो मैं अगर निफ्टी के यहां पर चार्ट्स देखती हूं तो निफ्टी के चार्ट्स मुझे यहां पर अभी भी ऐसा लग रहा है कि आपने विटकुल सही बोला चॉपी नैसी यानी कि एक डायरे में कारूबार करते भी नजर आ रहे हैं डायरा जो है वो मोटा-मोटी 20,950 ऑन दे डाउन साइड और 21,050 ऑन दे अपसाइड तो इसी तारे में निफ्टी हमें गुंतावा नजर आएगा अगर 21,050 का स्करपार हुआ तो फिर मेरे सबसे निफ्टी हमें 21,100 से लेके 120 तक के भी लेवल्स दिखातावा नजर आएगा हो सता है आने वाले कुछ दिनों में भी ये लेवल्स आएग तो निफ्टी में टेजी करनी है लेकिन अभी नहीं मेरे सबसे 21,030 के उपर मेरे सबसे निफ्टी में एक तेजी का मोमेंटम बना चाहिए पर आज के दिन की बात करें तो इक बात करें तो एक बार अगर 20,950 से लेके 90 तक का सथर एक important support है अगर वो ब्रेक होता है तो थोड़ी weakness हमें देखने को मिल सकते हैं सपोर्ट की नीचे जाएगा तो वीक्नेस आपर देखने को मुल सकते हैं तो निफ्टी के लेविल्स तो हमने नोट कर ली लेकिन निफ्टी बैंक से भी उमीदे काफी जाद है जिस प्रकार से पीएसवी बैंकों की तरफ से बड़ी हा सपोर्ट देखने को मुल रहा है क्योंकि इतने बड़े-बड़े मुव्स आयते हैं तो माइक भी पॉसिबल कि थोड़ा सा वो एक करेक्ट हो और मुविल एबरिज को वापे से टेच करने की कोशिश करें तो उसमें भी देखा जाए तो दायरे का ही हमें कारोबार देखने को मिल सकता है इंपोर्टन रिसिस्टेंस निफ्टी बैंक के लिए अभी 47600 का बन चुका है 47600 के उपर अब यह नई चाल पकड़ेगा निफ्टी बैंक के अगर हम बात करें यहां पे भी हमें तायरे का ही कारोबार होता हुआ नजर आएगा सभा रहेगी कि अगर नई तेजी करनी है तो कि तो हमने चर्चा कर ली स्टॉक्स में कौन से सेक्टर जैसे हैं कौन से चोटे मुझोले स्टॉक्स जहां पर सबस्चाद आक्शन देखने को मिल रहा है बताने के लिए मेरे सयोगी स्टूडियो में मौझद है कुशल कुशल बताई आक्शन सबस्चादा कहां पर है बिल आफकोस सेक्टर स्प्रेसिफिक एक्शन जैसे के बात कर रहे थे तो उसमें बैंकिंग स्पेस के जो काउंटर्स है वो खासा लाइम लेट में है जिसमें जम्मो इन कश्मीर बैंक 9% की शांदा तेजी दिखाते वे नजर आ रहे हैं के वी बी साथी बैंक ऑफ इंडिया आर्विल बैंक इन जैसे स्टॉक्स में आज अच्छा खासा आपको आक्शन देखने को मिल रहा है शुगर स्पेस की कंपरियों पर भी खासा आक्शन है आज के दिन में अगर आप मजॉरिटी आफ दी शुगर कंपरियां देखे तो 5% के आपको तमाम रेल्वे स्टॉक्स में भी देखने को मिलेंगे आर्वी एनल रेल्टेल जैसे स्टॉक्स पर साथी पेपर स्टॉक्स से जितने जुड़े वे शेर्ज नहाँ पर तो अक्शन बनावाई है लास्ट वी कॉनवर्ड्स हमने आपको बताये था कि किस तरह से देसंबर में प्राइस हैक्स हुए है और उसके बाद आगे चलकर भी एक्सपेक्टेशन से कि और फर्दर प्राइस है खासर राइटिंग पेपर में आपको देखने को मिल सकते है और उसी कारण से 1.5-3% तक की तेजी यहाँ पर भी बनी हुई है हाला कि कुछ एक चुनिन्दा फार्मा स्पेस का काउंटर है जहाँ पर थोड़ा सा दवाव आपको देखने को मिलेगा और केमिकल स्टॉक से भी जुड़ेवे स्टॉक्स थोड़े से दबाव में आज के सतर में भी आते भी नज़रा रहे है एक से 1.5% तक की गिरावट यहाँ पर भी है बड़ आक्शन सारा बैंकिंग स्पेस पर है मिड़केप स्पेस पर थोड़े बहुत चुनिंदा लूजर्स हैं डॉक्टर लालपात लायब सेंचुरी टेक्स्टाइल्स पेसी जैसे स्टॉक्स बट लार्जली जो पिच्चर बन रही है बैंकिंग स्टॉक्स और साथी शुगर स्पेस की जो कंपनियां है वाज तेज उच्छाल के साथ कारुबार करते हुए दिख रही है फिलाल अगर आप देखे तो छोटे मुझले बैंक्स में काफी बड़ी अतीज़ी आरी सिक्टर स्पेसिफिक आक्शन भी अगर आप देखे तो फार्मा को छोड़कर अधिकतर में आपको खरीदारी नजर आएगी शुक्रिया कुछल हमारे साथ जुड़ने के लिए और विस्तार से पूरे मारकेट का सेटप हमें समझाने के लिए चलिए भी शो में लाइव कोलस को शामिल करते हैं कोलापुर से हमारे साथ सुदीर पाटिल साथ जुड़ने सर नमस्कार शो में स्वागत आपका पूछी अपना सवाल मेरे पास मुंजाल आटो जी मुंजाल आटो के तेरा सु साथ चैरे 46 की खरीद है आपकी कितना समय दे सकते हैं स्टॉप को अभी तो काफी बड़ी है मुनाफ़ा हो रहा है और दूसरा और एक से रहे हां गैबरिल इंडिया हां बाइस सु पच्चाश चैर ओके एजड़ रेट वन थर्टी नाइन पर बाइस सु पच्चा स्टॉक हैं आटो एंसलेरी पर लगता आप काफी जादा बुलिश हैं यहां पर आपको खरेदारी करने और दूनों स्टॉ यहां पर क्योंकि काफी तेज हो गया तो थोड़ा सा करेक्ट यह हो सकता है और माइट पे पॉसिबल के नीचे में एक बर 81-82 तक के लेवल्स यह दिखा है तो उसकी तयारी रखे लेकिन इन्हें अपनी पोजिशन में बने रहना है क्योंकि इसमें जो लॉंग टर्म चार् यहां पर देखने को मिलेंगे वो तकरिवन यहां पर 98-100 के भी जह सकते हैं लॉंग टर्म के लिए वोल्ड करना है पर स्टॉप लॉस्ट लॉस्ट का दूसरा स्टॉप इन्होंने गैबरिल की वहां पर बात की थी अगर हम यहां पर बात करें तो यह स्टॉप भी अभी य पर देखने को मिलेंगे वो मेरे हिसाब से इनिशन नेवल के अगर मैं बात करो तो 460-470 के रहेंगे तो यहां पर आप देखे तो स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करने के राये 470 तक के टागेट शाप पर देखने को मिल सकते हैं बहतरीन स्टॉक आपने चुन हैं अगले अगर मैंने उस दिन पहले लिया था 750 पर और मेरा फ्रेक्ट लिया आगा है 850 पर और कोचिंग शीप्यार मेरा लिया थेरा सो पर और ज्यारे सी लिया थे नो सो पर सर्माफ के जिगा इतने सारे सवाल नहीं रिपाएंगे दो आपके लिए लेता हूं एक तो आपने बताए कि अवज शुगर है जहां पर आपके पास कॉंटिटी कितनी बताएं अपने शाड़े साथ सो इस साथ सो कॉंटीटी है सारे साथ सो पर लिए है और राइट आपका फैक्ट यहां पर आपने खरीदारी कियो है इस ताक्षे साड़े 800 के भाव पर हजार शेर हैं साथ मगर आप देखे तो शुगर स्पेस में भी आक्षन है आस्ता जी आपके बड़े फायन है अब इनको दीजी जवाब क्या करना चाहिए नहीं जी बिल्कुल धन्यवाद सबसे पहले और दिखा जाए तो देखे अब अच्छुगर की मैं बात करूं तो ये स्टॉक अभी तो इक दायरे में गूंतावा नजर आएगा साड़े 600 से साड़े 800 के बीच में लेकिन हाई पॉसिबिलिटी है कि इनकी जो खरीद के लेवल है वह को अभी होल्ड करना है इस अपनी पोजिशन को स्टॉप लॉस क्योंकि देना जरूरी रहता है इसे साड़े 600 के स्टॉप लॉस के साथ एक बार इसे होल्ड कर लीजे पहले टागिट इसमें हम 740 तक के रख रहे हैं और उसके बाद मुझे लगता है कि और अच्छी तेजी यहां पर लॉटेगी जो इनको शायद मुनाफ़ा भी देगी तो बने रहना है अपनी पोजिशन में अवज शुगर के क्योंकि उसके बाद के लेवल 775 के आ रहे हैं दूसरा सवाल इनका कौन से काउंटर पे था फैक्ट यहां पर देखे साड़े 800 के भाव पर 1000 शायद ख काउंटर यहां पर बने रही है सब स्टॉप लोज चाहे से तो एक बार थोड़ा में बढ़ा दे देती हूं तक्री बना रहा है 680 के साथ से लेके 700 के जोन में तो उस्टॉप लोज के साथ पोजिशन को बनाए रखे हैं उपर में मुझे लगता है कि जो टागेट हमें दे लेकिन प्राइमाप एसी जो टागेट बन रहे हैं वो 815 तक के बन रहे हैं इसमें भी होल्ड करने की सला है तो चलिए इसी के साथ वक्त हो गया है चोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद कुछ और सवालों को शामिल करेंगे साथी कन्विक्शन आइडियास भी जानेंगे बने रहे हमारे साथ चे, what's your strategy? Oh yeah क्यों कि जब सीरिस बनोगे तभी मार्केट का शेर बनोगे Investment and Securities Market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. पिछ्टे छे सालों से हर रोस यही हो रहा है यह वो SIP है जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे है जब जिन्दगी जीने का तरीका ही SIP है तो जिन्दगी के लिए SIP क्यों ना हो An investor education initiative by HTFC Mutual Fund Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें Options तो बहुत सारे हैं कौन से options, Dr. साब? Call option, put option, stock option, index option, currency option और कितने options चेहीं आपको महान गए है, Dr. साब आप एक बहुत बढ़ी आदोक्टर ही नहीं लेकिन बहतरी ट्रेडर भी है क्योंकि मेरे पास है U-Trade Algos अभ U-Trade Algos की back-tested strategy और fully automated algorithm के साथ अभी इतनी एफिशेंट और असान कि लाइक अप्रो ट्रेड करेगा पूरा हिंदुस्तान U-Trade Algos with sharing Investments in securities markets are subject to market risks Read all related documents carefully before investing नानी को लेके bank जाना है अद्रिस चेंज के ये हमाल लेना प्लीज ब्रांच आओगी ऐसा क्यो अभी आओगी एफिशे लाइगी प्लीज ब्रांच बंद हो जाएगी वल्कम तो AU0101 इजिटल बंक या बंकिस सारे काम हो सबते है सोच पतलू बंक भी AU Small Finance Bank बदलाव हमसे है Girlfriend, huh? No, no Just researching a good multi-asset fund to invest in That's not tough at all, yeah It'll help me out, no? Of course I will But first you tell me What does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness But you forgot the most important part There needs to be a good balance in all these, no? Of course Similarly, a good multi-asset allocation fund Needs to have a good balance of three or more asset classes Equity, which can be domestic and international Debt and commodities like gold and silver Got it Balance is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund That has good balance and appropriate allocations for asset classes Nippon India Mutual Fund Wealth sets you free Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme-related documents carefully Nimmuos, Ustamaki, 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 Ustamaki.com वक्त इस पर बात्चित करने के लिए हमारे साथ एक बेहत खास मेहां जोड़ रहा है हमारे साथ इसमा के नए प्रेसिडेंट बने वाले हैं एम प्रवाकर राओ साब वो जोड़ रहा है 15 तारीक को अपना कारिभार समालेंगे और चुकि अब इनहीं को आगे का पूरा मामला देखना है तो एम प्रवाकर राओ जी बहुत बहुत स्वागा थे आपका जी बिजनेस पर और सबसे पहले जी बिजनेस पर जुड़ने के लिए पंदरा तारीक से आपका कारिकार शुरू हो रहा है आपके सामने बहुत सारे चैलेंजेंज होंगे भी इंडिस्ट्री को ल तो हम लोग भी अंडिस्ट्राइंग अडिक्वेट शुगर पर दी कंट्री तो जितना चीनी चाहिए उतना दो रखनाय पड़ानाई पड़ेगा अचानक ये प्रोड़क्शन का कम हुने से बिकालो वेलने नो ये सरकार पो रोक लगारा पड़ा शुरू से लेकिन पिछले तीन-चार साल से काफी इंवेश्मेंट किया इतनौल का कपैस्टी बढ़ाने के लिए सरकार का जो लक्ष्य था 20 परसेंट तक ले जाने का तो उसके इसाब से हम लोग भी कपैस्टी आड़ करते गया है तो इसलिए हम लोग भी काफी इसके बारे में कंफ्यूज ह सबसे पहला है कि जो सिरफ से जो बनाने का जो पॉंटिटी था उसको भी मुलासे से अगर परनाने का परमिशन मिलता है तो कम से कम कुछ हाथ तक यह प्रॉडम इंडुस्टी के लिए इस साल में कम हो जाता है ठीक और दूसरा एक जो प्रैसेस है कि कुछ लास होने वाले हैं कंपरियां को जिसने इंवेश्मेंट किया का कुछ इसने को लॉक्त ने वाला है तो आपने बात के इसमें मेहतुन बात है और थोड़ा इसमें और रियरिटी चाहिए कि जिसे आपने का कि जो बानने दिया जाए राइट तूर अधि जितना कॉउन्टिट्टी फिरफ या जूस बेस हम लोग ने उफर किआ प्राइस आपके इतना प्राइस हो जाना चाहिए एतनों का तक कम से कम यह प्रतिय लीटर दस रुपया तक बढ़ने से थोड़ा बहुत हम लोग बैलन्स कर सकते हैं जो अब लॉस हो रहा है थोड़ा या बहुत यह इस से थ्वड़ाई होगा क्यूंकि क्वाइटी तो रेस्टिक्टेड है अच्छा अब एक सवल मेरा आप से यह होगा कि क्या कल आप लोग पीमों के साथ कोई मीटिंग करने जा रहे हैं इस पुले मुद्दे पर कर रहे हैं मीटिंग को लेकर हमारा अधिर्ष जी अभी मीटिंग क्या होगा हमारे पास उसका कोई अपडेट नहीं है लेकिन मीटिंग होने का स्केडूल था अच्छा ओके स्केडूल था अब एक सवाल बताईए राउ साहब कि यह इसलिए किया गया है ताकि चीनी की सप्लाई बढ़ जाए आपके हिसाब से एथनॉल शुगर केंजूस और सिरफ से अगर अभी नहीं बनेगा तो कितनी सप्लाई चीनी की बढ़ जाएगी नेट-नेट तो इसका अंदाजा है करीब धाई से तीन बिलियन तन बढ़ने का संभावना है जिसका वजह से कुछ बफर स्टॉप भी हो जाएगा चीनी मतलब इस सीजन का जो रिक्वार्मेंट है उसका उपर अम लोग कुछ बफर स्टॉप में जाके अम लोग लैंड करेंगे तो स्टॉप किया जाए कैसा के लिए प्याइब करना पड़ेगा विसाव को सोचना है अच्छा एक सवाल मैं आप सी पूछना चाहता हूं कि आप करेंगे सरकार के साथ यह आपने कहा कि भाई से तीन मिलियन टन मतलब 25 तीस लाग टन ज्यादा चीनी मार्केट में आ जाएगी तो इससे क्या चिनी की किम्तवा पर कोई इंप्वेट आप देख रहे हैं क्या चिनी का प्राइस कुछ और कम हो जाएगा ऑचिनी कस प्रैस का बज़क्ष आपाफी कम है तो इस लबल से भी किंप्रारियों के संब्वावने है ठीक है अब एक बाद ज़रा सर आप बताएं कि अगर माल लेजे चीनी का प्राइस एक रुपए या दो रुपए प्रती किलो घटता है कम होता है तो इससे कितना बर्डन बढ़ जाएगा चीनी मिलों का अच्छा ठीक है इसका असर एक तरफ इतनल का प्लांट बंद करने से जो इंट्रेश्ट का बढ़ता है उसके साथ-साथ अगर चीनी का बहुत भी जट गया तो हमारा अभी जो इस सब जो कारेक्टरम हुआ था यह तो किसान का किसान को हम चीनी के साथ-साथ उर्जा दाता बनाने का जो मकसर था पतानमतिजी का और गवर्मेंट का उस हिसाब से यह सब पैरक्टरम आगे बढ़ रहे थे और किसान का प्यमेंट भी टाइम ली किया जाए उसके लिए यह सब इंटजाम फॉलिसी चेंजेस गवर्मेंट का जाता है यह यह इंडिस्ट्री की तरफ से यह का जा रहा है कि एथनॉल जब आप पैसे मिल जाते हैं और मार्केटिंग कंपनियों से और जब उसके बढ़ले आप चीनी बेचेंगे तो हर मेहने के हिसाफ से आपको इंस्टॉल्मेंट में पैसे मिलते हैं तो इससे क्या क किसानों के भुकतान पर जरूर आएगा किसान के लिए किसान के लिए तो बन जाता है तो जो भी रिलीज कोटा होगा वह कोटा उसके लिए नहीं ही लिए प्रॉब्लम जरूर आएगा एक दो मैने के बाद अच्छा ठीक है तो आप देखिए तब आप उस वक्त में इसमा के प्रिसिडेंट बनने जा रहा है जब मुझे लगता कि शुगर इंडिस्ट्री के लिए सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त में आया है उस वक्त में आपको ये कमान मिली है तो हमारे शुब कामना है आपके बिजनस को सबसे पहले वक्त देने के लिए तो इस वक्त इंडिस्ट्री तो बड़ी डिमांड जो भी आप सुन रहे थे इसमा के प्रवाकर राउस आपको वो कहरें कि एक तो इथनॉल का प्राइस बढ़ा दिया जाए और दूसरा जो भी हैवी मुलासिस से इथनॉल का उ आरी है नमस्कार प्रायोजग एलाइसी हर पल आपके साथ और एक्टिव लाइफ का पार्टनर वीटा लाइफ सोया भी नौईल आपका बैंक सेविंग्स अकांट पे इंटरेस्ट देता है तीन महीने में एक बार मेरा एउ हर महीने सोच बदलो और बैंक भी एउ स्मॉल फानांस बैंक बदलाव हमसे है रचनी गंधा वायर्स और केबर कनेक्टिंग पीपल टू पावर Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly, perfection redefined पेश है साम को डाइनमेक असेड आलोगेशन पाट मोमें ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्फॉर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मंजल तक बे फिकर पहुँच सके Mutual Fund निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें सपनों की नाओं लेके चलू मैं साथ में तू हो मेरे क्यूंकी तू खास है ये हैसास है सांसों की तरह तू दिल के पास है 70 years of trusted care backed by science and innovation क्योंकी तू खास है congrats यार राच, तू के तू के रगी? I've cleared my exams, मैं मुचल फंदिस्टिबुटर बने मुचल फंदिस्टिबुटर बने मुचल फंदिस्टिबुटर? आप भी मेरी तरह मुचल फंदिस्टिबुटर बन सकते हैं जानिये कैसे MFD करेंशुरू.com पर तो करेंशुरू Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor ये है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया पर अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर टेक और स्पीड में बहतर है सूपर जो कॉंपलिक्स मार्केट को करें सिंपल जो इंडिया का इंवेस्टिंग हमेशा के लिए बदल दे वही तो है सूपर आ गया है Angel One Super App जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे सूपर Investments in Securities Market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बादनों पे चंके हवाँ से मिलके मैं बनाओंगा उमीदों के पंख गंदों पे लगाके मैं बनाओंगा बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बनाओंगी मैं तो बनेगा Skill, Steal और दिल से बन रहा है भारत AMNS India स्मार्ठर इस्टिल्स राइट इस काम वो करो जो कर पाओ, बाकि सब प्रोफेशनल्स पर छोड़ दो, जैसे कि after no trading, U-Trade के fully automated algorithm पर छोड़ दो U-Trade Algos with Share India Investments in securities markets are subject to market risks Read all related documents carefully before investing ट्रस्ट करने से पहले टेस्ट तो कर लो मैडम पतंजली हनी का टेस्ट हुआ है वर्ल्ड की रिनाउन लाप्स में और पतंजली हनी ने पास किये है प्योरिटी के सौ से भी अधिक international parameters तभी तो बनाईए प्योरिटी में मेरा लीडर पतंजली हनी, सौ में सौ नानी को लेके बैंक जाना है अड्रिस चेंज के लिए हमाल लेना प्लीज, ब्रांच जाओगी ऐसा क्यों, चल विडियो कॉल करते हैं न प्लीज, ब्रांच बंद हो जाएगी वल्कम टो एयू 0101 डिजिटल बैंक यहां बैंक के सारे काम हो सकते है सोच पतलो, और बैंक भी एयू स्मॉल फाइनांस बैंक बदलाव हमसे है और पतंजली केशकांती एडवांस नए बाल उगाए बालों को जड़नेवा असमे सफेध होने से बचाए लाइफ हाइच होने के बाद दाएरे में बाजार निफ्टी के सजार के नीचे सपार्ट उसेन सेक्स भी सबतन हजार के नीचे उतरा पामा को छोड़कर सभी सेक्टॉरल इंडाइसस में हर्या लिए निफ्टी बैंक रिकॉर्ड्स तर से 200 अंक तुसल कर 47,350 के पास सरकारी बैंकों में 4 रफा तेजी के बीच पी एन बी साढ़े 4 साल की उचाई पर तो बैंकों बढ़ोधा 2 प्रतिशित चढ़ा पी एस यू शेरों में जोरदार तेजी होएं जूसी निफ्टी के टॉप गेनर्स में शामिल तो बी एल पी एफ सी रिकॉर्ड्स तर पर जाज के आज से डॉक्त रेटी इस 5 परसें टूटकर निफ्टी का लूजर यूस एफडिये से कंपनी के हैदरबाद प्लान को मिली तीना पत्यां सिपला लूपे नादस एक परसेंट फिसले तो डॉक्तर लाल पैत और विंदो फार्मा वाइदा के टॉप लूजर्स चोटे मजॉले शेरों ने भी बाजार का दिया साथ आरवी एनल आयर एफसी बिलस इंटरनाशनल स्ट्राइट स्पामा चार से साथ परसेंट उचले चाय कॉफी शुगर शेरों में तगड़ी खरदारी जैश्री टी बॉंबे वर्मा हैरसन मल्यालम दो से पांच परसेंट भागे तो बलरामपुर चीनी बजाज हिंदुस्तान मगद और अवच शुगर डेर से 6 परसेंट उपर मजणा डॉक में 3.5 परसेंट का उच्छाल कंपनी को एनजीसी से मिला 1145 करोड रुपए का ओर्डर Zee Business की एक्स्लूसिफ खबर से H.E.L. ने बनाया नया रिकॉर्ड अर्जिंटिना एजिप्ट समेट चार देशों को हेलिकॉप्टर फाइटर जेट एक्स्पोर्ट के लिए 70,000 करोड रुपए की टीम सम्धा एक अक्टूबर 2025 से ट्रॉक ड्राइवरों के केबिन में अनिवारे होगा A.C. Zee Business की एक्स्लूसिफ खबर पर मोहर से आज का स्टॉक अफटेशों ब्रोस 11% उच्छना गन्य के जूस से एतनॉल पर रोक के बाद इसमा की सरकार से एतनॉल की कीमत 10 रुपए प्रति लीटर बढ़ाने की मांग Zee Business से खास बाद चीत में इंडियार शुगर मिल असोसिएशन के इंकमिंग प्रेजिडेंट M. प्रभाकर राओ ने गन्ना किसानों के बुक्तान में देडी की जताई आशक पर इंडिय अवाद्स में आपके चहेते चानल Zee Business ने मचाई धूम Business Special में Wealth Creation Week तो Business Talk Show में News Purviews और Daily News Bulletin में इंडिया 360 डिग्री समेथ 5 कैटेगरीज में मिला समा तो लाइफ आई चूने के बाद बाद बाजार कुछ फुसलते नजर आए है पर चायवो निफ्टी हो जिस पर experts किरा है आपके सामने रखेंगे आप देख रहे हैं market radar आपके साथ मैं हूँ निहा अनल आईए से पहले कि आज के महमान से आपका परिचे करा है अभी तक कौन-कौन से stocks में और sectors में सबस्जादा action देखने को मिला है उसके एक जलकी आपके सामने रख देती है PSU stops जबरदस action में है उसके के top gainers में आज ONGC शामिल है USFDA से हला कि जाच हुई है उसमें Dr. Reddy's 6% टूपता नजर आया है निफ्टी के top loser में शामिल है Cement stocks में अच्छी मजबूती Ultra Tech Records तर्क पे पहुँच चुका है ट्रक ड्राइवरों की AC केबिन की खबर के बाद हमने सुबरो उसको 11-12% उचलते देखा है लास्ट नौद इलीस तीन दिनों की तेस गिरावट के बाद आज हमने रेडिको खेतान में जबरदस कमबाग देखा है stock 5% उचलता नजर आया है आईए आज के महमान से आपका परिचा कर रहा है बतार export निर्मल बंक सेक्योर्टी इसके नीरव छेड़ा हमारे साथ शो में शामिल हो चुके है नीरव जी गुड आफ्टरनून बहुत स्वागत है रिकॉर्ड हाई बनाने का तो सिलसला नए हफते की शुरुवात में भी कायम है लेकिन अफकोस उपरी सरूं से correction आया है क्या करें इस correction पर? या बुड आफ्टरनून निया जी और आपको भी बदाया निफ्टी में आप इस पॉइंट अफ टाइम जो डेटा है थोड़ा बहुत नेगेटिव है पिछले दो-तीन दिनों से जो फ्यूचर है वो 21,000 के उपर closing दे रहा है मगर जो 21,000 के उपर नहीं आपा रहा है या जो call है वो unwinding नहीं हो रहे है 21,000 के call strike पे चलिए तो नीरब जी के audio में थोड़ी से दिक्कते आ रही है हम उनसे जानने की कोशिश तो करेंगे ही कि Nifty और Bank Nifty में अब यहां से क्या moves अपनाने है और क्या रणीती अपनाने है लेकिन एक बार जिन stocks की वज़ज़ से बल मिला है यानि कि Nifty के top gainers उसकी सूची जरह हम आपके सामने रख देते और बता देते हैं कहां कहां से मजबूती आई है तो PSU stocks इनका तो पूरा-पूरा support है ONGC top gainer में है cement space यहां पर अच्छी मजबूती दिखरी है ultra tech की बात करें दूसरे पाइदान पर है 9600 के level के करीब काफी इसमें trade होता हुआ दिखाई दे रहा है UPL, Adani Port, Pargrade यह भी कुछ ऐसे stocks है जो support प्रदान करने का काम कर रहे है नीरव जी जुड़ चुके नीरव बताइए Nifty Bank Nifty क्या करें या, so मेरा कहना यही था कि देखिए मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत consolidation होगा Nifty में 20,850 यह future level है जहां पर Nifty नीचे में आ सकता है तो वहां पर खरीदारी करनी चाहिए तो overall near term, medium term and long term trend is positive so you know shorting तो नहीं करना चाहिए dips में खरीदारी करिए 20,850 यहां पर खरीदिये 20,800 का stop loss रहेगा there are chances के वापर 21,100 तक future आ सकता है at least 1-2 दिन शाहद लग सकते है निफ्टी को यह नीचे के लेवल पर आने को in terms of bank nifty, मेरे इसाब से bank nifty is the stronger of the two तो अगर अभी किसी को trade करना है तो bank nifty में probably in the next hour or so trade कर पाएंगे नीचे 47,200 spot में बहुत बढ़िया support है तो वहां पर bank nifty आती है तो वहां पर खरीदिये 47,000 का stop loss रहेगा निफ्टी में ज्यादा जोर लग रहा है तो वहां पर आप खरीदारी करें तो निफ्टी bank nifty के बीच bank nifty में भरोसा ज्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा और बेजज़ खरदारी करने की सलाह आ रही है नीरब की तरफ से कुछ stocks है उस पर फोकस करते है IRFC 77% की strength days hyper है क्या रहे बन रही IRFC में इस समय देकि IRFC में बहुत बढ़ी है पैटन दिख रहा है अभी flag pattern breakout दिख रहा है on the weekly और यह breakout जो है वह आया है 78 के ऊपर 78 के stop loss से आप इसमें खरीदारी कर सकते है मेरे इसाब से यह stock 92-95 के जो level जो चू सकता है और ताफी जल्द चू सकता है तो वह levels के लिए बाइन करें साथ ही GMR airport क्या जबरदस strength है और कुछ समय पहले यहां पर एक अच्छी spike दिखिए जो days high पर stock को लेकर गई है जड़ा बताईए अब GMR airports में क्या करें अब at this point of time GMR में तो बहुत बढ़िया move आ चुका है और अब यहां से प्रॉबबली इसा लग रहा है कि यह stock और उपर ही जाते रहेगा there are chances कि यह stock 100% retracement करेगा from 80-odd levels तो मेरे इसाब से यह stock में बनाए रखे उपर में जरण chances के 85 के target आ सकता है तो current level से 69 का आप stoppers लगा बाय करें और 85 वाट के आपके target रहेंगे Okay GMR reports यहां से उडान बरकरार है और अगला पड़ाव है 85 का दिखाई दे रहा है बहुत बहतरीन strength यहां पर कुछ समय पहले आई करूर वैसिया बैंक यह भी आज कुछ strength के साथ trade करता हुआ दिख रहा है चार्ट्स पे कैसे मौके दिख रहे हैं आपको देखिए निया जी करूर वैसिया बैंक में न दो आफते पहले यह बहुत बढ़िया breakout आया था 150 का 2017 के बाद में पहली बार यह stock 150 के उपर गया है और with volumes गया है तो अब यह थमने वाला नहीं है इतना लंबा breakout आता है कोई भी stock में तो बहुत बढ़िया action आता है प्राइड action आता है तो current level से आप यह stock में बाइंग कर सकते हैं 150 का stop loss लगाए very aggressively likely है कि 220 तक जाएगा 230 तक का अगला पड़ाव करूर वैस्या बैंक के लिए दिखाई दे रहा है तो इसको miss मत करिएगा आज भी अच्छी strength है और आगे भी यह rally जारी रहेगी Now that you have mentioned एक बार Bank of India के charts पर भी नजर डाल लीजे क्योंकि यहाँ पर भी जारे निशान के साथ days high पर ही stock trade करता हुआ दिख रहा है दिखें जो कि PSU banks है उनमें जो pattern है suddenly कैसे last year में एकड़ चेंज हो गए है I believe सारे ही banks में बहुत बढ़िया buying हुई है especially PSU smaller cap banks और Bank of India also similar pattern है एक higher top higher bottom formation बनाते जा रहा था और अब एक intermediate top तोड़ा है यह stock ने और इसमें भी 2019 के बाद में पहली बार ऐसा हुआ है कि around 110 का level तूटा है तो मेरे इसाब से अब upset हुआ चुका है 150 तक के लिए तो वो target के साथ में आब buying कर सकते हैं और volume भी काफी अच्छे हैं 110 का stop loss लगाएगा रुकते एक छोटे से break के लिए break के बार जब लॉटेंगे कुछ और buzzing stocks पर focus करेंगे and of course नीरव जी की best picks रखेंगे आपके सामने i signal and advance LRF-Refined TMT Bars Nirman Ka Real Hero present top gainers girlfriend huh? no no just researching a good multi-asset fun to invest in that's not tough at all yeah Then help me out no? Of course I will But first, you tell me What does a good Fitness plan have? Exercise, Diret, Rest, And Mindfulness But you forgot the most important part There needs to be a good balance in all these, no? Of course Similarly... A good multi-asset allocation fund Needs to have a good balance of three or more asset classes Equity , Debt and Commodities like gold and Silver Got it? Balance Is the key to a good multi-asset fund Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. The new safari. Reclaim your life. After 6 years, every day, this is the one that is the SIP that Chaudhary is doing for his son. When the way to live life is the SIP, why don't you don't have SIP for your life? An investor education initiative by HTFC Mutual Fund. Mutual Fund is the best of the business of the Bazaar and Jokhima. We have all the attention from the work that we all have to focus on. Pesh S.A.M. کو Dynamic Asset Allocation Fund. Momentum में, ये रहे एकुटी मोड में. और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्फॉर्म हो जाए डेट मोड में. ताकि आप अपनी मन्जिल पक बे फिकर पहुँच सके. Mutual Fund Niveash, Bazaar के जोखिमों के अधीन. योजना से जुड़े, सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. मौने के मैं बनाउंगा अपनोन गाखार, दो बनाउंगा भारत, बनाउंगा मैं तो बनेगा भारत, बनाउंगा मैं तो बनेगा है। á Skills, deal और दिल से बन रहा है भारत — AMNS India, smarter Steels, brighter futures. समय पर advance tax भरना है जरूरी क्योंकि इस से होती है विकसत भारत के निर्माण की जरूरत पूरी आपका advance tax देश के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने शिक्षा, सामाजिक योजनाई वा देश की सुरक्षा और स्पेस कारिक्रम जैसे महत्तपून कारियों को अंजाम देने में काम आता है तो फिर अपनी advance tax की जिम्मेदारी समय पर पूरी करें याद रखिए, वित्यवर्ष 2023 के लिए 75% टोटल पेबल advance tax का भुगतान 15 दिसंबर 2023 तक किया जाना चाहिए Companies, Corporates या फिर Salered Employees जिनकी TDS या TCS कटने के बाद भी कर देता 10,000 रुपे या उससे अधिक है तो फिर advance tax देना आवश्यक है प्रती एक आई करदाता, एक राष्ट्र निर्माता Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Essilor Hospital में अड्मिट हुए नहीं कि बिल का मीटर चालो और ये मीटर पहले आपके आपके आफिस का हेल्थ इंशॉरंस खतम करेगा और फिर सारी सेविंग्स पर घबराओ नहीं Policy Bazaar पे एक करोड का हेल्थ इंशॉरंस सिर्फ तीन सो नदिर पे महिने से शुरू ले लो पेश है साइम को डाइनमिक एसेड ऐलोगेशन पार्ट मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ट्रांस्फॉर्म हो जाए डेट मोड में ता कि आप अपनी मंजिल तक बे फिकर पहुँच सके म्यूचल फन निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़े Hardwin, a one-stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan-India Hardwin, fittings that fit perfectly, perfection redefined मैं बनाउंगा, बनाउंगा मैं Skills, Steel, और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Essilor Modi Sarkar की Guarantee हर घर पहुँचेगा नल से जल अब तक साड़े तेरा करोड से अधिक नल कनेक्शन हमारा संकल, Vixit भारत ये है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया अब, इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर, कॉंपलेक्स मार्केट को करे सिंपल आ गया है अजल वानू सूपर आप जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे सूपर Investments in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत बादनों पे चंके हबाँ से मिलके मैं बनाओंगा उमीदों के पंख गंधों पे लागा के मैं बनाओंगा बनाओंगा मैं तो बनेगा भारत Skills Steel और दिल से बन रहा है भारत AMNS India, Smarter Steels, Brighter Futures Experience a new Verilux Progressive Lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far Verilux by Esalor Rajni Gandha, wires and cables connecting people to power बने को लेके बन्क जाना है अधरेस चेंज के लिए हमालेन प्लीस ब्रांच जा होगी ऐसा क्योँ चल विडियो कॉल करे लागे ब्रांच बंद हो जाएगी अधिम तो AU 0101 Digital Bank ता मैंकी सारे काम हो सबते है सोच कथ लू अधिम तान बैंकी AU Small Finance Bank बदलाव हम से है. Girlfriend, huh?! No, no! Just researching a good multi-asset fund to invest in. That's not tough at all, eh? Then help me out! Of course, evidence. But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and Mindfulness. But you forgot the most important part, there needs to be a good balance in all these, no?! Of course! Similarly, a good multi-asset allocation fund , needs to have a good balance of three or more asset classes, which can be domestic and international, debt, and commodities like gold and silver. Got it! Balance is the key to a good multi-asset fund. Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. Welcome back. You are seeing you Market Radar. Nirav Ji is your expert. नीरव जी एक बार महानागर गैस पे नज़र डालियेगा आज भी स्ट्रेंथ है और लगातार दो से तीन हफ्तों में अच्छा ट्रैक्शन इस टॉक ने दिखाया है क्या राहे बन रही है या देखे पी एस स्टॉक्स में अच्छी बाइन दिख रही है मिजॉरिटी स्टॉ अब इसका जो जर्नी तक जा सकता है तो करेंट लेवल से 1250 के टार्गेट के लिए खरिदारी कर सकते हैं नीचे में 1145 का स्टॉपलस रहे हैं कॉफी डेक पर भी राहे दीजे कॉफी स्टॉक्स अच्छा कर रहे हैं और आज इसमें जबर्दस ट्रेंथ है इवन तो आज स् स्टॉप में और यह जो ब्रेक आउट का लेवल है वो करीब-करीब 53 के ऊपर में है तो अभी थोड़ा दूर है जैसे 53 के ऊपर एक ब्रेक आउट आजाता है और क्लोजिंग बेजिस उसके बाद में यह स्टॉक्स 70 तक आ सकता है मगर तभी के लिए तब तक के लिए आप अब अगर बाइंग से बचे लेकिन अगर आपके पास पॉजिशन है तो बिल्कुल होल्ड करके चल सकते इवार आइनॉक्स ग्रीन पर भी राइफटाफट दे दीजे चार्ट पे स्ट्रेंथ है क्या करें अगर बाइंग करेंगे तो उसका स्टॉप लाइटी वन पे आएगा ओके तो आइनॉक्स ग्रीन एनर्जी अच्छी स्ट्रेंद दिखाई दे रही है और सौ का अंकड़ा चूने की तयारी में है इक्यासी के सपोर्ट को जरूर यहां पर अब्सर्फ करिएगा यह राय निकल कर आ रही है अच्छा अब नीरफ जी इस मार्केट में आपको क्या पसंद आ रहे हैं आपकी बेस्ट पिक्स अब बारत फोर्ज एक मुल्टी एर ब्रेक आτα outright के बाद और स्टोर्फ वपर घया फिर रिकट रीर आपना ब्रेकाउट और फिर वापर से यहां से आप बारत फोच खरिदारी कर सकते हैं नीचे में 1175 का स्टॉप लोस रहेगा ऊपर में 1245 का टार्गेट रहेगा दूसरा जो मेरा पिक है वो नोसिल में रहेगा वाइक अगर नोसिल में एक बहुत टाइम बाद एक 6 255 का स्टॉप लोस रहेगा ऊके चलिए तो भारत फोर्ज नोसिल पर रखेगा नजर अच्छी स्ट्रेंट 1245 का टागेट भारत फोर्ज के लिए और नोसिल 255 के साथ करे खरिदारी 310 के लक्ष के लिए तैंक यू सो मच नीरव जी सौलवेज अप्लेजर स्पीकिंग विदियू आप हमारे साथ जुड़े और बहुत सारे बहुतरीन स्टॉक स्टॉक आइडियाज उ स्ट्राटेजी दर्शकों के सामने रखी इसी के साथ मार्केट इडार को हम यही राप अप करते लिकिन बने रहिएगा जी बुजनस के साथ प्रेकियो उस पार लेकर आएंगे फाइनल ट्रेट अबस्कार जैलेंट एडवांस LRF रिफाइन T.M.T. बार्स निर्मान का रियल हीरो प्रिजेंट टॉप गेनर्स प्रियू जब अधित्य बिर्ला कैपिटल और बुचल फंद्स डिस्टिब्यूटर करेश रूप गर्फ्रेंड है? No, no. Just researching a good multi-asset fund to invest in. That's not tough at all, yeah? It helped me out, no? Of course I will. But first you tell me, what does a good fitness plan have? Exercise, diet, rest and mindfulness. But you forgot the most important part. There needs to be a good balance in all these, no? Of course. Similarly, a good multi-asset allocation fund needs to have a good balance of three or more asset classes. Equity, which can be domestic and international. Debt and commodities like gold and silver. Got it. Balance is the key to a good multi-asset fund. Choose a multi-asset allocation fund that has good balance and appropriate allocations for asset classes. Nippon India Mutual Fund. Wealth sets you free. Mutual Fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. Do you want to go to your house? You start MG Road. Do you understand? Yes, sir. Wow, Mamu. The delivery is going to be on CID's planning. The delivery is going to be different from all the banks. Why is this? You get everything in the AU current account. Mamu, think about changes and banks too. AU Small Finance Bank. The change is from us. The project is from us. Rajani Gandhi. Wires. Kables. Connecting people to power. Jeb aap lumbe safar pe niklae. Mazha alag hai. Pertabhi aa jae aasi urchan jopko karadeb echeh hai. Kaisa laghega agar aap us urchan ko ek chutaki mee par karatee. और वापस अपने सफ़र पे निकल पड़ें ऐसा ट्रांस्फोर्मेशन रियल लाइफ में मुश्किल है पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स में हो सकता है पेश एस सैंको डाइनेमिक एसेट अलोकेशन फंड मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ट्रांस्फोर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मन्जिल तर बे फिकर पहुँच सके मुच्वल फंड निवेश बाजार के जोखेमों के अधीन योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें आप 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 Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. तुम्स भी लेंज जाना, तुम्हें जी रोड, समझ गाए? जी सेट वा मामू, मिठायू की बिलिवरी चल जी है, CID के प्लानिंग आप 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 मामू, सोच बद्लो और बैंक भी, AU Small Finance Bank, बद्लाव हमसे है आप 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 Nutral fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. पेश है साइम को डानेमिक एसेड ऐलोगेशन पन्ट, मोमेंटम में, ये रहे एकुटी मोड में, और जब भी रिस्क दिखे, ये ट्रांस्फॉर्म हो जाए डेट मोड में, ताकि आप अपनी मंजिल तक बे फिकर पहुँच सकें. Mutual Fund निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. जिस दूनिया ने हमको समाला, उसको कौन समाले? दुनिया अपने हवाले, दुनिया किस के हवाले जिस दुनिया ने हमको समाला वो है अपने हवाले यह है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर कॉंपलेक्स मार्केट को करे सिंपल आ गया है एंजल वानु सूपर आप जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे सुपर आपका बैंक सेविंग सेविंग से इंटरेस्ट देता है तीन महीने में एक बार मेरा एयू हर महीने सोच बदलो और बैंक भी एयू स्मॉल फानांस बैंक बदलाव हमसे है इस दखे। हमसे कि बीचित बीचित रहा है खर इस दिविंग से बीचित बारेस्ट इस रहा है बारेसिज में प्रूबस से इंगी वंपलरिपम का रविंग सिर्ण प्रश्ट कर 152抗 कि भी इस ज़िए लिचिस, इस उनकिराइव डिये मुच्वड है है. औरुकुर्सेजरे Sund devenir खրेन ऐसे थांकिन डिर्टन मुट्छी अणकिसित के, वेखिपंड है? ऑम लोकास्टीब बार्ते बाल्नाग्चेस की तुमर्सेजरे हैं थी ठांकिसीए है प्रायूज़ग पतंजली केशकांती एडवांस नई बालों गाए बालों को जड़नेवा असमे सफेध होने से बचाए। लाइफ आई चूने के बाद दाइरे में आया बाजार निफ्टी 21,000 के नीचे सपाट सेंसेक्स भी 70,000 के नीचे उत्रा फार्मा छोड़कर सभी सेक्टोरल इंडेक्स में हरिया ली डाउ फ्यूचर जे सपाट यॉरप के बाजारों में मिला जुला कारुबार निफ्टी बैंक रिकॉर्ड्स तर से 200 उंग फिसल कर 47,400 के पास सरकारी बैंकों में 4 तरफा तेजी के बीच PNB 4.5 साल की उचाई पर तो बैंकों बरोडा 2% चढ़ा सिमेंट शेरों में तगडी खरीदारी अल्ट्रा टेक निफ्टी का टॉप गेनर ACC अंभूजा, NCL इंडिया और मंगलम सिमेंट 3-7% उचले PSU शेरों में जोरदार तेजी ONGC निफ्टी के टॉप गेनर्स में शामिल BEL और PFC रिकॉर्ड्स तर पर जाज की आज से डॉक्टर एडीस 5% तूट कर निफ्टी का लूजर USFDA से कंपनी के हाइदराबाद प्लान को मिली 3 आपतियां सिपला और लूपिन आधे से 1% फिसले डॉक्टर लाल और अरबिंदो वाइदा बाजार के टॉप लूजर्स चोटे मजोले शेरों में तूफानी तेजी GMR एरपोर्ट्स वाइदा बाजार का टॉप गेनर लाइफ हाइपर राडिको खैतान IRFC, BLS इंटरनाशनल डिक्सन टेक 4-8% उचले चाई, कॉफी और शुगर शेरों में तगडी खरीदारी जैश्री टी, बॉम्बे बर्मा और हैरिसन मल्यारियम 2-5% भागे आर्जेंटीना और इजिप्ट समेत चार देशों को हेलिकॉप्टर और फाइटर जेट एक्सपोर्ट के लिए 70,000 करोड रुपे की डील संभव एक ऑक्टोबर दोहजार पचीज से ट्रक ड्राइवरों के कैबिन में होंगे अनुवारे AC जी बिजनस के एक्स्क्लूसिफ खबर पर मुहर से आज का स्टॉक अफ़ दे सुबरोस 11% उचला गन्य के जूस से एथिनॉल पर रोक के बाद इसमा की सरकार से एथिनॉल की इमत 10 रुपे प्रती लीटर बढ़ाने की मांग जी बिजनस से खास बातचीत में इंडिया शुगर मिल असोसिएशन के इंकमिंग प्रेजिडेंट एम प्रभाकर राब ने गन्ना किसानों के भुकतान में देरी की जताई आशंका और अवार्ड्स में आपके चाहते चैनल जी बिजनस ने मचाई धूम बिजनस स्पेशल शो वेल्थ क्रिएशन को बिजनस टॉक शो में न्यूस पर व्यूस और डेली न्यूस बुलिटन में इंडिया 360 समेथ पाच काटेगरीज में मिला सम्मान पर्फेक्ट हैं बाजार नहीं बहुत तेज तो नहीं बहुत कमजोर थोड़ी निशले स्थोरों से रिकवरी तो उपरी स्थोरों से प्रोफिट बुकिंग मिला जला कारोबार दिगज में तो मजबूत है मिटके अपर स्मान के अक्षिन हफते की अच्छी शुरात भारती बालों की बचा है पहले दिन का आखरी देड़ गंटा किस तरह का रहेगा एक्षिन कहा होगी तो जिन क्या करें कल की तैयारी फोकस सीजी पर आप देख रहे हैं फाइनल ट्रेड जी विजिस के बंदन म्यूचल फंड इस्टूडियो में आप सब करस्वागे ते नमस्कार मैं हूँ अनिल सिंग भी नमस्कार मैं दुपांशू भंडारी तयार हो जाई है आक्षिन के लिए नई रिकॉर्ट के बाद हल्की नर्मी जरूर बाजार में आई है बट क्या ये वापिस चुस्ती की तरफ जाएगी शुक्रवार को गिरावट के बाद आज मिडो स्मॉल कैप में बड़ा बाउंस भाइक है कि यहां पर ज्यादा फोकस करना है आएए इन सबी मुदों पर करते हैं सर्चाहनल जी गुड आफ्टन सर वेरी गुड आफ्टनून येस स्टॉक में बड़ा जी क्या खराब ज़िए अज ज़िए की सप्ट है सब बड़ा है, ऐक्षिं अच्छा है, ब्रॉडर मार्केट अच्छा है, ग्लोबल मार्केट अच्छा है और हमरे बादा में कुँ समझस्चा है निए पहले बड़ी बाते वता दो फिर करेंगा 2127 बनने पर नया हाई बनेगा सेंसेक्स 70,057 यह वो लेवल जो अब इतियास में लाइफ हाई के तौर पर बैंक डिफ्टी 47,588 का नया हाई बना चुका है सरकारी बैंकों में रिकॉर्ड तोड तेजी है और प्राइवेट बैंक भी चुनिंदा तोर पर मजबूती के साथ कारोबार करते हुए दिख रहे हैं 900 शेयर कमज़ो रहे है NACP तो 1400 मजबूत, 1600 कमज़ो रहे है BAC पर तो 2400 मजबूत इससे आप आइडिया लगा लीजिए क्या कुछ हो रहा है आपके लिए एक्षिन लिए ठीक है परस्ट अब बता ही क्या रीडिंग है बाजार के योरोप मेले जो लोई रीडिंग फर्स क् 25 के उपर Blue Sky Zone में जाएगा आप देख लीजिए एक्जिक्ली वहीं से गुमा आज कितने कम लेवल दी है आपको अब्जेक्शन भी था कि लेवल बहुत कम देरेवाज बहुत कम निकले था ना तो बिनकुल देख लीजिए 20,025 का लेवल उसके उपर Blue Sky Zone 26 से गुम गया ठीक सो दोनों तरफ के लेवल बाजार रेस्पेक्ट करता हूँ सेम बैंक डिफ्टी में आप देखिए 47,200 के आसपास लेवल बनाया है यह जरूर 47,000 के नजदिक आना ही पाया 47,325 पार करते हैं आपको लेना था और वहां से भी लिया होता दीब तो 200,500 पुइंट आपको मिल जाते हैं हल्की फल्की प्रॉफिट की उपर में कहिन कि किसी लेवल से आएगी कोई डरने गबराने की जोड़ने पर्फेक्ट बाजार रे दीब 47,000 दो लेवल पर फिल से खरीदारी बनती है बैंक डिफ्टी में पर निकल के ठीका तो बहुत बड़ी मज़े आएगा 48,000 की तैयारी 47,600 की उपर ठीका तो 48,000 की तैयारी और 21,025 की उपर ठीका तो यह भी आगे कुछ बड़े लेवल की तैयारी सो बाय-उन-डिफ्स की स्टड़ेजी है, ब्लोडर मार्केट ठीक है, कोई टेंशन वाली बात है नहीं मार्केट में कोई परिशानी वाली बात है एक दम भी नहीं किसी को है परिशानी तो मुझे बताए मौके मौके तो बहुत मिल रहे हैं मौके हैं स्टॉक में हैं और आप देखे ना जो स्टॉक खबरों में चलते हूं क्या गज़ाओ देखें जी क्यू जी और गॉल्ड मैन और बाकी नियुमरा इनके नाम आते हैं जो को जी अमर में क्या आग लेगे साथ रुपे से नीचे की डीलुएर 75 रुपे में स्टॉक अभी ट्रेट कर रहा है दो सेशन में आपके लिए पंदर रुपे मतलब पंदर रुपे का मतलब यह समझ लिए 25 परसंट बढ़ा है करेक्ट स्पाइस जेट देखिए फंडरेजिंग प्लाने 10 बारा परसंट स्पा राज उपर है गांदार ओयल हाली की लिस्टिंग 12 परसंट यह स्टोक भाग चुका है इरेडा देखिए जो सरकारी कमसी रुपे में फैनेंसिंग करने वाली 32 रुपे का इश्यू 82 रुपे पे सुबह इसका दर्शन होता है अब 25 परसंट कहां है मंदी एक ही जगह है कहां जिन्होंने नहीं खरीदा उनके दिमाग में वो तो चारे आज है एक ही जगह मंदी यह बसे और कहीं निये बाकी कहीं मंदी निये खाली जो रह गया उसके दिमाग मंदी तो आप ले चुके हैं मज़े लिजिए अगर आपने शेर खरीदे नहीं तो कोई बात नहीं जी चली यह है आपकलए बाजर का ले बाखाल कोई परेशानीं नीय और आज ब्रॉर्डर मार्केट में बाउंस बैक है कभी इंडेक्स कंशॉलिडेट करता है कभी ब्रॉर्डर मार्केट कंसॉलिडेट करती है आज न सबस्धूर बनान के पाद इंडेक्स थोड़ाउ Tout द स्पेस से एक तो फेट फीना और साथी स्पाइस जेट इन दोनों के नंबर आते विए दिखेंगे साथी स्पाइस जेट में आपको नतीजों के साथ पूझी जुटाने पर भी विचार करते वे नजर आएंगे कल के दिन में भारत का जो नवंबर महिने का सीपी याकड़ा है वो भी आपके सामने आएगा 5.7% का मारा अन्वान है साथी अक्टूबर महिने का इंडिस्ट्रिल प्रोडक्शन डेटा पर भी नजर रखें वहां पर भी 10% के उमीद लगा कर चल रहे हैं टीटा गार रेल सिस्टम्स यहां पर बोर्ड बैटक में क्योई पी के इशू प्राइस पर भी विचार किया जाएगा साथी जूपिटर लाइफ लाइफ लाइन हॉस्पिटल्स 50% आईपियो अंकर लॉक इन नबे दिनों का ये भी खत्म हो जाएगा एक्स डेट है बीपी सील सफारी इंडस्ट्रीज और साथी सोनाटा सॉफ्ट्वियर के डिविडेंट और बोनस शेर जो इन्हों ने जारी किये थे इस्पेटिव कंपनियों ने उसकी एक्स डेट कल की है साथी SIS इसका बाइबैक की रेकॉर्ड डेट भी कल के दिन की है तो यहाँ पर भी एक नोट रखिए इसमा की शाम पाच बजे पीमो के साथ बैठक होने वाली है तो यहाँ पर भी फोकस रहने वाला है और प्रधानमत्री मोधी जी ग्लोबल पार्टनर्शिप आर्टिफिशल इंटेलिजेंस समिट में हिस्सा लेते हैं दिखेंगे तो वहाँ पर आपको फोकस करना है और दो दिनों की जो FMC की जो बैठक है वो भी कल के दिन से शुरू हो जाएगी और आईपियो के लिहाद से दो नए आईपियो इंडिया शेल्टर फिनांस कॉर्परेशन और साथी डॉम्स इंडस्ट्री इन दोनों के आईपियो खुलते वे निज़र आएंगे और साथी RCFX डिविडेंट टेट करेगा और ग्लोबल इविंट के लिहाद से जो फेट की पॉलिसी है वो भी आपके सामने आती भी दिखेगी और उपेक के मंतली रिपोर्ट्स भी आपके सामने आएंगे डेटा तो बहुत आने वाल है और अफकोस चार सेंट्रल बैंक्स की पॉलिसी जिस पर हम सब की नज़र बनी हुई है अर्मान गुडाफ्टन बताएं आज ख़बरे कौन कौन से आई है जी गुडाफ्टन उन सबसे पहले आपको एचल पर दियान रखना है क्योंकि एक्स् फाइटर जेट एक्सपोर्ट कर सकती है एचल सितर हजार करोड में जो है ये डील हो सकती है जिसमें आप कंपनी ने अगर आप देखे अरजेंटीना इजिप्ट नाइजीर या फिलिपिन्स के साथ डील हो सकती है जैड़स लाफ साइंस इन्होंने एक फार्मासेटिकल कंपनी ने कॉसर रिस्पॉंसिफल एयाई लॉंच किया है और यह एए को एथिकल ट्रांस्परेंट बनाने के लिए एस सॉलीशन लॉंच करते वे दिखे हैं इंटलेक्ट डिजाइन इन्टन पेंक के साथ करार किया है और यह कैश मेनेजमेंट सिस्टम के लिए करार करते वोकार्ड लिमिटेड यहां पर इन्होंने एक एंटिबाइटिक 4873 की जो है स्टडी पूरी की है उसकी फेस थी की स्टडी पूरी होती भी दिखी और इसका निमोनिया के इलाज में इस दवा का इस्तमाल किया जाता है टाटा पावर आयोसी के रिटेल आउटलेट पर ईवी लगाएगी और 500 से ज़्यादा एवी चारजिंग लगाने के लिए ये करार करते हैं अपनी की सबसीट्री जो है उन्होंने करार किया है और अंत में ब्लॉक डील में पिरावल फार्मा जहां पे 61.6 लाग शेरों के कई सोधे होते होते हैं जो कि 0.5 परसंट एक्विटी है और कोल इंडिया 10 लक्षेरों के कई सोधे होते होते हैं ओके तो ये है आपके लिए पूरा का पूरा एक्शन खबरों के दम पर आज होता हुआ दिख रहा है आईए बढ़ते आगे एक्शन को बढ़ाने के लिए तैयार है आगे एक्सपर्स का दमदार पेनल हर रोज की त साथ हैं और वागल साथ भी तन मन से उनके साथ जूड़ते हैं दिख रहें दनका में अंदाजान नहीं है इसलिए उस पर हम टिपड़ी नहीं करेंगे सिद्धार जी आते हुए दिख रहे हैं आपको मुस्क आते हैं पिंक टैय ओ माई गॉडड सिद्धार जी और वनसल ज साथ हैं और साथ ही सचिंजी आप सभी महनुवाओं का बहुत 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 स्वागत है आई ये शुरॉत किये जाए बिलकुल किसके लिए वह आगले साब और के आपकोर्स मतलब आजकल तो कोई क्लेम ही नहीं करता वागले साब है तो पहले उनका हो जाए फिर हम देखे लागले का वंडर ये गुड़ आफ्टनून अनिल जी गुड़ अफ्टनून जुपाइंचू एक बड़ा वाला ब्रेक आउट दिखाई दे रहा है जिंदा स्टील में साथ सो बीस साथ सो एकीस का बावेशा साथ सो बीस का एक मल्टिपल तीन या चार स्विंग हाई इस से यह लेवल सस्टेन करता है तो यहां से कम से कम तीस एक रूपे की मुझ आनी चाहिए पोजिशनली मेरा दो से तीन दिन चार गिन में साथ सो पचास का टारगेट है आप साथ सो बारा साथ सो तेरा के स्टॉप लॉस से बाहिए करें और जब तक साथ सो बिस के ऊपर रहता ह यह साथ सो पचास तक दो से टीन जिन में जाना चाहिए तो यह है आपके लिए साथ सो पचास तक के टारगेट के लिए खरेंखरिदारी आप जैस भी में यह राए आपके लिए आती हुए आए ऐमाशु गुपता साब भी जुरुक्यों के हमारे साथ और जरा आए उनके के लिए भी एक बीगुल ही हिट में हिमान्शु बढाए हिमान्शु जी अधिया अधिया जी यूपी यूनाइट फॉस्फोरस इसमें खरिकदारी करके चलने की चला है आज हम देख रहे हैं कि फर्टिलाइजर्स और कैमिकल स्टॉप में एक अच्छी तेजी बनी हुई है यूपी यल में अपनी जो गेंज है वो सुबह से होल्ड करता हूँ नजर आया है मेरा मानना है कि एक ब्रीफ कंसॉलिडेशन के बाद इस स्टॉप में का अप मूव देखने को मिल सकती है एक बड़ा लगार रहा है तो यूपी यल में खरीदारी करें मैं स्पॉर्ट कि सला है ओके यूपेल में खरीजारी करने की राए हिमानशु जी की राए जान लेते हैं सुमिध जी की सुमिध के सुपरेट के साथ फर्माएं सुमिध जी गूड़ा अने जी अने जी बाय का स्टॉक रड़ा रप्या है स्टॉक का अभी भाव चल रहा है 388, 50, 389 तीन तो नवासी का अभी भाव है स्टॉक का नाम है पी एफसी, पावर फाइनेंस कोर्परेशन, पी एफसी के अंदर मोमेंटम तेजी का बना हुआ है, सेक्टर पूरा मजबूती के अंदर है, पी एफसी के अंदर में गों लग रहा है कि अभी यहां से और उपर का मूब देखने को मिलेगा, जल्दी स्टॉक 400 का लेवल क्र चारसो रुपे का, दूसर टागेट 405 रुपे का, यह दोनों शॉट टम के टागेट है, पोजिशन टागेट और उपर के देखने को मिलेंगे, तो खरदारी करें पी एफसी, ठी एटी के स्टॉपलो से 400, 405 के टागेट के लिए, वंडरफूल, पी एफसी खरदारी करें पावर स्टॉक न रुकेंगे, न ठकेंगे, न ठमेंगे, ऐसा मानना है, सुमीजी का, यह स्टॉक फिर से एक्शन में आता हुआ दिख रहा है, और एक्शन में आ चुके है हमारे सिद्दाट सेराणी साब भी, विगलून के लिए भी, सूपर सिडू, बढाएं सर, गुड़ आफ्टरून अनल जी, गुड़ आफ्टरून दिपांचू, गुड़ आफ्टरून सभी को, अनल जी जैसे अब भी मैं बैंगलोर जाकर आया, तो एरपोर्ट खचाकच, फुल लाउंजे, फुल होटेल जाने, कमरे नहीं मिल रहे हैं, तो ट्रैवल बहुत दंद अनल जी, आप भी एक्स्पीरेंस दे सकते हैं, तो कि आप भी इंदौर और डिल्ली होके आये हैं, और बहुत-बहुत मुबारकबाद आपके पांच वाट्स जो मिले हैं, जो मैं देख पा रहा हूं, फ्रेम में आप और इपांचू के बीच में पढ़े हैं, तो ये बहु लगेज की कंपनी है, वी एएप इंडस्ट्री जो डिस्क्लेमर के साथ एप्रिल दोजा थेज से हम रेक्मेंट करते आ रहे हैं, इस पर खरिदारी की राई है, वी एएप इंडस्ट्री पे शोट तम टागेट रहेगा, 625 का, पोजिशनल टागेट, पोजिशनल से का मार्केट चेर है, कामकाजी मुनाफाग जो मार्जिन से वो बढ़के 19.5 परसें आ सकता है, 20 परसेंट के सी एजिया से ग्रो होने वाले कंपनी, वी एएप इंडस्ट्री जोट टागेट 625 का, पोजिशनल टागेट सारे 700 का, 750 से है, ओके यह आपके लिए वी आईपी इ चाहिए नजर, एक सौक जो मोमेंटम पकड़ रहा है और वो है आपके लिए टाटा पावर इस पर रखिये नजर, 3% का अप मूव आपको अभी आते हो दिख रहा है, और पिछले कुछ मिनटों में स्पाइक हुआ है, पीएफ सी की बात करी रहते हैं सुमजी, आर इसी पर आउट परफॉर्मर रहा है, टाटा पावर, इंफाक हमने हमारे क्लाइंट को भी एक स्पाइशन दी थी, और जिस तरीके से इसका स्ट्रॉक्चर था लगबख 330 की प्राइस एक्स्पेक्टेशन थी, इसी लिए हमने तो हमारे क्लाइंट को तुरा सा मुनाफा बाननी की सल नहीं होगी, वगर अगर किसी की existing long position है, तो इसे trading stop loss mechanism से थोड़ा सा hold किया जा सकता है, momentum मुझे लग रहा है 325 के नीचे ही fizzle out होगा, but on the higher side 345, 350 एक अच्छा profit booking जोन हो सकता है, तो यह है आपके लिए टाटा पावर, थोड़ा आप उपरी सरोपर profit booking के लेवल्स भी आ रह ही है, एक और stock जहां पर अच्छी move आ रही है, info edge जरा इसका chart pull up करी है, और recently यह counter भी आपको regularly move दिखा रहा है, आज भी अगर आप देखेंगे info edge में आपको अच्छा action बनते हो दिख रहा है, 373% उपर, 3.5% उपर है, 4900 के पार आपको info edge जाते हो दिख रहा है, कुछ दिन करना है, sir info edge में. थोड़ा हाथ उपर क्या हुआ है, उनके पार जाके फिर आता हूँ, आपके पैस और कुनाल जी के पास, अगे पर एक बिगूल लव, सची जी के लिए, BTS WT का. बदा है, sir. दिपांचु यहाँ पर, MGL में जिस तरीके से तेजी हुई है, 110 के आसपास इसने एक base बना है, वहाँ से एक vertical move unlock हुई है, पिछले 10 दिनों में. जिस तरीके से वहाँ पर built-ups हुए थे, मुझे लगा है, यह काफी बड़ा breakout के तयारी है, लगबग 5 साल कर जो एक consolidation barrier था, stock में 1100-1200 के आसपास, I think वह particular barrier यह confidently break करेगा. जिस तरीके से overall structure है, मुझे लगा है, 1450 तक यह particular rally extend हो सकती है, अगर थोड़ा सा हम समय थे. बड़ टेडिंग के लिया से 1265 और 1285 यह दो targets के लिए यहाँ पर aggressive long positions बनाने की सिला होगी, OI additions काफी बहतरी है, आज के सतर में भी जिस तरीके से इसने एक elevated base बनाया है, 1160 के आसपास का, 1165 के stop loss के साथ यहाँ पर long positions chase करने की सिला होगी, 1265 और 1285 के targets के टार्गेट के लिए MGL आज सुबा pick of the week के तौर पर कुनाल जी ने भी यहाँ पर target आपको दिये थे, in fact वहाँ से देखे तो अच्छी एक up move आई भी है सुबाखे recommended level से, आईज चलते हैं कुनाल जी और आकेज जी के पास आउ लेते हैं उनकी chart corner की call भी बदा है सर दिबांचू, chart corner pick से पहले एक update है, मैंने और कुनाल जी ने pick of the series में United विर्विर्ज दिया था, 29 नवंबर को 17, 16, 135, 16, 140 के बीच में हमने pick of the series में recommend करा था मैंने और कुनाल जी ने 1800 प्लस के levels के लिए 17, 152 चल रहा है, तो इन तरहों पर profit booking की राय है और मेरी और कुनाल जी की responsibility कदम होती है और अब chart corner pick है, बेक्वाली की राय है, बेचना है, सिपला, सिपला के अंदर देखें तो एक negative crossover, बोथ और leading and lagging indicators देखने को मिल रहा है साथ में short term charts पर एक breakdown है, तो सिपला पर बेक्वाली की राय है, over to कुनाल जी देखें दिपांचू, daily chart पर एक pattern बना है, जिसको bearish flag pattern कहते हैं, और उसका breakdown आतावा chart पर नजर आ रहा है stock ने अभी-अभी 50 days moving average को भी भेद कर एक रहा breakdown दिखाया है, तो हमें लगता है कि और नीचे के level सिपला में देखने को मिलेंगे short करके चलें, 1220 रुपे पर 1220 पर एक stop loss रख लें, पहला target होगा 1175 रुपे का, पहला लक्षय होगा 1175 रुपे का, eventual target 1160 रुपे का, तो 1175, 1160 के लिए short करने की राय है सिपला ओके, तो सिपला में आपके लिए short करने की राय आती भी दिख रही है, यहाँ पर भी रखनी है, नजर, सिदा जी, सिपला पर आपका व्यू जानना चाहूँगा, more importantly, डॉक्टर रेडीस पर व्यू जानना चाहूँगा, क्योंकि आज भारी पिटाई हो रही है, डॉक्टर थारी करना चाहे, फॉलिंग नइफ को पकड़ना चाहे, तो मैं मानता हूँ कि अभी भी रुख जाना चाहिए, हो सकता है, यहाँ बैं लन काह चाहूंगा इंक्लूडिंग सिप्ला मुझे लगता है कि यह पूरी फार्मा शेत्वर में कुछ अच्छी लगती है फॉर्मुलेशन में सन फार्मा जैसी कंपनी या फिल या फिल डिवीज यह बहतर विकल्प है आपके लिए ना कि इस समय डॉक्टर एडीज और डेफिनेट दिख रहा है एक बार चार्ट चेक भी ले लेते हैं सच्छी जी सुभा से कमजोरी में है डॉक्टर एडीज एक हलकी सी रिकवरी आई थी बड़ उसके बाद कहीं नहीं गया है उपरी सरों से दबावी थूदर यह हमें बनते हो दिखा है डॉक्टर एडीज में अब आगे सब्सक्राइब तो यहां पर मुझे लग रहा है तो यहां पर मुझे लग रहा है वापस एक बहतरीन अपॉचनर्टी है जो फ्लोर है वो लगबग रहूं 50-60 के आसपास वेल एस्टैबलिष्ट है और जिस तरीके से अपने 5-month exponential moving average को इसने रिस्पेक दिया है तो मुझे इमिडिट बेसिस पे जो बिक्वाली वोनीती या प्रेशर आना था वो अब्स वो चुका है इंपाडे के लिया से ही एक 54-100 के आसपास एक अच्छा बेस नजर आ रहा है तो यहां से मुझे लगग है बापस रहा सा स्टेबलाइज होना चीए और डेफिनेटली एक और ट्रेडिंग के लिया से यह पडिकलर रेंज इस्टाबिश्ट है पर लॉंग तर्ब के लिया से एक अच्छा बेहतरी मौका है और नेक्स्ट लेग ऑफ दर आली पाटिसिपेट करने के लिए तो यहां पर मैं खरेदारी करने की ही सला रहेगी जहां तक सवाल है आपके के लिए डॉक्टर एडी इसका अब यहां से और वीक्नेस नहीं दिख रहे तो टेक्निकली अब स्टॉक उतना कमजोर नहीं आपको दिखेगा कैन्फिन होमस इस पर आपको थोड़ा प्रेशर आते हो दिख रहा है पिछले कुछ मिनिटों में इसमें गिरावट फिर से आई है एक बार हिमांची जी ज़रा कैन्फिन होमस का चार्ट देखें सर क्या चल रहा है इसमें सड़न एक फॉल आते हो दिखा है और आब यहां स में 780-785 रुपे के ऊपर लेकिन वापस से जो मूब था वो फिजल आउट वापस से उसकान सॉलिडेशन में आता हुआ नजर आ रहा है तो मेरे हिसाब से इंपॉर्टन सपोर्ट है स्टॉक के लिए वह लगपक साथ सो पचास से साथ सो पच्पन का जोन है जितके नीचे है जब तक ही स्टॉक नहीं जाता तो पोजिशनल और इसमें तेजी की पोजिशन को भूट कर सकते हैं लेकिन साथ सो पचास के लिजे अगर अगर ये स्टॉक निकलता है तो फिर मुझे लगप का जो पॉजिशनल ट्रेंड है वो थो थोड़ा सा कमजोर हो सकता है तिल एक टाइम एक साइड़ वेस कंसॉलिडेशन है फिराज ट्रेडिंग के प्रस्पेक्टिफ से यहां पर कोई फ्रेश ट्रेड नहीं है लेकिन पॉजिशनल अगर आपके पास पॉजिशन है तो साथ सो पचास साथ सो बावन के स्टॉप लोज के साथ होल्ड कर चलने की सला है ओके इसके सामने आज आप देख रहे हैं रीसंट राइली के फेवरेट्स ऑईल मार्केटिंग कंपनी यहां पर भी प्रेशर है एच पी बीपी आयो सी इन तीनों में भी आपको प्रेशर दिख रहा है हमारे लास्ट वी के टारेट सो इस पर आगए अब आज यहां पर आपको थोड़ी गिरावट आती भी दिख रही है इस पर भी रखे का नजर इसके लावा कुछ स्टॉक्स जहां पर आपको अच्छा आक्शन दिख रहा है डिक्सिन टेक साड़े 5% का स्पाइक है और इस पर एक चार्ट चेक में कुनाल जी से लोंगा उससे पहले सिधाजी से एक आती है पूछे मत यह मतलब डिक्सन वाला जो मोमेंट है न सिधार जी का वो ऐसे यह जैन साब का M6 मोमेंट हा जब बहुत खराब ख़बर पर ऐसी दुलाई पिटाई रोकी हो जाए एक दम पूरा हिंदूस्तान जिस पर बेरिश हो और आप एक बोल्ड बड़ा कॉंट्रा को ले फटाक से रिटेन है तो सिधार जी आप बढ़ाई के पात्र हैं इसके लिए इसे स्विकार करें और जैसा कि दीप चाते हैं आप अपनी बहुमल्य राए भी उन्हें पर प्रदान करें बहुत बहुत दन्यवाद अनल जीन और आपने याद रखा प्राइस पॉइंट भी याद रखा स्टॉप तो आप याद रखते हैं यह बहुत ही स्पेशल है हम सभी गैस के लिए और पैनलिस्ट के लिए थैंक यू सो मज अनल जी और साती साथ अगर डिक्सन की बात करें तो यहां से बहुत उपर जा सकता है और डिक्सन भी बहुत स्ट्रॉंग है और अनल जी यह और एक चीज़ याद कराऊंगा आपका जो इंटर्वी हुआ था डिक्सन के मैनेजमेंट के साथ वो मैंने बखुबी से सुना था और मैनेजमेंट बहुत कॉंफिडेंट है तो बिल और हमारी भावनाएं पहुंच रही है आशुजी तक शामिल हो चुके सुवागताम आशुजी आपका भी बताएं सर राय दे जराब बाजार के मूर माहुल पर अनिल जी देखिए गुड़ आफ्टरनून बजार तो ना एक पॉस पर है कोई दिक्कत नहीं है निफ्टी भी ठीक है बैंग निफ्टी भी ठीक है अनिल जी जिनकी सब की बात की है वो सबके सब ठीक है ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है और अनिल जी इस बीच में मतलब आप शायद फ्राइडे को मतलब थे तो सही लेकिन ओफन आउनते भार से कर रहे थे मैं दिपांशु का मैं टेस्ट नहीं लेना चाहता लेकिन अनिल जी खुशी है कि एक सेक्टर और एक स्टॉक ऐडेंटिफाई किया था अनिल जी कि जो नीचे जा सकता है इस पे फ कोई रीजन मुझे नजर नहीं आता था जो अनिल जी के ये बढ़ना चाहिए तो अनिल जी एक लोन बीर स्प्रेड था या नेगेटिव यू था वो बीपी सेल एच्पी सेल पे था और आज देखो है तो अनिल जी इसका अभी भी सारी मार्कित ठीक लगती है मतलब इंदी सेम स्पिरिट जैसे मैं बात कर रहा हूं तो इंडिया स्टावर से लेके जो भी अनिल जी स्टॉक की बात की है इंडिया स्टीमेंट साथ कोई कोई दिक्कत नहीं है अब अनिल जी एक नया बुल स्प्रेड है एक और स्टॉक है जो पुराना हम कई बार दे चुके हैं कई पर सक्सेस्फुल भी हुए हैं कुछ पर रॉंग भी हुए हैं स्टॉक है के मतलब अच्छा लगता है और दिल है कि मानता नहीं है और अनि जी वह स्टॉक एस्टॉक एस्टॉक एक बुल स्प्रेड बनाया है क्लाइंट से शेर किया है मैं आफ से शेर करता हूं अनि जी इ इसको इधोका हो चुका है, ये 620-25 से लेके 560 मारता है। और उसके चलते हैं जी ये तो मारता है, बैंक का बड़ोधा, कैन बैंक, PNB आउट पर फॉर्म करते जा रहे, करते जा रहे, करते जा रहे, फिर लगता है कि कब तक नहीं करेगा ये आउट पर फॉर्म, तो अनिल जी SBI का spread है, 610 की एक call लेनी है, 650 की दो call बेचनी है, इस bull spread में अनिल जी कॉस्ट आएगी वो आएगी 9 रुपे, means 619 रुपे का SBI आपका long हो गया, और कहां तक safe है अनिल जी आप 690 तक, तो अभी आज हम 11 तारीक में हैं, और 18-19 दिन हैं expiry को, तो अनिल जी अगर 30 40 रुपे की move SBI में आ जाए, जो कि कहीं न कहीं catch up हो एक कब तक नहीं चलेगा, और क्यों नहीं चलेगा समझ नहीं आती, लेकिन अनिल जी मैं जितना मर्जी क्यों कहले हूं, नहीं चलता, यहां से नीचे आ जाता है, तो अनिल जी मैं 9 रुपे का risk लूँगा, और उसको भ बनाके देखें, क्योंकि चार बार यह धोका हो चुका है, 625 वाला और यह नहीं होता अनिल जी इसके साथ के 625 वाला चलता नहीं है, 610 पे लैंग्विश करता है, यह 560 मारता है, नहीं जी 50-50 रुपे नीचे में मारता है, तो risk reward is too favorable, कि 9 रुपे लगाएं और उसमें अग आपने सांस तो नहीं लेकिन फिर भी हम गुशी गया, तो यह आप SBA आप खुद बोल रहे है, चार पांच बार ट्राइब मारता है, यह वो आपने भी मीम देख लिए, क्या, गैंक्स ओफासेपुर वाला, वो कौन सब मीम टेलना बहुत कि कब तेरा खून खोलेगा, आख कि क्यों यह नहीं चलता, आने जी मतलब बैंक के उपर होता, इस परफॉर्मिंग सो वैल, कैन बैंक इस परफॉर्मिंग सुपर लुपर, पी एन भी जी मतलब जो फंडमेंट इसमें रीजन से या नेगेटिव निउस लोता है कुछ टाइम के लिए, वो आने जी मतलब प्रॉब्लम आजाती है, मुझे समझ नहीं आ रही है, सो अले जी, इस ओली ए मैटर ऑफ टाइम, ठीक है, दो-तीर बार दोका हुआ है, तो आपका प्रॉब्लम सही है, आ रहा हूं आपके पास स्टॉक की पिक लेने के लिए, उससे पहले जल्दी से एक बिगुल, सदावा सेटी साब की शोटनम पिक्स, श्रीमान सेटी साब हमारे साथ जुच्चु के रिए, फोन लाइन पर स्वागत है सर आपका बनाए, आज की पहली पिक, गुड आफ्टन अनिल जी, गुड आफ्टन दिपांचू, अनिल जी, पहली पिक देने से पहले कल वाला स्टॉक के ट स्टॉक लगता है, रामको इंडस्ट्री में खरीदारी करने की सला है, दो सो तेरे रुपे के आसपास ही अभी ट्रेड कर रहा है, इसके क्यों अनिल जी, रामको ग्रूप की कंपनी है, जो की भारत की एक लीडिंग, बिल्डिंग माटिरियल बनाने वाली कंपनी है, मेंली फाइबर, सिमन शीट्स, फिर कल्सियम, सिलिकेट बोर्ट्स ये सब बनाती है, बहुती जबरदस्त प्रड़क्स है, इनके ब्रैंड नेम भी, ब्रैंड भी बहुती पॉपलर है, इनका एक ब्रैंड है, रामको ग्रीन कोर, जिसमें ये 100% एस्वेस्टिस फ्री रूफिंग प्रड़क्स बनाते हैं, जो कि येरोपियन टेक्नलोजी से इस्पेशली डेवलप किया हुआ है, तो काफी पॉपलर है वो भी, और फिर इनोंने रामको स्मार्ट बिल्ट सर्विसेज भी लॉंच करिया, जिसके अंदर करते हैं ग्रीन ड्राइग कंस्रक्शन के लिए प्लांट है, तो इस तरह के बिजनस वाली कंपनी है, वेलिएशन के लियाद से उननीस के मल्टिपल पर भी स्टॉक सस्ता लगता है, अब जो और एक ट्रिगर है इसमें, ये कंपनी, इनकी ग्रूप कंपनी रामको सीमेंट में अराउंट 21.36% स्टेकों करती है, जिसकी मार मुझे लगता है, ये स्टॉक यहां से बहुत अच्छा करना चाहिए, और फिर अच्छी खासी हिस्तेदारी रखते हैं, जिसमें अच्छे नाम है, टाटा म्यूचल फंड है, जिए इसी है, तो खरीदारी करने की सलाह, रामको सीमेंट में शॉट टरम टागेट है, 230 का करें थोड़ा सा इंतिजार, एक बिगुल जल्दी से में घूम, फिर क्या आता हूं, वागले साब के लिए वागले का वंडर, बताएं वागले साब, अनिल जी, ये स्टॉक मैंने, हमने हमारे क्लाइट्स को नहीं दिया है, ये स्टॉक सिर्फ यहां के क्लाइट्स के क्योंकि ये स्टॉक बैंड में है, लेकिन इसका पैटर्न इतना अच्छा बन रहा है, इसको मैं छोड़ नहीं सकता, स्टॉक का नाम है जी, जील, अभी 285-286 का करन बाव है, मेरा मानना है ये जैसे 300 के पार निकलेगा, जो अगले, मेभी 2-3 दिन में होगा, इन्वर्स ए सब्सक्राइब के लिए है, या एक मैना पकड़ के चलिया है, मेभी end of December, मेभी mid jam, आपका 360-370 का टारगेट मिलना चाहिए, 287 है, आपका stop loss 20 रुपे का होगा, और उपर में 360 मतलब एक 70-75 रुपे का reward इसमें बनेगा, 265 का stop loss होगा, और 360 का टारगेट, टाइम फ्रेम 3-4 वीक्स, 265 ये है आपके लिए stop loss का लेवल, और 360 के बड़े टारगेट के लिए चार हफतों के लिए करें आप खरीदारी, जील एमेरिटर में ये है बड़ा स्टोक जहां पर खरीदारी करने का आईए, सेरी साब से लेते हैं, उनकी दूसरे पिक बताएं सर, आज का जो मेर दंदार क्वालिटी की कंपनी है, एक सॉलिड कंपनी है, जो की हीट एक्षेंजर्स, फिर रियक्टर्स, प्रेसर वेशल्स, ये सब एक्विप्मेंट्स बनाती हैं, और मेनली ओईल एंगास, पेट्रो क्यमिकल्स और हाइडरोजन प्रोजेक्स सेट अप करने में काम करती ह बहुत ही जबदस क्लाइंट लिस्ट है, L&T, IOC, Reliance, GNFC, ये सब इनकी क्लाइंट्स हैं, इनका हाली में मतलब जून में, जून के महिने में एक गुजरात में खेडा करके जगे, वहाँ पे एक नया प्लांट इनका शुरू हुआ है, और जो अभी और बुक है, कंपनी की, एक हजार करोड की जबदस और बुक है, चोटी साइज की कंपनी है, पिछले साल का रेविन्यू था, 400 करोड के आसपास, तो उसलियाद से हजार करोड की और बुक बहुत बड़ी है, और इनोंने ऑक्टोबर के महिने में, मतलब ये पिछले क्वाटर के रिजल्स के बाद, उक्टोबर के महिने में इनको उस महिने में 200 करोड के ओडर्स मिलें, जो की कंपनी की हिस्ट्री में मन्तली सबसे बड़ी ओडर्स मिले हैं एक महिने में, और ये सब ओडर्स मेंली हाइडरोजन प्रजेक्स के लिए मिले हैं, और इसमें 55% से ज़्यादा ओडर्स, एक्सप रिटर्न रेशों बहुत अच्छ है रिटर्न एक्विटी इस 19 परसेंट रिटर्न कैपिल इस 22 परसेंट पाकी प्रोमोटर्स की अच्छी खासी 43 परसेंट के आसपास की स्यधारी और फाइज दिया इस भी अराउं 12.5 परसेंट इसमें बहुत अच्छे नाम है फिर कई बजार के रिनाउंड इन्वेस्टर्स भी इसमें इन्वेस्टेड हैं तो खरेदारी करने की सलाह अनूप इंजिनेरिंग में शॉट टर्म टागेट अथाइस सो पचास का बाकी लॉंग टर्म के लियाद से भी यह स्टॉक बहुत अच्छा लगता है ओके तो अनूप इंजिनेरिंग वह स्टॉक है जा रहा है आपके लिए आशु जी के तरफ से कॉल आ रहे हैं चलते हैं उनके पास स्विंग के सुल्टान आशु मदार बदाए सर दिपांची यह फ्राइडे को भी रिपीट किया था और मैंने एक कॉंसेट भी बोला था कि आजकल यह जिस तरह की बुल मार्किट है इसमें जब स्टॉक बैन में हो लेना है बैन के बाद निकलने के बड़ता है बैन में जाने से खराब नहीं होता अगर होता है तो और दिपांची मुझे लगता है कि यह सेल जब बैन से निकलेगा और इस बार यह 100 रुपे का मतलब यह हर बार लगता है कि 100 रुपे होगा और 100 रुपे होता नहीं था और इस बार यह जन्मिल हो गया और बैन में आने के बाद यह बाद almost 100 रुपे है तो इस बार निकलेग है और अनिल जी एक बहुत मतलब चीज है कि हिंद पेट्रो की सेल कॉल पर मुझे आपकी सच्पे तारीफ चाहिए क्योंकि वो अगेंस्ट आल इवन्स थी जैसे कॉल होती है ना मतलब यह हमने परफॉर्म किया अगेंस्ट आल ओड्स यह आल ओड्स के अनिल जी हिंद पेट्रो कोई बंदी में नहीं था उस वक्त आइटिफाई किया अनिल जी 386 रुपे और आज देखिया आज 5% की गिरावट आई है कि यह HPBP में कुछ ओवर हो गया है इतना ज्यादा यह डिजर्ब नहीं करते है उपर जाने के लिए तो अनिल जी मतलब मुझे एक परसनल बहुत खुशी है कि इतनी तेजी में एक बंदी की कॉल भी आज़ी जी और आपकी इस खुशी में आपकी तारिफ में पूरा पैनल और साथ में दीप शामिल होना चाहते है इस खुशी में अनिल जी मैं डेके कहना चाहता हूं अनिल जी एथियास आक्षी अनिल जी इसकी वाई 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 की जो जितने भी यह 1,2,3 है आज़ी अकले आशू जी को नहीं जाना चाहिए निल जी मेरी को कुणाजी पूरे पैनल को जाना चाहिए अच्छा आज ये टेकनिकल ब्रेक आउट, पैटर्न, फंडमेंटल वेलिशन, और तब हाफ जैकिट, मोटी जैकिट पहनते थे, अब कोट भी पहनते हैं, बजट में मौस्ट अखली टाइ भी पहनेंगे, तो अन्जी इस क्रेडिट के अन्जी जिम्मेबार हम भी है, आप देखें इन कमेंटरी दी अन्जी, तो आल इन, वान मतलगे, आल राउंडर हो गए हैं ये, आप टेकनिकल भी बोलते हैं, तो अन्जी मैं तो इसका श्रे अपने और कुनाल जी को दे रहा हूं, कंपनी का असर है, ओके कुनाल जी, जी कुनाल जी, और वैसे भी अन्जी देखिया, इतना बड़ अचिपमेंट नहीं है, अब पता चला है क्यों आश्री जी दे पार्णर बंदा है, कुणाल जी से, बंद बंद जी, ये जो आपने धीरे से छोड़ा तीर, ओके, लेकिन पूरे पैनल की तरफ से, वाँ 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 आश्री जी को अवाँ तरफ से, आश्री आश्री जी, मैं कहरो, सेल की डिलिवरी उठा के रखनी चाहिए, इसका आश्री जी, आठ जार का राट है, आप जादा पैसे बना नहीं पाएंगे, या जल्दी बिग जाएगा, सम प्रॉफिट में रहेगा, और थोड़ा सा भी घटते लगता है क्या खराब हो रहा है, त आश्री में सेल की डिलिवरी उठा लीजे, यह आश्री की तरफ से राय आ रही है, आई लेते हैं अनल जी से उनकी मार्केट स्टाटीजी भी, एकदम फ्लाट अनल जी डाव फ्यूचर्स हैं, आज वैसे कुछ जादा बड़ा डेटा, यूस में नहीं आने वाला, कल से उन हमें आपको ठीक ठाक कारोबार होते हुए दिखा था, जपैन तो इन फैक्ट आल्मोस्ट पांट सो पॉइंट उपर ही था, हमारे बाजार भी अच्छे मूड में, क्या करना है सर बताई है, टेजी, वाफ़ आगे, 21,000 पर आगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एक ही आज का लाइफ हाई, अगर हम तीन बजे के पहले तोड़ कर टिक जाते हैं, तो ये 21,100 आज ही दिखाने को तैयार है, ठीक है, वहाँ से भी 75 पॉइंट और बढ़ेगा, और अगर 21,000 के आसपास 21,000, 21,000 की रेंज में हम बंद भी होते हैं, तब भी कल के लिए संकेत अच् आज कीजे, 21,000, 26 को पार करके टिक जाए, तब भी खरीदारी कीजे, करना तो खरीदारी है, आपकी मर्जिये कैसे करें, जो पहले आए उसमें करें, 20,900 बचास 29,900 आजाए, पहले कर लिजे, ना आए, 21,000, 25 पहले पार कर जा, तीन बजे के पहले कर जा तो फिर किसी को आए, तीन बजे के पहले पार हो जाए ना, तो रुकना मत, कोई इंविटेशन नहीं देगा, मैं भी नहीं, अभी से बता रहा हूं, अपनी तैयारी खुद रखो, ठीक है, तो ये आपके लिए, निफ्टी की स्ट्रेजिक क्लियर कट है, अदर्वाइस, वही, 20,950, 21,025, इस 75,000 की रेंज में हम टाइम पास करके 21,000 के आसपास आकर बंद हो जाएंगे, ये डेटा बता रहे हूं, कोई भी लेवल तोड के निकलने की कोशिश कर रहा है, छोड़ना मत, ले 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 रहा है, दन, बैंक डिफ्टी, 47,400 के आसपास में, बैंक डिफ्टी भी क्या कमाल कर रहा है दी, जो सपोर्ट है बैंक डिफ्टी का, इस 100 पो.Nक की रेंज में, 47,400, 47,500 में, और जो बैंक डिफ्टी की रुकावट की रेंज है, 47,400, 47,500 की रेंज में, फुल टाइम पास चल्रहा है, ये 100 पो.Nक की रेंज में, 47,400, 47,500 के पुट पर 24, 24,000,000 शe nos可 комнаं ओपन आज का हाई 47-600 पार करेगा वह पार करेगा और भी भागए है तो तीन बजे के पहले 47-500 पार करना बहुत जोगी और वह किया तो बेंक निफ्टी शोट कवरिंग के लिए तैयार हो सकता है क्योंकि निफ्टी में ज्यादा शोट नहीं है लेकिन बैंक शोट से अच्छे गासे तो वह कवर हो सकता है तो ओवरोल तेजी की तरफ रुजान बनाए रखें नीचे आए मोका में लेक खरीदारी कीजिए बैंक निफ्टी कहां खरीद देंगे पहली एंट्री आपकी 47-250-47-300 की रेंज में होगी नीचे आए तो आज का लोह 47-150 के आसपर और ले लिजिए और ले लिजिए उपर क बदाएं सर कल का हाई स्टॉक ने अभी जस्ट ब्रेक किया है स्टॉक के अंदर पिछले 5-6 दिनों की गिरावाट के बाद जस्ट बाउंस बैक और पुल्बैक के संकेत मिल रहे हैं तो दौरी के शुकर के अंदर यहां से बाउंस और पुल्बैक देखने को मिलना चीए यहां पर CMP प पहस्तों के इसका पहला पुल्बैक और बाउंस बैक टागेट होगा चुराण में रूपए इसका दूसरा टागेट होगा एक यहां मैं से चौराण में के टागेट के लिए द्वारे के शुट करें नाइन्टी वन नाइन्टी फॉन दो बड़े टार्गेट शुकर फिर से आज अच्छी खरिदारी लोटती है दिखिए बलरामपूर चीनी तो बैन में है फिर भी एक परसेंट मजबूत है लेकिन बाकी शुगर शुगर में देखिए गजब का एक्षिन बनता हुआ दिखा है केश मार्केर के कई सारे शुगर स्टोक ऐसे है जो दमदार एक् फिर से खरिदारी लोटते दिखिए आपके सामने पूरा शुगर पैक एक धम मिठास बढ़ाता हुआ फैलाता हुआ इन्वेस्टर्स के पॉर्टफोलियो में ऐसी मिठास बढ़ाने की बात करें सिदार सेदानी साहब आईयों के लिए बिगुल सूपर सिड़ सिदार जी फर्माएं सर निल जी आपने अभी डिक्सिन टेक की बात की तो मैं डिक्सिन टेक के छोटे भाई को लेकर आया हूँ वो है केंस टेक्नोजी केंस टेक्नोजी पर खरिदारी की राए है डिस्क्लेमर बता दो सेप्टेंबर 2023 से यानि दो-तीम महिने से हम आमारे क्लाइंटों को रेगुलर्ली रेकमेंट करते आ रहे हैं केंस टेक्नोजी शौट तम टागेट आपको रखना है 2450 का 2450 पोजिशनल से लॉंग टम टागेट रखना है 2800 रुपेगा केंस टेक्नोजी इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्ट्रिंग सिस्टम्स में है इसलिए डिक्स दूसरे तिमाही के जो आई है वो भी करीबन 30% से बढ़ते हो दिखे है और वो 3460 करोड के करीब दिख रहे हैं केंस टेक्नोजी के मैनेजमेंट उमीद कर दिए 1700 से 1800 करोड का रेवेन्यू गाइडन्स हो सकता है यह साल में और कामकाजी मार्जिन जो है 15% के करीब रह सकता ह सब्सक्राइब के पास एक्सपोर्ट की बहुत बड़ी ऑपरचुनिटीज है और मुनाफ़ा 60% से क्रोड़ हो सकता है सब्सक्राइब केंस टेक्नोजी शौट टरम टागेट 2450 पोजिशनल टागेट 800 रुपे का ओके 2450 टार्गेट के लिए खरीदारी केंस टेक्नोजी में ये राय आपके लिए आर्टीवी इस वक्त सिधार सिधारी साब की तरसे डिक्सन के छोटे बड़े भाई और पूरे मतलब इस स्पेस के खांदान पर ही नज़रे सिधार जी केंस और एक और कोंछी आई थी वो डी पे एक और कोई कमदी थी नहीं जो आई थी डी एक्स डी के बारे में जिस पर लग चुकी है मुहर या ट्रक ड्राइवर्स के कैबिन में एसी लगाना अब अनिवारी होने जा रहा है तो आप सोचें हमारे क्या लें देना हम थोड़ी ट्रेक में ट्रैवल करते हैं लेकिन सवाल यह नहीं है आप उन शेरों में तो निवेश करते है जिनको होगा इससे फाइदा तो कुशल बता रहे हैं इस पूरी खबर का असर कुशल बताईए बिलकुल सर आगे चलकर बड़ी डिमांड आने वाली है इन आंटो एंसलेरी कंपनियों के लिए क्योंकि यहां पर जिस तरह का यह नोटिफिकेशन जारी होता है हमारी खबर क के बाद 1 अक्टूबर 2025 से सभी N2 और N3 ट्रक्स यानि कि इनका जो मास साइज होता है उसके बेसिस पर यह क्लासिफिकेशन किया गया है इसके इनके जो ड्राइवर कैबिन्स हैं उनमें एसी लगाना अब अनिवार हो जाएगा और इसमें दो कंपनिया है मेजरली जिस पर करकर चलना चाहिए आपको एक तो सुब्रोस है अफकोस सर ने भी आपको यह बताया था सुबा और साथी अंबर इंटरपैसे जहां पर आपको ध्यान देना चाहिए अब इसके पहले पांच मीने पहले भी आप देखे तो नितिन गटकरी साब ने इस पर एमफसाइस किया और सुब्रोस स्प्रेसिफिकली इसलिए जादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक तो पहले पैसेंजर वेहिकल्स याने की गाडियां बस ट्रक और जो ट्रीन्स है उसके लिए यह अलरड़ी एसी बनाती है साथी दूसरी तमाही में एसी ट्रक सेग्मेंट में 51% का इनका मा आस-पास का है जो कि आगे चलकर कंपनी ने अपने कॉनकॉल्स में कहा है कि यह 100% इस चीज़ को करने वाले हैं अफकोस यह नोटिफिकेशन आने के बाद तो एनी विच्वेस यह एसी फिट्मेंट रेशियो आगे चलकर और बढ़तावा नजर आएगा जहां तक अबर इं के प्रॉड़क्स हैं वो समलर लाइन ऑफ बिजनेस में हैं अफकोस थोड़ा से नुक्षान शायद हो सकता है जो ओएमसी जो ओएमस हैं यानि कि जो कंपनिया यह प्रॉड़क्स बनाती हैं जिसमें टाटा मोटर्स असो क्लेलेंड आईशर मोटर्स जो भी ट्रक बनाने व दने ढाईान देना चाहिए हैं सुपरोस और अंबर एंटरप्राइज़ ढोनों पर आपको धियान देना चाहिए है याःफी त्रक कंपनी पर आपकी पोई रायए सर की डिपांशु यह वेलकम प्लेटें 점алась कितना हो सकता है कितना परसेंटेज कॉस्ट इंक्रीज के बार यह दिखने वाली बात होगी हाला कि मैं सुग्रोस और अंबर इंटरपेस्स पर तो अभी चर्चा नहीं कोंगा क्योंकि हमब बहुत पहले से हम डेकमेंट करते आ रहे हैं बट यह जो ओएम सेगमेंट कमोर्शन जाने पैचानने वाले और युथे समय मिलने पर शादी करने वाले बंसल जी आज फंडामेंटल राय देने के लिए तयार है इस पूरे मुद्धे पर अच्छा फंडामेंटल राय है जी बनाई जी बताए है अपना फंडा घ्यान अने जी त इसको तो बेनिफिट ही है, शेरोल्डों को भी बेनिफिट है जो एसी बनाएंगी, उससे आधा बेनिफिट अनिल जी उसको है, कि अनिल जी थिंक बयाउन स्टॉक मार्गे, प्रेट पर चाड़क पर चल रहा है अनिल जी, ट्रक पर उसके कैबिन में इसी लगेगा, तो ही व बिल्कुल भी कार में चलने वाले को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है तो रोड में पीस होगी ट्रैवलिंग टाइम भी कम होगा और जीवन में भी अनिल जी सकून आएगा तो मेरा ऐसा मनना है कि यह तो एक कंपनी के लिए भी एक चेंज होगा और प्लस रोड रोड पे जो चल रहा है निल जी चाहिए वो गाड़ी पर है टूविलर पर है बस पर है सबके लिए अच्छा होगा निल जी बहुत है मतलब लाइफ स्टॉक मार्केट के ब्योंड भी है यह अच्छा मुद्दे भी है मैं एक मुद्दे पर आप सब लोगों से राय लेना चाहता हू क्योंकि आम तर पर जब भी हम कोई भी इंफ्रसक्शिर की बात होती है लाइस्टाइल की बात होती है भीड भाड की ट्रैफिक सेंस की साफ सफ़य की हम हिंदुस्तान को कंपेर करते हैं मिदेशों से बिलकुल बराबर है पश्ची मिदेशों के साथ में यह वहां तो ऐसा ह नो डाउट हमारे पास सुधरने का बहुत स्कॉप है आप लोगों यह नहीं लगता कि अगर किसी इंग्लेंड में या किसे अमेरिका में भी हमारी तरह से पॉपुलेशन होती है सोचो कभी क्या होता फिर उनका तो वहां क्या होता तो आज इतनी बड़ी पॉपुलेशन को हैंडल करना अपने आसान काम नहीं है और यह मैं इसलिए बता रहा हूं कि मैं पिछले वर्ल्ड कप में गया था इंग्लेंड तब मैं टेंड बिज में मेश देखने गया था इं कि अगर पॉपुलेशन का बोज उनके पर देश पर बढ़ जाए तो इंफासर के किसी का भी चर्मर आ सकता है इस पर आप लोगों की विशेश्ट इपने मैं इसको एक्स्यूज के तोर पर नहीं हमें खराब करना चाहिए जिसको कच्रा हम फैकते हैं इसका मतलब नहीं कि जाद है इसलिए कच्रा केंभी फैके कुछ कुछ चीजों में हम सुधर सकते हैं लेकिन कुछ कुछ चीजों में जी आशू जी अनिल जी बिलकुल इसमें कोई डाउट ही नहीं है तो हर बार कहता हूं तो गेम एड़ गेम चेंजर इस ओनली एन ओनली पॉपुलेशन और को लोगों का है या जितनी मतलब जो इनोवेशन हैं मतलब एक वो प्रैक्टिकल इनोवेशन जो जहां पर है अनिल जी बाकी देश तो कहीं पर जड़त आप ना वहां के किसी स्टोर पर जाके देखिए मतलब यहां का जो मतलब सेल्समें होता है या किसी भी जगह पर ऐसे से मुल्टी टास्किंग कर रहे होते हैं एक से दूसरा उनको कुछ पूछ भी लो ना तो वह ऐसी देखते हैं जैसे पता नहीं हमने कोई उनको अब्यूस कर दिया हो या वह एसान कर रहे हो हमरे को चीज़ दिखा के कि कूछ कैसे लिया कह कैसे दिया तो उने जी वहां पर तो अधर साइट और अगरी जी एक और बात आपको बताता हूं सबसे बड़ी जो युकरें रशिया का वार हुए है उसके बाद जो इसराइल और ये का वार हुए है जो हमास वाला ये चल रहा है अने जी सडनली ग्लोबली मैं बता रहा हूं जी मेरी बहुत लोगों से बात हो अने जी लोग इस्राइल से भी छोड़के जारे हैं और अने जी इसले मैं करहा हूं इंडिया सडन नी सच इस स्वीट स्वार्ड कि जिस लेवल की सिक्यूरिटी इंडिया पर आ रही है अने जी मतलब अनिमेजने बला और ऐसा आज तक मैंने तो पिसले अपनी लाइफ में अने जी इस तरह से हलात हैं और कहते हैं इंडिया आकर जो रिलीफ महसूस हो रहा हूं वहां पर क्या है कि पेमेंट लेना देना कहते हैं मैंने वहां पर एक व्यक्ति को यूपी हैं ट्रांजेक्शन के बारे में बताया तो कहते हैं उनको विश्वास ही हुआ फिर उन्होंने अपने फोन से करके दिखाया तो भी उनको विश्वास नहीं हुआ कि मिन्टों में चंद सेकिंड में पैसा कैसे ट्रांसफर हो सकता है तो अभी इतना पीछे हो गया है यूरोप और हमारी अभी कलपना यह वही है पुराने जमाने की कि यूरोप जो है बहुत आगे है या बहुत एड़ान से कई मामलों में भारत में बहुत तेज प्रगति हुई है और यहां रहकर हमें महसुस नहीं होता है जो बाहर से आते हो जो बताते हैं तब महसूस होता है कि अगया हमें क्रेट देनी चीए ऐसा भी नहीं है पहले सबसे पहले 5 डेविक कि उन्हों नहीं लागू किया सबसे पहले फोर डेविकों लागू करेंगे नारायन मुर्ति साहब होलता है नभे पचासी नभे गंटे काम कीजिए 15-20 गंटे भी करने को तैयार रही है जी सेडानी साहब अनिल जी इंडिया ने विश्व की आखे कोल दी जिससाब से वैक्सीन कोविट के टाइम में वैक्सीन इतने बड़े देश इतना बड़ा पॉपुलेशन में स्प्रेड आउट होके सबको लग गई यह पूरे दिनिया के लिए आई ओपनर है तो हमारी पॉपुलेशन तो ह इसलिए हमेशा यह ज्यान रखे कभी यह न सुचे कि सिर्फ बार अगर हमारी जितनी पॉपुलेशन करनी पर जाए दूसरे देशों को तो पता चल जाए कि फिर इंडिया कितना बड़िया है हम तो इतनी वीवित्ताओं में अलग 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 शित्रों में अलग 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 जलवाई हूँ अलग अलग वातावरण में रहका भी इतनी मजबुती के साथ आगे बढ़ रहे हैं चलिए बढ़ते हैं थोड़ा और आगे आईए लॉयड मेटल्स यह स्टॉक आज जबर हैं यहां पर देखने को मिला एक करके सभी प्लान से आपको बता देता हूं सबसे पहले अगर आप देखे तो आपको कंपनी का बाइग्रॉंड बता दो क्यों ज्यादा चर्चा नहीं होती है आयन और के कारोबार में करीब 20% FI 23 की जो रेविन्यू थी वो आयन और के माध नहां पर आप देखें तो एक्सपांशन काफी जादा अग्रेसिव है और क्योंकि अल्रीडी इनके पास आयन और काफी बड़ी मातरा में तो अच्छी खासी इंवेस्टमेंट लागयत के साथ यह देखें तो एक पूरी तरिके से जो इंटीग्रेटिट स्टील प्लान्ट के आस-पास का मार्केट कैप है और आम तोर पर हम एक ट्रेंट दिखते हैं कि जो माइनिंग कंपनीज हैं या फिर जितनी भी मेटल असोसेटेट कंपनीज है सबके बड़े के पेक्स जबी भी होते हैं तो इनके पास कर्ज काफी भारी बरकम होता है फिलाल के लिए अगर आप देखें तो कंपनी के ऊपर कोई कर्ज नहीं है लेकिन अच्छे शम्ता विस्टार प्लान के चलते हैं आज इस टॉक में देखें तो भरपूर आक्शन देखने को मला तो शम्ता विस्टार का प्लान आया रहा है और बड़ा एक्सपैंशन कर रहे हैं मोर्स पर राए देदें आज अफकोस एक बड़ी मूव आई है यहां से चार्ट क्या कहते हैं सर अच्छा बेज बना है स्टॉक में और उसके बाद स्टॉक अपनूव की त्षिवाद कर रहा है आज एक अच्छा मूव देखने को मिला लेकिन बावसुत उसके मुझे लगता है क जैसे स्टॉक में थोड़े और कोई डिप मिलता है तो खरीदारी का अच्छा मूव का हो सकता है मुझे लगता है कि 610-615 रूपे के अच्छा इंपोर्टन सपोर्ट जोन है जहां पर स्टॉक में फ्रेश खरीदारी की जा सकती है 600 रूपे के नीचे ट्रेडिंग के लिहा है ऐसा लगता है कि टॉक बहुत जल्दी 675-680 रूपे के मूव्स दिखाता हूँ नजर आ सकते हैं तो यहां से और बड़ी अप्मूव दिख रही है मांचीजी को रिडार पर रखेगा इस काउंटल को मनापुरम इस पर एक स्पाइक अभी आपको आते हो दिख रहा है व निपंचू फिलाल तो कंसोलिडिशन में है लेकिन एक फ्लाइक पैटर्न इन दे मेकिंग है जब यह 170 के पार निकलेगा जो यहां से 3 रूपे उपर है और सस्टेन होगा तो एक फ्रेश मूब की शुरुवात होगी 180, 182, 1 वे जा सकता है एक ही दिन में 170, 171 से 180, 182, 10 रू इस समय मनापरों जहां पर आपको रखनी है नजर रखनी है आपको पॉली कैप पर भी इस पर एक बड़ी मूव आ रही है एक बहुत पहले सिदा जी से इस पर रहे लें फिर एक चार्ट चेक भी लेंगे सिदा जी पॉली कैप देखें सर आज अच्छे मोमेंटम में 4-4% बिल्कुल पॉली कैप तो बेहतरीम कंपनी है ने पांचु क्योंकि मुझे लगता है कि यहां से भी वॉल्यूम स्ट्रॉंग रह सकते हैं जिस रसाब से रियल स्टेट में ग्रोथ दिख रहा है यह प्रॉक्सी तो रियल स्टेट है क्योंकि वायजन केबल्स का लीडर है त अगले लेवल्स क्या दिखते हैं यहां से अगले लेवल्स क्या दिखते हैं इस पर दिपांचुर डेफरेंट्ली एक शांदार बेकाउट है इन फाक फिफ्टी फाइंट के आस पास इसने दो अटेंब किये थे वो दोनों अटेंब्स फेल हुए थे जिस तरीके से आज इस लेवल के उपर इसने अपनी चाल बनाग के रखी है तो मुझे लग रहा है बीबी अच्छी तरह इस्टाबिश्ट है तो जब तक फिफ्टी फाइव सिक्स्टी के नीचे स्टॉक स्लिप नहीं होता इस तब तक यह मोमेंटम बरका रही रहना चाहिए फिफ्टी नाइन टैन से लेके शिक्स्टी टूनेट के टागेट्स के लिए परफेक्ट तो पोली के मे है खरिदारी करने के राए आपके लिए आती हुए आये बिगुल का वक्त आ चुका है फिर से हिमानशु जी के लिए है पहला बिगुल हिट मेन हिमानशु बढ़ा है माईशु जी आले लिए कैश सेग्मेंट से अनुपम रसायन ये स्टॉक खरिदारी करनी है क्लासिक फ्रेगेंट पोल फॉर्मेशन का ब्रेक आउट एज भी स्पीक यहां पर हो रहा है खरिदारी करेंगे 1120 1150 के तार जिक्स मुझे लगता है एक से दो दिनों में आते वहे नजर आ सकते हैं ओके अनुपम रसायन खरिदारी करनी करा आई बीगुल सुमीजी के लिए सुमीत का सुपर हिट बताएं सर, अनिल जी बाय का स्टॉक रडार पे आया है, आटो सेक्टर के अंदर का स्टॉक अभी आया है, जो स्टॉक अभी मेरे रडार पे उसका भाव चल रहा है, 1925-1926 का अभी भाव है, स्टॉक का नाम है, TVS मोटर, TVS मोटर एक तेजी के ट्रेंड के अंदर में है, एक स्टॉक अभी ब्रेक कर रहा है, यहां पे खरडारी करें, जिन्होंने ले रखा है, वो लोग होल करें, स्टॉक का जो नीचे में चार्ज के ओपर सपोर्ट दिखाई दे रहा है, 1905 के पास दिखाई दे रहा है, तो 1905 के नीचे का स्टॉक लोस दगाके, TVS मोटर में खरड जान से चुनिएगγά, सारे लोग जो क्यों कोकाकॉला का सेविन गरते हैं, या उनके कॉम्पेटिशन दो जूरोग है, किसी की प्रधार का सेविन करता है, या कुछ उर। बहुत है जो लोग क्या इस उमर में Coca Cola पिना इसे भी हैं सबस्तों के होंगे आप इनके लिए भी ख़बर है भली बाद Coca Cola सुमी जी बड़े वुस्करा आ रहे हैं लगता सुमी जी जल्दी से समझ वा गया सुमीची समझगे आप अब पता चला आप आपको बच्चों की केटिकरी में क्यों रखा है जी जी गुणाल जी सब से खतरडाफ लोग वो होते हैं जो कहते हैं को को कोटरा जी को को कोई पेश सिदार जी जी सिदार जी अनिल जी कोको कोला की आपकी बात से एक दब समझ गया है ये बंसल जी के काम की चीज आ रही है ओके वेरी नाइस इंटल जै शार्प वेरी गुड बनाए बंसल जी देखे अनिल जी जैसे एक बार हम पिछली बार जब दिल्ली में बैठे थे अशोका के अंदर तो आप बता रहे थे ना दो लोग यहां बार खड़े हो जाएं जगड़ा करें तो दुनिया देखेगी और प्यार से बात करें तो कोई नहीं देखेगा इसी तरीके से अनिल जी कोका कोला जो करने जा रहा है उसको आप कवर कर रहे है बट जो मैक डवल्स यॉनाइटिड स्पिरिट्स ने नॉन एल्कोहॉलिक नॉन कार्बोनेटिड मतलब की ड्रिंक्स लांच करें उसको किसी ने कवर निकरा यह दुनिया का दस्तूर है आपके शिकाए तक दुमाजी में बिल्कुल सही जवाब लेकिन जो कवर करना हो तो हम करेंगी नूपुर हमारे साथ तयार है बताने के लिए को कोका कोला ऐसे क्या प्रोड़क्त बनाने जा रहा है जिसक जब आपको गोवा और महराष्टा के कुछ इसो में मिल जाएगी जैपैनीज लिकर होता है सोशू उसका और लाइम जो निम्बू है उन दोनों के मिश्रंस इस ड्रिंक को बनाया गया है जपैन में 2018 में लाउन्च होई थी और इसके अलावा यह ड्रिंक आपको फिलाल चा कुछ इसों में हो चुकिए ट्राइल बेसिस पे गोवा में आपको मिल जाएगी धाइसे में में पैक आता है 230 रुपे का भाव है महराष्टा के कुछ इसों में आगे चलके पूरे इंडिया में आपको यह ड्रिंक मिल सकते हैं रेडिटू ड्रिंक की कैटेगरी में इसको क इसको किस केटेगरी में रखा जाएगा इसको किस केटेगरी में रखा जाएगा और बिखेगी भी काफी और अनिल जी कोका कोला इसलिए कर रहा है कि आप देखें आवेरनेस ना चीनी के लिए बढ़री अनिल जी बेसिकली क्या समझ में आ गया लोगों को कि बहिए शुगर इस गूट पोर पोर्टोलियों में गूट है पीने के लिए नहीं और हर वक्ती अनिल जी आप अनिल जी कहने के लिए तो बहिए आप ठीकली प्रैक्टिकली नॉट फॉर है बट लाइफस्टाइल के चक्कर में जी बिख रहा है यह अलकॉल वाली केटेगरी में ही आएगा और अनिल जी शुरुवात तो अनिल जी यह यंग सर्स से होगी और एक चीज औ को मालूम ही है यह जो बारबार नुपूर जैपनीज दिंग की बात कर रहे है ना अनिल जी जो जैपनीस स्कॉच आती है सिंगल मौर्ट ज़रा जो आती है उनके अंदर ऐलकॉल की परसंटेज विजभी जनिल जी कंपेरिजन में ज्यादा होती है इस कंपेर टू स्कॉच यह सिंगल मॉल्ट आप अधर कंट्रीज कुछ समझा है ना दो नौड करते हैं मैं तो बाउंसर लगे अग्री करते हैं बट थी के वंसल जी जो भी आपने का होगा सही का होगा ऐसा में मान के चलता हूं बिल्कुर तो चलिए सिदार जी बताए क्या वाकई में एलकॉल वाली कि जो दूसरी कंट्री लिस्टेड है उनके लिए कोई चिंता की बात है अनिल जी अभी एक दम शौट तम में चिंता की बात नहीं है बट हाँ कोको कोला के जिससाब से डिस्ट्रिबुशन नेटवर्क है और अगर यह ड्रिंक जो जैनरली क्या होता है अनिल जी जो मिक्स बनते हैं यह बहुत बड़ा सक्सेस नहीं है भारत में और वर्ल्ड वाइट भी नहीं है अब कोको कोला कि से इसको प्रेजेंट करेगा और कितना एक्सेप्टबिलिटी प्रेफरेंस आएंगे भारत में वह देखने की जरुवत है बट जिस इस ताब से भारत में चेंज हो इंडिया वो सकता है कि डिमोग्राफिक्स बहुत स्ट्रॉंग है इसलिए इंडिया से स्टार्ट कर रहें तो अभी के लिए तो मुझे नहीं लगता है कि यह पर रेडे को खैतान जो अब अबर की कम्तिया है यह स्पेस में इनके लिए बहुत बड़ी चैलेंज हो सकती है इसमें तो ऐसा है ना सिदार जी कोको कोला का डिस्ट्रॉइशन नेट्रोंग पान की दुकान पर कोका मिल जाता है वह थोड़ी बेचवाएंगे अलकॉल वाला तो कुछ ने कुछ सिस्टम होगा ना लाइसेंस वाला जहां लाइसेंस लिकर शॉप से है ना वहीं पर बेच पर शॉप सेवन इलेवन जर्मनी में मैं अन्धेरी में में अन्धेरी में में प्रस्टीशन के नीचे अच्छा ओके मुझे पता निजा लेकिन वो निन वाला है सर्लेकिन हमारे इंडिया हमें अलाउट नहीं है लिखकर ऐसे बदलाव के साथ है सम्कॉस्मेटिक चेंज़ तो यह थी आपके लिए इंट्रेस्टिंग ख़वर भी और उस ख़वर में पूरा अपडेट भी कोको कोला इंडिया एलकोईल सेग्मेंट में उतरने की तैयारी में तैयारी में क्या उतर मैं इसके सुपर सेडिक है सिर्दार जी के लिए बिए बिए सुपर सेड़ जी मुझे लगता है कि आई-टी शेत्र में अब नज़त देनी चाहिए और उसमें से एक मिटकाइब कंपनी है साइंट जो मैं लाबार बार 2020 से वितर डिस्क्लेमर रेक्रिमेंट करते आ रहा हू शौट टर्म टागेट रखना है 2050 का 2050 का और पोजिशनल टागेट रख सकते हैं 2060 का 2160 का साइंट पे आई-टी एनेबल्ट कंपनी है जो इंजिनेरिंग आरेंडी सेगमेंट को बहुर अच्छा सपोर्ट करती है टोटल कॉंट्रैक वैल्यू की जो बात करें वो 40% से 24 मिलियन डॉलर मार्जिन करीबन 16.5% और फ़ट 24 में मैनेजमेंट गाइडन्स दे रिए कि 18% की ग्रोथ आ सकती है साथी साथ एबिट मार्जिन भी करीबन 150 से 250 बेसिस पॉंट मतलब देर से 3% बढ़ सकती है मैनेजमेंट हाय ग्रोथ की उमीड करें सेकेंड हाफ में और ए 2160 का पॉजिशनल टालेट तो यह है स्टॉक जहां पर खरीदारी करने के रहा है साइंट में धन्यवाद में मुझे देना पढ़ेगा सिर्दार जी को सिर्दार जी मेरी आज स्पेशल 9 बजे स्टॉक ऑफ दे वी इसको चुना था लगवक सारे टार्गिट के आसपास यू बदा है सर दिपांचु सिमिलर स्पेस आपर निफ्टी आईटी एक शांदार क्लोजिंग की तैयारी कर रहा है लगबग अपना जो सब्टेंबर का हाय था उसमें निकाल गिया है और वहापर काफी सारे मिटकाप आईटी में जो एक फॉलो त्रू आक्शन बनी चाहिए खरेदारी करने की सिला होगी को फोर्ज के फ्यूचर में डिस्क्रेमर डिस्लोजर होगा कि हमने हमारे क्लाइंट को भी रेकमेंडेशन दी है वाया आप्शन अजिस तरीके से और और स्ट्रक्चर है एक फ्रेश प्रेश प्रेकाउट हुआ था फ्राइडे के सशन में 5800 के आस-पास बुलिश फ्लैग फॉर्मेशन था वह पाटन अट्पिवेट होने के बाद मुझे लिए चाल अभी अन्फोर्ड हो रही है 62-20 के टागेट के लिए तो काफी बड़ा टागेट होगा यहां पर इमिडिट बेसे से मुझे लिए 6-0-3-0 तक यह मोमेंटम एक्स्ट रहा है और साइंट यहां पर हमने बात करी और अलजी के सुबा के टार्गेट से वह भी आ गए सुबा से काफी आक्टेव भी आपको यह काउंटर था एक दो और स्टॉक्स जहां पर मूव बंती भी दिख रही है चंबल फोटलाइजर इस पर रखेगा नजर वापस की तैयारी कर रहा है थोड़ा आक्शन में आ रहा है तो अग्रो केमिकल स्पेस से यह दोनों स्टॉक्स भी आपके लिए काफी आक्टिव होते हुए दिख रहे हैं कमिंस यह भी काफी आक्टिव है एक बार जड़ा बंसर जी से कमिंस के चार्ट पर राए लिजा है बंसर अच्छन में ब्रेक आउट लिया है तो जिनके पास है दिबान्शू होल्ड करें नीचे में थोड़ा सा नीचे मिल लिया है 1940-1950 के राउंड तो अच्छे स्तार है गिरावट में खृदारी की राया है जिनके पास है बने रहे है अंचार्टी टेरिटरी में आया है तो देख रहे हैं इंडिया का भी कारोबार में थोड़ी रिस्ट्रक्टिरिंग होगी एलेंटी भी अच्छा मूव करी रहा है आज इन सारे स्टॉक्स में एक्शन भी है कोई राय सर इस स्पेस में तेकि दिपांशू बहुत जगह सुनाई दे रहा है कि यह एक्सपेंसिव हो जाए पर अभी वी क्योंकि क्यूफोर में दमदार और रहते हैं यह पूरे ही स्पेस के लिए चाहिए वह एलेंटी सिमेंस की बात करें पर पूरे ही स्पेस पर अभी पॉसिटिव रहना चाहिए पर अभी फ्रेश खरिकदारी ना करें अगर आपने ले रखा है तो में आपको मुवमेंट अच्छा दिख रहा है देखते हैं यहां से कैसी मूव आएगी कुछ काउंटर जहां पर वीकनेस बनी हुई है आज थोड़ी मुनाफ़ा वसीली बैंकिंग शेर्स में आपको आती हुए प्राइवेट बैंक आज थोड़े ज्यादा नर्मी की तरफ मुझे लिए उसके बाद वापस एक फॉलो तुर तुर अच्छन होगी पॉसिबिटी इस नजर आ रही है बट इमेडिट बेसे से मुझे लिए ग्यारा सो के आज पास का फ्लोर वापस एक बार रिविसित होना चाहिए थिंग बाइन डिक्लाइन की आपर रन नीत ही आपक को करनी चाहिए बट नीचे अगर डिक्लाइन होता भी है तो आई तिंग ग्यारा सो ग्यारा सो पार्च भी वैथरीन लेवल हो सकता है एक्सिस बेंक आपके लिए आईए बढ़ते आगे और वक्त जैक के लिए एक बिगुल कैश का ऑफशन यह स्वागत है आपका बताएं कौन सा ओप्शन ट्रेड करेंगे आप वरी गुल आफ्टन टू यू अने जी खरिदना है अंबूजा सीमेंट का 510 के स्ट्राइक का कॉल ओप्शन यह आपको मिलेगा 17 रुपे 35 पैसे 17 रुपे 55 पैसे 18 तक भी खरी सकते है तो आप मानलीजी आपका बनेगा 28 रुपे 20 पैसे का और 36 रुपे का अने जी मुझे से लग रहे हैं कि जो इस आप से सीमेंट पैक में आज अची तेजी देखने में लिए इल्ट्राडिक तो जबर दस टेजी वे हैं तो आज एक तेजी देखने में लिए तो मुझे से लग रहे हैं यहां से आने वाले तीन चार दिलों में अची तेजी देखने मिल सकती हैं इसलिए यहां पर खरीदारी करने की सलया और अने जी दूसरी बात यह है कि सुबहें बैंकेक्स का कॉल दिया था उसके टागेट सासिल हुए और अच्छा प्रोफिट बुकिंग फिर वहां से उपर के लेवल से आते हो देखने मिला तो हमारे टागेट सासिल होग है बैंक सुबहें का कॉल ओप्षिन करेंने की रायज जे की तरह से आएए वक्त है बैंड से बेनिफिट का और अब हर रोज बैंड लिस्ट में बदलाव करने में महारत हासिल कर चुके है आशिश चत्रवजी हमारे साथ है आशिश बताए कोई बाहर निकलेगा बिल्कुल सर बाहर निकलेगा साथ स्टॉक हैं आपके पास तो जो बाहर निकलने वाला है वो है जी हैं वो बैंड में बने रहेंगे सबसे लीस्ट पॉजीशन भी जो है वो डेल्टा कॉप की ए करीब 88% के साथ सबसे हाइस्ट है बलरामपुर चीनी 124% तो 6 स्टॉक तो आपके पास बैंड में बने रहेंगे लेकिन जैसे कि आपने सर राइटली बताए कि रोज बदलाव तो होती हैं अगर कोई भार निकल रहा है तो इसको रिप्लेस करने के लिए भी त्यार हो रहा है इंडिया सिमेंट तुबार एंट्री कर रहा है एक सो पांच परसेंट है मार्केट पॉजिशन समझ में रहें कि ट्रीडर के अंदर काफी जादा है तो एंट्री करेगा इंट्री लेने को तैयार हो रहा है जी एंट्री में बाहर आ सकता है आए लेते हैं आजल जी से आज की फाइनल मार्केट स्ट्राटिजी भी सब पिसले एक गंडे में कोई बदलाव नहीं हुआ है रुपया वहीं का वही है डाव फ्यूचर्स नाजडेक वहीं के वहीं है यॉरप के बाजार भी वहीं पर हैं हमारे बाजारों में भी कुछ जादा आक्शन नहीं है हलके फलके बड़त के साथ हम क्लोजिंग के लिए तैयार हो रहे हैं बदाएंसर क्या करना है तेजी 21000 के आसपास बंद हो रहे हैं जैसा कि उम्मीद था मिलकुल वहीं कि सवाक्रोड शेयर कॉल राइटर्स जो कर रहे हैं लगब वहीं बंद रहे हैं एक ही कंडिशन पर तैजी करना है दिप कि यह कि 20925 और 20850 अगर इन दो लेवल पर कल सुबह मिलेगा तो मैं और खरीदन है नहीं है तुकड़ों में अगर नीचे मिले तो और खरीदना है 21500 का लाइफ हाई पार करके अगर ठीके गा तो ब्लू स्काई जोन में जाते होई नज़र आएगा वहां पर आगे आप और देखिए कि तार्गेट किस तरह के बनते हैं तो खरीदारी करने का मुका है बैं है तो फिर आप कल सुबह भी खरीज सकते हैं जो पोजिशन है आपकी डेफिनेटली होल करें हैज करना चाते हैं 46,800 यह 47,000 का पुट खरीद के कर सकते हैं 47,600 के ओपर फ्रेश बढ़या खरीदारी और बनती भी दिखेगी तो आज मार्केट बहुत बढ़या है आपको दोन से बैठर है आप सही जगर पर सही लेवल से ट्रेड करते चलें बने रहें कोई दिक्कत नहीं है एक स्टोक डीप बंद होते होते है रडार पर आ रहा है बहुत ही गजब को जिखालते हैं शुरुआत में वागल सामने भी कवर किया था बहुत ही गजब का मूँ आकरी 10-15 म में आया है और आखरी एक देड़ गंटे में बहुत ही तगरी तेजी के साथ यह फीचर्स में 725 के पार निकलता हो दिखता है डियाई पर बंद रहा है लगता है कुछ कमाल करने को तैयार कुछ कमाल को जैस पिल ठीक है चली इस पर रखेगा नजर और एक दो और मेजल पर भी अच्छा आया है कमोड़ी बाजार पर भी हमारी नजर एक हिमांशु जी के तरफ से कॉल आ गया है हिट मैं हिमांशु जी है कुल अच्छा जो अ बाद आए सर इसको थोड़ा सा पोजिशनल कॉल लेकर चले बेसिकली यह मेरा समझ लीजिए आज दूसरा पिक आउद अभी है कैश सेग्मेंट का एक और स्टॉक सेंचुरी प्लाई साथ सो चालीस रुपे के आसपास यह स्टॉक कर रहा है दी बहुत इस्यांदर ब्रेक आउट इसमें एक इन्वर्टीट हेटन चोल्डर पैटन का बंता हुआ नजर आ रहा है तो मुझे लगता है कि इसको इस लेवल के लिए तैयार है तो सेंचुरी प्लाई में पॉजिशनल तौर पर खरीदारी करके चलने की सला है यह आपके लिए कैश पेस सेंचुरी प्लाई जहां पर रखनी है आपको नजर बिगोल वागले साब के लिए वागले कमेंटर जी सर दिपंचु एक्चुली मैं जेएस्पेल पे अपडेट देना चाहता हूं अगर किशे ने लिया है तो इसको कैरी फरवाड करें अनिल जी का अब्सरवेशन बिल्कुल सही था मैंने दूरिंग दा शोग की बात की थी ये स्टॉप के बारे में कॉल भी दिया था मुझे लगता है जिस तरह से क्लोज होता है कल के दिन में आपको साथ सो 747, 745 तक के लेवल्स मिल सकते है मल्टीपल टॉप्स इसने ब्रेक किया है आपने अगर पहले लिया है जो लेवल पर हमने बताया था आप वो लेवल पर स्टॉप लोज रखके बने रहे और 20 से 25 रुपए आपको कल के दिन में मिल सकते हैं ओके यह आपके लिए जेस पियल जहां पर आप बने रही है बागले साब की तरफ से पिक आए सुमित जी के लिए सुमित का सुपर हेट बदा है सर दिवाचो पाय का स्टॉप रडार पे आ है एक सो अठाइस पचास एक सो अठाइस पिचतर का अभी भाव है 128.50 128.75 का अभी भाव है स्टॉप का नाम है DCP Bank DCP Bank के अंदर मोमेंटम तेजी का बना है एक स्ट्रॉंग केंडल फॉर्म हुई है पिछले कुछ दिनों से मोमेंटम इसके अंदर तेजी का बना हुआ है DCP Bank यहां से एक बढ़िया मुग उपर की तरफ दिखाने को तयार है तो जिन्होंने ले रख है वो लोग होल्ड करें यहां पर खड़दारी कर सकते हैं स्टॉक का जो नीचे में चार्च के उपर सपोर्ट है 124-125 के पास है तो 124 के स्टॉपनों से DCP Bank में खड़दारी करके चलने का सला रहेगा और यहां से उपर में जो टागेट दिखने को मिल सकते हैं 134 पेला टागेट 137 दूसरा टागेट तो 124 के स्टॉपनों से खड़दारी करें 134-137 के टागेट के लिए एक बिगुल जै ठकर के लिए जैका जैकपॉट बताए जै जिन्दाल स्टील फूचर्स खरीना दीप 728.70 ट्रेड कर रहा तो आप 728-29 के रेंज में खरीदें जिन्दाल स्टील फूचर्स फ्रेश हाइस मार रहा है इस टॉप एंड जबर्दस एक लॉंग बिल्डप भी देखने मिल ला यहां पे सब्सक्राइब कर देखने मिल सकता है अगर तोड़ी बाट कल दिखने मिली भी तूर्द एलाउस ऑफ 720 फूर्द एड कीजिएगा 704 का इक पोजिशनल बेजिस पे स्टॉप लॉस है टागेट यह हाई जो इस आफ से निकला है वीकली हाई इस पर नजातों कुछ ना कुछ डिवेल्पेंट इस पर हो रहा है इस भी च्लोजिंग के लिए हम तयार 21,000 के जस्ट नीचे निफ्टी क्लोजिंग देने वाला है 47,300 के नीचे आपको बंटी क्लोजिंग दिखिए कि संसेक्स भी 70,000 का सर्च होने के बाद 69,900 के आसपास बंद होने को तैयार बट अनिजी मिड और स्मॉल कैप एक दिन पॉज आया 25 दिन की तेजी के बाद आज वापिस वहाँ पर आक्शन आपको बंते हो दिग्या सर दम सारे डेक्स फाइनल कोजिंग आने देर तब तक आये बाद़ार बंद होने के बाद के एक्शन पर करते हैं क्रिस्मस और नए साल का काउंट डाउन शुरू हो चुका है इस दोरान कई लोगों को ये दूइधा होती कि नया साल कहां और कैसे मनाया जाए कई बार देरी से की से सपाटे के सस्ते और बैतर विकल पर लेंगे हमारे एक्सपर्ट से राय आपकी फ़बर आपका फायदा में कमदाम में यू एर प्लान है हमारे साथ जुड़ेंगे नवीन कुंदू साब मेनेजिंग डिरेक्टर एबिक्स कैश ट्रेवल सर्विसिस के हमारे साथ होंगे स स्टी आइस्टी ट्रेवल गूर्प के और पंकज मरान साफ फाउंडर एबियस टूर एंट्रेवल से यह बताएंगे आपको कि किस तरह से आप अपनी छुट्टिया कर सकते हैं प्लान शाम च्छे बजे मिस मत कीजिएगा अगर दो तरीके आपके पास या तो यह शो देख करेंगे मिच्वल फंड के निवेशक कैसे फाइदा उठाए स्टेजी का और एसाइपी से कैसे करें एक लॉंग टर्म वैल्ट क्रेशिंग का प्लान साड़े च्छे बजे बाज़ार एट लाइफ आई कैसे करें कमा आई एस्बिया मिच्वल फंड के जोइंट सीयो और डी प्रवक माधिव पूरी बुष ने छोटे इंवेस्टर्स को दी है बड़ी कुछ कबरी का है कि मुच्वल फंड के साथ 200 रुपे एक से एसाइपी शुरू करने के विकल पर काम किया जा रहा है आज इसी पर होगी कवर स्टोरी मुच्वल फंड में निवेश अगर 200 या इस कि तेजी के साथ शुक्रवार के हाई के ऊपर बंद होता हुआ बैंक डिफ्टी और सेंसेक्स ने 102 पोइंट की लगाई है चलांग 79,978,000 से थोड़ा संचे मिटके पर सुमाल के पिंडेक्स कौन परसें मजबूत मिटके पिंडेक्स पी करीवन करीवन परसें मजबूत बं सब्सक्राइब और मुड़ माहुल एकदम बढ़िया फर्स क्लास आज के बाज़ार का हफते के पहले दिन मजबूत शुरात की है बाज़ा ने एक्सपर्स के मजबूत पैनल को इसके लिए देना होगा दन्यवाद कुनाल जी राकेज जी सुमिझ जी वाग्र साब का बहु मुझे इजाज़त दीजिए और दीप को बिल्कुल भी मत दीजिए सिर्फ मुझे लिए इप आपको नहीं है बताई करना है हर मंडे वैसे थो हम सामको के वीकली इंडेक्स को लाते हैं बट हर महिने में एक बार मंतली वाले मंतली वाले और हमारे स्टूडियों में भी आत अध्वास्ड वाइरीब्ड सुपर शचिति ने हम जिए इंट बार में आता है् सुपर श्रॉग The demand for food is rising and extreme weather conditions are causing crop failure. Agriculture is adopting a new approach. PolyMetex's Opto technology powers vertical farming enabling sustainable horticulture that offers essential बीटल नुट्रिए यर रांद, और बॉस्त्स चौप येल्स पर जलुद एग्रेन प्रवानट, विथरी बीजाना थाफ्टॉ अप्टो समीकंडॉर्टर्स आरेवरेवरेवरा तुम्से लेश जाना, तुम्से लेश जाना, तुम्से लेश रूड, अमजगाय? और बैंक भी. AU Small Finance Bank. बदलाव हमसे है. पिछने छे सालों से हर रोज यही हो रहा है. यह वो SIP है, जो चौदरी सहाब अपनी बेटी के लिए कर रहे हैं. जब जिन्दगी जीने का तरीका ही SIP है, तो जिन्दगी के लिए SIP क्यो ना हो? An Investor Education Initiative by HTFC Mutual Fund. Mutual Fund निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है. योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें. Mutual Fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. Options तो बहुट सारे हैं. कौन से options, Dr. साब? Call option, Put option, Stock option, Index option, Currency option और कितने option चाहिए आपको? अभान गया, Dr. साब? आप एक बहुत बढ़ी आप डॉक्टर ही नहीं लेकिन बहतरी ट्रेडर भी हैं. क्योंकि मेरे पास है U-Trade Algos. अभी यू-Trade Algos की back-tested strategy और fully automated algorithm के साथ ट्रेडिंग परी इतनी efficient और आसान कि लाइक प्रो ट्रेड करेगा पूरा हिंदुस्तान. U-Trade Algos with sharing. Investments in securities markets are subject to market risks. Read all related documents carefully before investing. ये है इंडिया के पुराने इंवस्टिंग की दुनिया. अब, इंवस्टिंग को बदलने आगया है. कुछ सुपर, complex market को करे सिंपल. आगया है Angel One Super App. जो इंडिया का investing बना दे. सुपर. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Experience a new Verilux progressive lens designed with artificial intelligence so it can predict your natural eye movement. Verilux XR Series for instantly sharp vision in motion and seamless transitions from near to far. Verilux by Esalor. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. Hardwin, a one stop for all hardware fittings and solutions since 1965 with over 30,000 sales outlets pan India. Hardwin, fittings that fit perfectly. Perfection redefined. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. अपने हमाला उसको कौन सम्हाले? दुनिया अपने हवाले, दुनिया अपने हवाले, दुनिया किस्के हवाले? ये हैं इंडिया अप जिस दुनिया ने हमको सम्हाला, वो है अपने हवाले? ये है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया. अब इन्वेस्टिंग को बदलने आगया है कुछ सुपर, कॉंपलिक्स मार्केट को करे सिंपल, आगया है अगया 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 है यह खे इन्डिया के पुराने इंवेस्टिंग बादने आ गया है कुछ सुपर Speed में बतर है इपन्स एंवेस्टिंगं अजय के लिए बदने तो है इंजनल्वन्वानुपर आप जो इंडिया का विन वेवारब शाली एक्तितु उब्सस्टर हो आफटे डीयू कैसा मधा है भरखन मुजिन और छूद डेयू एलसी इंट की जडिस फाली कि सकते डरक मेंदे अई प्रणी नानी को लेके बैंक जाना है एडरिस चेंज के लिए खमाल लेना प्लीस ब्रांच आओगी ऐसा क्यों चल्ड विडियो कॉल करते है ना प्लीस ब्रांच बंद हो जाएगी वल्कुम तो आयू 0101 दिजिटल बैंक के सारे काम हो सकते हैं सोच पतलो बैंक भी एएउ स्मॉल साइनांस बैंक बदलाव हमसे है नमस्कार सामको द्वारा प्राजिट सेग्मेंट मिशिन एस दी इंडेक्स का मंथली स्पेशल अपडेट आपके लिए आ गया है साम को नेक ऐसा प्लाटफर्म बनाया है जहां जाकर आप ट्रेड कर सकते हैं और उनके बनाए गए टूल्स का इस्तमाल करके इंडेक्स से बेटर रिटर्न्स कमा सकते हैं इस प्लाटफर्म को इस्तमाल करके मंथली विनर्स आज हमारная साथ स्टूडियो में जुडे होے हैं मेरे साथ हैं मनोज कुमार भार्दवाज साथ जो की नई दिल्ली से हैं साती मेरे साथ हरजीत कुमार साथ जो लुद्याना से हैं और साथी कुनाल मलिक साब जो भी लुधियानस हैं तो दोस्ट खास मेमान लुधियानस है और अफकोस सर आप नई दिले से हैं बहुत बहुत स्वागत है आप सब का मुंबई में हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत शुक्रिया आने के लिए इस समय और हमसे बात भी करने के लिए बाजार भी बढ़िया मूड महल में और उन सब में आपने बढ़िया परफॉर्मेंस भी दिखाई है मंतली इंडेक्स विनर्स भी रहे हैं तो एक बार थोड़ा आपके बारे में समझना चाहेंगे आपकी थोड़ी ट्रेडिंग जर्नी जाना चाहेंगे और फिर अफकोस जो बाजार में आपने धूम मचा है पिछले महीने उसके बारे में आप करें मनुश कुमार साब आप करिये शुरूआत जरा बताईए कब से आप बाजार में कैसी रही है तो दीरे दीरे मैं उसको एक्सपीरियंस के हिसाब से ट्रेड्स लेने लग गया दीरे दीरे प्रॉफिट भी होने लग गया अब थोड़ा प्रॉफिट अच्छा हो रहा है मजा भी आ रहा है और एक दिसंबर के बाज से तो बाजार अलगी बूर माहौल में है तो उसमें ट्रेड करने का मजा ही अलगा है मौके का फायदा भी उठा रहे है बिलकुल मौके का फायदा उठा है बिलकुल तो बड़ी है मौके का फायदा भी उठा रहे है बाजार की मूव भी अच्छी आ रही है और उसमें आपको अच्छा मुनाफ़ा भी और की परफॉर्मेंस भी बड़ी हारी है इतना मंतली गेंग कर रहे थे एक दिसंबर के राद उतना डेली गेंग कर से अरे वाँ जबरदस्त हो जो पिछले पांच साल में सबसे अच्छा टाइम यह चल रहे है बिलकुल चलिए अ हमें बहुत अच्छा गाइड किया है और हमेशा से हम आपको फालो करते रहे हैं और मैं एक रिटाइड परसन हूँ जी और मैंने साथ आठ साल हो गए मेरे को इस ट्रेड में शुरू में मैंने कैश में किया था कैश में डिलीवरी बेस्ट में बाद में फिर मैंने आप्श और स्टाक फूटर में सब करता हूं अब क्या है कि लेकिन आप्शन में मेरी एक स्ट्रेजी यह हमेशा इससे रही है और रहेगी कि मैं आप्शन को कभी सेल नहीं करता है यानि काल और राइटिंग नहीं करूँगा हमेशा और मैं लोगों को भी यही अडवाइज ठीक है काल राइट ना करें और पुट राइट ना करें मतलब पुट रइड और काल राइट नहीं करना है उसमें क्योंकि अन्लिंटिड रिस्क ऐर नहीं है लेकिन काल वाई और पुट बॉइम्ट तो यह उसको थोड़ा जैसे इंशुरेंस का प्रीमियम नहीं बरते हैं, तो मैं उसको उस सही तरह से लेता हूँ, जैसे आपने कोई प्रीपुट अप्शन भाई किया, या काल अप्शन भाई किया, 15 रुपए या 20 रुपए में, तो आपका वो प्रीमियम है, यू अगर सेल करेंगे, तो यह मेरी स्ट्रेजी रही है, और सबसे ज़्यादा मज़ा कहा आता है ट्रेडिंग कमरें, सबसे ज़्यादा अक्टिव कर लो, प्रीमियम ही तो ज़्यादा लगेगा, भाई करोगे या सेल करोगे, तो केरी फारवड कर सकते हो, तो अप्शन में क्या है, कि अगर तो इंदा मनी है, तो इतना रिस्क नहीं है, लेकिन आउट आप मनी है, तो बहुत ज़्यादा रिस्क है, वो इंट्राडे में भ दूसरा बात है, प्रीमियम बहुत ज़्यादा है, यह सही बात है, तो वैसे सारी टेडिंग कर लेते हैं, कैश भी कर रहे हैं, ऑप्शन भी कर रहे हैं, फूचर में ज़्यादा है, कुनार मलिक साब, आप भी थोड़ा अपने बारे में बता है है, आपकी बाजार की ज़र दूसरा है, उन्द गुच्चार में बता है और भी कर रहा हूं, और अगर इंटाडेडे फूचर भी थोड़ा बता है, फुचर में बदा रहे हैं, और जड़ा ठर्टे मुच दया में बाजा ज़यादा है, और ज़य में reco साब से मैं अपना decision on portfolio decide करता हूँ चलिये भड़िया था आपने कुछ जो trading insights के बारे में बात करी तो इसमें हमें अन्दी का सच भी मिलता है आपकी जो trading story है उसके बारे में हमें details भी मिलती है तो Manoj सार पहले आपके बारे में बात करते है जो आपका Samco trading score है वो almost 11 का दिख रहा है, winning trade percentage 86%, losing trade percentage 14%, average profit 2% का, average loss करीब 1-1% का, winning trade percent आपका professional trader से भी ज्यादा बढ़िया आपका आ रहा है, कैसे करते हैं इस जड़ा बताई है, अपने positions manage कैसे करते हैं, एक तो मैं पूरा study करता हूं उसको, जो मुझे लगता है कि जैसे segment rotation market में होता रहता है, मुझे लगता है जो कि अब ये segment चलने वाला है, या जो अभी तक नहीं चला है, अब इसका time आ गया, तो मैं उसको trades लेता हूं, और मैं कोई intraday सोचके नहीं लेता हूं, अगर intraday में अच्छा profit आ गया, तो मैं book भी कर लेता हूं, नहीं तो मैं उसको weekly या monthly भी hold करना पड़े, क्योंकि मैं futures में ज़्यादा trade करता हूं, तो rollover करना पड़े, मैं rollover भी कर लेता हूं, और उसको उसी तरह से जब अच्छा profit आता है, मैं उसको book कर लेता हूं, मतलब बहुत ज़्यादा greedy भी नहीं होता मैं, और discipline maintain करते हैं, और generally मैं चार्ट देखता ह हूं, जब तो मुझे लगता है support level के पास अगर आ गया है share, उससे थोड़ा वापस move कर रहा है उपर, तो उस तरह उस वक्त लेने की कोशिश करता हूं, और resistance level से पहले ही मैं exit कर जाता हूं, कि मतलब minimum risk लेके मैं उसको trade करने की कोशिश करता हूं. 86% का win-loss percentage बहुत ही impressive है sir, और हरजीत sir आपका भी अंदेखा सच देखे तो बढ़िया performance है, आपका Samco training source 16.2 दिख रहा है, आपका भी wearing trade 83% है, losing trade 17% है, average profit 7%, average loss 2%, बढ़िया तरीके से आप भी अपनी position manage करते हैं sir? sir, मेरा कोई technically तो मैं sound नहीं हूं, ना मैं chart के बारे में इतनी जानकारी है और मैं ज्यादा उस पर follow भी नहीं करता हूं, मेरा जो एक combo plan है, combo plan में मेरे 6-7 जो formula हैं, वो मैं आपको बता देता हूं, जैसे एक trend is front, दूसरा है price to earning ratio, ये combo है, सब एक ही किसी भी staff का, ये सब earning ratio, और fundamentals, management, और higher top, higher bottom बन रहा है, तो buy कर लो, lower top, lower bottom बन रहा है, तो sell कर दो, और दूसरा क्या है कि management उसका कैसा है, fundamentally कैसा है stock, और एक, मैं ये believe करता हूं, कि market na mostly, cycle जी भी चलती है, जो human psychology है, ये भी मेरे combo में आता है, human psychology में क्या है, जैसे greed and fear, दो ही तो forces हैं, जो market को चला रही है, greed and fear, greed है कि मेरे को थोड़ा हो रा जाए, और fear ये है कि कहीं ये भी ना गुगा दे, तो ये चारो, ये पांच-छा चीज़ जो है, अगर इसका combo plan बना के चला जाए, तो मेर ख्याल ठीक हो सकता है, इसलिए बहुत impressive आपका trading score है, जो आपने अपना formula बनाया है, बाजार का, वह साथ है, तो आप super hit success पा रहे हैं, कुनाल सब, आपका तो खेर off the charts performance दिख रही है, Samco trading score आपका 100 से जादा है, winning trade percentage 90% है, average profit 11%, average loss सिर्फ 1%, आप तो professional traders के भी उपर वाले levels पे कर रहे हैं, कैसे करते हैं सरे, जैनुएन बस होता है कि profit booking should be genuine and वो ही आपको बताया कि I believe in trend and again on news also, बाकी अब follow करता हूँ मैं आपको जी बिजा, सुबह ही जैसे अनेल सिंग भी सर ने कहा कि six months अभी और तेजी रहने वाली है, बड़ा अच्छा example उन्होंने समझाया, सुब जैसे मैंने के लिए एग्नोर ही करता है, यह थोड़ा ध्यान रगता है, अब दिन में कितनी position ले लेते हैं या अपने risk के साब से कितना manage कर लेते हैं, यह सर डिपेंड करता है on day to day basis, क्या रहेगा, अभी ऐसे गरम बाजार हो तो ज्यादा position भी ले ले लेते हैं, हो जाता ह हो जाता है, उसमें आच छे भी हो जाती है, साथ आट भी हो जाती है, कही वारी जैसे आज में पस खाली एक position है, तो depend करता है, अभी थोड़ा मुझे लग रहा है कि market एक थोड़ा dip लगा सकता है, बहुत ज्यादा नहीं थोड़ा लगा सकता है, तो मैंने थोड़ा positions कम करी ह अब जैसे अगर dip लगाएगा market तो मैं उसको फिर market मेंटर कर जाऊँगा, अभी थोड़ा correction है, बापस आप लोग लगा सकता है, तो मैं उनकी opening strategy, closing strategy, वो सब जरूर देखता हूँ, और उसके हिसाब से मुझे सच में बहुत support मिलता है, और बाकी Samco के जो tools हैं, जो ये average आप कैसा जीत रहे हैं, उसमें अंदेखा सच में बताते हैं कि आपको कौन सी strategy आपकी अच्छी काम कर लिए, कौन सी आपकी strategy खराब काम कर लिए, तो मैं उसी हिसाब से जो अच्छी strategy है, उसमें investment बढ़ाता जाता हूँ, जो खराब है उसमें से निकालता जाता हूँ, तो क्रेडिट आप तीनों का है, कि आप तीनों advice लेते हैं और फिर उसे follow भी करते हैं, और फिर अपनी भी समझ लगाकर, इसलिए इतनी बढ़िया, I think इतने impressive traders से बहुत कम मिलना होता है, तो बहुत-बहुत शुक्रिया आप तीनों का, मनोच सर, हर्जी सर और अपकोस कुनाल स आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए और अपनी ट्रेडिंग जर्नी के बारे में बात करने के लिए यह थे हमारे monthly index acers, इस Sam Commission Ace the Index के, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका भी इस शो में हमारा साथ देने के लिए स्टॉक मार्केट ना? सिर्यस बनोगे, तभी मार्केट का शेर बनोगे Investment and Securities Market are subject to market risks, read all the related documents carefully before investing और राजू, कैसी चलड़ी अलगो ट्रेडिंग? मौन बाई, देखो ना, एक भी ट्रेड टाइम पनी लगती, कभी पॉर्ट जाता है, कभी अलगो You trade algos with ShareIndia जब brokerage or algo portal हो एक साथ, तो trading हो hassle-free or lightning fast Investments in securities markets are subject to market risks Read all related documents carefully before investing जिस दुनिया ने हमको सम्हाला उसको कौन सम्हाले? दुनिया अपने अवाले, दुनिया अपने अवाले दुनिया किसके हमाले जिस दुनिया ने हमको सम्हाला वो है अपने हवाले पेश है साइम को डाइनेमिक असेड ऐलोकेशन पार्ट मोमेंटम में ये रहे एकुटी मोड में और जब भी रिस्क दिखे ये ट्रांसफॉर्म हो जाए डेट मोड में ताकि आप अपनी मंजिल तक बेफिकर पहुँच सकें तक का कोपन रेट तथा प्रतिवाश्य देशाम लौप पांच प्रतिशत का इंसेंटिव प्रस्ताविद किया है ट्रांच 4 इश्यू सब्सक्रिप्शन के लिए खुल चुका है सब्सक्राइब करने के लिए www.indyabullshomeloans.com पर लॉग आउन कीजिए स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS इंडिया Smarter Steals, Brighter Futures यह है इंडिया के पुराने इंवेस्टिंग की दुनिया पर अब इंवेस्टिंग को बदलने आ गया है कुछ सूपर टेक और स्पीड में बहतर है सूपर जो कॉंप्लिक्स मार्के को करे सिंपल जो इंडिया का इंवेस्टिंग हमेशा के लिए बदल दे वही तो है सूपर आ गया है एंजल वान सूपर आप जो इंडिया का इंवेस्टिंग बना दे सूपर Investments in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing Skill steel और दिल से बन रहा है भारत AMNS India Smarter Steels, Brighter Futures Investment in securities market are subject to market risks Read all the related documents carefully before investing एक खाली पंसा है आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आस्मान के नीचे खुजलाव अपनी पहेली का खोया हुआ अंश लिख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिस्सा The New Safari, Reclaim Your Life तुमसे विलेंज जाना, तुम में जी रूरूड, समझ गया है? जी सेट वा मामू, मिठायू की डिलिवरी चल रही है, CID के प्लानिंग डिरेविन नी बिटा, सब अलग अलग बैंक जा रहा है एसा क्यूँ, AU कारेंट अकाउन पे सब मिलता है मामू, सोच बदलो और बैंक भी AU स्मॉल फाइनांस बैंक, बदलाव हमसे है मामू, सोच बनेगा, बादनों पर चंके, हवाओ से मिलके वे बनाऊंगा उiegen değo के पंख गंधों पे लगा के, मैं बनाऊंगा मामू, सोच बनेगा, बनाऊंगी मैं तो बनेगा स्किल्स टील और दिल से बन रहा है भारत AMNS India. Smarter Steels. Brighter Futures. प्रस्तुत करता पतंजली 54 प्राश बेश कीमती जड़ी बूटियों से बना विश्व का सर्विश्रेश्ट 54 प्राश प्रायुज़क पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सच और पतंजली केशकांती एडवांस नई बालो गाए बालों को असमे सफेद होने से बचाए जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया जाना सही सुप्रीम कोट ने केंद्र सरकार के फैसले को बताया वैद फैसले के बाद जश्न मना रहें लूग सुप्रीम कोट के फैसले को पियम मोदी ने बताया एतिहासे कलिखा कोट ने एकता के मूल सार को मजबूत किया पियम ने फैसले को बताया उम्मीद की किरण आद शाम तक हो सकता है मध्यप्रदेश के सीम का एलान भूपाल में पहुंचे परिवेक्षक बड़े नेताओं से की मुलाकात विधायक दल की बैठर के बाद फैसला संभव कॉंग्रेसांस अधीरट साहू के कुछ ठिकानों पर आयकर की कारिवाई जारी रांची स्थित घर पर अधिकारी कर रहे जांच अब तक 351 करोड रुपए कैश बरामत बाजार में आज भी रिकॉर्ड हाई का सिलसिला रहा जारी निफ्टी बैंक निफ्टी और संसेक्स निचुआ नया शिकर संसेक्स पहली बार सब्तर हजार के पार चुट बूस्ट एंडि भी बॉस्निस तॉट रेद तन विच्टी बॉस्निस स्पेशल वीग बूस्न स्थितों पीजिन शेट गारी भी आपके चैनल जी बूस्नस ने बचाई धूम बिसनस पचल में वेल्थ creation week, business talk show में news for views और daily news bulletin में India 360 समेथ 5 categories में मिला सम्मान तमस्कार आप देख रहे हैं Zee Business शाम 4 बजे की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ स्वाती रायना और सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर पर एक नजर डाल लेते हैं सुप्रीम कोट से आज मोदी सरकार को बड़ी रहत मिली सुप्रीम कोट ने जम्मू कश्मीर से आनुच्छेद 370 हटाने के फैसले को बरकरा रखा है CJY, D.Y. चंद्रचूड ने कहा जम्मू कश्मीर भारत का अभिन अंग है इसके कोई आंतरिक संप्रभुता नहीं है 5 अगस 2019 को मोदी सरकार ने जम्मू कश्मीर से आनुच्छेद 370 के प्रभाव को खत्म कर दिया था साथी राज्य को दो हिस्सों जम्मू कश्मीर और लदाख में बांट दिया गया था और दोनों को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था केंद्र के इस फैसली के खिलाफ सुप्रीम कोट में कुल 23 अरजियां दी गई थी जिसके बाद आज सुप्रीम कोट ने ये फैसला सुनाया है और सुप्रीम कोट के फैसले के बाद प्रधान मंत्री ने ट्वीट कर कहा कि आज का फैसला सिर्फ कानूनी फैसला नहीं है यह आशा की किरण है उज्वल भविश्य का वादा है और एक मजबूत अधिक एक जुट भारत के निर्मान के हमारे सामोहिक संकल्प का प्रमाण है और सुप्रीम कोट के फैसले के बाद राजनीती भी शुरू हो गई गुलाम नभी आजाद ने कहा कि इस फैसले से जम्मू कश्मीर को नुकसान है तीन महने चार महने इस पर बहस हुई पारलिमेंट के अंदर और मुक्तिलिफ बुकला ने अलग अलग पार्टीज को और रियासत जम्मू कश्मीर को लोगों को रिप्रेजिन्ट किया और उसके बाद जो आज यूनैनिमस फैसला आया उससे मेरे ख्याल में जम्मू कश्मीर के सभी लोग चाहे वो कश्मीर के हूं या जम्मू सोबा के वो खुश नहीं इससे हमारी स्टेट की एकानुमी को बहुत नुक्सान होगा जमीने महंगी हो जाएंगी पुरे हिंदोस से यह बात हवा में थी तो अब कमस्कम स्पष्ट हो गया है कि जो हुआ वो वैद्य था राजनेटी ग्रूप से चाहे कोई समझे कि नहीं होना चाहिए था वो बात और है लेकिन लीगल दिश्टी कोन से न्यायक दिश्टी कोन से वो वैद्य है एक तो बात ही हो गई दूस नीचाहिए मैं आरम से कह रहा था कि जो जम्मू कश्मीर को काट के दूसे में घर कि और इसको यूनिटेट्री बना दिया वह हमें स्वीकार नहीं था किसी को किसी के गले से नहीं उतर रहें कि क्युक्कि जम्मू कश्मीर ये बहुत विशेश है राजिता और जम्मो कश्मीर पर इस सुप्रीम खबर को विस्तार से बता रहे हैं हमारे सहोगी अर्विन सिंग अर्विन से ही जानते हैं कि आखिरकार आज सुप्रीम कोट की सुनवाई में क्या हुआ निश्य तोर पर सुप्रीम कोट का ये एक इतिहासिक फैसला है सुप्रिम कोट ने माना कि आर्टिकल 370 के तहट जम्मो कश्मीर को जो विशेस राज्य का दर्जा मिला है उसको हटाने का केन सरकार का फैसला पूरी तरीके से सविधानिक है कोट ने ये भी कहा है कि जम्मो कश्मीर की सविधान सभा की गैर मौजूदगी में राष्ट पती आर्टिकल 370 को हटाने का फैसला ले सकते हैं कोट ने यहाँ तक कहा कि सविधान सभा की शिपारिस को मानने के लिए राष्ट पती कभी बात दे थे घी नहीं राश्टपती अपने विवेक से आर्टिकल 370 को हटाने का फैसला लेने का अधिकार रखते हैं और यहाँ पर राश्टपती ने जो फैसला लिया है उसे सवधाने कुतूब पर वैद भी माना जाएगा इसके अलावा कोट के सामने एक सवाल ये था कि जिस वक्त जम्मो कश्मीर का भारत में विले हुआ उसी वक्त जम्मो कश्मीर ने अपनी संपर्भूता अपनी स्वानटरी पूरी तरीके से भारत को सरंडर कर दी थी और जम्मो कश्मीर उस दिन के बाद से कभी संपर्भू राजेर नहीं रहा है और जम्मू कश्मीर उस दिन से भारत का अभीन हिस्सा रहा है तो कोट ने यचे करता हूँ कि इस दलिल को भी खारिज किया एक बड़ा सवाल कोट के सामने ये भी था कि क्या बिना जम्मू कश्मीर विधान सभा की मंजूरी के क्या देश का सविधान जम्मो कश्मीर पर लागू किया जा सकता है क्या राश्पती ऐसा फैसला ले सकते हैं तो इस पर भी कोट ने असाफ किया है कि बिना जम्मो कश्मीर की सिपारिश के भी उनकी मंजूरी के भी राश्पती आर्टिकल 370 को पूरे देश के सविधान को जम्मो कश्मीर पर लागू करने का फैसला ले सकते हैं कोट के सामने जम्मो कश्मीर पुर्ण गठन बिल्को भी चैलेंज किया गया था जिसके तहर जम्मो कश्मीर को दो केंदर सासित प्रदेशों में बाटा गया था दो हजार चोबिस तक वो जम्मो कश्मीर में विधान सभा के जिनाव संपन कराएं इस पूरे फैसले में कोट ने आर्टिकल 370 को हटाने के राष्टपती के फैसले को पूरे तरीके से सविधारिक तोर पर वैद माना और कहा कि उसमें कोई खामे नजर नहीं आती लेकिन कोट ने साथ में ये कहा है कि आर्टिकल 370 को हटाने में या यू कहिं सविधान में बदलाव के लिए आर्टिकल 370 का जिस तरीके से स्तेमाल किया गया वो गलत है आर्टिकल 370 दरसल सविधान की वैख्या से जुड़ावा आर्टिकल है जब सविधान के किसी पहलू पर कोई भरम की सती पैदा होती है तो हम आर्टिकल 370 को देखते हैं कि आखिर इसका मतलब क्या निकाला और 5 अगस 2019 को जो समयधानिक आदेश जारी किया गया उसमें एक प्रावधान ये भी था कि आर्टिकल 366 में एक नया क्लोज जोड़ दिया गया जिसके तहती है साफ किया गया कि आज के बाद जम्मू कश्मीर की सविधान सभा को ही जम्मू कश्मीर की विधान सभा समझा जाएगा और चुके उस वक्त राश्पती सासन जम्मू कश्मीर में लागू था और ऐसे में विधान मंडल की यानि जम्मू कश्मीर विधान सभा की जो शक्तिया थी वो पूरी तरीके से संसत के अधिकार में थी तो इसका एक मतलब ये भी हो गया कि सविधान सभा पूरे फैसले को अगर सार रूप में देखें तो सविधान पीट के पांचो जज इस बात को लेकर एकमत हैं कि आर्टिकल 370 हटाने का जो सरकार ने फैसला लिया उसमें सविधानिक रूप से कुछ भी गलत नहीं है और राश्टपती को यक्तियार बनता था ऐसा फैसला ल अब सभी निगाहें मध्यप्रदेश और आज स्थान पर लगी हुई है मध्यप्रदेश में आज सीम की रेज खत्म हो सकती है सीम के ऐलान को लेकर आज भूपाल में बीज़पी विधायक दल की बैठक है जिसमें विधायक दल का नेता चुना जाएगा और इसके बाद सीम के नाम का आधिकारिक एलान होने की पूरी उमीद जताई जा रही है और बैठक जे पहले परिवेक्षक के लक्षपन ने कहा कि सीम पर विधायकों की राय के बाद आलाकमान फैसला लेगा वहीं बीज़पी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि आज सस्पेंस खत्म होने वाला है आज शाम में विधायक दल के बैटक होना विधायकों से आज कच्छा करेंगे बाद में हमारे आज मनौलाल कट्टर जी के नेतुत में जो कम्टी तीन सरस का कम्टी है तो पूछताच करेंगे बाद में हमारे अलकमान उसके पर निरने लेगा अब मंगलवार को बीजेपी विधायक दल की बैठक तै हो गई है जैपूर में बीजेपी प्रदेश मुख्याले पर कल बीजेपी विधायक दल की बैठक होगी कल तीनों परिवेक्षक 11 बजे जैपूर पहुंचेंगे लंच के बाद विधायक दल की बैठक होगी लेकिन लंच से पहले अनौप चारेक बैठक करेंगे परिवेक्षक वहीं बैठक को लेकर बीजेपी प्रदेश कार्याले से विधायकों को फोन कॉल्स भी दिये जा रहे हैं कल तीनों परिवेक्षक राजनाज सेंग विनू तावडे और सरोज पांडे विधायक के साथ मंधन करेंगे विधायक दल की बैठक में चर्चा के बाद सीम के नाम का एलान होगा मध्यप्रदेश और आजिस्तान में सीम फेस को लेकर अभी भी सस्पेंस बरकरार है जीमीरिया समबादातार राहुल मिश्रा से समझते हैं कि आखिरकार ये सस्पेंस कितनी जल्दी खत्म हो सकता है कौन होगा मुख्यमंतरी इस पर से सस्पेंस अबूर जाएगा आखिर में मध्यप्रदेश का कौन मुख्यमंतरी होगा क्योंकि विधायक दल की बैठक चल रही है और इस विधायक दल की बैठक के लिए तमाम जो परिवेक्षक हैं तो तीसरी बार ये परिवेक्षक यहां पर पहुंच रहे हैं क्योंकि 2004 में उमा भारती के बाद 2005 में बावलाल गौड के इस तीपे के बाद इसके बाद ये परिवेक्षक यहां पर पहुंच रहे हैं और ये काफी महत्पूर ये बैठक हो जाती है और इस बैटक को में के बदे नजर अब यह देखना होगा कि क्या क्योंकि सिराज सिंग चोहान लगतार मुख्यमंतरी यहां पर बनते हुआ हैं तो इसके बाद अब यहां पर कौन मुख्यमंतरी बनता है यह एक एहम सवाल है और क्या सिराज सिंग चोहान को ही यहां पर रिपीट किया आता है या किसी और को यहां पर मुख्यमंतरी के तौर पर दिया आता है और इसलिए यहां इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए ही यहां पर फैसला लिया जा सकता है क्योंकि इंतजार अब करना होगा आज संभौता ही यह माना जा रहा है कि मदपर्देश में उस बात का उजागर सामना निकल करके सामने आजागा क्या आखिर में यहां पर मुख्यमंतरी कौन रहेगा और रास्थान की एदिबात किया जाजा तो रास्थान में भी क्योंकि वहां पर भी बैटक कल बुलाई गई है ग्यारा बज़े यह बैटक बुलाई गया है और इस बैटक से एक सबसे महतपूर्ण चीज leash है कि किस तरीके से यहां वहां पर किसको साधा जाता है क्या वसंदरा राजे सिंदिया को एक बार दुबारा से रिपीट यहां पर किया जता है या किसी और को वहां पर लाए जाता है ये एक बड़ा फैक्टर होगा इन सभी चीजों को लेकते हुए लेकिन जो भी नाम यदी चुना जाएगा जिसको भी उसमें तमाम सोसल इंजिनिरिंग के साथ साथ में 2024 के लिहाज से देखते हुए इन सभी चीजों को साथते हुए ही किसी नाम के भी यहां पर घुशना की जाएगी राजस्थान हो चाहें मध्यपरदेश हो मध्यपरदेश से आज यह दिकाहा जाए तो नाम निकल करके सामने आ जाएगा कि मुख्यमंतरी कौन होगा राजस्थान का इंतजार करना होगा कि आखिर में कल राजस्थान में कौन यहां मुख्यमंत्री होगा उस पर से कहीं सीधे तोर परदा उड़ जाएगा तो बस कुर्समाई का इंतजार और और इसके बाद कौन होगा राजिस्तान और मुध्य प्रदेश में मुख्य मंत्री इस पर सस्पेंस खत्म हो जाएगा जादा जानकारी देते हो हमारी से होगी राहुल मिश्रा साथ दीरेश सागों के ठिकारों पर चल रही चापे मारी को लेकर बड़ी ख़बर सामने आई है आपको पता है चापे मारी के बाद आप पूछताच का दौर शुरू हो गया है इंकम टैक्स विभाग अब अधिकारियों और कर्मचारियों से इसमाब कीजिए आप अधिकारियों से आप दौर ए शुरूरिग ब्लूरिफ बनाने का निवस्टाइब अधिका ये शार है आरोक्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल्य है पतन्जली चवन खाश है बेदाग चांग, beautiful flooring वर्मॉरा बचा गया नूस्ताइब वर्मॉरा ताइब, flooring beautiful बनाने का नूस्ताइब Prestonic Engineering Limited launches its IPO on SME Emerge platform Issue price of Rs. 72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11th December 2023 and closes on 13th December 2023 IPO lead managed by FinShore Management Services Limited सपनो की नाओं लेके चलू मैं, साथ में तू हो मेरे क्यूंकी तू खास है, ये हैसास है सांसों की तरह तू दिल के पास है 70 years of trusted care, backed by science and innovation क्यूंकी तू खास है देखो यार, जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं पता नहीं कब फोटो पे हार चड़ जाए और फैमली का फ्यूचर बच्चों की पढ़ाई ए खत्रें पढ़ जाए तो आज ही पॉलिसी बजार से एक करोड का टर्म लाइफ इंशोरेंस कराओ सिर्फ 525 रुपे महिने से शुरूब मोदी सरकार की गैरंटी भारत होगा घरीबी मुक्त पांच सालों में 13 करोड 50 लाख लोगों को घरीबी से बाहर निकाला हमारा संकल विकसित भारत हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां, प्रेशानियां, बदिंतजामियां हमारे शहीदों को इस बात की कते ही चिंता नहीं थी के देश को आजादी मिलेगी जा ना लिकिन उनको एक बात ही चिंता थी के आजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा, देश के हालाद क्या होगी हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताकि हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगह-जगह पर सरकारी दफ्तरों में धक्ये खाएं परिशानियों का सामना करना पड़े अगर जंग सबने अकठे होकर लड़ी थी अजादी की तो फिर सुख सुहूलते भी सबको इकठी मिलनी चाहिए। हम तो शहीदों के पाउं की मिट्टी के एक धूल के तिनके के बराबर भी नहीं है। लेकिन ये बसंती रंग की पग शहीदों के सपनों और इरादों की हमें याद दिलाती रहती है। कि हमारे देश में आम लोगों के सिर्फ दिन रात नहीं, आलात बदलने चाहिए। चुनाव के समय हम लोगों के पास जा सकते हैं, तो चुनाव के बाद सरकार बनती है, तो सरकार बनने के बाद भी सरकारों को जनता के पास जाना चाहिए, ना के जनता सरकारी दफ्तरों में खजल को आ रो, यही आजादी के असली माइने है, शीदियाजम सरदार भगत सिंग अब सरकारी δफतरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं बसडाइल करें 1076 और सरकारी सोविधायें अपने घर पर ही पाएं पंजाब की भगवंतमान सरकार आपके दवार एक खाली पंसा है आपके अंदर जिसका जवाब आपको मिलेगा सिर्फ खुले आसमान के नीचे निख डालो अपनी कहानी का खोया हुआ हिस्सा The New Safari, Reclaim Your Life ये शक्ति है इसमेन अधी शोक्ति है अईरुवेद का ये सार है आरोग्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल्य है पतंजली चवनथाश है बेदाक चांद, ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मोरा, मचा गया नीउस्टाल वर्मोरा टायल्स, फ्लोरिंग व्यूटिफल बनाने का नीउस्टाल जैलिंट एडवांस LRF Refined TMT Bars निर्मान का रियल हीरो प्रेजेंट टॉप गेनर्स और अब बाजार की बाद सोमवार को भी बाजार में तेजी वाला रुख कायम रहा इंट्राडे में सेंसेक्स पहली बार 70,000 के पार निकला अंत में सेंसेक्स 103 अंग चड़कर 69,928 के लेवल पर बंद हुआ निफ्टी 28 अंग चड़कर 20,997 के सतर पर बंद हुआ बैंक निफ्टी 52 अंग चड़कर 47,314 के लेवल पर बंद हुने में काम्याब रहा और इस बुलिटन में बस इतना ही रुखेंगे एक ब्रेक के लिए देखते रहिए जी बिस्मिस बेदाक चांड ब्यूटिफल फ्लोरिंग वर्मॉरा मचा गया न्यूस्टाइल वर्मॉरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल वर्मॉरा टाइल्स फ्लोरिंग ब्यूटिफल बनाने का न्यूस्टाइल हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां प्रेशानियां बद इंतजामियां हमारे शहीदों को इस बात की कते ही चिंता नहीं थी के देश को आजादी मिलेगी जा ना लिकिन उनको एक बात ही चिंता थी के आजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा देश के हालाद क्या होंगी हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धक्के खाएं परिशानियों का सामना करना पड़े अगर जंग सबने अकठे होकर लड़ी थी अजादी की तो फिर सुख सुहूलते भी सबको इकठी मिलनी चाहिए। हम तो शहीदों के पाउं की मिट्टी के एक धूल के तिनके के बराबर भी नहीं है। लेकिन ये बसंती रंग की पग शहीदों के सपनों और इरादों की हमें याद दिलाती रहती है। कि हमारे देश में आम लोगों के सिर्फ दिन रात नहीं, आलात बदलने चाहिए। चुनाव के समय हम लोगों के पास जा सकते हैं, तो चुनाव के बाद सरकार बनती है, तो सरकार बनने के बाद भी सरकारों को जनता के पास जाना चाहिए, ना के जनता सरकारी दफ्तरों में खजल को आ रो, यही आजादी के असली माइने है, शीदियाजम सरदार भगत सिंग के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे बलके सरकारी दफ्तर खुद चलके लोगों के घर पर आएंगे अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नही बस डाइल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं पंजाब की भगवंत मान सरकार आपके द्वार मेरे पिता जी ने ना ये शेर्स में भी इंवेस्मेंट किया PSS को फोन लगा PSS? ये आपके फिजिकल शेर्स को विजिटल करते है PSS फिजिकल शेर्स सलूशन जैसा नाम जैसा काम मोधी सरकार की गैरंटी हर गरीब का मुफ्त इलाज 55 करोड लोगों को दी हर साल 5 लाख रुपे तक के मुफ्त इलाज की निश्चिन्त था हमारा संकल्ब विकसित भार हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां, प्रेशानियां, बद इंतजामियां हमारे शहीदों को इस बात की कते ही चिंता नहीं थी कि देश को आजादी मिलेगी जा ना लिकिन उनको एक बात ही चिंता थी कि आजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा देश के हालाद क्या होंगे हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धक्के खाएं परिशानियों का सामना करना पड़े अगर जंग सबने कठे होकर लड़ी थी अजादी की तो फिर सुक सुहूलते भी सबको एकठी मिलनी चाहिए हम तो शहीदों के पाओं की मिट्टी के एक धूल के तिनके के बराबर भी नहीं है लेकिन ये बसंती रंग की पग शहीदों के सपनों और इरादों की हमें याद दिलाती रहती है कि हमारे देश में आम लोगों के सिर्फ दिन रात नहीं पालात बदलने चाहिए चुनाव के समय हम लोगों के पास जा सकते हैं तो चुनाव के बाद सरकार बनती है तो सरकार बनने के बाद भी सरकारों को जनता के पास जाना चाहिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे बलके सरकारी दफ्तर खुद चलके लोगों के घर पर आएंगे अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं बस डाइल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं पंजाब की भगवंत मान सरकार आपके द्वार सामको और Zee Business ला रहे हैं एक यूनीक शो जो करेगा स्टॉक मार्किट के इंडिक्स एसर्स की पहचान जो बन सकते हैं शेर बाजार के बड़े नाम सामको इन असोसियेशन विट Zee Business प्रिजेंट्स मिशन एस दि इंडिक्स शो वीकली सेग्मेंट ओनली आउन Zee Business क्यों हो गया जूट से सामना कौन सा जूट जो इतने सालों से आपके जूट पेस ने ओरिल केर के बारे में बताया है तो फिर सच क्या है ट्रूट पेस्ट पतंजली दंत कांती आयरवेद और साइंस ने मिलकर बनाया है इसे इसकी सोला जडी बूटियों से मिले आपके दातों और मसूडों को कम्प्लीट औरल हेल्थ का सच नवस्कार आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी प्लस मैं हूँ दीपा क्या दो अपने इस शो में हम घर खरिदारों की बात को मजबूती के साथ उठाते रहते हैं और इस बार भी एक ऐसी रियल स्टेट कंपनी की मनमानी का दिकर करने जा रहे हैं जिसका नाम सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे दरसल मामला है ग्रेटर नॉइडा के सेक्टर 27 का प्रोजेक्ट का नाम है गोद्रेज गोल्फ लिंक चार लाक वर्ग मीटर से बड़े इस प्रोजेक्ट में 300 के आसपास विला है एक विला की कीमत शुरू होती है करीब पौने 3 करोड रुपे से पूरी तरह से तयार हैं बिग चुके हैं और घर खरीदारों ने 90% रकम अदा कर दिया इतना कुछ सुनकर आपको लगेगा कि सब कुछ ठीक है लेकिन आगे की कहानी चौकाने वाली है दर असल कई फेज में बन रहा है इस प्रोजेक्ट के पहले फेज को 2021 में पूरा होना था प्रोजेक्ट पूरा हो भी गया है लेकिन ओसी नहीं मिलने के चलते घर खरीदारों को पॉजेशन नहीं मिल पा रहा है लोग EMI भी दे रहे हैं किराया भी दे रहे हैं और कब तक घर मिलेगा किसी को नहीं पता इस पर नोईडा थॉरिटी से भी मैंने बात की गोद्रेश प्रॉपर्टीज को इमेल किया उनका बयान भी आया है आपको सुनाएंगे लेकिन पहले बात करते हैं उन लोगों से जो इस प्रोजेक्ट के सबसे एहम किरदार हैं दिक्कत से जूज रहे हैं हमारे साथ कुछ महमान है इस मामले पर बात करने के लिए उनसे आपका परिशे कराते हैं हमारे साथ रवी सिना है हमारे साथ अभय उपाद ध्याए है प्रेसिडेंट एफपी सीई जो की घर खरीदारों का संगठन है और सदर से हैं रेरा की सेंट्रल एडवाईजरी कमिटी के हमारे साथ रिश्ची और सोनिया सहनी है और हमारे साथ विनोद महता जी है जो की ग्राहंक है पार्कलीन गूदरिज गोल्फ लिंक है तो सबसे पहले सुनिया जी आपके पास आएंगे और आप से जाना चाहेंगे कि आपने कब घर बुक किया था कब पोजेशन का वादा किया गया कितना पैसा आप दे चुके हैं और अब आपको क्या कुछ कहा जा रहा है सर हमने 2018 में जब इसका प्री लाँच था उसी दौरान घर हमने बुक कराया था और हमें पोजेशन एस पर BBA बिल्डर बायर अग्रिमेंट के हिसाब से हमें मिलना था यह प्रोजेक्ट 2021 में तो हम रेंट पर शिफ्ट हो गए यही सोचके कि और EMIs और आपको पता ही है कि घर खरीदना इस नौट इसी और और गॉद्रेज का हमने यही सोचके लिया था क्योंकि गोद्रेज is a reputed builder it's a renowned name तो हम लोगों ने यही सोचा था कि ठीक है अगर वो गोड्रेज 2021 में मिल जाएगा तो ठीक है हम उससे साफ से चले बट 2021 में निकल गया सर 2022 निकल गया अब 2023 भी निकल गया बट I don't know कोई स्टेटस हमें पता नहीं है कि हमें घर कब मिलेगा कब नहीं जो इनकी थे जो भी इनके पेमेंट के जो फ्लैक्स है वो हमने बिल्कुल टाइमली अपनी पेमेंट्स जैसे जैसे इनका था वैसे वैसे हमने पेमेंट्स कर दी सारी सब कुछ कर दिया अभी आज तक हम 90% payment already कर चुके हैं builder को and 10% सरफ हमारा pending है which is जो हमने देना ही possession पर है एक बात मैं और आड़ करना चाहूंगा कोविट के दौरान हमने थोड़ी सी payment हमारी एक दो किस्ते हमारी लेट हो गई थी तो गोडरे जिया में डाई लाक रुपे उस पर इंट्रस्ट किया था और एस पर बिल्डर बायर एग्रिमेंट अब जो डिले हो रहा है उस पर उनका इंट्रस्ट बनता है जो की company सिरे से खारिज कर रही है कि वो नहीं देंगी विनों जी आपका क्या मामला है आपको क्या वादे किये गए थे आपने अब तक क्या भुगतान किया है वो एक बर विस्तार से बताईए मेरा मामला मैंने भी जो है इनका construction stage में जब इनकी construction स्टार्ट होगी थी मैंने subsequent stage बे क्रीदा था मैंने purchase किया था December 2019 में वह committed date तो इनकी जो रहरा के साब से और जो मेरे को भी उनको कमिट की थी डेट ऑफ डिलीवरी वासी December 21 अल्डी पेमट मेरी तरफ से भी सब पेमट बिल्कुल टाइम पर एक दिन का भी डिले नहीं इनके साथ किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं हो इनके तरफ से कोई क्लियर आंसर नहीं क्या प्रॉल्लम है कप पॉजेशन मिलेगा इनकी तरफ से कुछ नहीं बिल रहा इसलिए सरकार में भी कई जगा लिखा है पर वहां से बिल्कुल कुछ समझ नहीं आदा कि कुछ होगा नहीं होगा क्या होगा कुछ समझ नहीं आदा ठीक है ये स्थिति है होम बायर्स की जिनने 2021 में गोल्फ लिंक का पॉजेशन मिलना था लेकिन अभी तक स्थिति साफ नहीं है हला कि हमारे पास गोद्रेज प्रॉपर्टीज का बयान आया है और नुईडा अथॉरिटी के सीईयो का भी बयान है आगे आपको बताएंगे लिकिन रवी जी पहले आपसे समझना चाहेंगे कि मैं आपकी ब्रैंड एक्स रिपोर्ट देख रहा था आपने गोद्रेज को ब्रैंड लीडर का खिताब दिया है ब्रैंड लीडर के साथ इस तरह की समस्याएं हैं तो बाकी का फिर क्या हाल होगा गोद्रेज हमारे लेटेस्ट रिपोर्ट में ब्रैंड लीडर नहीं रह गई है वो ब्रैंड लीडर थे कोवीड के पिरियड में और कोवीड के पिरिय मैसेज गया था लोगों को लगा कि यह एक ऐसी कंपनी है जहां पर डिफॉल्ट नहीं होंगे क्योंकि वो हमारा पैसा अफ्रण नहीं माग रहे हैं लेकिन पिछले दो सालों में हमारी रेटिंग में वो लगातार नीचे आये हैं और यह कहना गलत नहीं होगा कि उनकी ब्रां जो मैनेजमेंट है वो इतना एरोगेंट है कि वो अपने बायर से बात तक करना जरूरी नहीं समझता है जो अपना उनके पेंट पॉइंट को अगर समझना है तो उनके बिजनस मॉडल को देखना पड़ेगा जिस चीज को एक एवरेज पायर जिस प्रोजेक्ट को गौदर का नहीं है वो एक लोकल प्लेयर के साथ जेवी जेडी मॉडल पे काम हो रहा है और जब गौदरेज ऐसा एक बड़ा ब्रांड अपना उनको नाम देता है तो उनका जो बैगेज होता है वो गौदरेज पर शिफ्ट होता है ज्यादा तर प्रोजेक्स ऐसे हैं जहां पे ये गौदरेज प्रोपर्टी हमारी रेटिंग में दो साल पहले नाशनल ब्रांड लीडर बने थे जो लगातार नीचे की परस जा रहे हैं ठीक है अब अब अपाद्या जी आपके पास आने से पहले आपको बता दें कि गौदरेज प्रोपर्टीज ने हमें अपना जवाब भ सकते हैं उन्होंने अंग्रिजी में अपना पक्ष रखा है आप पढ़ सकते हैं तो ये पूरा उन्होंने जवाब भेजा है आप खुद पढ़िए आप खुद समझेए कि वो कहना क्या चाह रहे हैं हलाकि हम उसको ट्रांसलेट करें उससे बेटर है कि आप सीधा साधा सव हमने जो मिल रही है इसमें कई चीजे निकल के सामने आ रही है पहली बात तो ये कि हम लोग जब भी डिबेट किये या जब भी हम लोग कोई कॉण्फिर्स में मिले तो सब ने ये समझाया कि आप जो है फ्लाइब आइट ना करें उनसे घर न ले कोई रिनाउंड बिल्डर ने तो क्या ये जिस बिल्डर से लिए हैं क्या हो रिनाउंड नहीं है पहला सवाल दूसरा चीज़ देखे तीन बातें जो यहां पे निकल के आई है मैं उस पे आप लोगों का ध्यान लेना चाहता हूं पहला बात सोनिया जी ने कहा कि हमने प्रिलाउंच में लिया था दो ने कुछ टो डिफ्रेंट्स होगा और वह. तो क्यों आज भी उनके रहते हुए भी प्रिलांच हो रहा है तो क्यूं हो रहा है प्रिलांच का मतलब जितना मैं समझता हो कि उसमें कई चीजें कई जो रोगेंट मुधन नहीं की गई हैं मैं detail में जाना नहीं चाहता क्योंकि उन्होंने फिर लॉंच भोला तो मैं अजूम करते हैं को डिफरेंस होगा दूसरी बात इन्होंने कहा अभी सुनिया जी के साथ जो साथ बैठे में उन्होंने बताया कि उन्होंने थाई लाख रुप्र इंट्रेस्ट दिया धीपक जी मैं यह जानना चाहता हूं मैं हर बार कि जब बी 검 tại कोई आप डिफॉल्ट करते हैं तो वह आपसे इंट्रेस्टरं ले लेता है लेकिन जब वो करता है तो वह इंट्रेस्ट ापको देगा या कि नहीं देगा या उसके लिए आपको कोड जाना पड़ेगा मैंने ये बात बार बार उठाई है मैं फिर कहा रहा और ईप्सारी इस बात की जिम्मेदारी कहां तैहेड़ी कौन जिम्मेदार को चाहिए मैं उसको चौड़ के ये सब बज़ी हं अब आप तीसरी बात को मैं आता हूँ यहाँ टेट नहीं नहीं मॉत Não आप बताइए आज की डेट में रेरा में यह क्या तो आपको अगर रेरा को लगता है कि मेरे पास में इतने प्रोजेक्ट आ गए हैं आप सारा काम कर रहे हैं जो काम आपको बाद में प्रियोर्टी का है उसके लिए आपके पास समय है लेकिन हमारे कोई प्रियोर्टी को तो मैं तो सीधा और सीधा रेरा पास के पास जा रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं तो आपको क्या जवाब दिया जा रहा है सर हमें कोई पुकता जवाब नहीं मिल रहा है आप अगर विजिट करेंगे जाकर साइट अगर आप जाकर देखेंगे तो इस अल्मोस्ट यू नो रेडी तो मूव इन जो क्रेस्ट है जब हमारा पैमें डिले हुआ था वो भी इस ताइम पर उनमें कोई हिमानित्य नी थी यह सोचने की कि यार इस ताइम पर सब के ओपर एक डिफिकल्ट टाइम आया हुआ है और इस ताइम कैसे कैसे लोग अपने सब कुछ मैनेज कर रहें बढ़ हमारे हमें हमें याद हैं हम कभी बूलेंगे निंसिडेंट जब वो हमारा एक-दो महीने का डिले था बहुत साथा डिले था और उन्होंने हमें वो एक-दो महीने की भी ग्रेस नहीं भी थी है और बहुत रूथलेसली हमें यह आंसर मिला था कि हम आपको डिपॉर्ट में डाल देंगे और यह हम आपका जो फ्लाट है वो हम वो कर देंगे विरो जी आपसे क्या कहा जा रहा है पोजेशन को लेकर देखिया मैं इनसे कई बर मिलिया इनको लिखे भी दे दिया एक तो इनकी जोने स्टीरोटाइप रिप्लाई आती है जैसे आपके पास आई है इसे वो बड़ा स्टेंडर जैसे कोई इनकी तरफ से कभी कोई कमिट्मेंट नहीं रहा कि वियार सिंसिर्डी वर्किंग एंड विल बी डान इन डू को टाइम एक तो यह अच्छा दूसरा क्या है कि अगर इन से वो उसकी डिमांड करो कि आप मेरे को रहा के साब से मंतली आपनी पेमन वह जो कमपसेशन इस हमारा कोई फॉल्टी नहीं है हमने तो अपनी दब से कंसेक्शन कर दी और बिल्कुल किसी तरह का एरोगेस इनके यह इतनी नहीं यह सुनते नहीं किसी की नहीं सुनते मैं आपको बताओ इनका दूसरा इसी मैंने जब गोद्रेज के चक्कर में गोद्रेज वुट सेक्टर 43 में भी मैंने इनके अपलाई किया उस समय इनके जो शडूल कंपलीशन थी पांच साल की थी इन्होंने दो साल में मेरे वो आफ़त करके दो साल में 90 परसेंट पेमर्ट ले ली इनके पास OC भी आ गया मार्च में और अभी तक यह प्येशन नहीं दे रहे और उसका को जबा मुश्किले खड़ी करते हैं तो छोटे मोटे ब्रैंड्स का क्या हाल होगा इस सर्चा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हुए लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां प्रेशानियां बदिंत्जामियां हमारे शहीदों को इस बात की कतई चिनता नहीं थी के देश को आजादी मिलेगी जा ना लिकिन उनको एक बात ही चिंता थी कि आजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा, देश के हालाथ क्या होगी हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धक्के खाएं परिशानियों का सामना करना पड़े अगर जंग सबने कठे होकर लड़ी थी आजादी की तो फिर सुक सुहूलते भी सबको एकठी मिलनी चाहिए हम तो शहीदों के पाओं की मिटी के एक धूल के तिनके के बराबर भी नहीं है लेकिन ये बसंती रंग की पग शहीदों के सपनों और इरादों की हमें याद दिलाती रहती है कि हमारे देश में आम लोगों के सिर्फ दिन रात नहीं हालात बदलने चाहिए चुनाव के समय हम लोगों के पास जा सकते हैं, तो चुनाव के बाद सरकार बनती है, तो सरकार बनने के बाद भी सरकारों को जनता के पास जाना चाहिए, ना के जनता सरकारी दफ्तरों में खजल को आरो, यही आजादी के असली माइने है, शीदियाजम सरदार भगत सिंग ज चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, बलके सरकारी दफ्तर खुद चलके लोगों के घर पर आएंगे. अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं, बस डाइल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं. पंजाब की भगवंतमान सरकार आपके द्वार. जैसा नाम, जैसा काम. देखो यार, जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं, पता नहीं कब फोटो पे हार चड़ जाए और फैमिली का फ्यूचर बच्चों की पढ़ाई ए खत्रें पढ़ जाए. तो आज ही पॉलिसी बजार से एक करोड का टर्म लाइफ इंशॉर्स कराओ, सिर्फ पान्सो पच्चीस रुपे महिने से शुरूप. वादपित कफ को जो करता है नित्य खंड खंड अशुथता का भाव भी इसको न छू सके कभी ये जीवनिय शक्ति है, इस मेना अती शोक्ति है, आयुर्वेद का ये सार है, आरोग्य का प्रकाश है, ये दिव्य है, अमूल्य है, पतंजली चवन फ्राश है. वेलकम बैक, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी प्लस, और आज प्रॉपर्टी प्लस में हम बात कर रहे हैं, ग्रेटर नुड़ा के ग्रहकों की, जिनोंने गोद्रेज के प्रोजेक्ट गोल्फ लिंक में घर लिया था, 2021 में उनको पॉजेशन मिलना था, अभी तक पॉज किसी तरह का रियक्शन दे रही है ग्रहकों को, ना सरकार से किसी तरह का रियक्शन मिल रहा है, ना नुड़ा अथारिटी को रियक्शन दे रही है, और ना ही रेरा से ही उनको कोई माखूल जवाब मिल पा रहा है, तो चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, और समझने की आई थी उसके बाद उन्होंने आपत्तियों पर रिपोर्ट तयार करके सरकार को भेज दी और सरकार से जवाब का मार्क दर्शन का इंतजार कर रहे हैं हलाकि इसमें कितना समय लगेगा किसी को नहीं पता है क्योंकि घर खरीदार किराया भी दे रहे हैं इमाई भी दे रहा है लेकिन उनके सामने तयार घर जो की रेडी टू मूव हैं उस पर तमाम कोशिशों के बाद भी कबजा नहीं मिल पा रहा है तो इस पर उनका कहना था कि हम कुछ नहीं कर सकते सरकार के मार्क दर्शन के बाद ही कुछ होगा यानि सच यह है कि किसी को नहीं पता कि इस पर क्या होगा रवी सर इसमें बताया जा रहा है कि गोद्रेज के लावा 24 और प्रोजेक्ट है जिनको OC नहीं मिल रही है तो इसमें गोद्रेज का failure है या फिर सरकार का failure है उस पर आने के पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ अगर मैं एक criminal case में convict हुआ हूँ क्या मेरे पास ये right है constitutional right है ये कहने का कि 50 लोगों के उपर criminal case है इसलिए मुझे छोड़ दिया जाए दूसरी बात आप गोद्रेज की गलतिया देखिए सबसे पहली बात ये है कि उन्होंने जैसा की buyers कह रहे है मैं बिल्कुल buyer के version पे जा रहा हूँ कि उन्होंने covid period में force किया है buyer को payment करने के लिए एक तरफ सरकार ने आपको covid period को force major माना है तो जो period force major है builder के लिए वो buyer के लिए force major क्यों नहीं होता है ऐसा कौन सा law है जो कहता है force major एक party के लिए है दूसरे के लिए नहीं है दूसरी बाद Godric जो justification दे रहा है वो एक standard justification है कि हमने अपना काम कर दिया और हमने जाकर apply कर दिया OC के लिए अगर आपके सारे paper in place है और मेरे पास ऐसे multiple examples हैं कि builder OC के लिए apply करते हैं उसके बाद authorities की तरफ से question mark लगकर बापस आता है कि आपने ये ये काम पूरा किये बिना OC के लिए apply कैसे कर दिया ये ऐसा ही है कि मैं एक चार साल के बच्चे को जाकर college में admission के लिए डालूँ वहाँ digit होगा मैं कहूंगा मैंने तो apply करती है इसको देखिए college में admission नहीं दे रहे है गल्तिया आपके level पे है एक legality के साथ मिल रहे है क्योंकि आपको पता है इस देश का कानून जो है बाद मचिला है अबे सर इसी सवाल को आपसे समझना चाहेंगे कि इसमें कमी गोदरेच की है या सरकार की है दूसरी बात जो home buyers हैं जिनने दो साल पहले घर मिल जाना चाहिए था आज तक कुछ पता नहीं है कब मिलेगा घर कहीं कोई उमीद भी नहीं दिख रही है अब वो करें तो क्या करें जिपक जी पहले तो एक बात में कहना चाहता हूँ जो अभी हमारे discussion चर्चा में आई थी कि जहां से इनों ने property खरीदी है वो काफी arrogant है मैं एक बात खुले तोर पे आपसे कहता हूँ कि मैं आज तक एक builder चाहे वो बड़ा हो, चाहे वो छोटा हो चाहे वो गली का हो, चाहे हो मेट्रो में हो, चाहे हो जहां का भी हो सारे का सारे builder वैसे के वैसे जैसे वो pre-reda के time में arrogant थे वो आज भी है और मेरो को लगे आगे भी रहेंगे इस दिशा में कोई काम नहीं हो रहा है कोई builder अपने बाहर से बात करना नहीं चाहता है वो समझता है कि वो राजा है, बाकी लोग rank है तो यह जो उनका भेज इस तरह के बिवहार है इसमें कोई कमी नहीं आई है वो वैसे के वैसे चलना, मैं clear कर देना हूँ केवल इनके builder की बात नहीं है सारे builder, सारे, ऐसे कैसे दूसरी बात अब मैं आपको कहना चाहता हूँ निपक जी एक बात बताएं, जब भी हम लोग की meeting होती है सब जगा यह कह दिया जाता है कि बाहर तो कुछ देखता नहीं है उसको कानून का ग्यान होना चाहिए उसको चीजों को study करके जो जो लॉयर हैं इनके तो क्या इन लोगों ने नहीं देखा था कि ये प्रोजेक्ट में क्या प्रॉब्लम आने वाली है कि घर बनके ख़डा हो जाएगा फिर भी ये लोग नहीं देपाएंगे तो क्या इनके पास ने कोई लॉयर की कमी थी इनको नहीं पता था कि किस तरह के देश में कानून है और क्यों किसी वो घर बनने के बाद भी नहीं मिलेगा, तो जिम्मेदारी कहां पे फिक्स की जाए, क्या बाहर की जिम्मेदारी है कि हमी सारे कारून को पढ़ लें, हमी उनके अंदर के बाद जान जाए कि कहां पे किसमे कि दोस है आप मेरे से आज पूछ रहे हैं कि जिम्मेदारी कोंफिक्स करिया है आप बतेए मैं किसे कॉम्पटेंट रूप मैं पता हूँ मैंने पैसर दिया मेरों को घर जाज मैं शमीड़ कोई समझता मेरे वोगीिव कुछ चैछी समस्ता मैं आप गारी विल्कुल अथारिटी ही नहीं रेरा की भी जिम्मेदारी बनती है क्योंकि हम देख रहे हैं कि गोल्फ लिंग के हर फेज में 100 से अधिक शिकायते हैं लेकिन फाइनली कब जिका आता पता नहीं है ना सरकार के पास जवाब है ना गोद्रेज प्रॉपर्टीज के पास कि आप लोग अकेला प्रयास करेंगे तो शायद सफल ना हो आप लोग एक ग्रुप बनाएं ग्रुप के साथ में आपको लीगल करवाई भी करनी पड़ेगी प्रेंस मीडिया में आकर के भी बात करनी पड़ेगी आपको लेटर वगर चिठी वगरी देनी पड़ेगी और आपके पास में देखी आप फसे वह आपको चारो दिशाव हो को अको अचेक पड़ेगा चैसा वूं चाय वह को अफॉर्टिय जरो आपके पास में यहीगा रास्ता है कि आप प्र्यास करें आप तरह से लड़ा करें ऑप्सक् oldest घह कोई हैं गलती तो आपने जैसे बीकिए कब तक हैं निकलेंगे िसकी कोई कोई नहीं पता सकता तो सारी बात यह संअ कर सकते हैं दो सकते हैं अगर बड़े नामों पर तो आप किसके पर कर सकते हो और जहां तक रही fight करने की हम एक आम इंसान जो covid के time पर इतनी चीज़ों से अल्रड़ी लड़ रहा था यह जो अपनी normal जिंदगी में इतनी चीज़ें अल्रड़ी लड़ता है हर चीज को manage करके चलता है वो कहां कहां क्या क्या करे यार बिल्कुल वाजिब चिंता है आपकी और हर उस शक्स की चिंता होगी ही जिसने अपने जीवन भर की पूझी एक घर खरीदने में लगा दी हो और अब उसे पाने के लिए उसे बिल्डर सरकार के आगे अपनी चपले घिसनी पड़ रही हो गोद्रेज प्रॉपर्टीज ही नहीं इलाके क बाकी प्रॉजेक्ट जिने ओसी नहीं मिल रही है गरांको को पॉजेशन नहीं मिल रहे हैं वो कहां जाएं क्या करें अब सवाल उटता है किसके लिए जिम्मेदार कौन है बिल्डर जो एक तरफा समवाद कर रहे हैं गरांकों से मूँ चुरा रहे हैं या फिर नोड़ बात है एरोगेंस की दिरिजे सुलूशन है सुलूशन क्या है कि डीम्ड ओसी का पर्वीजन है डीम्ड ओसी के बीसे इस पे आप जो पॉजेशन दे सकते हैं सेक्टर 150 में बिल्डर ने पॉजेशन दिया है पर गोद्रे इस चीज के लिए उनको कह दिया वह उसके लिए त पर विचार किया जाना चाहिए हालागि इसमें हमें एक और बात साफ कर दें कि हमारि मंशा किसी ब्रेंड को किसी ब्रेंड की चवी को खराब करने की नहीं है तबी हमने आपको भी आमंतरित किया था गोद्रेश से जूज रहें फाइनली हमारी अपील है उत्तर प्रदेश सरकार से, मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ जी से, ग्रेटर नुड़ा अथॉरिटी से, उत्तर प्रदेश रेरा से, कि अगर ग्रहांकों का पेमेंट लेट होता है, उनसे पेनल्टी वसूली जाती है, तो फिर प्रोजेक्ट ले प्रोजी, रिशी और सोनिया जी आपका बहुत शुक्रिया, प्रॉपर्टी प्लस में हम इस तरह के मुद्दे लगातार उठाते रहेंगे, आज के शो में फिलहाल इतना ही, आप बने रहें जी बुजनेस के साथ, नमस्कार हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए, लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली, जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां, प्रेशानियां, बद इंतजामियां, हमारे शहीदों को इस बात की कते ही चिंता नहीं थी, के देश को आजादी मिलेगी जा ना, लिकिन उनको एक बात ही चिंता थी, के आजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा, देश के हालात क्या होगी, हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धक्ये खाएं परिशानियों का सामना करना पड़े अगर जंग सबने अकठे होकर लड़ी थी अजादी की तो फिर सुख सुहूलते भी सबको इकठी मिलनी चाहिए हम तो शहीदों के पाओं की मिट्टी के एक धूल के तिनके के बराबर भी नहीं है लेकिन ये बसंती रंग की पग शहीदों के सपनों और इरादों की हमें याद दिलाती रहती है कि हमारे देश में आम लोगों के सिर्फ दिन रात नहीं आलात बदलने चाहिए चुनाव के समय हम लोगों के पास जा सकते हैं तो चुनाव के बाद सरकार बनती है तो सरकार बनने के बाद भी सरकारों को जनता के पास जाना चाहिए ना कि जनता सरकारी दफ्तरों में खजल को आरो यही आजादी के असली माइने है शीदियाजम सरदार भगत सिंग जी के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे बलके सरकारी दफ्तर खुद चलके लोगों के घर पर आएंगे अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं बस डायल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं पंजाब की भगवंत मान सरकार आपके द्वार मोधी सरकार की गारंटी महिलाओं के लिए धुआ मुक्त रसोई प्रधान मंत्री उजुला योजना के तहट 10 करोड गैस कनेक्शन हमारा संकर विक्सिद भारत डेबल डेकर ब्रिजु से डेबल हुई विकास की रफतार सेना से लेकर आम जन मानस तक सब के लिए खुला न्यू इंडिया का न्यू बोगी बिल ब्रिज भारत का सबसे लंबा ब्रिज ब्राम पुत्र नदी की शान जिस पर साथ डॉरती हैं कार और डेबल उसका नाम है भोगी बिल ब्रिज गर्म पुत्र नदी के उत्तरी और दक्षनी तटपर ये इशिया का दूसरा सबसे लंबा रेल और सरक पुल है असम और अरोनाचर प्रदीश में रहने वाले लाखों लोगों के आवागवन में सहुलियत देने वाला ये पुल पूरी तरह से लोहे से बना है जिसे बड़े से बड़ा भूगम भूभी सालों साल तक हिला नहीं सकता इस पुल से नॉर्थ इस्ट इंडिया और इंडो चाइना बॉडर पर मिलिटरी टैंक्स तक को आवागवन की सुविथा मिलेगी निव इंडिया का इंजिनिरिंग करिश्मा करता है हर चनोती का खात्मा नया भारत नई उडान आयुर्वेद का ये सार है आरोक्य का प्रकाश है ये दिव्य है अमूल्य है पतंजली चवनखाश है देश दुनिया बाजार या कारोबार खेल फैशन फिल्म या सरकार दिन भर की हर हल चल कसा डिनर के साथ देखिए ख़बरे धुआधार बदल जाएगा ख़बरों को देखने का तरीका एक ये खबर चाली सा रात आठ वजकर चपन मिनट पर सिर्फ जी बिस्निस पर मोदी सरकार की गारंटी सबका अपने पक्के घर का सपना होगा पूरा चार करोड पक्के घरों का निर्मान हमारा संकर विकसित भारत समय पर एडवांस टैक्स भरना है जरूरी क्योंकि इससे होती है विकसित भारत के निर्मान की जरूरत पूरी विकसित देश का लक्षा हासिल करने के लिए हर बारतिय का योगदान अत्यंत महत्वपून है आपका अडवांस टैक्स देश के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने शिक्षा, सामाजिक योजनाई वा देश की सुरक्षा और स्पेस कारिक्रम जैसे महत्तपून कारियों को अंजाम देने में काम आता है तो फिर अपने अडवांस टैक्स की जिम्रेदारी समय पर पूरी करें याद रखिए वित्यवर्ष 2023 के लिए 75 प्रतिशत टोटल पेबल अडवांस टैक्स का भुकतान 15 दिसंबर 2023 तक किया जाना चाहिए कम्पनीज, कॉपरेट्स या फिर सलरीड इंपलोईज जिनकी TDS या TCS कटने के बाद भी कर देता 10,000 रुपे या उससे अधिक है तो फिर अडवांस टैक्स देना आवश्यक है प्रतियक आयकरदाता एक राश्ट्र निर्माता प्रायोजक पतंजली केशकांती एडवांस नए बालोगाई बालों को जड़ने वा असमे सफेध होने से बचाए प्रायोजक पतंजली केशकांती एडवांस नए बालोगाई बालों को जड़ने वा असमे सफेध होने से बचाए जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया जाना सही सुप्रीम कोट ने केंद्र सरकार के फैसले को बताया वैद फैसले के बाद जश्र मना रहे लोग सुप्रीम कोट के फैसले को पीएम मोदी ने बताया एतिहास से क्लिखा कोट ने एक ताखे मूल सार को मजबूत किया पीएम ने फैसले को बताया उम्मीद की किरण कॉंग्रेसांस अधीरत साहू के कुछ ठिकानों पर आयकर की कारिवाई जारी रांची स्थित घर पर अधिकारी कर रहे जांच अब तक 351 करोण रुपए कैश बरामद बाजार में आज भी रिकॉर्ड हाई का सिलसिला रहा जारी निफ्टी, बैंक, निफ्टी और सेंसेक्स ने चोई नया शिकर सेंसेक्स पहली बार सत्तर हजार के निकला पार और आपके चहेते चैनल Zee Business ने मचाई धूम Business Special में Wealth Creation Week तो Business Talk Show में News पर व्यूज और Daily News Bulletin में India 360 समेथ 5 Categories में मिला सम्मान नमस्कार आप देख रहे है जी बिजमिस और शाम 5 बजी के तमाब बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ स्वाती रायना और इस वक्त के बड़ी खबर आ रही है मध्यप्रदेश में मुख्यमंत्री के नाम का इंतिजार हो चुका है खत्म बीजपी विधायक दल की बैटक में मोहन यादव के नाम पर मोहर लग गई है आपको बताएं मध्यप्रदेश में 3 दिसंबर को चुनावी नतीजे आये थे और वही इसके 8 दिन बाद पार्टी आलकमान ने उनके नाम को फाइनल करके उसका ऐलान कर दिया बीजपी विधायक दल के बैटक हुई थी हम आपको बताएं और लंबी बैटक के बाद मोहन यादव के नाम का ऐलान किया गया है उजयन दक्षिन से विधायक है मोहन यादव उजयन दक्षिन से तीसरी बार विधायक चुने गए है वो आपको मोहन यादव के बारे में बताये तो जुलाई 2020 से 2023 तक शिक्षा मंत्री भी रह चुके हैं और 2013 से लगातार विधायक रहे है और मद्यप्रदेश में दो डेपुटी सीम के फॉर्मुले पर भी मोहर लगी है जग्दीश देवडा और राजेंदर शुकला दो डेपुटी सीम होंगे मद्यप्रदेश में इसके लाबा नरेंदर सिंग तोमर को विधान सबा अध्यक्ष बनाया जा सकता है तो आखिरकार जिएक अंतजार था कि मद्यप्रदेश में कौन मुख्य मंत्री बनेंगे उसका नाम का एलान हो गया तो साफ्त आपर शिवराज सिंग चौहान लंबे सकता पर काबिज होने के बाद अब आखिरकार शिवराज सिंग चौहान को हटना पड़ा है कुरसी से और मुहन यादव के नाम पर लगी है मुहर उज्जेंद अक्षर से विधायक रह चुके हैं और आपको बताए दो डेपुटी सीम पर भी के फॉर्मूले पर भी मुहर लगी है और आखिरकार जो सस्पेंस नतीजे आने के बाद बर करा था वो आच दिन के बाद वो सस्पेंस हो चुका है मोहन यादव उज्जेंद अक्षर से तीसे बाद विधायक चुने गए है जुलाई दोहसा बीस से दोहसा तेस तक शिक्षा मंत्री भी रहे है और दोहसा तेरा से लगातार वो विधायक भी है साथे जग्दीश देवडा और राजेंदर शुकला दो डेपुटी सीम बनाये जाएंगे ख़वर ये भी है कि नरेंदर सिंग तोमर को विधान सबा अध्यक्ष बनाया जा सकता है वही राजिस्तान में सीम को लेकर अभी भी संशे के बादल चट गए है अब मंगलबार को बीजेपी विधायक दल की बैठक तै हो गई है जैपुर में बीजेपी प्रदेश मुख्याले पर कल बीजेपी विधायक दल की बैठक होगी कल तीनो परिवेक्षक ग्यारा बजे जैपुर पहुचेंगे लंज के बाद विधायक दल की बैठक होगी लेकिन लंज से पहले अनौपचारिक बैठक परिवेक्षक करेंगे वही बैठक को लेकर बीजेपी प्रदेश कार्याले से विधायकों को फोन कॉल्स भी दिये जा रहे हैं कल तीनो परिवेक्षक राजनाथ सिंग, विनोत तावड़ी और सरोच पान्डे विधायक के साथ मंधन करेंगे विधायक दल की बैठक में चर्चा के बाद सेम के नाम का एलान होगा क्या आपने बैंकों से कर्ज लिया है? क्या आपको सोशल मीडिया के जरिये कर्ज माफ करने का ओफर मिला? क्या आपने अखबारों में कर्ज माफी करवाने वाले ओफरों का विध्यापन दिखा? अगर ऐसा हुआ तो आप सामधान हो जाईए ऐसे फरजे विध्यापनों को लेकर आर्बिया ने चेतामनी जारी की है खबर पर जादा डीटिल्स दे रही है हमारी से होगी एक तासो दे आर्बिया ने सर्कुलर निकाला है ऐसी आड कैमपेंज को लेकर जो की प्रिंट में दिख रही है सोशल मेडिया में दिख रही है कर्ज माफी का दावा करते हुए यहाँ पर कस्टमर से एक सर्विस फी या लीगल फी कहकर चार्ज की जाती है यह कहकर कि आपको कर्ज माफी का एक सर्टिफिकेट भी मिलेगा अब यह जो लोन वेवर सर्टिफिकेट है यह अपने आप में फ्रॉड है दूसरा कस्टमर अगर सर्विस फी या लीगल फी के नाम पर पैसे दे रहा है ऐसे फ्रॉड स्टर को दूसरा यह कि बैंकों को इससर्ट नुक्सान भी हो सकता है क्योंकि लोन ले लिया पैसा बैंक में जमा जो है वो मेरा और आपका है वो पैसा अगर कोई लोन के इसाब से ले रहा है और चुकान नहीं रहा तो जाहिर सी बात है कि ये banking ecosystem को नुकसान है इसलिए RBI ने आगहा किया है customers को कि ऐसे ad campaign से बच कर है इसके अलावा अगर आपकी नजर ऐसी ad campaign पर पड़ रही है तो police को भी इतला कीजिए ताकि वो उसी समय stop हो जाए cyber police को इतला दीजिए ताकि वो ad campaign block हो जाए और ये गलत message community में customers के बीच spread ना हो और आपको बताएं कि प्यास के कीमतों पर सरकार काफी ज़्यादा alert हो गई है सरकार कड़े कदम उठाना जारी रखेगी उप भोगता मामलों के सचिम ने कहा है कि सरकार देश भर की मंडियों में प्यास के खरीजारी रखेगी उन्होंने कहा कि कीमते नीचे आने तक ये खरीजारी रहेगी ख़बर पर ज्यादा details के लिए हमारे साथ Zee Media संबादता अंबरीश पांड़े है अंबरीश क्या है सरकार का प्लान प्यास को लेकर प्यास की कोशिश की महंगाई से लोगों को निजात मिलते जाए लोगों को जितनी रहाद दी जा सकती वो दी जाए घरीलू बाजार में हमने देखा था कि प्यास की कीमते लगातार बढ़ रहे थी तब तक मार्केट में जो इंट्रवेंशन है वो लगातार जारी रहेगा सरकार का यह भी कहना है कि दो अभी बफर स्टॉक में प्याज रखा हुआ है इसको की बाजार में जारी किया जाएगा लेट खरीज का जो फसल है वो थोड़ा लेट हो रहा है इसके आने तक जब तक की मार्केट में सिच्वेशन ठीक नहीं हो जाती है तब तक सरकार यह इंट्रवेंशन जारी रहेगी इसके साथ सब किसान जो की अभी हमने देखा कि माराश की कुछ हिट्समें किसान स्ट्राइक पर है उनका कहना है कि हमको एक्सपोर्ट की वेज़ पूरी कीमत नहीं मिल पा रही है, हमारी प्याज नहीं भीक रहे है, सरकार यह बी आश्वासन दिया है कि सरकार देश भर मेंचे सबी मंद्ution की भरी हमने मिलाश को सरकार लिश्य करोड की चैनल पी बंदिनेशन से फूरोड की बิचना चाहते वो सीधा उनसे खरीद लगी किसी भी बिचोली के जरुवत नहीं है और प्याज को नुकसान से बचाने के लिए सरकार ने हैकाथम कराई थी उससे जो भी टेक्नीक्स आई हैं सरकार उन सबसे उनको सरक्षित करना जाती है कुल मिलाकर सरदार की ये कोशिश है कि प्रतिबंद है जारी देगा क्योंकि हमारी पूरी कोशिश है बादार में उपलता और अफोरड़िबिल्टी दोनों बनाये रखना इसके साथ साथ किसानों के लिए असवाशन ये हैं कि उनके इतने भी प्याज है वो जिस बेचना चाहते हैं वो बेच सकते हैं सरकार उनस सिच्वेशन में तरकार छोड़े और इनको आम आदमी को महनाई सराहत मिले और किसान की प्याज बिख रही हो और उससे अच्छे आमदा मिले स्वाशन दन्यवाद करेंगे आपका इस पूरी जानकारी के लिए वहीं बाजार की बात करें तो सुमवार को भी बाजार में त तर पर बंद हुआ बैंक निफ्टी बावन अंग चड़कर 47,314 के लेवल पर बंद हुआ बाजार में क्या रहा आज खास कहां पर्थी सबसे ज़्यादा हल चल बता रहे हैं हमारे सहयोगी आशी चतुरवेदी बैंक निफटी के ब्रण चलते हैं बहुती सीमित दायरे में पूरे दिन कारोबार देखने को बना लेकिन क्लोजिंग के लिए आज से अगर आप देखे तो अच्छी क्लोजिंग यहां पर देखने को बनी निफटी के बढ़ने वाले स्टॉक्सी बात की जाए तो यू पि बैंक बीपी सेल आईशर मोटर्स यहां पर आपको फलकी फुलकी एक से देट परसंट तक की गिरावत नज़र आई अन्य स्टॉक्स यहां पर देखें डॉक्टर रेडीस वेसे डीके आक्शन के बाद पांच परसंट की गिरावत सूबरो से खबर भी हम आपको बताएंगे 11 14 परसंट की तेज़ी वोखाट में 14 परसंट का उचाल और बोड मीट के चलते हैं यहां पर आप देखें दस परसंट की बड़ी तेज़ी देखे गई आयरेफसी साथ परसंट चल गया करोड़ वाइस यहां पर भी दिन के दुरान ब्रेक आउट देखने को मिला लेकिन हाल की लिस्टिंग है यहां पर अगर आप देखें तो बीस परसंट का उपनी सरकेट आपको देखने को मिला गांदा रोयल सिमिलर टाइम पर आइप यहां पर भी दस परसंट के गेंज देखने को मिले डिक्सन टेक वाइदा बजार का स्टॉक है साथ परसंट की बड़ी अब बात करेंगे जी बिजनस के एक्स्क्रूजव खबर की जिसके बारे में हमयारी खबर दिखाने के बाद जिस पर मोहर लगी है कंपनियों को अब ट्रॉक ड्राइवर्स के केविन में एसी भी लगाना पड़ेगा क्या है इसके माइने बता रहे हैं हमारे से होगी कुश तो जी बिजनस के खबर पर मोहर लगती भी दिख रही है कुछ दिन पहले जब हम आपको बताया था कि यहाँ पर 2025 से काफी सारे ट्रॉक्स में अलगलग काटिगरीज में जो ड्राइवर केविन्स है उसमें एसी लगना अनिवार्य हो जाएगा तो अब यह सरकार की तरफ स ओफिशिल नोटिफिकेशन आ गया है कि एक अक्टूबर 2025 से सभी N2 और N3 ट्रॉक्स के लिए ड्राइवर केविन्स में अनिवार्य हो जाएगा इससे काफी सारी कंपनियों को फाइदा होने वाला है मुक्यत जो सबसे बड़ी बेनिफिशिरीज होने वाली है उसमें एक त चल रहे हैं क्योंकि इस चीज़ का बड़ा फाइदा है और इसी वजह से आप देखें आज के दिन में यहां पर बहुत ही बहुत ही बहतरीन तेजी बनती वी नज़र आई है दूसरा स्टॉक है अंबर एंटरपैसे जहां पर बस और रेलवेस के लिए रूफ माउंटेड एसी और यह कंपनी बनाती है और आगे चलकर यहां पर इनका डाइवर्सिफकेशन ट्रक्स वगरा में भी हो सकता है कुछ एक चुनिंदा कंपनियां हैं जो यह कमर्शिल वेहिकल्स यह ट्रक्स बनाने वाली जिसमें टाटा मोटर्स शोक लेले नाइशन मोटर्स जैसी थोड़ा नुक्सान होता है क्योंकि यहां पर उनका जो कॉस्त बढ़ने वाला है यहां पर यह जो पर अधे नजर आ सकता है को कट्थ को इंडिया एक नए प्रोडक्ट के साथ यहां रही है हमारे सहयोगी नुपर Kuka kola ने एलकॉल सग्मेंट में ले लिया ile an trade and Japanese liquor के साथ मिला मिला के आपको लेमेंट के साथ के मारकेट में मिल जाएगी माराश्रा में इसे लॉंच किया गया है लेमन डियो के नाम से इस ड्रिंक को लॉंच गुआ और महाराश्ट्रा में कोको कोला इंडिया ने फिलाल किया है जैपनीज लिकर सोशू और लाइम के कॉम्बिनेशन से इस ड्रिंक को बनाया गया है और इसी ड्रिंक के साथ कोको कोला इंडिया की फिलाल भारत में अलकॉलि की कीमत 230 रुपए के आसपास किये इसकी शुरुआत जपैन में हुई थी 2018 में फिलाल चाइना और फिलिपिन्स में आपको इसके प्रडक्स मिल जाएंगे और अभी फिलाल आपको भारत में गुआ और महाराश्टा के कुछ हिस्सों में लेमिन ड्यू का प्रडक्स भी आपको to drink जिसमें लेमेन अर जैपेनिस लिकर्डर लेमेन ड्यू के नाम से आपको मिलने लेगी कि कुवा और माराश्टा में हो चुकी है कोको कोला की अलकॉल सेग्मेंट में एंट्री सुप्रीम कोट से आग मोधी सरकार को बड़ी राहत मिली सुप्रीम कोट ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के फैसले को बरकरा रखा है CGI डिवाय चंदरचूर ने कहा कि जम्मू कश्मीर भारत का भिन अंग है और इसकी कोई आंतरिक समपर्भुता नहीं है 5 अगस 2019 को मोधी सरकार ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छे 370 के प्रभाव को खत्म कर दिया था साथी राज्य को दो हिस्सों जम्मू कश्मीर और लद्दाख पे बाढ़ दिया था और दोनों को केंडर शासिर प्रदेश बना दिया था केंडर केस फैसले के खिलाभ सुप्रीम कोट में 23 अरजिया दी गई थी और इसके बाद आज ये सुप्रीम कोट ने फैसला सुनाया है और सुप्रीम कोट केस फैसरी के बाद द्रप्रधार मिलत्री ट्वीट कर कहा कि आज का फैसला सिर्फ कानूनी फैसला नहीं है ये आशा की किरण है उजल भविश्य का वादा है और एक मस्बूत अधिक एक जुट भारत के निर्माण के हमारे सामोहिक संकल्प का प्रमाण है रुप्ते एक ब्रेक के लिए आगे जरूर देखेगा बधिरों के लिए विशेश समचाए गैलेंट एडवांस लर्फ रिफाइन टीम्ट बार्स निर्माण का रियल हीरो प्रिजेंट टॉप गेनर्स किसानों को हर साल रुपए 6,000 ग्यार करोड असी लाख किसानों को अब तक 2,60,000 करोड रुपए की सहाइता हमारा संकल्ब विकसित भालत हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां, प्रेशानियां, बदिंतजामियां हमारे शहीदों को इस बात की कते ही चिंता नहीं थी के देश को आजादी मिलेगी जा ना लिकिन उनको एक बात ही चिंता थी के आजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा, देश के हालाद क्या होगी हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धक्के खाएं, परिशानियों का सामना करना पड़े अगर जंग सबने अकठे होकर लड़ी थी अजादी की, तो फिर सुख सुहूलते भी सबको इकठी मिलनी चाहिए हम तो शहीदों के पाओं की मिट्टी के एक धूल के तिनके के बराबर भी नहीं है लेकिन ये बसंती रंग की पग, शहीदों के सपनों और इरादों की हमें याद दिलाती रहती है कि हमारे देश में आम लोगों के सिर्फ दिन रात नहीं, आलात बदलने चाहिए चुनाव के समय हम लोगों के पास जा सकते हैं, तो चुनाव के बाद सरकार बनती है तो सरकार बनने के बाद भी सरकारों को जनता के पास जाना चाहिए, ना कि जनता सरकारी दफ्तरों में खजल को आरो यही आजादी के असली माइने है शीदियाजम सरदार भगत सिंग जी के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे बलके सरकारी दफ्तर खुद चलके लोगों के घर पर आएंगे अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं बस डाइल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं पंजाब की भगवंत मान सरकार आपके द्वार मेरे पिता जी ने ना ये शेर्स में भी इंवेस्मेंट किया PSS को फोन लगा PSS? ये आपके फिजिकल शेर्स को डिजिटल करते है PSS फिजिकल शेर्स सलूशन जैसा नाम जैसा काम भारत के नव निर्मान के शिल्पकार हमारे कामगार अब किसी भी परिस्थिती में नहीं है अकेले हर कदम पर साथ खड़ी है डबल इंजन की सरकार माननिय मुख्यमंत्री योगी आंधित्यनात की अभिनव पहल विश्व कर्मा श्रम सम्मान योजना हर श्रम साधक को काम और सम्मान दिलाने में निभा रही है उपयोगी भूमिका शेहरी इवं ग्रामीन शेत्रों में विभिन पारंपरिक कारियों को चिन हित कर कारीगरों को मिला निश्वल्क प्रशिक्षन उननत किस्म का टूल केट प्रशिक्षन अवधी में कारीगरों के परिवार की जीवी का प्रभावित ना हो इसके लिए की गई मान दय की व्यवस्था विभिन बैंकों के माध्यम से कामगारों को उपलब्ध कराया जा रहा है बिना गारंटी लोन कामगारों के सम्मान के साथ ही O.D.O.P. और MSME को बढ़ावा देकर रोजगार स्रिजन में उपयोगी भूमी का निभा रही है विश्व कर्मा श्रम सम्मान योजना श्रमिकों का सम्मान हुनर को नई पहचान बेदाक चान ब्यूटिफल फ्लोरिग वर्मॉरा मचा गया निवस्टाइ वर्मॉरा टाइल्स फ्लोरिग ब्यूटिफल बनाने का निवस्टाइ आर्टिकल 370 अब इतिहास बन चुका है सुप्रिम कोट ने आज जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के फैसले को परकरार रखा पाँच जजों की संविधान पीठ ने इस मामले पर सुनवाई की जस्टिस चंत्रचूर जस्टिस संजे किशन कॉल जस्टिस संजीब खन्ना जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस सूर्यकांत की बेंच ने आर्टिकल 370 पर फैसला सुनाया सुप्रिम कोट ने केंद्र सरकार को राहत देते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर भारत का अभीन अंग है कोई आंतरिक संप्रभुता इसकी नहीं है सुप्रिम कोट के फैसले का पी ए मोदी ने स्वागत किया एतिहासिक बताया नया जम्मू कश्मीर का स्लोगन देते हुए पी ए मोदी ने कहा अनुछेत 370 को निरस्त करने पर आज का सुप्रीम कोट का फैसला एतिहासिक है पी एम ने कहा ये जम्मू कश्मीर और लद्दाक में हमारी बहलों और भाईयों के लिए आशा, प्रगती और एकता किये शांदार गोशना है ग्रे मंत्री शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा ने भी इस फैसले का स्वागत किया अमित्व शाह ने लिखा अलगाव वाद और पत्थर बाजी अब अतीत की बात जाहिर की महबूबा मुफ्ती ने अपने बयान में कहा की जम्मू कश्मीर के लोग हार मानने वाले नहीं है सम्मान के लिए लड़ाई जारी रहेगी वहीं ओवैसी ने सुप्रेम कोड के फैसले को निराशा जनक बताया जबकि गुलाम नभी आज़ाद ने कहा की जम्मू कश्मीर में अब बेरोज़गारी बढ़ेगी संसत के शीत कालें सत्र के दौरान केंद्रिय ग्रहमलत्री आमद शाह ने आज जम्मू कश्मीर से जुड़े दोनों बिल राजयसभा में पेश कर दिये अब इन बिलो पर राजयसभा में चर्चा होनी है आपको बता दे ये दोनों विधयक पिछले हपते लोगसभा में पास हो चुके हैं मध्यप्रदेश में CM के नाम को लेकर हलचल तेज हो गई MP में विधयक दल की बैठक के लिए तीनों परवेक्षक वुपाल पहुस चुके हैं CM हाउस में परवेक्षकों ने शिवराज सिंग से मुलकात की लंच के बाद परवेक्षक विधयकों से भी 1-to-1 बैठक करेंगे थोड़ी देर बाद BJP विधयक दल की बैठक होगी विधयकों की राय के बाद CM का अइलान हो सकता है अरे क्या मैडम कब से गंटी बजा रहा हूँ मैडम जल्दी हाथ साफ करो ना मेरे को लेट हो रहा है एक मिनट वाव पिन नहीं लगा? छोटी पेमेंट्स के लिए पिनना ही लगा अच्छा है अब लेट नहीं हो रहा है क्या होगा रोहन? क्या सोच रहा है? लिया पहली सेलरी मिली है तुम भी कुछ आइडिया दो एक्सपेंसिस को कैसे प्लाइन किया जाए रोहान, एक्सपेंसिस के साथ-साथ इन्वेस्मेंन प्लान करना भी ज़रूर है देखो, सेलरी का कुछ हिसा घर के रेगुलर खर्चे के लिए और कुछ मैं अपने ले भी तो सोच सकता हूँ ना लेकिन इन्वेस्ट कहा करूँ? सिंपल है, एन्पेस में एन्पेस में? रिया अभी तो मैंने कमाना शुरूर किया है इतना आगे के लिए अभी से क्यों पैसे जोड़ू? वो देखो, एके करके इट जोड़ी जाती है तब जाके एक घर तयार होता है वैसे ही, अभी से पैसे जोड़ कर हम भी अपना रिटाइम्मेंट सुखी बना सकते हैं बात में तो दम है एन्पेस कम लागत वाली फ्लेक्सिवल लॉंग टर्म योज रहा है जिससे आपकी बच्चत ग्रो होकर पेंशन का लाब देती है अच्छा, फिर तो मैं अभी अपना एन्पेस अकाउंट ओपन करता हूँ जो कल किसो उसते हैं? वो आज से ही थोड़ा थोड़ा जोड़ते हैं पेंशन है तो टेंशन नहीं एन्पेस में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है हानी बेंग मैं फूलों में बसा स्वाध हूँ हर मिलावट से आजाद हूँ परिश्रम और प्रतिबधता हूँ मैं प्रकृती हूँ, शुद्धता हूँ मैं बूंद बूंद में दिखने वाली जतन हूँ सतकुनों से भरा खरापन हूँ समय पर एडवांस टैक्स भरना है जरूरी क्योंकि इससे होती है विकसत भारत के निर्मान की जरूरत पूरी विकसित देश का लक्षा हासिल करने के लिए हर बारतिय का योगदान अत्यंत महत्वपून है आपका अडवांस टैक्स देश के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने शिक्षा, सामाजिक योजनाई वा देश की सुरक्षा और स्पेस कारिक्रम जैसे महत्तपून कारियों को अंजाम देने में काम आता है तो फिर अपने अडवांस टैक्स की जिम्रेदारी समय पर पूरी करें याद रखिए, वित्यवर्ष 2023 के लिए 75% टोटल पेबल अडवांस टैक्स का भुगतान 15 दिसंबर 2023 तक किया जाना चाहिए कमपनीज, कॉपरेट्स या फिर सलरीड इंपलोईज जिनकी TDS या TCS कटने के बाद भी कर देता 10,000 रुपे या उससे अधिक है तो फिर अडवांस टैक्स देना आवश्यक है प्रतियक आय करदाता एक राश्ट्र निर्माता सांसों की तरह तू दिल के पास है 70 years of trusted care, backed by science and innovation क्योंकि तू खास है सामको और Zee Business ला रहे हैं एक युनीक शो जो करेगा stock market के index acers की पहचान जो बन सकते हैं शेर बाजार के बड़े नाम सामको इन अस्सोसियेशन विच जी बिजनस प्रिजेंस, Mission Ace, The Index Show डेली सेग्मेंट, ओनली अन Zee Business बेदाक चांग, ब्यूटिफुल फ्लोरिंग वर्मोरा, मचा गया न्यूस्टाइल वर्मोरा टाइल्स, फ्लोरिंग ब्यूटिफुल बनाने का न्यूस्टाइल किम देश भर में प्याज की खरीद रहेगी जारी, उप्वोक्ता सचिप का बयान, किसानों और ग्राकों के हिट में लेंगे फैस्टा गन्य के जूस्ते एठेनौल पर रोक के बाद इस्मा की सरकार से एठेनौल की कीमत 10 रुपे प्रती नीटर बढ़ाने की मांग जी बिजनेस से एक्सक्रूसी बादचीत में इस्मा के इंकमिंग प्रसिडेंट एम प्रभाकर रावने गन्या किसानों के भुपतान में देदी की जताई आशंग का सोना दो अबते में सबस्चे सस्ता के नीचे लूड़का 42-300 के नीचे आई नहीं टीकी कच्चे तेल में तेवी ब्रेंट फिट 76 डॉलर के नीचे आया WTI कृड एक्षट्य डॉलर के नीचे फिजला नैचुरल गेस में गिरावाट और गहराई, MCX पर 8% से ज्यादा गिरे दाम, बहुत 201 रूपए के नीचे, गलोबल मार्केट में टेज गिरावाट का असर बेस मेटल्स में चोतरफा कमजोरी, कॉपर एलमुनियम 1% टूटे, जिंक लेड भी लाल निशान प्रस्तुत करता, पतंजली 54 प्राश, बेशकींती जड़ी बूटियों से बना, विश्वका सर्विश्रेष्ट 54 प्राश, प्रायोजक, पतंजली दंतकांती ट्रुथ पेस्ट, कम्प्लीट ओरल हेल्थ का सर्च, और पतंजली केशकांती एडवांस, नए बालोगाई बालों को जड़नेवा असमे सफेद होने से बचाए। जिरो 1634, इसके अलावा आप 022-2300, 1635 पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। लेकिन बुलिटिन की शुरुआत हम करने जा रहे हैं एक महतूर ख़वर के साथ, और ख़वर ये है कि एथिनॉल के लिए मक्के को बढ़ावा मिल सकता है। जो मक्का कारवारी हैं, जो मक्का किसान हैं, उनके लिए बहुत अच्छी ख़वर आने वाली है। है पूरी ख़वर डिटेल में बताने के लिए संधाने के लिए जी मीडिया संबादाता। तरुन शर्मा इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं, तरुन बताइए मक्के को लेकर क्या बड़ी ख़वर है। बिल्किल बताने जाओंगा मिरतन जे एथनॉल के लिए शुगर्स की किलत हो रही है, उसकी फसल को बढ़ावा दिया सकता है। इसी के लिए सरकार 300 करोड का अत्रिक्ट फंड देने जा रही है, और यह जो फंड है वो नाफेड और NCCF को दिया जाएगा, क्योंकि यह दोनों ही एजेंसिस जो हैं, वो किसानों से मक्का खरीदेंगी, और मक्के की खरीद को बढ़ाना है, और क्योंकि MSP के ऊपर ही मक्क की खरीद हो पाईगी इस समय, क्योंकि बड़ी डिमांड शुगर की किलत के बाद मक्के की हो रही है, एथनॉल के लिए, तो इस वज़े से 300 करोड के आसपास का फंड यहां पर इनको देने की बात चल रही है, कंस्यूमर अफेर और वितमंत्राले के बीच में यह अत्रिक् और यह फंड भी इसलिए दिया जा रहा है, क्योंकि जब दोनों एजनसी नाफेट और NCCF जब किसानों से खरीदेगी, तो उनको जो नुकसान होगा इस समय करेंट प्राइस के पर, तो उस जो नुकसान की भरपाई के लिए यह फंड को दिया जाने की प्लानिंग है सरकार की तरफ से, और क्योंकि सरकार का यह मानना है कि जो 20% एथनॉल का जो टार्गेट है 2025 तक उसमें किसी भी तरह की कमी नहीं आनी चाहिए, वो टार्गेट पूरा होना चाहिए, इस वज़ए से यह शुगर में आविलेबिल्टी नहीं है, तो मक्के से वो पूरा किया सके, इ और नेफेट के लिए 300 करोड का फंड आ सकता है, ताकि वो मक्की की खरीद बढ़ा सके, इस खबर को समझे, मतलब यह है कि अभी हाली में सरकार ने यह फैसला किया कि जो शुगर के जूस है और सीरफ से एथनॉल नहीं बनेगा, इसको ततकाल पर बहुत से रोग दिया गया है, तो अब उसकी पूर्थी कहां से होगी, ग्रेंज से होगी, और इसलिए तरून क्या रहे हैं कि 300 करोड का अतरिक्ट फंड मिल सकता है, इन दोनों एजन्सियों को, ताकि मक्की की खरीद बढ़ाई जा सके, और एथनॉल में कोई कमी ना हो, और जो 2025 तक 20% बिलेंडिंग के 10% के आसपास आ सकता है, हलाक कि सरकार को भरोसा है कि इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, और 15% का इस साल का टार्गेट हम पूरा कर लेंगे, तो एक सवाल तरून मेरा आप से और होगा, चुकि आपने बहुत महत्पूर खबर दी है, तो क्या यह माना जाए, चुकि यह फंड का जो डिसकेशन है, वो काफी एडवांस स्टेज पर है, तो जैसे ही यह फंड का इलोकेशन हो जाता है, तो यह दोनों एजेंसिस मक्के की खरीद को शुरू कर देगी, और जो हमारे सोर्सेज बता रहे हैं, क्योंकि सरकार के लिए को बहुत बड़ा फंड नहीं है, तो इसमें किसी भी परकार की देरी, ना तो कंजुमर अफेर मिनिस्ट्री चाहता है, और ना ही वितमंत्राले चाहता है, तो उमीद यह की जा रही है, कि जल्द ही इस पर EFC जो एक्सपेंडिचर फाइनेंस कमेटी होती है, उस पर बैठक होगी, और बैठक में यह फैसला लिए सकता है कि तीन सो करोड का अत्रिक्ट फंट नाफट और NCCF एजन्सिस को दे दिया जाए, तो बतलब यह बहुत महत्पूर्ण खबर है, और तरुन कहा रहे हैं कि इसमें काम बहुत केजी से आगे बढ़ सकता है, ताकि जो जो डर है इंडेस्ट्री को की ब्लेंडिं यहां पर बढ़ाई जा सके, और तरुन कहा रहे हैं कि इसके लिए आपको कोई अगले सीजन का इनतिजार करना पड़ेगा, क्योंकि आम तोर पे MSP पे खरीद होती है, लेकि अभी सीजन नहीं है, सीजन आने में वक्त लगेगा, तो यह खरीद पहले ही शुरू हो सकती है, राइट तरुन? सीजन से पहले? इसके लिए कमिटी भी फाँ की गई थी उस कमिटी की रिपोर्ट भी जल्द सब्मिट होने वाली है। अब बात करते हैं मक्के के बाद प्याज की खबर की प्याज को लेकर ताजा खबर ये है कि प्याज की महंगाई पर सरकार लगातार एक्शन में है और जो हम आपको लगातार बता भी रहे हैं प्याज के एक्सपोर्ट पर सरकार ने पहले पावंदी लगाई और अब आज के हिप में फैसला लिया जाएगा और प्याज के एक्सपोर्ट पर 31 मार्श तक रोग जारी है और आपको बता दें कि एक्सपोर्ट पर रोक लगने के बार जो लासलगाउं एपीमसी मंडी है जो प्याज की सबसे मड़ी मंडी है वहां पर प्याज के दाम बहुत घड़ गए करीव आप मांके चलिए पंद्रह सो से अठारा सवर रुपए परतिकुंटल के आसपास थोग भाव प्याज के कम हो गया है महाज कुछी दिनों में जब से एक्सपोर्ट पर पावंदी लगी है तो यह भी का जा रहा है कि जनवरी से दाम कुछ और कम हो सकते हैं जब सप्ल पर बहुत रहें और जॉब के आकड़े बहतर आने के बाद अब मार्केट का जो रुजहां था इंट्रेस्ट को लेकर वो थोड़ा कम हुआ है मार्केट को लगता कि शायद अरली रेट कट ना हो मई से पहले इसकी कोई समभावना ना दिखे इस बात की समभावना रहा है क्या करना चाहिए गोल्ड में बताइए आपका बिल्कुल सही आकलन है मार्केट का अलमस्ट बन गया है मजबूत जोब डेटा के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा मार्केट फ्रोथी हो गया था जब एकी सो पचास का कॉमेक्स में भाव हमने देखा तब तो चांदी में क्या ट्रेड लें सिल्वर में क्या करना चाहिए अमिति जी गुड़ इवनिंग दिखे गोड़ सुगर हम थोड़ा सा एक सेलिंग प्रेशर आते हुए देख रहे हैं क्योंकि इंट्रस्टेट को लेकर जो अभी डिसकेशन है वो तो पैंडिंग है और लग रहा है कि अदली रेट कट ना हो थोड़ा बाद में हो तोड़ी अब हम लेते हैं सवाल और पहला सवाल है पावन का हरियाना से पूछे पर नमस्कार पूछे मुझे विरेंजी से पूछना है मेरे दो सवाल है पर है जो जरूरी है इस सवाल दनीया के बारे में पूछना है मुझे कहां पर लेना चाहिए और किस टार्ट के लिए लेना चाहिए गवार का रूलोवर कोस्ट कापी कम हुआ है जो 160 170 चल रहा था अभी 55 यने 1 पसंट का रूलोवर हुआ है It's a good sign for buy and hold जो लोग करते हैं उनके लिए Market कहीं bottoming process में है मैं अभी भी इसको buy and dips prefer कर रहा हूं positionally speaking दन्या में दो play है जो April contract है दन्या का वो काफी हुचा है वो 87-88-88 के आसपास shot किया जा सकता है with 93-300 कास्ट अपलोस से downside objective 82 January contract जो है 71-50-73 means 91-52-300 कास्ट वाई किया जा सकता है 69-80 का स्टॉपल्स वरना चाहिए upside objective 7900-8100 कास्ट वास राहूल है हमारे साथ पूछे राहूल जी इंट्रेडे में चांदी का टार्गेट रहेगा इंट्रेडे में चांदी का टार्गेट बताए अनुच जी इंट्रेडे में चांदी का टार्गेट देखे लग रहा है कि 71-800-771 तक के लेवल आ सकते हैं वहाँ चांदी में देखा जा सकता है अचा सेलिंग प्रेशर आप करें कि चांदी में देख सकता है इस पर आप नज़र रखिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और कमॉलिटीज की बात करते हैं क्रूड पर बिरेंजी क्या भी है आपका कच्छा तेर मतलब आप समझें कि लगतार साथ हपते तक क्रूड के दाम गिरते रहे और ये पिछले पांस साल में मतलब 2018 के बाद पहली बार इतनी लंबी गिरावाट क्रूड में आई है क्या लगता आपको क्या होगा आगे इसमें असा लग रहा है कि ओपेक का काफी एग्रेसिव इंटर्वेंशन होने के बावजूद प्रोडक्शन कट होने के बावजूद भी मार्केट कमजोर पड़ गया है मुझे असा लग रहा है कि शायद जो लास्ट टाइम 65 का लो हुआ था नाइबेक्स में यह शायद प्रेक हो जाएगा हम करिवन अठान बासट 58 62 तक अधिकर आया मुझे और इंटर्न टम्स में शायद पच्पन पचास शप्पन शोर के असपास के प्राइस हम देखेंगे अगले दो तिन में इंटर्नल स्ट्चर काफी बेरिश है अच्छा इंटर्नल ली आपको लगता है मार्केट काफी वीक है कमजोर है नेक्ट कॉलर हनुमंत है हमारे साथ पूछे अनुमंत पूछे पूछें है कि अगर आप देखेंगे तो एक रेंज में ट्रेट करता हुआ दिख रहे हैं मुझे लगता है कि इनको खरदारी का देखने को मिल सकता है ओके नेक्ट कॉलर दिपाली है पूछे दिपाली इंट्राडे के लिए गोल्ड और सिल्वर की रनीति आप जानना चाहते हैं बताइए अनुजी इंट्राडे के तो आप मास्टर हैं क्या करें आज सोने में और चांदी में दोनों में हमें लगता है कि मार्केट एक सेलिंग प्रेशर में रहेगा तो विक्वाली का ही सरा है कि नीचे गोल्ड करीबन इक सब्सक्राइब तक तक आ सकता है और शिल्वर नीचे लग रहे कि बातर रहार एकतर रहार आट तक के लेवल दिखा सकते तो दोनों में हमें लगता है कि विक्वाली के साथ ट्रेड करना चाहिए नीचे हमें लग रहा है कि एक सब्सक्राइब आपके हिसाफ से क्या हुआ जीरे में जो भी हुआ है कहां 55,000 का जीरा 36,000 पर आ गया जेट दो महने में इसमें स्वाइन का नमबर काफी काफी एक्षपांशन है करवें 160-170% की स्वाइं लोग बता रहे हैं उपनी इस तरह से डिमांड डिस्रक्शन भी है बट फिलाल मैं ऐसा देख रहा हुआ कि अभी वेदर इवेंट क्योंकि जीरा पर्टिक्लर वेदर से बहुत ही प्रभावित होता है अभी कब से कम मेरे साब से 4-6 विक का वेदर क्लोज ले वोज करना चाहिए अगर कोई वेदर इवेंट एडवर्स नहीं रही तो मार्केट अभी भी डाउनसाइड बता सकता है प्रभी थर्टी थर्टी फाइव या मैं भी 27-28 बट नाव डिपेंड वेदर पर डिपेंड है यह महत्पुन बात है चलिए बहुत शुक् से इठनॉल बनाने नहीं बनाने के निर्देश दिये गए हैं उसके बास से बहुत चर्चा हो रही है शुगर की इठनॉल की इसलिए हमने बात की है इसमा के इंकमिंग प्रेसिडेंट जो 15 दिसंबर से इसी हफते कारिभार समालेंगे एम प्रभाकर राउ साहब उनसे हमने इक्सक्रूसीब बात की है और जानने और समझने की कोशिश किये कि इंडिस्ट्री को क्या दिक्कत है और इंडिस्ट्री को चाहिए क्या सुनी नमस्कार और चुकी चीनी को लेकर खबरों का बादार बहुत गर्म है जिस तरह से सरकार ने एथनॉल के उपर ये फैसला किया है कि शुगर के जूस और सिरफ से एथनॉल नहीं बनाया जाएगा उसको लेकर के लगतार इंडिस्ट्री की परतिक्रिया आ रही है और इस वक्त इस पर बात्चित करने के लिए हमारे साथ एक बहुत खास मेमान जोड़ रहे हैं हमारे साथ इसमा के नए प्रेसिडेंट ब जूड़ने के लिए पंदरा तारिक से आपका कारेकार शुरू हो रहा है आपके सामने बहुत सारे चैलेंजेंज होंगे इंडिस्ट्री को लेकर तो मेरा पहला सवाल आप से यह है कि जो सरकार का फैसला है कि शुगर के जूस और सिरफ से आप इतना नहीं बना सकते भी भी है भी मुलासित से आप बनाते रहें सी से बनाते रहें इसका इंडिस्ट्री के ओपर क्या देख रहे हैं तो हम लोग वी अंडिस्टांड दी इंपोर्टेंस ऑफ मेंटेनिंग एडिकवेट शुगर पर दी कंट्री तो जितना चीनी चाहिए उतना दो रखनाए बनानाए पड़ेगा अचानक यह प्रॉडक्शन का कम होने से सरकार को रोक लगारा पड़ा शिरफ से लेकिन इंडिस्ट्री पिछले तीन-चार साल से काफी इंवेश्ट्मेंट किया इतना लोग का कपैस्टी बढ़ाने के लिए सरकार का जो लक्ष्य था 20% अतक ले जाने का तो उ हिसाब से हम लोग भी कपैस्टी अड़ करते गाया है तो इसलिए हम लोग भी काफी इसके बारे में कंफ्यूज हैं आगे क्या होगा कैसा होगा करके वितिन दे लिमिटेशन्स वी हां गिवन सॉम सजेशेशन्स तो दी गवर्मेंट सबसे पहला हमारा सजेशन यह है कि जो सिरप से जो बनाने का जो कॉंटिटी था उसको भी हवी मुलासे से अगर बनाने का परमिशन मिलता है तो कम से कम कुछ हाथ तक यह प्राव्डम इंडस्टी के लिए इस साल में कम हो जाता है तो दूसरा यह जो प्राइस है क्योंकि कुछ लास होने वाले हैं कंपनियां को जिसने इंवेश्मेंट किया काफी कुछ उसको लास होने वाला है तोड़ा इतनौल का प्रैसिस भी बढ़ाना चाहिए यह वी हमारा रिक्वेस्ट ने जैसा ग्रेन के लिए प्रैस बढ़ाया वह हमारा लिए बढ़ाना चाहिए कि हम लोग सोच रहे हैं इसके लिए कुछ से इतनौल बनाया जाएगा तो आप कहरें कि जो अभी अभी चुकी यह कहांगे कि जो कॉंट्रेक्ट हो चुका है वहां पर यह लौड है आप करें कि उससे आगे भी हैवी मुलैसिस से इतनौल बनाने दिया जाए राइट सर आगे की बात हम नहीं कर रहे हैं तो अभी जि प्राइस हो जाना चाहिए थनौल का तक कि आपका लॉस कम हो यह लॉस कम से कम यह पर प्रति लीटर दस रुपया तक बढ़ने से हां थोड़ा बहुत हम लोग बैलन्स कर सकते हैं जो अभी लॉस हो राज थोड़ा यह बहुत कि इससे थोड़ा होगा इंपक्तिक्टी तो सब्सक्राइब करने जा रहे हैं इस पुले मुद्दे पर सब्सक्राइब कर रहे हैं कि समय क्लियर नहीं है लेकिन जानकारी मिलिए कि आज पेट्रोलियम सेक्रेटरी के साथ आप रहोंगी कोई सब्सक्राइब कि इसलिए कि सप्लाइब बढ़ जाए आपके हिसाफ से एथनॉल सुगर केन जूस और सिरफ से अगर अभी नहीं बनेगा तो कितनी सप्लाइब चीनी की बढ़ जाएगी नेट-नेट तो इसका अंदाजा है करिब धाई से तीन बिलियन तन बढ़ने का संभावना है जिसका वज़े से कुछ बफर स्टॉप भी हो जाएगा चीनी मतलब इस सीजन का जो रिक्वार्मेंट है उसका उपर हम लोग कुछ बफर स्टॉप में जाके हम लोग लैंड करेंगे तो बफर स्टॉप होड़ करने से कुछ कैश्ट्रोगा भी प्राब्लम आ सकता है लेकिन यह सब बाते हम लोग आगे में बात करने के लिए हम लोग सोच रहे हैं कि पहले तो इमेडियेट जो एक्शन हुआ इससे हमको निकलना है इसके बाद यह अगर बफर स्टॉप बने मतलब 25 से 30 लाख टन ज्यादा चीनी मार्केट में आ जाएगी उत्पादन होगा चीनी का तो इससे क्या चीनी की कीम्तों पर कोई इंपक्ट आप देख रहे हैं क्या चीनी का प्राइस कुछ और कम हो जाएगा तो अब जो प्राइस के संपेर करेंगे तो अपना देश का चीनी का भाव काफी कम है तो इस लबल से भी शायद और कम होने का संभावना है ठीक है अब एक बात जरा सर आप बताएं कि अगर मालेजी चीनी का प्राइस एक रुपए या दो रुपए प्रतिकीलों घटता है कम होता है तो इससे कितना बड़न बढ़ जाएगा चीनी मिलों का सब्सक्राइब करने से जो इंट्रेश्ट का बढ़ता है उसके साथ साथ अगर चिनी का बहुत भी गड़ गया तो हमारा अभी जो इस सब्सक्राइब हुआ था यह तो किसान का किसान को हम चिनी के साथ साथ उर्जा दाता बनाने का जो मकसद था पतान नतिजी का और गवर्मेंट का उस हिसाब से यह सब पैरक्रम आगे बढ़ रहे थे और किसान का पेमेंट भी टाइम ली किया जाए उसके लिए वह यह सब इंट्राइब पैसे मिल जाते हैं ओंसी की त पैसे मिलते हैं तो इससे क्या किसानों के भुकतान पर कोई इंपक्तान पर जबुद्ध का पेमेंट पर पिछले दो साल से वह अच्छा हो गया सिस्टम उसका उपर कुछ ना कुछ असर पड़ेगा और पिएमेंट कुछ लेट हो सकता है किसान के लिए तो मतलब बेशिक अगर बफर बन जाता है तो जो भी रिलीज कोटा होगा वह कोटा उसके लिए नहीं लेगा इसलिके प्रॉब्लम जरूर आएगा एक दो मेने के बाद अच्छा ठीक है तो आप उस वक्त में इसमा के प्रेसिडेंट बनने जा रहा है जब मुझे लगता कि शुगर इंड़ को वक्त दिया आप 15 तारिक से आपका कारेकार शुरू हो रहा है और उससे पहले आप जुड़े हमारे साथ इसके लिए बहुत-बहुत धन्वाद प्रायोजग लाइसी हर पल आपके साथ बेदाक चांग, ब्यूटिफल फ्लोरिग, वर्मॉरा, मचा गया निवस्टाइल, वर्मॉरा टाइल्स, फ्लोरिग ब्यूटिफल बनाने का निवस्टाइल Prestonic Engineering Limited launches its IPO on SME Emerge platform Issue price of Rs.72 per equity share with a lot size of 1,600 equity shares IPO opens on 11th December 2023 and closes on 13th December 2023 IPO lead managed by FinShore Management Services Limited सब्सक्राइल, वर्मॉरा, मुलावट से आजाद हो, परिश्रम और प्रतिपध्धता हो, मैं प्रकृती हो, शुद्धता हो, मैं बूंद बूंद में दिखने वाली जतन हो, सतकुनों से भरा खरापन हो, कुदृत का अंश लेकर जीवन दायनी बना हो मैं, पतंजली हनी हो मैं किसान से दुकान तक मोधी सरकार की गारंटी, महिलाओं के लिए धुआ मुक्त रसोई, प्रधान मंत्री उज्वला योजना के तहत, 10 करोड गैस कनेक्शन, हमारा संकल, विक्सित भाराद मेरे पिता जी ने ना, ये शेर्स में भी इंवेस्मेंट किया, पी एसेस को फोन लगा, पी एसेस, ये आपके फिजिकल शेर्स को डिजिटल करते है, पी एसेस, फिजिकल शेर्स सलूशन, जैसा नाम, जैसा काम, हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए, लेकिन कई चीज अजिकल शक् deuxième श्रकारी दफट्रों में दुश्वारिया, प्रेशानिया, बद इंतजामिया, हमारे शहीदों को इस बात की कतई ही चिंता नहीं थी, कि देश को आजादी मिलेगी जा ना, लिकिन उनको एक बात कीचिंता थी, कि आजादी के बाद, देश कौन से हाथो में जाएगा देश के हालात क्या होगी हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिंदगी आसान हो सके ना कि इसलिए के वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धक्ये खाएं परिशानियों का सामना करना पड़े अगर जंग सबने कठे पाउं की मिट्टी के एक धूल के तिनके के बराबर भी नहीं है। लेकिन ये बसंती रंग की पग शहीदों के सपनों और इरादों की हमें याद दिलाती रहती है। कि हमारे देश में आम लोगों के सिर्फ दिन रात नहीं, पालात बदलनी चाहिए। के समय हम लोगों के पास जा सकते हें, तो चुनाव के बाद सरकार बनती एह। तो सरकार बनने के बाद भी सरकारों के जनता के पास जाना चाहिए, ना के जनता सरकारी दफ्तरों में